Hi hello everybody, sorry यार थोड़ा सा लेट हो गया। हमें लगता है कि जो हमारे यहाँ ऑपरेटर हैं भाई साहब थोड़े से नए हैं, तो कल भी लेट किया था, आज भी थोड़ा सा लेट किया है, कोई दिक्कत नहीं है, एक दो मिनट ही लेट है अपन, लेट ओपन निकलने जाते हो नालायकों। और बताओ क्या हाल चाल, जिंदगी ठीक ठाक है अभी फिलहाल? बताओ भाई क्या हाल चाल है? हाँ लेट ओपी नालायक। Okay okay, hello hello, good morning good morning good morning good morning. Slow पढ़ाना प्लीज, मैं कोशिश करूंगा। आज का चैप्टर CHEMICAL BONDING है मेरे भाई। CHEMICAL BONDING चैप्टर एक बड़ा चैप्टर, और आपको यहां से आठ नंबर आराम से मिल सकता है, आराम से मिल सकता है। बस करना क्या है, ध्यान से सुन लो। अगले पांच घंटे हमारी और तुम्हारी फ्रीक्वेंसी एक लय में होनी चाहिए, रेजोनेंस करती रहनी चाहिए, ओवरलैप करती रहनी चाहिए, कंस्ट्रक्टिव ओवरलैप करती रहनी चाहिए। ये मैं गारंटी के साथ कहता हूं कि जो पीपीटी और जिस तरीके से हमने डिजाइन करा हुआ है, आपके सारे सवाल प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के बन जाएंगे और आपको ये कॉन्फिडेंस भी बूस्ट कर देंगे आपके जेई से पहले। आठ नंबर सिक्योर होने वाला है अगले पांच घंटे में। तो पांच घंटे शांति से पढ़ते जाना है, दिल दिमाग आत्मा रूह इस क्लास में लगा देनी है मेरे भाई। समझ में बात आ रही है? चैप्टर अच्छा है, समझा जा सकता है, तो समझने की कोशिश करेंगे, ज्यादा टाइम नहीं लेंगे, सिर्फ और सिर्फ पांच घंटे में कह रहा हूं ध्यान से पढ़ना है, है ना। पांच घंटे तो दे ही सकते हैं यार। इन चैप्टर्स को चौबीस से पच्चीस घंटों में पढ़ाया जाता है, तो हम उसको समराइज करने की कोशिश करेंगे और सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो कि पेपर में आपके दिखाई देते हैं वो सब आपको यहां पे कराए जाएंगे। ठीक है, कोई दिक्कत कोई परेशानी हो तो अभी बता दो, क्योंकि एक बार शुरुआत होगी, इसके बाद हम थोड़ा बता चुके हैं एक लय में चलना पड़ेगा, क्योंकि भैया आज का चैप्टर CHEMICAL BONDING है, आठ नंबर हम यहां से पाने वाले हैं और आठ नंबर अच्छे खासे रैंक्स का गैप दे सकता है। समझ रहे हो ना बात को? चलिए करते हैं शुरुआत। आज हमारा जो टॉपिक डिस्कस होने वाला है वो देख लो, सब कुछ लिखा गया है जो आज तक आपने अपने एज यूजुअल क्लासेस में पढ़ा होगा। यही सब था ना, octet, VBT, VSEPR, hybridization, resonance, formal charge, number of P pi, D pi, parameters के अंदर सारे आएंगे, बॉन्ड एंगल है ना, इसके बाद डायपोल मोमेंट ईटीसी इसमें आएंगे, बैक बॉन्डिंग, ब्रिज बॉन्डिंग, आगे क्या है, MOT, intermolecular forces, hydrogen bonding and ionic bonding, सारी कहानी आज कवर कर दी जाएगी। कोई दिक्कत कोई परेशानी तो नहीं है? चलिए जी शुरू करते हैं। शुरुआत होगी एकदम बेसिक चीज से। बेसिक क्या है?
भैया बॉन्ड क्या होता है? बॉन्ड मतलब कुछ और नहीं है कि दो लोगों के बीच में एक लाइन बना देते हैं, जिस तरीके से हम पढ़ते हैं हमें लगता है यही बॉन्ड है। बॉन्ड कुछ और नहीं, सिर्फ फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है। जिस तरीके से आपकी और आपके मम्मी के बीच में एक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, एक लगाव है, तो बोला जाता है कि दोनों के बीच में बॉन्ड अच्छा है। ठीक है, हमारे और आपके बीच में भी एक बॉन्ड है, अगर आप फील कर पा रहे हो तो। ठीक है जी, तो बॉन्ड कुछ और नहीं, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है जो दो एटम्स के बीच में लग रहा है, दो एंटिटीज के बीच में लग रहा है, दो पार्टिकल्स के बीच में लग रहा है, वही कहलाता है बॉन्ड। बॉन्ड दो तरीके का हो सकता है भाई, रिश्ते दो तरीके के हो सकते हैं। हो सकता है कि वो बॉन्ड बहुत ही स्ट्रांग हो, आपके और आपकी मम्मी के बीच में जो रिश्ते हैं वो स्ट्रांग बॉन्ड में आएंगे। दूसरा क्या हो सकता है? दूसरा भैया वीक बॉन्ड हो सकता है। ठीक है जी, इसके मैं एग्जांपल्स नहीं बताऊंगा, ये आप समझदार हैं कि अभी आपको क्या करना है, पढ़ना है। अच्छा जी, फिलहाल यहां पे आते हैं, स्ट्रॉन्ग बॉन्ड के अंदर कौन-कौन से लोग आएंगे? कोवलेंट बॉन्ड, कोऑर्डिनेट बॉन्ड, इसके बाद आएगा आयनिक बॉन्ड और मेटालिक बॉन्ड। ठीक है, मामला क्लियर है? सुना तो होगा ही, थोड़ा थोड़ा जानते भी होंगे, बेसिक आइडिया भी इनके बारे में होगा ही। अच्छा जी, ठीक है, इनके बारे में हमें पढ़ना है पूरे चैप्टर्स के अंदर, तो यहां पे बता के कोई खास फायदा नहीं है। वीक बॉन्ड में हमें क्या पढ़ना है? हाइड्रोजन बॉन्ड के बारे में और van der Waals force of attraction के बारे में हमें पढ़ना है। तो पूरा चैप्टर इन्हीं सब चीजों को कवर कर रहा होता है। ठीक है जी, चलिए करते हैं शुरुआत। पहले हम देखें number of electrons in valence shell. बहुत सारे बच्चे एग्जाम के दिन तक कंफ्यूज होते हैं कि हमारे इस एलिमेंट के आउटर सेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, यही नहीं पता चल पा रहा है। तो उस कंडीशन में हम भैया लेकर के आए हैं कि देखो भैया ये आपका ग्रुप नंबर वन दिख जाए तो कहना कि इसके वैलेंस सेल में एक इलेक्ट्रॉन है। कितने? अरे कमेंट करके चलना चाहिए, कितने इलेक्ट्रॉन है भैया? एक इलेक्ट्रॉन है। दूसरा देखें, इसमें कितने इलेक्ट्रॉन है? दो इलेक्ट्रॉन है। ठीक है जी, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा, आगे आ जाते हैं, बोरॉन की फैमिली में बताइए वैलेंस सेल में कितने इलेक्ट्रॉन है? अरे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखना periodic table में सिखा दिया गया है यार, है ना, तो मैं डायरेक्ट इसलिए बोल रहा हूं। यहां पर कितने होंगे? बोरॉन की पूरी फैमिली तीन वैलेंस सेल रखेगी, तीन वैलेंस इलेक्ट्रॉन रखेगी अपने सेल में। ठीक है, इसके बाद कार्बन की फैमिली चार, इसके बाद नाइट्रोजन की फैमिली पांच, ऑक्सीजन की फैमिली छह, यहां पे आपको हैलोजन की फैमिली में सात, और इनको किसी भी ऐसे वैलेंस बॉन्ड बनाने की जरूरत नहीं पड़ती, आगे बॉन्ड बनाने की जरूरत नहीं पड़ती, तो इनके खास याद करने की जरूरत नहीं है। लेकिन एक चीज जो अक्सर दिखाई देती है और आपके पेपर में भी अक्सर दिखाई देती है, ये कौन है भैया? ये ये है कौन? ये है हमारा प्यारा जेनॉन, है ना। जेनॉन के लिए आप देख लीजिए, अगर यहां पे सेवन वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स हुए तो यहां पर कितने होंगे? एट इलेक्ट्रॉन्स होंगे उनके वैलेंस सेल में। ठीक है जी, इसमें कोई दिक्कत तो नहीं है किसी को? इतनी बेसिक सी बात तो आपको आती होगी। यहां पे आठ इलेक्ट्रॉन इनके वैलेंस सेल में है। दुनिया में क्या चल रहा है भैया, लोग अपने आप को स्टेबल करने की कोशिश कर रहे हैं, तो ये एटम भी इसी भागदौड़ में भाग रहे हैं। वो भी खुद को क्या चाहते हैं, खुद को इनर्ट गैस जैसा बनाना चाहते हैं। और अगर उनको इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन पाना है तो उनके वैलेंस सेल में 8 इलेक्ट्रॉन होना चाहिए स्टेबिलिटी के लिए। और यही आपको ऑक्टेट रूल के नाम पे चिपकाया गया था आपके क्लास में। देखते हैं आपके सामने एक प्रस्तुत किया है C H four. C H four का अगर मैं लुईस डॉट स्ट्रक्चर बनाऊं तो आप मेरे को यह बता दो कि इस कार्बन के किनारे, इस कार्बन के किनारे, यहां पर किनारे शब्द जब जब मैं बोलूं तो आप समझ जाइएगा वैलेंस सेल कह रहा हूं। कार्बन के वैलेंस सेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं? भैया अभी तो आपने बताया 4 इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। अच्छा जी, 4 इलेक्ट्रॉन इनके वैलेंस सेल के बना दो। वैलेंस सेल के ये 4 इलेक्ट्रॉन्स बना दिए। हाइड्रोजन के पास कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं? एक इलेक्ट्रॉन। हाइड्रोजन के पास टोटल एक इलेक्ट्रॉन है, तो वो अपने वैलेंस सेल में एक इलेक्ट्रॉन रखता है। अरे बोलो भैया कितने इलेक्ट्रॉन रखता है? एक इलेक्ट्रॉन रखता है। तो देखो भैया होगा क्या, ध्यानपूर्वक कृपया यहां पे देखें क्या होगा। अरे भैया इस कार्बन ने अपने 4 तो रखे रखे, 4 हाइड्रोजन को और बुला के रिश्तेदारी कर ली और अपने कार्बन के वैलेंस सेल में उसने 8 इलेक्ट्रॉन इकट्ठा कर लिए। और ऐसा उसने इसलिए किया क्योंकि उसको लगा एलिमेंट जो मैं एटम हूं भैया मैं तो बड़ा रिएक्टिव रहूंगा, अकेला रहूंगा जिंदगी में, तो ऐसा करता हूं कुछ लोगों के साथ रिश्ते बना लेता हूं, थोड़ा सा मैं स्टेबल हो जाऊंगा। तो यहां पर यही कार्यक्रम किया है इस किसने भैया, कार्बन ने। तो खुद की स्टेबिलिटी के लिए उसने क्या किया, 4 हाइड्रोजन के साथ रिश्तेदारी कर ली। समझ बात आ गई? सर मैं भी कर लूं क्या रिश्तेदारी? भैया 4 से करना मत, है ना। अरे सर एक नहीं मिल रही है। अच्छा जी आगे देखते हैं ऑक्टेट रूल। यही कहानी ऑक्टेट रूल है जो मैंने सिखाई। ऑक्टेट रूल के बस स्टेटमेंट है, एक बार देख लीजिए क्या लिखा है। लिखा है the atoms are most stable when their valence shells are filled with 8 electrons. यही तो पढ़ा ना। Okay, this rule is based on chemical inertness of noble gas. सारी बात हो चुकी है। अब बात करते हैं लिमिटेशन ऑफ ऑक्टेट रूल पर। लिमिटेशन ऑफ ऑक्टेट रूल अभी सर शुरू हुआ तब तक लिमिटेशन आ गई। यस जनाब, बहुत छोटा सा रूल है, बहुत बेसिक सा रूल है, तो भैया लिमिटेशन तो आएगी क्योंकि आगे की कहानियां बहुत अच्छी अच्छी पढ़नी है हमें। आइए देखते हैं। पहला है इनकम्प्लीट ऑक्टेट। कुछ शब्द हैं जिनके आपको मतलब आने चाहिए, मतलब आ गया तो आप एग्जाम्पल खुद बना दोगे। इनकम्प्लीट ऑक्टेट, जिसका ऑक्टेट भरा नहीं है, जिसके पास 8 इलेक्ट्रॉन ही नहीं हो पाए, उसको इनकम्प्लीट ऑक्टेट कहते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे बी एच थ्री आपके सामने लिखा गया। बी एच थ्री में क्या होगा भैया देखना, बोरॉन क्या करेगा, अपने वैलेंस सेल के 3 इलेक्ट्रॉन्स को यूज करके हाइड्रोजन के साथ 3 बॉन्ड बनाएगा और हर बॉन्ड में 2 इलेक्ट्रॉन उसी तरीके से आ जाएगा। इसका मतलब बोरॉन के वैलेंस सेल में टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने हो गए, 6 हो गए। इसका मतलब 8 पूरा नहीं हुआ, it complete octet, incomplete octet. अगला है ऑड इलेक्ट्रॉन मॉलिक्यूल्स, ऐसे मॉलिक्यूल्स जिसके टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स अगर गिने जाएं तो वो ऑड नंबर्स आएंगे। एग्जाम्पल के तौर पर आप देख सकते हैं एनओ, एनओ, इनके बीच में बॉन्ड कितने बनते हैं? अरे कमेंट भरो भाई कितने बॉन्ड बनते हैं? सर ऐसे बनते हैं, यहां पर एक इलेक्ट्रॉन इस तरीके से रहेगा, बोलो भाई रहेगा कि नहीं रहेगा?
एक इलेक्ट्रॉन और यहां पर दो, यहां पे आ जाएंगे लोन पेयर। सुनिएगा भैया ध्यान से, बॉन्ड के अंदर जो इलेक्ट्रॉन है उनके लिए शब्द यूज होगा बॉन्ड पेयर। क्या क्या? बॉन्ड पेयर, ऐसा पेयर जो रिश्ता कराता है उसको कहते हैं bond pair. Lone pair, lone मतलब ऐसे समझो अकेला घूम रहा पेयर, वो कहां रहता है? किसी एटम की खोपड़ी पे सवार रहता है। कौन? Lone pair. तो यहां नाइट्रोजन की खोपड़ी पे एक लोन पेयर, एक बचा हुआ, और दो लोग बॉन्ड बना रहे, टोटल पांच ही तो थे। यस सर, यहां पे ऑक्सीजन में क्या होंगे? दो इलेक्ट्रॉन। कभी कभी क्वेश्चन सिर्फ यही सब आया है कि total number of lone pairs कितने हैं, total number of bond pairs कितने हैं, शायद आप कर ले जाएंगे। यहां पर देखें, यहां पर आप देखेंगे तो आपको ऑड इलेक्ट्रॉन्स की फीलिंग आ रही है क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन पेयर नहीं हुआ है। मामला क्लियर है? अब यार सिंपल सी बात है, ऑक्टेट में आठ इलेक्ट्रॉन चाहिए, आठ तो एक इवन नंबर है ना मेरे भाई। अरे बोलो सभी लोग, आठ क्या है? एक इवन नंबर है। अगर एक इवन नंबर है तो ऑड इलेक्ट्रॉन मॉलिक्यूल्स तो ऑक्टेट फॉलो नहीं कर सकते ना भाई। यस सर, समझ आ गया लगता है। चलते हैं अगला, NO2 की कहानी पढ़ते हैं। NO2 में यहीं पे ध्यान से देख लें, NO2 को कैसे बनाया जाएगा। NO2 के बाहर होंगे कितने इलेक्ट्रॉन? यहां पे बाहर जब जब बोला जाए आप मतलब क्या समझेंगे, क्या बताया गया अभी आपको? वैलेंस सेल ना। यहां पे मैंने ऑक्सीजन के किनारे के छाप दिए, यहां पे मैंने इनको बना दिया, यहां पे एक इलेक्ट्रॉन बना दिया, ठीक है जी। NO2 मेरे को बनाना था, ऑक्सीजन मैंने एक यहां पे बना दिया, जहां पे मैंने छह इलेक्ट्रॉन बना दिए। एकदम बेसिक से इसलिए पढ़ा रहा हूं ताकि अगर कोई ऐसा बच्चा हो जिसको नहीं आता वो भी सीख जाएगा, ठीक है जी। आ जाइए देख लेते हैं, आ जाइए देख लेते हैं भैया। यहां पे नाइट्रोजन क्या कर रहा है, पांच हो चुके हैं, उसको सिर्फ तीन इलेक्ट्रॉन की जरूरत थी। कितनी? सिर्फ तीन इलेक्ट्रॉन की जरूरत थी। तो पहले तो मान लो यहां पे उसने बॉन्ड बना दिए, तो सामने से उसके दो मिल गए। ओ भाई, अब सिर्फ एक ही इलेक्ट्रॉन उसको चाहिए, तो क्या वो इससे एक इलेक्ट्रॉन के साथ बॉन्ड बना ले? बोलो भाई, क्या यहां पर वो एक इलेक्ट्रॉन के साथ बॉन्ड बना ले? अगर बॉन्ड बनाएगा तो क्या ऑक्सीजन के पास ऑक्टेट कंप्लीट होगा? नहीं होगा। इस कंडीशन में हम क्या करते हैं, ये दोनों इलेक्ट्रॉन इनको सपोर्ट कर देते हैं, दोनों इलेक्ट्रॉन इनको सपोर्ट कर देते हैं। और इसको क्या कहते हैं? अरे ये जो बॉन्ड नॉर्मल था उसको हम कोवलेंट बॉन्ड कहते हैं। और ये कोवलेंट बॉन्ड कैसे बनता है? दो लोगों की साझेदारी, समझदारी से बनता है। रिश्ते चल तब पाते हैं जब दोनों लोग इन्वेस्ट करते हैं, तो वो कोवलेंट बॉन्ड में होगा। अरे ये कोवलेंट बॉन्ड ही चल पाएगा, लेकिन ये कोऑर्डिनेट बॉन्ड है, इसने इसको सपोर्ट किया है, तो यहां पर क्या है, थोड़ा सा एहसान, ये रिश्ते थोड़ा सा कमजोर होते हैं, है ना। ओके, इतनी बात समझ में आ गई। कुल मिला के कहना यह है कि यहां पर क्या हो रहा है, कोऑर्डिनेट बॉन्ड का फॉर्मेशन हो रहा है। तब भी आप देख के आ रहे हो एक इलेक्ट्रॉन पेयर नहीं हुआ जो नाइट्रोजन की खोपड़ी पे था। अगर ये पेयर नहीं हुआ तो सिंपल सी बात है, ये ऑड इलेक्ट्रॉन स्पीसीज के अंदर ये कंसीडर किया जाएगा, कंसीडर किया जाएगा। कोई शक कोई संदेह हो तो निश्चित रूप से बताइए, नहीं होना चाहिए। Yes sir, very good very good, बहुत सही लिख रहे हैं आप सब। अगला क्या है सुनिएगा, ये शब्द मिलेंगे पेपर में तो आने चाहिए। लिखा हो एक्सपेंडेड, एक्सपेंड करना का मतलब क्या होता है? फैलना।
सुपर का मतलब क्या है भाई? नॉर्मल से सुपर का मतलब क्या होता है? सुपर टैलेंटेड आदमी है, मतलब टैलेंट से थोड़ा सा ऊपर जाना है। हाइपर वैलेंट, ये सुपर टैलेंटेड आपके लिए था। हाइपर वैलेंट का मतलब क्या है? जितनी वैलेंसी है उससे ज्यादा औकात लगा रखी है उसने बॉन्डिंग करने में, मतलब रिश्तेदारी करना जितना अलाउड था उससे ज्यादा उसने कर रखी है, तो उसको बोलते हैं हाइपर वैलेंट बॉन्ड। एग्जाम्पल के तौर पे आप देखिए पी एफ फाइव, भैया फॉस्फोरस है, फॉस्फोरस के किनारे पांच इलेक्ट्रॉन होते हैं, किनारे मतलब वैलेंस सेल में पांच इलेक्ट्रॉन होते हैं। फिर फ्लोरीन्स क्या करते हैं, एक एक बॉन्ड बना करके उनसे जुड़ते हैं, मतलब यहां पे पांच फ्लोरीन लग सकते हैं। चलिए लगा करके दिखाते हैं, चलिए भैया लगा करके यहां पे दिखाते हैं। फ्लोरीन अभी कहां लगाया, कैसे लगाया, ये बहुत मैटर नहीं करता, ये आगे मैटर करेगा। फिलहाल हमने क्या किया, फॉस्फोरस के पांच इलेक्ट्रॉन फ्लोरीन के एक एक इलेक्ट्रॉन से पेयर करा करके पांच कोवलेंट बॉन्ड बना दिए, पांच कोवलेंट के अंदर के पेयर्स हमने क्रिएट कर दिए। तो यहां पर बताइए अभी फॉस्फोरस के पास टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने हो गए वैलेंस सेल में? आप कहोगे सर पांच इसके थे, पांच फ्लोरीन वाले, टोटल दस। दस का मतलब क्या हो गया, आठ से ज्यादा। तो भैया ऑक्टेट क्या हुआ, एक्सपैंड हो गया। ऑक्टेट क्या हो गया, सुपर ऑक्टेट हो गया। ऑक्टेट क्या हो गया, हाइपर वैलेंट ऑक्टेट हो गया। मामला क्लियर है क्या? हाँ अर्शित देख सकते हैं, आगे देख लेते हैं, आगे देख लेते हैं मेरे। अगला है वैलेंस बॉन्ड थियरी। नाम में ही मतलब छिपा हुआ है, ये थियरी ये कहती है कोई एटम दूसरे एटम के साथ जब रिश्तेदारी करने जाता है तो वो अपने वैलेंस सेल को यूज करता है। तो बेसिक आइडिया इस वाले थियरी का यही है कि कोई एटम दूसरे एटम के साथ जब भी रिश्तेदारी करेगा, जब भी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन में जाएगा, जब भी कोवेलेंट बॉन्ड बनाने जाएगा, तो वो क्या करेगा भैया, अपने वैलेंस सेल को यूज करके बॉन्ड बनाने की कोशिश करेगा। मामला ठीक है क्या? मामला ठीक है क्या? Yes sir. अब देखिए भैया, हमारे पास मान लीजिए कि हम यहां पे पहले समझने की कोशिश करते हैं फॉर्मेशन ऑफ H2, क्योंकि यही सबसे छोटा मॉलिक्यूल है। पहले इसको समझते हैं। फॉर्मेशन ऑफ H2 हम समझ रहे हैं, तो हमारे पास एक हाइड्रोजन है और हाइड्रोजन के वैलेंस सेल में कौन सा ऑर्बिटल है? अरे बोलो भैया कौन सा ऑर्बिटल है? सर वन एस ऑर्बिटल है। अच्छा अच्छा, वन एस ऑर्बिटल है, तो चलो भैया यहां पे लिख देते हैं कि ये वन एस ऑर्बिटल है। हाइड्रोजन का वन एस है, दूसरा हाइड्रोजन आया अपना वन एस लेकर के। हुआ क्या, यहां के न्यूक्लियस ने यहां के इलेक्ट्रॉन पेयर को अपनी तरफ खींचा, अरे इसने अपनी तरफ खींचा, तो हुआ क्या, दोनों लोग एक दूसरे के करीब आने की कोशिश कर रहे हैं। जब एक दूसरे के करीब आ रहे हैं, लेकिन आ क्यों रहे हैं, क्योंकि दोनों के बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लग रहा है। भैया कहां है फोर्स ऑफ अट्रैक्शन? अरे इनका न्यूक्लियस पॉजिटिव चार्ज रखता है, सामने पर इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी है, तो भैया फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगा। इलेक्ट्रोस्टैटिक ले लो यार, सिंपल सा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन दिख रहा है। अच्छा, और जब कभी भी इस पूरे सिस्टम में कहीं भी अट्रैक्शन फोर्सेस लगते हैं, उस सिस्टम से हमेशा एनर्जी निकल के बाहर आती है। क्या बोला मैंने? हमेशा एनर्जी निकल के बाहर आती है। अच्छा, ये दोनों लोग मिलेंगे तो इनके गठबंधन से एनर्जी निकलेगी। हाँ, मामला क्लियर है। मामला क्लियर क्या हुआ, ये दोनों आपस में मिले और जब मिले तो भैया देखो रिश्ता अच्छा हुआ। ये क्या हो गए भैया, देख लो गले लग गए एक दूसरे के। यहां पर क्या हुआ, मर्जिंग हुई। सुनना ध्यान से, गले लगने का मतलब यहां पे क्या हुआ, मर्जिंग हुई, और मर्जिंग को एक नए शब्द से नवाजा गया, that is overlap.
That is overlap. Overlap नाम के एक शब्द से नवाजा गया कि मर्ज हो गए एक दूसरे में, ओवरलैप कर गए, यहां गले मिल रहे हैं, प्यार मोहब्बत बढ़ रहा है, सिस्टम के अंदर से एनर्जी बाहर निकले। अरे बोलो यार, सिस्टम के अंदर से बाहर एनर्जी निकलेगी। और ये बता रहे हैं कि एक एक्सपेरिमेंटल डेटा इतना निकल के बाहर आती है। रटना है क्या? नहीं सर। सुनना भैया ध्यान से, दो लोग जो सृष्टि में कहीं पे पड़े हुए थे, उन्होंने सोचा कि भैया गठबंधन करते हैं और ऐसी कोशिश करते हैं कि अपने आप को हम क्या कर सकें, स्टेबल कर सकें। तो उन्होंने सोचा यार स्टेबल करने का मतलब तो यह होता कि अपनी एनर्जी लोअर करनी पड़ेगी, और अपनी एनर्जी अगर लोअर करनी है तो अपने अंदर से एनर्जी निकालनी पड़ेगी। तो उन्होंने क्या किया, अपने अंदर से एनर्जी निकाला। और हम इसको एक्सप्लेन कैसे कर पाते हैं कि भैया इनके बीच में है फोर्स ऑफ अट्रैक्शन। अरे बोलो यार, मामला समझ में आया क्या? यस। अब इसी चीज को भैया इतनी बेसिक सी बात इतना जोर से पढ़ा रहे हो, इधर देखो, इधर देखो भैया, जिसको समझ नहीं आया वो यहां पे समझ लेगा। पेपर में ऐसे क्वेश्चन दिखाई दे रहे हैं, इन फ्यूचर आते रहेंगे। मैं क्या पढ़ाने जा रहा हूं, मैं पढ़ाने जा रहा हूं इन दोनों के न्यूक्लियस के बीच की डिस्टेंस और यहां के पोटेंशियल एनर्जी के बीच में होने वाले चेंजेस को। तो ग्राफ होगा इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस आर और पोटेंशियल एनर्जी के बीच में। तो शुरू में क्या थे, दो लोग ऐसे मौजूद थे। अब नेचर में कहीं होंगे तो हमने क्या बताया कि पोटेंशियल एनर्जी अभी माइनस है, लेकिन इतनी ही माइनस है। हुआ क्या, दोनों करीब आए, करीब आने से, आसपास आने से हुआ क्या, अरे एनर्जी डाउन हो गई। सर पहले वो यहां थे लेकिन अब एनर्जी वाइज यहां है। तो देखो भैया ड्रॉप ऑफ एनर्जी यहां देखने को मिलते हैं। अरे बोलो यार यस। यहां पे हुआ क्या, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन। इस वाली लाइन के लिए आप बोलोगे फोर्स ऑफ अट्रैक्शन हावी था, इसलिए ऐसी कहानी हुई थी। मामला क्लियर है जी? यस। अब सुनिएगा, यहां तक तो मामला ठीक था, लेकिन अगर नेचर ये चाहे कि नहीं भाई मैं इधर से और ढकेलूंगा तुमको और करीब लाने की कोशिश करूंगा, तो एक रिपल्सन काम करने लग जाएगा, तो बहुत ज्यादा अट्रैक्शन भी ठीक नहीं है। अरे देखो भैया तुम्हारी जिंदगी में लगने वाले चीजें हैं भाई। क्या बोला, अरे दोनों न्यूक्लियस ध्यान से सुनना, अब करीब आ चुके थे और करीब लाओगे तो इसका पॉजिटिव चार्ज इसके पॉजिटिव चार्ज को क्या करेगा, रिपेल। पॉजिटिव चार्ज क्यों, अरे प्रोटॉन है सर न्यूक्लियस में। अच्छा अगर यहां पे ध्यान से सुनना, अगर एक और करीब गए तो यहां पर रिपल्सन शुरू हो गया। पहले अट्रैक्शन था, मामला ठीक था, लेकिन और करीब गए तो रिपल्सन। और आपको पता हो इस सृष्टि में कहीं भी रिपल्सन है तो उस आदमी को आप हाइपर कहते हो। क्या कहते हो, हाइपर एनर्जी में है। तो यहां पर एनर्जी क्या होगी, बढ़ जाएगी, पोटेंशियल एनर्जी बढ़ जाएगी। और आपको बताऊं जैसे जैसे पोटेंशियल एनर्जी पॉजिटिव की तरफ जाती है वो एटम एक दूसरे से दूर जाने की फिर कोशिश करते हैं, क्योंकि कभी भी सिस्टम अपने आप को पोटेंशियल एनर्जी पॉजिटिव देना पसंद नहीं करता है। अरे मामला क्लियर है क्या? यस सर। अगली चीज सुने कृपया, अगली चीज पचाने की कोशिश करना। देखो यहां पे मैंने क्या बताया, ड्रॉप ऑफ एनर्जी, कितना एनर्जी ड्रॉप हुई थी, इतना ड्रॉप हुई थी। अब देखना हुआ क्या कि एक बॉन्ड को बनाने में, एक रिश्तेदारी क्रिएट करने में जितनी एनर्जी निकलती है उसको हम बॉन्ड एनर्जी कहते हैं। अरे बोलो क्या कहते हैं, क्या कहते हैं मेरे भाई, उसको हम बॉन्ड एनर्जी कहते हैं। तो ये जो दिख रहा है ना, जो एनर्जी निकलती है उसी को बॉन्ड एनर्जी शब्द से नवाजा गया है मेरे भाई। क्लियर मामला? यस सर। अब सुनना, जितना वो करीब आ चुके, जिससे ज्यादा वो करीब नहीं लाए जा सकते, तब जाकर के इनके इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस को हम क्या कहते हैं, यहां के इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस को हम क्या कहेंगे बोलो सर? बॉन्ड लेंथ कहेंगे। अरे ये जितना करीब आना था आ चुके, अब इसके इस लेंथ को हम बॉन्ड लेंथ कहते हैं। और ये बॉन्ड लेंथ हमें देखने को H2 के केस में 74 पिकोमीटर मिलती है। रटना नहीं है ये सब, समझना है। क्या बोलेंगे, ये क्या है? ये बॉन्ड लेंथ है, ये बॉन्ड लेंथ है। मामला क्लियर है? ये बॉन्ड लेंथ है, तो यहां पर ये चीज बॉन्ड लेंथ है, यहां पे बॉन्ड एनर्जी। मामला क्लियर? यस। अब सुनना, अब यार हर बार ये ग्राफ नहीं बनाने वाले, तो समझने के लिए सिंपल सा ये ग्राफ बनाया जाता है कि देखो भैया हमारे पास क्या है, देखना ध्यान से, हमारे पास एक हाइड्रोजन का वन एस है और वहां पर एक इलेक्ट्रॉन देखो अप स्पिन करके बनाया है, दूसरी तरफ देख लें डाउन स्पिन करके बना दिया गया है। ये भी वन एस है, ये भी वन एस है, आपस में इन्होंने ओवरलैप करा, ओवरलैप करने के बाद देखो एनर्जी कम हो गई। सर एनर्जी कम हो गई, अरे भैया यहां पे भी तो एनर्जी डाउन हुई थी, इसी चीज को लिखने का एक तरीका बता रहा हूं, एनर्जी डाउन हो गई। अच्छा यहां एनर्जी डाउन हुई तो ध्यान से देखिएगा, यहां पे दोनों इलेक्ट्रॉन इस तरीके से बनाए जाएंगे, एक ऊपर की तरफ एक नीचे की तरफ, तभी बॉन्ड का सही से फॉर्मेशन हो पाएगा ना, अदरवाइज पॉसिबल ही नहीं होगा। अच्छा अब ये क्या बनाया सर, इसी चीज को इस तरीके से लिखा जा सकता है, कोई दिक्कत तो नहीं है? नहीं है सर। अब एक चीज मैं समझाना चाहता हूं यहां पे, ये क्या है? एटॉमिक ऑर्बिटल, ये किसी एटम का ऑर्बिटल है, ये भी किसी एटम का ऑर्बिटल है, लेकिन अब जो ऑर्बिटल बना क्या ये किसी एटम का ऑर्बिटल है? नहीं, ये H2 molecule का ऑर्बिटल है, इसलिए हम इसको मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल कहते हैं। कई बच्चे कहेंगे भैया ये एमओटी में पढ़ना था, नहीं, वीबीटी ये कह रही है कि जब दो एटॉमिक ऑर्बिटल आपस में मिलते हैं तो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स मिलते हैं, और जो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स मिलते हैं उनकी एनर्जी एटॉमिक ऑर्बिटल से हमेशा कम रहती है। ये था अकॉर्डिंग टू वीबीटी की कहानी यहां पे समाप्त होती है। अब आगे की तरफ चलते हैं। अब हमें जो ये ओवरलैप, जो ये मर्जिंग की कहानी है ना, इसको सही तरीके से समझने के लिए फेज का कॉन्सेप्ट लगाना पड़ता है। ठीक है जी, आइए आपके सामने प्रस्तुत करता हूं एस ऑर्बिटल। अब देखो यार, एस ऑर्बिटल कंप्लीटली क्या है? स्फेरिकल है। यहां पर हम कोई सा, देखो फेज दो तरीके से डिफाइन होगा, या तो पॉजिटिव लिखा जाएगा या तो नेगेटिव। ये फेज जो है ना, इसको ये मत समझना कि सर इसके ऊपर चार्ज है, चार्ज नहीं है, जस्ट समझाने का एक तरीका है ताकि आप समझ पाए कि कब ओवरलैपिंग पॉसिबल है और कौन सी अलाउ है कौन सी अलाउ नहीं है। क्लियर है मामला? अरे बोलो मामला क्लियर है क्या? यस सर। तो देखो यहां पे क्या है, यहां पर मैं कहता हूं कि या तो प्लस ले लो, पूरे एस के लिए आप या तो प्लस ले लो या तो माइनस ले लो, या तो प्लस ले लो या तो आप क्या करो माइनस ले लो। अच्छा जी, हमेशा याद रखना या तो प्लस ले सकते हैं या तो माइनस एस के लिए। लेकिन पी के केस में मान लो ये पी एक्स है, अगर ये पी एक्स है तो ये जो आप एक्सिस देख रहे हो ये एक्सिस क्या होगी, एक्स एक्सिस। तो ये एक्स एक्सिस है, उस पर हमारा पी ऑर्बिटल प्रेजेंट है। तो इस कंडीशन में आप बोलेंगे कि देखो भैया ये जो एक कोई सा एक लोब, कोई सा एक लोब आप बोलोगे पॉजिटिव है और दूसरे वाले को बोलोगे आप नेगेटिव है। किसी को भी एक को पॉजिटिव दूसरे को नेगेटिव, ये समझने के लिए है, पहले ये चीज तो याद ही करनी पड़ेगी, ठीक है जी। एक प्लस है तो दूसरा माइनस है, एक प्लस है तो दूसरा माइनस है। यहां पे आ जाइए, यहां पे पहले इनका नाम बताओ, चलो सबके सब लोग नाम बताएंगे। इसका नाम बताइए। अरे फेज का कोई, फेज के डेफिनेशन के चक्कर में मत पड़ो, फेज जस्ट एक टूल है वीबीटी को आसान करने के लिए, नथिंग मोर नथिंग लेस। इसके कहानियों में नहीं पढ़ना भाई अपने को। सो थोड़ी सी चीज है खोपड़ी में घुसानी है कि पूरा एस ऑर्बिटल कैसा, या तो पॉजिटिव या तो नेगेटिव। पी ऑर्बिटल में एक प्लस तो दूसरा माइनस, ये गारंटी, एक प्लस तो दूसरा माइनस। अब मेरे को समझाओ इसका नाम क्या है? अरे डी ऑर्बिटल है, डी ऑर्बिटल में क्या है? डी ऑर्बिटल में भी तो तरीके होते हैं, पांच तरीके का डी ऑर्बिटल पढ़ा होगा मेरे भाई। अरे इसका नाम है सर डी एक्स जेड। इसका नाम डी एक्स जेड क्यों है? क्योंकि इनके जो डंबल्स हैं, इनके जो लोब्स हैं, ये जानते हो क्या होता है? एल ओ बी ई, लोब कहते हैं इसको। ये देखो एक लोब, दो, तीन, चार, तो यहां पर चार लोब हैं, लेकिन दो लोब को मिलाकर के एक डंबल क्रिएट होता है। तो आप क्या बोलोगे, इनके जो डंबल्स हैं, इनके जो लोब्स हैं, इन बिटवीन एक्सिस प्रेजेंट है, तो ऐसा लिखा जाता है। मामला क्लियर है? आपसे पूछूं कि एस ऑर्बिटल में, एस ऑर्बिटल में कितने लोब प्रेजेंट हैं, नंबर ऑफ लोब कितने हैं? वन लोब। मैं क्यों करा रहा हूं आगे आपको समझ में आएगा, आगे आपको समझ में आएगा, बहुत जरूरी चीज है ये। ये क्या है भैया? पी ऑर्बिटल। पी ऑर्बिटल में कितने लोब हैं? टू। कितने लोब हैं भैया? टू लोब हैं, टू लोब्स। यहां पे क्या बोलोगे? फोर लोब्स हैं। इनका नाम आ गया। इसका नाम बताओ, इसका नाम बताओ भाई। अरे मैं वेट कर रहा हूं, तुम बताओ इसका नाम क्या होगा? एक्स और वाई। क्या लिखोगे सर? कुछ नहीं है, यहां पे एक्स वाई छाप दो। एकदम सही बोला आपने। अगला देख लीजिए, अगला क्या है? डी वाई जेड लिख दीजिए। ये सब एक जैसे हैं, जहां पे आप क्या देखते हो, इन बिटवीन एक्सिस इनके लोब्स प्रेजेंट। कितने लोब हैं भैया? चार लोब हैं। अगली चीज, अगली कहानी, यहां पर क्या है? एक्स और वाई पर क्या प्रेजेंट है भैया? यहां एक्स और वाई पर लोब्स प्रेजेंट हैं, तो अब की बार वाले का नाम निश्चित रूप से X square minus Y square होगा। अगले वाले का क्या नाम है? अरे भैया देखो, एक लोब कहां पे प्रेजेंट है? जेड पर, तो डी जेड स्क्वायर। और ये एक रिंग दिख रही है जो कि एक्स वाई प्लेन में है। मामला क्लियर है? यहां पे कैसे लिखेंगे ये चीज वो सुनना, एक डंबल को एक साइन देना, दोबारा सुनना, डी ऑर्बिटल में एक डंबल को एक साइन देना। डंबल कौन सा है? ये और ये मिला के एक डंबल है, तो एक डंबल को मान लीजिए मैंने कह दिया कि पॉजिटिव है, तो ये भी क्या होगा? पॉजिटिव। पीछे वाला नेगेटिव मत करना, आपकी बात डी है, ठीक है जी। मामला क्लियर है? मामला क्लियर है क्या? यस। अगर ये पॉजिटिव है तो ये क्या है? नेगेटिव है। ये क्या है? नेगेटिव। ये क्या है? नेगेटिव।
इतनी बात तो ठीक ठाक दिख रही है, इतनी बात समझ में आई। यहां पे भी सेम कहानी बताओगे कि भैया ये जो एक डंबल है वो प्लस है, ये भी प्लस है, ये माइनस, ये माइनस है, कहीं पे भी लिख सकते हो। चलो यहां माइनस लिख दो, यहां माइनस, यहां पे प्लस, यहां पे प्लस, लिख ले जाओगे? अरे बोलो लिख ले जाओगे क्या सर? लिख तो ले जाएंगे। यहां पे क्या होगा? प्लस, तो यहां पे भी प्लस, यहां पे माइनस, तो यहां पे भी माइनस होगा। यहां पे आइए, यहां पे आप क्या बोलोगे कि जो जेड एक्सिस कहलाऊंगा, अगर, अगर मान लो वो प्लस है तो ये जो रिंग होगी वो माइनस होगी, रिंग होगी वो कैसी होगी? माइनस होगी। तो बस आपको ये फेजेस आनी चाहिए, ये मैं यूज करूंगा आगे, फिलहाल देख लीजिए। बोलो भाई फिलहाल देख लीजिए, आगे बढ़ जाऊं? यस आगे बढ़ जाता हूं। ध्यान से देखेंगे भैया, positive overlap, negative overlap and zero overlap, तीन तरीके के ओवरलैप्स होते हैं। First one is positive overlap. Positive overlap का मतलब है सेम साइन ओवरलैप या सेम फेज ओवरलैप। समझाता हूं क्या है मतलब, समझाता हूं भाई क्या है मतलब। देखिएगा यहां पे लिखा same phase overlap, same phase, phase क्या पढ़ा गया? जैसे प्लस जो है प्लस के साथ जब ओवरलैप करेगा तो ये पॉजिटिव ओवरलैप है। नेगेटिव फेज जब नेगेटिव के साथ करेगा, क्योंकि दोनों सेम है इस वजह से ये पॉजिटिव ओवरलैप है। भैया ये तो नेगेटिव ओवरलैप होना चाहिए। अरे मेरे भाई पॉजिटिव ओवरलैप का मतलब होता है same sign overlap, that's it. इतनी कहानी है। चलिए आगे देखते हैं, समझने की कोशिश करना। हमारे पास दो एटम है, दोनों एटम को हम जेड एक्सिस पर लेकर के आ रहे हैं, मतलब Z is a intermolecular axis. Z क्या है? इंटरमोलिकुलर एक्सिस है। तो देखो भैया एक हम लेकर के आ गए जेड एक्सिस पर पी ऑर्बिटल, नाम बताइए, चलिए नाम बताइए। यहां पे आप क्या बोलोगे, ये इसकी, इसका न्यूक्लियस है, उसका नाम होगा पीजेड। क्या नाम होगा? पीजेड। कैसे पता सर, कैसे पता चला सर आपको? अरे भैया जेड एक्सिस पे रखे हो ना तुम, इसलिए इसको पीजेड, और एक को प्लस एक को माइनस, कोई शक समस्या नहीं है, नहीं है। अब इस पे हम एक ओवरलैप करा रहे हैं, ध्यान से देखना, एक दूसरा पीजेड आया, एक दूसरा पीजेड आया इसी पर ओवरलैप करने। एक कहां से आया भैया? इधर से। एक कहां से आया? इधर से। तो ओवरलैपिंग हुई, yes sir, overlapping plus plus की हुई, इसलिए पॉजिटिव ओवरलैप। तो पीजेड पीजेड जब भी मिलेंगे इस जेड एक्सिस पर आप कहेंगे पॉजिटिव ओवरलैप, इस तरीके से होगा अगर उनके प्लस प्लस मैच कर रहे हैं तो। अगला देखेंगे, कृपया अगला देखें। ये जेड एक्सिस हमारा, जेड एक्सिस पर हम लेकर के आ गए सामने से पीजेड, क्या लेकर के आ गए? पीजेड। अब इस पीजेड पर देखना ध्यान से, इसी जेड एक्सिस पर मैं सामने से एस ऑर्बिटल लेकर के आ रहा हूं, सामने से एस ऑर्बिटल लेकर आऊं, अगर प्लस प्लस तो आप क्या बोलेंगे? बोलो यार क्या बोलोगे? पॉजिटिव ओवरलैप। अगली कहानी सुन लें, अगली कहानी सुन लें, ये जेड है और यहां पर आप बोलेंगे कि मान लो, मैं कह रहा हूं मान लो इसके परपेंडिकुलर पे हमने एक्स ले लिया, ये परपेंडिकुलर पे एक्स हो गया तो इसका नाम हो गया पीएक्स ऑर्बिटल। नाम क्या है भैया? PX orbital. अगला देख लें, अगला देख लें भैया, ये क्या होगा? ये भी एक्स होगा, तो ये क्या होगा? पीएक्स। यहां पर देखो प्लस प्लस के साथ ओवरलैप कर रहा है, माइनस माइनस के साथ, इसका मतलब ये पॉजिटिव ओवरलैप है। और मैं आपको बहुत सावधानी से ये बात समझाना चाहूंगा, सिर्फ और सिर्फ पॉजिटिव ओवरलैप अलाउड है फॉर बॉन्डिंग। वीबीटी ये कहती है सिर्फ इन्हीं लोगों से बॉन्ड बनेगा, ये जो तुम पढ़ने वाले हो इनसे बॉन्ड नहीं बनेगा। भैया फिर क्यों पढ़ा रहे हो? ताकि आप सतर्क रहें कि भैया इनसे नहीं बनेगा, किससे बनेगा वो आपको पता हो और इस पर क्वेश्चन आते हैं, इन फ्यूचर आते रहेंगे। मामला क्लियर है क्या? अरे एक पूछ रहा है कि मेरे भैया ये चार्जेस नहीं है, कितनी बार बोला, फेज जस्ट ना समझाने का एक तरीका है, वो कोई चार्ज वार्ज नहीं है भैया, कोई चार्ज नहीं है। वीबीटी की अपनी कहानी है, समझाने का उसका एक अपना नजरिया, एक तरीका है जिससे वो ये समझाना चाहता कि ओवरलैप कौन सा अलाउ होगा कौन सा नहीं होगा। तो ये मत सोचो अरे प्लस के साथ प्लस, अरे अरे भैया श्री खोपड़ी नंदन इधर देखिए, अरे कोई भी ऑर्बिटल है तो उस पर तो नेगेटिव चार्ज ही होगा। ऑर्बिटल मतलब इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी, इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी का मतलब क्या है, इलेक्ट्रॉन की खोपड़ी पे कौन सा चार्ज होता है? अरे भैया नेगेटिव ही तो होता है। अगर नेगेटिव चार्ज है तो सब पे नेगेटिव चार्ज ही है। क्लियर मामला? यस सर। आइए अगला देखते हैं। नेगेटिव ओवरलैप का मतलब है positive phase, sorry opposite phase overlapping, जैसे प्लस माइनस के साथ रिश्तेदारी करने लग जाए, है ना। बेमेल, बेमेल जोड़े हैं भाई, ये क्या है, बेमेल जोड़े, माइनस प्लस के साथ या प्लस माइनस के साथ, तो बेमेल जोड़े टिकेंगे नहीं, रिश्ते बन नहीं पाएंगे। जैसे यहां पे देखिए, ये पीजेड सामने वाले पीजेड से जुड़ना तो चाहता था, लेकिन एक प्लस माइनस के साथ जुड़ा, यहां पे बॉन्ड का फॉर्मेशन नहीं होगा। इसको हम क्या बोलेंगे, एक प्लस एक माइनस अपोजिट फेज, मतलब कि नेगेटिव ओवरलैप। सिमिलरली आप यहां पे भी बोलेंगे कि देखो ये माइनस और ये प्लस है, तो ये भी नेगेटिव ओवरलैप। अगली कहानी सुन लीजिए, सेम तरीके का है, ये वाले का पॉजिटिव इसके माइनस के साथ, इसके नेगेटिव माइनस, अ, प्लस के साथ, इसका मतलब क्या है, अपोजिट फेज ओवरलैपिंग, मतलब कि नेगेटिव फेज ओवरलैपिंग होगी। मामला क्लियर है? आइए जीरो ओवरलैप समझाते हैं। जीरो ओवरलैप मतलब ओवरऑल कोई ओवरलैप नहीं है, ना तो पॉजिटिव ना तो नेगेटिव। एग्जांपल के तौर पे समझिए, यहां पे देखिए, मान लीजिए कि हमारा ये एक्स, एक्स हमारा क्या एक्सिस, तो इसका नाम क्या है पी एक्स। इस पी एक्स से मैं कहता हूं सामने से एस ऑर्बिटल आ जाए। चलो भैया एस, एस ऑर्बिटल आ गया, आ गया एस ऑर्बिटल। अब बताइए, बताओ भैया यहां पे क्या है सर, प्लस प्लस ओवरलैप हो रहा है। प्लस प्लस मतलब same phase overlap, same phase overlap मतलब पॉजिटिव ओवरलैप। ऊपर तो हो गया पॉजिटिव ओवरलैप, लेकिन यहां पे क्या है, प्लस माइनस के साथ मिल रहा है, मतलब नेगेटिव ओवरलैप। मतलब कि ओवरऑल कहानी कुछ नहीं बनी, क्योंकि प्लस प्लस ओवरलैप से पॉजिटिव ओवरलैप हुआ, नीचे नेगेटिव, तो positive negative cancel out, zero overlap. क्या जीरो ओवरलैप। एक कहानी अगली सुनाता हूं, अगली कहानी इनकी सुनना। ये क्या है, ये जेड के परपेंडिकुलर मान लिया हमने, ये पी एक्स है, ये हमने मान लिया ये पी एक्स है, ठीक है जी। अगला हमने ले लिया, देखो ये जो हमने बनाया है, अब उसको तो सामने ऐसे नहीं बना सकता था मैं, ये पी वाई है, ये क्या है पी वाई, ये क्या है पी वाई। तो देखो भैया क्या ये ओवरलैप कर पाएगा, ये पी वाई है और ये पी एक्स है, क्या कभी इस तरीके से ओवरलैपिंग होगी 90 डिग्री पे? नहीं ना होगी। अगर नहीं होगी इसका मतलब यहां कोई ओवरलैप नहीं है, तो जीरो ओवरलैप। नहीं है ओवरलैप तो मतलब जीरो ओवरलैप। मामला क्लियर है? यस, आगे बढ़ जाता हूं। अग-, अगला है सिग्मा बॉन्ड। बेसिक सब जानते हैं कि कहां overlapping along the molecular axis. अगर मॉलिक्यूलर एक्सिस के अलोंग ओवरलैपिंग हो रही है तो सिग्मा बॉन्ड का फॉर्मेशन होगा। हमारे पास एक पी ऑर्बिटल है जो कि जेड एक्सिस पर है, तो ये हमारा क्या है भैया पी जेड है, अभी बताया था मैंने। इसी तरीके से ये भी जेड पर ले लो, ये भी हो जाएगा हमारा पी जेड। क्लियर है? ये दोनों आपस में ओवरलैप करते हैं तो देखो होगा क्या, ये देखो यहां पे कलर से भी समझ जाओगे, देखो ये ग्रीन ग्रीन रखा है मतलब सेम फेज है, ये और ये अप सेम फेज है, ठीक है। तो ये ग्रीन ग्रीन आपस में क्या करेंगे, सेम फेज की ओवरलैपिंग, मतलब कि अलाउ है, पॉजिटिव ओवरलैप हो जाएगी। कैसे होगी देख लीजिए, कैसे होगी देख लीजिए। तो दोनों न्यूक्लियस के बीच में आप क्या देख रहे हो, ओवरलैपिंग देख रहे हो। दोनों न्यूक्लियस के बीच में आप इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी को बढ़ते हुए देख रहे हो। ध्यान से सुनना, दो न्यूक्लियस के बीच में इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ रही है, इसका मतलब ये और करीब अभी आ सकते हैं क्योंकि बीच में इलेक्ट्रॉन डेंसिटी की बेल्ट आ चुकी है। तो ये और करीब आएंगे मतलब ये थोड़े अच्छे छोटे होंगे। तो आप क्या कहोगे, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी के बढ़ने से इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस are की वैल्यू कम हो जाती है। इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस क्या हो जाती है, कम हो जाती है, इसमें कोई समस्या नहीं है। तो ये अच्छी बॉन्डिंग बोली जाएगी। आगे मैं कंपैरिजन करवा देता हूं पाई बॉन्ड से। पाई बॉन्ड क्या है भैया, overlapping perpendicular to the molecular axis. Molecular axis के परपेंडिकुलर इस तरीके से ओवरलैप होगा, इसको कहते हैं साइड वेज ओवरलैपिंग। एग्जांपल के तौर पे हमारे सामने ये प्रेजेंट रहा, मान लीजिए ये पी एक्स है, है ना, अगर मैंने यहां पे ले लिया ये जेड एक्सिस है, तो ये हमारा ये पी एक्स है। अगला क्या है, ये जेड एक्सिस है, ये हमारे पास पी एक्स है। दोनों आपस में अगर ओवरलैप करेंगे, ध्यान से देखना भैया, देखना भैया, ये दोनों आपस में ओवरलैप करने जा रहे हैं, और ये कौन है भैया, molecular axis Z. Molecular axis Z उसके परपेंडिकुलर हमारे पी एक्स, क्या करेंगे, साइड वेज ओवरलैपिंग। उधर देखो साइड वेज ओवरलैपिंग दिख रहा है क्या, अरे इस तरीके से साइड वेज ओवरलैपिंग दिख रहा है क्या भाई, यही है पाई बॉन्ड का फॉर्मेशन। इसमें ना बहुत अच्छी ओवरलैपिंग नहीं हो पाती, इस तरीके से बहुत अच्छी ओवरलैपिंग नहीं हो पाती। और एक खास बात देखिए, दोनों न्यूक्लियस के बीच में इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बहुत कम है, यहां पे नहीं है, केवल ऊपर और नीचे हो रही है। तो मॉलिक्यूलर एक्सिस के ऊपर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी, नीचे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी, यहां बीच में क्या है, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी नहीं है। इतनी बात समझ में आई, इतनी बात समझ में आई। अब बताइए ये ज्यादा स्टेबल है या ये ज्यादा स्टेबल? पहले स्टेबल पे बात कर लेते हैं भैया, ये होगा क्यों पता है, क्योंकि ये दोनों न्यूक्लियस के बीच में इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी बढ़ा रहे हैं तो ये करीब आएंगे, करीब आएंगे तो भैया इनका रिश्ता अच्छा, बॉन्ड अच्छा। यहां पे देखिए पाई बॉन्ड के बीच में यहां पे तो इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी नहीं आई, ऊपर और नीचे आई, तो ये आपस में हल्का फुल्का रिपल्सन कर सकते हैं, इसलिए वो थोड़ा सा दूर रहेंगे, मेंटेन करेंगे। रिश्ते तो बनाऊंगा मैं लेकिन थोड़ा सा दूरी मेंटेन करके रखूंगा। तो यहां है पाई बॉन्ड का इस तरीके से फॉर्मेशन होता है, पाई बॉन्ड का इस तरीके से फॉर्मेशन होता है, और यहां पे सिग्मा बॉन्ड का इस तरीके से फॉर्मेशन होता है। इतनी बात समझ में आई। और जो ये मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनाना, इसको लिखते हैं सिग्मा मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल। क्या कहते हैं, सिग्मा मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल। दोबारा सुन ले, ध्यान सुन ले, क्या बोला मैंने, सिग्मा मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल। इसका नाम है सिग्मा मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल और इस वाले मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल का नाम है पाई मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल। ये इसका नाम बताओ, इसका नाम क्या होगा, पाई मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल। ज्यादा स्ट्रेंथ किसके पास है, तो आप कहोगे सिग्मा ज्यादा स्ट्रेंथफुल है with respect to pi. Reason समझ में आ गया, ये ज्यादा स्ट्रेंथ क्यों है, क्योंकि इनके बीच में इलेक्ट्रॉन डेंसिटी आई है बट यहां पे नहीं आई है। एक शब्द होता है नोडल प्लेन, क्या एक शब्द है नोडल प्लेन, ध्यान से सुन लें। नोडल प्लेन क्या होता है, सुना है किसी ने? कमेंट देखना चाहता हूं मैं, कमेंट देखना चाहता हूं कि नोडल प्लेन क्या होता है, बताइए नोडल प्लेन क्या होता है। नोडल प्लेन का मतलब है कि एक ऐसा प्लेन पास किया जाए मॉलिक्यूल से जिस पर कोई भी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी नहीं आती है, उसको कहते हैं नोडल प्लेन। क्या यहां पे मैं ऐसा एक प्लेन डाल सकता हूं जहां पे कोई इलेक्ट्रॉन डेंसिटी नहीं आएगी? यस सर, डाल सकते हैं। तो आपने क्या किया, मॉलिक्यूलर एक्सिस से एक प्लेन पास कर दिया, इस प्लेन को हम कहते हैं नोडल प्लेन और इस पर कोई इलेक्ट्रॉन डेंसिटी नहीं है। क्या यहां दोनों न्यूक्लियस के बीच में कभी भी प्लेन डाला जा सकता? ना तो ऐसे डाला जा सकता है ना तो ऐसे, क्योंकि दोनों पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी मिलेगी। तो सिग्मा के अंदर नोडल प्लेन नहीं है, पाई के अंदर एक नोडल प्लेन हमें दिखाई देता है। मामला क्लियर है क्या? मामला क्लियर है क्या? यस सर, समझ में आया? जरूर आना चाहिए। अब आइए डेल्टा बॉन्ड। शायद कुछ लोगों के लिए परेशानी है, भरोसा मानिए अगले तीन मिनट के बाद आपको यह लगेगा ये तो हलवा और मजाक था। अच्छा, डेल्टा बॉन्ड, पहली बात देखो, डेल्टा बॉन्ड अगर कोई बना सकता है ना तो डी ही बना सकता है। डेल्टा बॉन्ड बनाने की क्षमता सिर्फ डी ऑर्बिटल को प्रदान की गई है और मैं आपको आगे समझाऊंगा, है ना। देखते हैं यहां पे आपके सामने मैंने जेड एक्सिस प्रेजेंट किया, ये जेड एक्सिस है और जेड एक्सिस पर मैं दो डीजेड स्क्वायर्स लूंगा। क्या लूंगा? दो डीजेड स्क्वायर। तो पहला डीजेड स्क्वायर ये है, पहला डीजेड स्क्वायर ये है। देखो भाई, जो ग्रीन कलर वाले हैं मान लो वो पॉजिटिव साइन के हैं, तो ये जो आपको रिंग दिख रही है वो नेगेटिव साइन में है। क्लियर है? कलर वाइज समझ जाइएगा। तो हमने क्या किया, एक डी ऑर्बिटल इधर से लिया, एक डीजेड स्क्वायर इधर इधर से लिया। भाई यही तो होगा ना, जेड एक्सिस पे एक इधर से आ रहा है, इधर से आ रहा है। अब मेरे को एक बात बताओ, क्या आपने ये नोटिस किया कि जब जब सिग्मा बॉन्ड बनता है, क्या आपने ये नोटिस किया कि जब जब सिग्मा बॉन्ड बनता है तो इनका एक लोब, इनका एक लोब आपस में गठबंधन करता है। मतलब कि सिग्मा बॉन्ड के अंदर one lobe one lobe interaction होता है, एक एक लोब दोनों के ओवरलैप करते हैं, इसका एक लोब इसके एक लोब के साथ मर्ज करके ये बॉन्ड बनाता है। तो यहां पर one lobe one lobe bonding है। बट पाई के केस में हमेशा हमेशा two lobe two lobe bonding होगा। नोट डाउन करें, शायद ये चीज आप पहली बार सुन रहे होंगे। पाई बॉन्ड के अंदर क्या होगा कि आपको एक ऑर्बिटल का ध्यान सुनना, एक ऑर्बिटल के एक ऑर्बिटल के दोनों लोब क्या होंगे आपस में ओवरलैप। तो इसका मतलब पाई बॉन्ड के केस में two lobe two lobe overlapping होती है। तो मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं कि आप बताइए यहां पे जो बॉन्डिंग होगी वो कौन सी बॉन्डिंग है? सिग्मा है, पाई है, डेल्टा है, डेल्टा भी छोड़ते हैं, सिग्मा है, पाई है। ये सिग्मा है या पाई है? अरे सर देखो, इसका भी आपने एक लोब लिया, इसका भी एक लोब, जब भी ये ओवरलैप करेंगे तो दोनों के वन वन लोब ओवरलैपिंग होगी, और वन वन ओवरलैप को हमने सिग्मा ओवरलैप कहा हुआ है। तो आप कहेंगे जब कभी भी सृष्टि में दो डीजेड स्क्वायर आपस में गठबंधन करेंगे तो सिग्मा बॉन्ड का फॉर्मेशन होगा। मुझे यहां चाहिए जवाब, क्या होगा इनके, क्या होंगे? अरे बोलो यार, एक लोब इसका, एक लोब इसका। ठीक है सर, समझ में आ गया, यहां पे सिग्मा बॉन्ड का फॉर्मेशन होगा। अगला देख लेते हैं, हमारे पास इंटर मॉलिक्यूलर एक्सिस जेड है, यहां पर हमने ले लिया है D Y Z. D Y Z में समझना क्या है, ये हमारा वाई एक्सिस है, ये हमारा वाई एक्सिस है, तभी तो ये डी वाई जेड होगा। इंटर देखो क्या है यार, दो एक्सिस के बीच में लोब आ रहे हैं। सर सही बना रहे हैं आप, एकदम सही है। हमने एक लिया डी वाई जेड, सामने से ले लिया दूसरा डी वाई जेड। कलर से समझ जाइएगा, इस वाले का, इस वाले का फेज सेम है, ग्रीन वाले का फेज आपस में सेम है। यहां पे कौन सी बॉन्डिंग होगी, सिग्मा या पाई? जवाब चाहिए, जवाब चाहिए, सिग्मा चाहिए, सिग्मा बनेगा या पाई? चलिए बताइए। यहां पे भी सेम कहानी यहां पर भी लगानी है। डी एक्स जेड में आप देखोगे तो यहां पर क्या होगा, मान लो ये एक्स एक्सिस है, तो ये आपस में ओवरलैप करेंगे। बताइए पाई बॉन्ड बनेगा क्या? जवाब चाहिए। Very very good, pi bond कैसे? ये दोनों पास आएंगे तो इनके आपस में रिश्ते बन जाएंगे, इनके आपस में रिश्ते बन जाएंगे, इनके आपस में रिश्ते बन जाएंगे, इनके आपस में रिश्ते बन जाएंगे। अरे इन दोनों ही केस में हमने देखा two lobe two lobe overlapping है, और two lobe two lobe overlapping क्या देता है? हमेशा पाई बॉन्ड। अरे कोई शक नहीं, कोई संदेह नहीं कि भैया पाई बॉन्ड नहीं बनेगा, सिंपल है, दिख रहा है, कोई दिक्कत तो नहीं है। इसका मतलब है कि जो हमारा डी ऑर्बिटल होता है वो सिग्मा भी बनाता है, पाई भी बनाता है, और आगे दिखाता हूं मैं अभी डेल्टा बॉन्ड भी बनाता है। चलिए देखिए, ये हमारा क्या है, जेड एक्सिस है, ये हमारा जेड एक्सिस है, ये हमारा जेड एक्सिस लिखा नहीं जा रहा है यहाँ पे, जेड यहां लिख देता हूं, ठीक है, ठीक है। डी क्या लिखा है, डी एक्स वाई। अब बताइए, अगर मान लो ये जेड एक्सिस है तो डी एक्स वाई कहां पे होगा? ऐसे होगा भैया, इसके क्या होगा, 90 डिग्री पर प्लेन होगा, ऐसे होगा, ऐसे होगा, समझ में आ रहा है, ऐसे होगा, ऐसे होगा। देख लीजिए, एक मैंने बनाया, एक ये बनाया, ये जैसा दिख रहा है उसको समझ रहे हो कैसा है, ये ऐसा लेटा नहीं हुआ है, ऐसे है ना, यहां पर भी ऐसे। तो हो का, हो क्या रहा है आप समझना ध्यान से, खोपड़ी लगाओ। डेल्टा बॉन्ड में हमेशा आपको four lobe four lobe interaction दिखाई देगा, चार लोब, यस, और चार लोब की ताकत सिर्फ डी ऑर्बिटल के पास है। तो इनका देखो चार लोब कैसे इंटरैक्ट करेगा, देखो भैया चार लोब कैसे इंटरैक्ट करेगा, ग्रीन वाला इस ग्रीन के साथ, ये ग्रीन वाला इस ग्रीन के साथ, इस ब्लू वाले ने इस ब्लू वाले के साथ रिश्ता बनाया, यहां पे इस तरीके से ओवरलैपिंग, मतलब ओवरलैपिंग ऐसे है, इस पर भी चार लोब, इस पर भी चार लोब, आपस में इन्होंने क्या करा, बॉन्ड बना दिया। तो इस तरीके से डेल्टा बॉन्ड बनेगा। अरे भूलोगे क्या कभी जिंदगी में, नहीं भूलना है। जेड एक्सिस पर अगर हमने D X Y D X Y लिए तो आपस में उनके चार लोब मिलेंगे, अगर चार लोब मिलेंगे तो डेल्टा का फॉर्मेशन, बोलो भाई डेल्टा का फॉर्मेशन होगा। अगला देखते हैं।
अब आपको बताना अगला डी एक्स वाई निपटा दिया। अरे भैया अगर ये जेड एक्सिस है तो X square minus Y square क्या होगा, वो भी एक्स वाई प्लेन में होगा, बट वो एक्सिस पर प्रेजेंट होगा, वो भी इसी तरीके से होगा, इसी तरीके से होगा। देख लीजिए, देख लीजिए भैया, कृपया करके ये चीज देखें, कृपया करके ये चीज देखें क्या होगा। इनका ग्रीन, इनका ग्रीन के साथ, ब्लू वाले ब्लू के साथ, मतलब चार लोब चार लोब के साथ जाएँगे तो इन दोनों में डेल्टा बॉन्ड का फॉर्मेशन है, बट यहां पे नहीं है। आप क्या बोलेंगे, फोर लोब जब भी फोर लोब के साथ जाएगा रिश्तेदारी में तो डेल्टा बॉन्ड का फॉर्मेशन होगा। डेल्टा बॉन्ड देखें ऐसा लिखा जाता है, ऐसा करके टेढ़ा डेल्टा बॉन्ड। अब पेपर में कभी भी ओवरलैपिंग से रिलेटेड कॉन्सेप्ट आएगा तो कर लेना, ठीक है, उनके क्वेश्चन करा के कोई फायदे नहीं है, क्योंकि आपको कॉन्सेप्ट क्लियर होना था और वो हो चुका है, ऐसा मैं मान लेता हूं। आगे बढ़ जाते हैं मेरे भाई। अब देखो सिग्मा पाई डेल्टा देख लेते हैं कौन से लोग बनाते हैं। बताओ एस ऑर्बिटल क्या पाई बॉन्ड बना सकता है, एस ऑर्बिटल क्या डेल्टा बना सकता है? सर मुझे कैसे पता? अरे मेरे बुद्धू बालक अभी बताया था, क्या बताया? एस ऑर्बिटल में सिर्फ एक लोब है और जिसके पास सिर्फ एक लोब है वो सिर्फ सिग्मा बना सकता है, पाई तो बना ही नहीं सकता। अरे पाई के लिए दो लोब चाहिए एक ही ऑर्बिटल में, डेल्टा में तो चार लोब चाहिए एक ही ऑर्बिटल में। अच्छा, इसका मतलब एस ऑर्बिटल हमेशा सिग्मा बनाएगा, मामला लग रहा है क्लियर है। अब पी के अंदर, पी के अंदर क्या होगा भैया, एक लोब एक लोब भी जुड़ सकता है और भैया दो लोब होता है तो यहां पे भी हो सकता है। मतलब पी वाला सिग्मा और पाई दोनों बनाए, रट्टा नहीं मारना, दोनों के दो दो लोब लगा दोगे तो पाई, एक एक लोब लगा दोगे तो सिग्मा। इसके पास चार है नहीं तो डेल्टा तो बन नहीं सकता। लेकिन डी वाले को देखो, सिग्मा बनाता है, फिर पाई बनाता है और डेल्टा भी बनाता है। अरे बोलो क्लियर है क्या? इतनी बात जिसको समझ आती है उसको कोई परेशानी आज तक हुई नहीं, ना होगी भविष्य में। आगे देख लेते हैं। अगला है वीएसईपीआर थियरी। जितना सिखा रहा हूं विश्वास मानो उतना ही सीखना है, उससे ना ज्यादा ना उससे कम पेपर में यही दिखाई देगा। और जब आप पेपर फोड़ के आएंगे जरूर इस वीडियो के नीचे कमेंट करके जाना, याद रखना मेरे भाई इस बात को, मैं पढ़ूंगा उस दिन कि हाँ कुछ फायदा हुआ है। आगे देखते हैं वीएसईपीआर थियरी लिखा क्या है, valence shell electron pair repulsion theory. क्या? Valence shell electron pair repulsion theory. अरे इसके नाम में ही इन्होंने जवाब चिपका दिया। इन्होंने क्या बोला कि ये थियरी ये कहती है कि पहली बात तो वैलेंस सेल जो होंगे आपस में मिलेंगे तभी बॉन्ड बनेंगे, लेकिन लेकिन वहां पर, वहां पर भी उन्होंने क्या बताया कि वहां पे जो इलेक्ट्रॉन पेयर्स क्रिएट होंगे बॉन्डिंग करते वक्त, जो इलेक्ट्रॉन पेयर्स क्रिएट होंगे उनके बीच में रिपल्सन होने के चांस होंगे, क्योंकि दोनों पे सेम चार्जेस हैं। तो एक बात का ख्याल रखना कि रिपल्सन मिनिमम हो, क्योंकि जब जब रिपल्सन मिनिमम होगा आपका बॉन्ड क्या होगा, मजबूत होगा। समझ में आ गया? आपका बॉन्ड नहीं, यहां पे बोलना था आपका मॉलिक्यूल जो होगा वो स्टेबल होगा, क्योंकि वीएसईपीआर थियरी आपके मॉलिक्यूल के स्ट्रक्चर के बारे में समझाती है और उसके लिए उसने क्या बताया कि वैलेंस सेल के अंदर जो इलेक्ट्रॉन पेयर्स हैं उन पर रिपल्सन मिनिमम होना चाहिए। तो ये बस एक लाइन की कहानी है कि minimum repulsion between pair of electrons at valence shell. अब मैं आपसे पूछता हूं, जो ये पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हैं, ये कितने तरीके के हो सकते हैं? सर ये सिर्फ दो तरीके के हो सकते हैं, या तो ये बॉन्ड पेयर होंगे या तो ये लोन पेयर होंगे। भैया जो सेंट्रल एटम होगा उसके पास अपना या तो लोन पेयर होगा या तो बॉन्ड बनाते वक्त उसने अपने वैलेंस शेल पर क्या इकट्ठा किया होगा, बॉन्ड पेयर इकट्ठा किया होगा। भैया ये मामला समझ नहीं आया, उसको थोड़ा समझाओ। अच्छा जी यहां पे आइए, एग्जाम्पल के तौर पे मान लीजिए हमारे पास ए है, ए कोई सेंट्रल एटम है, उसके पास भैया दो इलेक्ट्रॉन है, यहां पे देख लीजिए, कृपया यहां देखिए, एक इलेक्ट्रॉन एक इलेक्ट्रॉन। अब देखिए हुआ क्या, ध्यान सुनिएगा, हमारे पास कोई साइड एटम आया, उसके पास भी एक इलेक्ट्रॉन था, कितने इलेक्ट्रॉन था, एक इलेक्ट्रॉन। साइड एटम आया, उसके पास भी एक इलेक्ट्रॉन था, इनके बीच में क्या हुई बॉन्डिंग, इनके बीच में क्या हुई बॉन्डिंग। दोबारा सुने, ध्यान से सुने कृपया, क्या बोला मैंने, इनके बीच में क्या हुई बॉन्डिंग। तो भैया हुआ है कुछ ऐसा कि ए का जो वैलेंस सेल है, हम यहां पर ए के वैलेंस सेल को एक स्फेयर की तरह ट्रीट करेंगे। तो मान लो ए का एक स्फेयर था, उसके पास अपने एक एक इलेक्ट्रॉन थे, बी और बी आए कि भैया हम तुमसे साथ रिश्तेदारी करना चाहते हैं, मेरे पास भी एक एक इलेक्ट्रॉन, ऐसा करते हैं आपस में बॉन्ड बनाते हैं। तो सामने से बी आया, उसने भी एक इलेक्ट्रॉन दिया, तो जो वैलेंस सेल ऑफ ए था उसी से अटैच हो गया बी वाला। तो यार ए के वैलेंस सेल पे कितने इलेक्ट्रॉन, इधर के साइड दो हो गए, क्योंकि एक बी ने दिया, एक, एक अपना था। इस साइड से देखते हैं एक और भी आया, इनके पास भी अपना था, सामने वाले के पास भी था। इसका मतलब ये हुआ कि हमारे, ध्यान सुनना, इस सेंट्रल एटम के पास दो इलेक्ट्रॉन पेयर्स हो गए। कितने? दो इलेक्ट्रॉन पेयर हो गए। और ये दो इलेक्ट्रॉन पेयर कहां पे प्रेजेंट है? वैलेंस सेल ऑफ ए। और वैलेंस सेल को हम कैसा मान रहे हैं? स्फेरिकल, मतलब स्फेयर पे हमें दो इलेक्ट्रॉन पेयर्स रखने हैं। कितने? दो इलेक्ट्रॉन पेयर रखने। तो रखने का तरीका देखें, ये हमारा वैलेंस क्या है हमारा, ये स्फेयर है। इस स्फेयर पे ध्यान दें, कृपया ध्यान दें, दो लोगों को रखना, दो मतलब यहां पे इलेक्ट्रॉन पेयर बोलूंगा, जब भी बोलूंगा तो ये इलेक्ट्रॉन पेयर है ना भाई, यस। तो यहां पर क्या है, टू इलेक्ट्रॉन पेयर। अभी जो ये इलेक्ट्रॉन पेयर है ये बॉन्ड पेयर के फॉर्म में है, ये लोन पेयर भी हो सकता था, ठीक है। तो देखो हमने क्या किया, इस स्फेयर में दूर दूर रखने के लिए, भैया क्या बोला इन्होंने, रिपल्सन कम होना है, और रिपल्सन को कम करने का, अरे भैया दो लोग एक दूसरे के साथ झगड़ा कर रहे हैं एक जगह, आप क्या करते हो, आप जाकर उनको छुड़ा के दूर दूर कर देते हो। आप क्या करते हो, दूर करते हो ताकि रिपल्सन मिनिमाइज हो जाए। यही किया जा रहा है, यही किया जा रहा है। एक इलेक्ट्रॉन पेयर को हम यहां बिठा देंगे, दूसरे इलेक्ट्रॉन पेयर को यहां बिठा देंगे, तो ये ए का वैलेंस सेल है। दोबारा सुनिए, ए का वैलेंस सेल है, यहां पर क्या है, दो इलेक्ट्रॉन, यहां पे क्या है मेरे भाई, दो इलेक्ट्रॉन, यहां पे क्या है मेरे भाई, दो इलेक्ट्रॉन। समझ आया क्या? यहां पे क्या है मेरे भाई, दो इलेक्ट्रॉन, समझ रहे हो? दो दो इलेक्ट्रॉन एक दूसरे से दूर बिठा दिए गए हैं इस तरीके से, तो अब जाके आपका A B two molecule stable होगा और वो एक लीनियर मॉलिक्यूल बोला जाएगा, क्योंकि वहां पर ए है और इधर की तरफ बी है, इधर की तरफ बी। सर इधर बी हो कैसे पता चला? अरे यार ये इलेक्ट्रॉन पेयर है, दो इलेक्ट्रॉन है, वो दिया किसने, एक बी इधर से आया, एक इधर से आया, समझ में आया? तो इसको बोलते हैं लीनियर स्ट्रक्चर है, क्योंकि एक लाइन की तरह बन रहा है। तो यहां पर आया कि ये लीनियर स्ट्रक्चर है। इसको नोट डाउन करें, या मैं यहां पे ये लिख देता हूं ए बी और बी। बोलो भाई मामला क्लियर है? लेकिन अगर मैं ये कहूँ, लेकिन अगर मैं ये कहूँ कि नहीं भैया मेरे पास क्या है, मेरे पास तीन साइड एटम है। क्या है? तीन साइड एटम है। मान लीजिए कि मेरे पास ए है, उसके पास तीन साइड एटम है, मतलब कि ए बी थ्री बनाना चाहता हूं। तो ए बी थ्री बनाने के लिए क्या करोगे आप? आप क्या करोगे, एक दूसरे से दूर करोगे इस तरीके से, और दूर करोगे कितने एंगल पर, 120, 120, 120, तभी मिनिमम रिपल्सन मिलेगा, तभी बॉन्ड पेयर्स के बीच में मिनिमम रिपल्सन होगा, तभी बॉन्ड पेयर्स के बीच में मिनिमम रिपल्सन होगा। होगा कि नहीं होगा? यस सर। अब उसको यहां पे देखना, ए का अपना स्फेयर है, सुनना भैया सुनना, क्या बोला मैंने, ए का एक स्फेयर है, ये स्फेयर के पास अपने पास तीन इलेक्ट्रॉन रख के ए घूमता था, तो सामने से आ गए कौन, तीन लोग। कौन से लोग थे? वो साइड एटम बी था। उन्होंने क्या किया, एक इलेक्ट्रॉन देकर के पेयर्स क्रिएट कर दिए। तो ए के वैलेंस शेल पे अब तीन पेयर्स हो गए, तीन इलेक्ट्रॉन पेयर्स हो गए। अब इलेक्ट्रॉन पेयर्स को हम कहां रखेंगे देखना, तीन इलेक्ट्रॉन पेयर, एक यहां, एक यहां, एक यहां। तो एक ट्रायंगल पर ले जाकर के हमने इनको सेट कर लिया। और इनका सेंट्रल पॉइंट क्या है, इनका सेंट्रल पॉइंट क्या है सर, ए ही तो है, तो ए बीच में, किनारे किनारे बी। बी क्यों लिख रहा हूं, क्योंकि इलेक्ट्रॉन पेयर्स किससे बने, बी के साथ मिल करके बने, इसलिए बोला जाएगा कि यहां पर कैसा हो गया, ट्रायंगल टाइप का हो गया, तो इसलिए शब्द लिखा जाता है ट्राइगोनल। ट्राइगोनल। और ट्रायंगल क्या होता है एक प्लेन में, तो लिखा जाएगा ट्राइगोनल प्लेनर। क्या लिखा जाएगा, ट्राइगोनल प्लेनर। कोई समस्या तो नहीं है, सब पढ़ाऊंगा, एमओटी वगैरह सब पढ़ाऊंगा, कुछ नहीं छोड़ना है। ये लाइन पढ़ लो, the valence shell is taken as the sphere with the electron pair localizing on the spherical surface at the maximum distance from one another. ठीक है जी, पहली चीज मैं समझा चुका हूं, देख लीजिए, जस्ट एक बार देखना है। यहां पे क्या होगा, लीनियर, यहां पे क्या बोला जाएगा, लीनियर। और यहां पर थीटा कितना आएगा बोलो, यहां पे थीटा कितना आएगा सर, यहां पे जो थीटा आएगा वो थीटा होगा 180। ये थीटा कितना होगा, 180 डिग्री। कितना है ये थीटा है 180 डिग्री। ठीक है जी, यहां 180 डिग्री हो जाएगा ए बी टू के लिए। अगला देख लेते हैं, अभी पढ़ाया मैंने, यहां पर थीटा कितना हो जाएगा 120 डिग्री। तीन लोगों को रखना है तो इस तरीके से रखेंगे ट्राइगोनल प्लेनर पर, तो यहां पर हो जाएगा 120 डिग्री। ठीक है, अगला देख लेते हैं, चार लोगों को रखने का तरीका आप बताइए। चलिए सबके सब लोग बताइए, चार लोगों को रखने का तरीका क्या रखा जाए। चार लोगों को रखने का तरीका होगा टेट्राहेड्रल। कैसे रखेंगे, स्फेयर के नीचे, यहां पे ध्यान रखना, यहां पे इस तरीके, भैया वो स्फेयर है तो पीछे भी है आगे भी है, थ्री डी में है ना भाई, तो तीन लोगों को तो हमने यहां रख दिया, तीन लोगों को हमने यहां रख दिया नीचे की तरफ, सेंट्रल पॉइंट से नीचे। फिर हमने एक को यहां खोपड़ी पे रखा हुआ है, चार दिख गए क्या? अरे तीन नीचे है, एक ऊपर लगा हुआ है, ये सर दिख गए। अब देखना क्या होगा, अब देखना क्या होगा, ये यहां पे ट्रायंगल बना दिया, ऊपर से देखना, ये देखो क्या हुआ, ये कनेक्ट हो रहा है इस तरीके से। तो जो अभी चीज दिख रही है इसको कहा जाता है टेट्राहेड्रॉन। क्या बोलते हैं इसको, टेट्राहेड्रॉन। और टेट्राहेड्रॉन में क्या दिख रहा है कि ए मान लो सेंट्रल एटम है, बी यहां पे बैठा हुआ है और अगला बी यहां पे है, एक बी यहां पे है, एक बी यहां पे है। ध्यान से देखना, ये टेट्राहेड्रॉन से ही तो डिजाइन हुआ है, देखो, इसलिए इसको टेट्राहीड्रल कहते हैं। इसलिए इसको क्या कहते हैं? टेट्राहीड्रल कहते हैं। ट्रायंगल ऊपर ऐसा बना हुआ है, तो ए इसका मतलब क्या है? सेंटर पॉइंट क्या है? ए है। समझ आया क्या? यहां तक की बात समझ आई क्या? यस सर, इसको क्या बोलते हैं? टेट्राहीड्रल, टेट्राहीड्रल, ठीक है, टेट्राहेड्रल है। यहां पे थीटा कितना होता है? यहां पे थीटा देखने को मिलता है 109 डिग्री 28 मिनट। कोई शक नहीं, कोई संदेह नहीं। पांच लोगों को अरेंज करने का तरीका क्या है? पांच लोगों को अरेंज करने का तरीका है कि तीन लोगों को पहले क्या करो, यहां पे लगा दो, हेमिस्फीयर कट करो, यहां पे लगा दो, तीन लोगों को लगा दिया क्या, एक को ऊपर लगाओ एक को नीचे। यहां पे क्या है, ट्रायंगल, ट्रायंगल के एक ऊपर एक नीचे, ठीक है जी। यहां पे देख लीजिए, यहां पे ये ट्रायंगल, इसके एक ऊपर है एक नीचे है। आप सुनना ध्यान से। इसलिए अब ट्रायंगल के लिए हम क्या लिखते थे, बोलो बोलो हम क्या लिखते थे? ट्राइगोनल। क्या लिखते थे? ट्राइगोनल, ट्राइगोनल, ट्राइगोनल। एक पिरामिड देखना ऊपर से बनेगा, ध्यान से देखो इधर, एक देखो पिरामिड बन रहा है, अच्छा एक नीचे से पिरामिड बन रहा है। पिरामिड कितने? दो। पिरामिड कितने? दो। बोलो भैया क्या लिखेंगे नाम? अरे नाम भी तुरंत बताते जाओ सारे के सारे लोग। यहां पे क्या बोला जाएगा? Trigonal bipyramidal, trigonal bipyramidal, bi, bi मतलब क्या होता है भैया? दो, बाई पिरामिडल, ठीक है। ट्राइगोनल बाई पिरामिडल, ट्रायंग, यहां पर ट्रायंगल, ध्यान से देखें, ध्यान से देखें, एक ट्रायंगल, ट्रायंगल के ऊपर से एक पिरामिड, नीचे से एक पिरामिड, मतलब कि कितने? दो पिरामिड। अगर दो पिरामिड मतलब कि ट्रायगोनल बाई पिरामिडल। तुरंत लिखें कृपया, कमेंट करते जाएं, याद होता जाएगा। यहां पे देखेंगे तो आपको थीटा क्या नजर आएगा? आप कहेंगे भैया ये जो ट्रायंगल था, ट्रायंगल पे तो अभी आपने बताया था 120 डिग्री होगा, लेकिन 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 ध्यान से सुनेंगे भैया इस बात को, अगला क्या होगा, ध्यान से सुनना भैया इस बात को। यहां पे सेंट्रल पॉइंट से ये वाला बॉन्ड और ये वाला बॉन्ड इस तरीके से कनेक्ट करोगे कितना आएगा? अरे भैया ये नीचे ये ऊपर है तो 90 डिग्री आएगा। कितना आएगा बोलो, बोलो कितना आएगा सर? 90 डिग्री आएगा। तो यहां पर दो एंगल हमें दिखेंगे, 120 एंड 90 डिग्री। क्या बोला जाएगा? ट्राइगोनल बाइपिरामिडल। अगर देख लो अगले का जवाब दो, यहां पे क्या होगा? छह लोग लगाने हैं, छह लोग लगाने तो चार लोगों को यहां पे लगा दो, एक ऊपर एक नीचे। सर इसको स्क्वायर बाई पिरामिडल कहेंगे। नहीं भैया, उसके एक नाम दिया गया है ऑक्टाहेड्रल। क्यों दिया गया? क्योंकि देखो भैया ध्यान से, ये जो शकल बना रहे हैं ना, ये एक ऊपर से एक नीचे से, देखना ध्यान से, एक ऊपर से एक नीचे से दिख गया, इस चीज को बोलते हैं ऑक्टाहेड्रॉन। जिस तरीके से ये टेट्राहेड्रॉन था, इसी तरीके से ये ऑक्टाहेड्रॉन है। ऑक्टाहेड्रॉन से जो स्ट्रक्चर बनेगा उसको हम कहते हैं ऑक्टाहेड्रल। और ऑक्टाहेड्रल में सारे थीटा 90 होंगे, कोई शक तो नहीं है। अरे भैया ये स्क्वायर पे थे तो सेंट्रल पॉइंट से सब 90, ऊपर है तो ये भी 90, ये भी 90, इसका मतलब सब 90 होंगे, तो ये ऑक्टाहेड्रल में 90। ज्यादा वक्त नहीं लूंगा, कहानी खत्म होने वाली है। अगला क्या है भैया, कितने लोगों को लगाना है, कितने इलेक्ट्रॉन पेयर्स लगने वाले? छह लग चुके हैं, सात, सात को लगाने का तरीका कि पांच को यहां लगाओ, एक दो तीन चार पांच। हमने क्या किया, पांच को यहां, पांच के बाद एक ऊपर एक नीचे, पांच के बाद एक ऊपर एक नीचे। तो क्या कर रहे हैं देखना भैया ध्यान से, यहां पे पहले पेंटागोनल बनाया, पांच लोगों को कनेक्ट कर दिया, तो नाम क्या है, पेन, पेंटागोनल, पेंटागोनल। ऊपर से एक पिरामिड, देखो एक पिरामिड दिखा, एक पिरामिड, नीचे से भी एक पिरामिड, मतलब दो पिरामिड, मतलब बाई पिरामिडल।
Bipyramidal, pentagonal bipyramidal. अरे भैया इस पेंटागन की बात करें सेंटर पॉइंट से तो कितना होगा सर? 360 डिवाइड बाई 5, बचपन से सीखा हुआ है, क्या हो जाएगा भैया? 72 डिग्री हो जाएगा। अच्छा जी, अब एक प्लेन था, ऊपर एक खोपड़ी पे प्रेजेंट है तो 90 डिग्री, अरे यहां पे प्रेजेंट है एक, वहां पे प्रेजेंट है, कितना? थीटा 90 डिग्री। तो ये दो एंगल देखने को मिलता है। मामला कहानी खत्म है। नाम क्या है? पेंटागोनल बाइपिरामिडल। आगे बढ़ जाते हैं। अगली चीज ऑर्डर ऑफ रिपल्सिव इंटरेक्शन, ये क्या भैया? यहां पे देखें, कृपया ध्यान से देखें, दो लोन पेयर, दो लोन पेयर, ये क्या बने? दो लोन पेयर, लेकिन बॉन्ड पेयर क्या है? ग्रीन के साथ बॉन्ड पेयर है, सेंट्रल एटम ये है, ये बॉन्ड्स है हमारे। अच्छा सवाल ये है कि ये दो लोन पेयर आपस में ज्यादा रिपल्सन करते हैं या ये जो लोन पेयर इस बॉन्ड पेयर के साथ करता है या ये बॉन्ड पेयर इस बॉन्ड पेयर के साथ करता है? कमेंट चाहिए, कमेंट चाहिए, और क्यों करता है इसका रीजन चाहिए। चलिए चलिए बताइए क्यों करता है, ये भी चाहिए, क्यों करता है ये भी चाहिए। चलिए चलिए सब लोग बताइए, बोलो भाई क्यों करता है, रीजन साइज बताइए। देखो होगा क्या, लोन पेयर मतलब क्या होता है? सेंट्रल एटम पर बैठा हुआ इलेक्ट्रॉन, लोकलाइज्ड इलेक्ट्रॉन, उसी के सेंटर पर बैठा है, वो एक एटम के कंट्रोल पे है। जो हमारा लोन पेयर होता है वो सिर्फ एक एटम के कंट्रोल में है, लेकिन जो बॉन्ड पेयर होता है, बॉन्ड दो लोगों के बीच में होता है, तो जो बॉन्ड के बीच में दो इलेक्ट्रॉन हैं वो दो न्यूक्लियस के कंट्रोल में है। तो ज्यादा कंट्रोल कौन है, ज्यादा कंट्रोल्ड कौन है? अरे भैया यहां पे ऐसा कि घर पे मम्मी है, तुम नालायक हो तो क्या कर रहे हो भैया, दो भाई बहन हो अपना आपस में लड़ रहे हो, कोई बात नहीं, ये एक उत्सव ही है, है ना। बचपन में जो भाई और बहन एक दूसरे से लड़ते हैं, ये एक तरीके का उत्सव होता है, बाद में बेटा जिंदगी में कभी देखने को नहीं मिलता। हमारे साथ भी ऐसा ही कांड था, ठीक है जी। क्या बोलेंगे, यहां पर एक सेंट्रल एटम है, उस पर दो लोन पेयर हैं, तो भैया दोनों पापा कहाँ हैं, पापा भी हैं नहीं, तो मम्मी थी अकेली, तो आपने क्या देखा भैया चलो अब इनका सर फोड़ते हैं भाई बहनों का, आपस में ही फोड़ेंगे, ऐसा नहीं कोई शरीफ होता है, दोनों ही एक तरीके के हैं, ठीक है जी। तो लोन पेयर आपस में सर फोड़ेंगे क्योंकि कंट्रोल करने वाला एक ही बंदा था। लेकिन अब हुआ क्या, पापा शाम को आ गए, यहां पे मम्मी और पापा के बीच में तुम इधर बिठा दिए गए, इधर बिठा दिए गए, तुम कितना शरारत करोगे, कुछ नहीं करोगे, है ना। यहां शरीफ बालक की तरह तुम बैठे रहोगे, पढ़ाई करोगे, फिर क्या होगा, ध्यान सुनना, क्या तुम अभी नालायक हो? नहीं भैया, तुम्हारे अंदर नालायकियत नहीं। कब? जब तुम बॉन्ड पेयर्स के बीच में, दो पेयर्स थे उनके बीच में बैठे हो, तुम क्या ही करोगे भाई, तो यहां पर डिस्टर्ब नहीं कर पाओगे। आप सुनना, तो जब भी दो लोन पेयर लड़ेंगे तो ज्यादा रिपल्सन करेंगे, और वो कर क्यों रहे हैं पता है? क्योंकि वो आजाद हैं, वो आजाद परिंदे हैं। वो क्या है, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा जगह लेती है। जब वो एक न्यूक्लियस के कंट्रोल में है तो वो ज्यादा जगह लेगी, लेकिन जब दो न्यूक्लियस के कंट्रोल में होगी तो कम जगह लेती है। इस वजह से लोन पेयर लोन पेयर का रिपल्सन अच्छा होता है with respect to lone pair and bond pair. अब भाई देखो, एक परिवार ऐसा है जहां पे एक बच्चा पढ़ रहा है, अब तुम तो भैया नालायक स्वभाव के हो, तो क्या तुम ज्यादा डिस्टर्ब कर पाओगे? थोड़ा सा तो कर दोगे, लेकिन ज्यादा नहीं कर पाओगे जितना तुम यहां कर लेते। अच्छा ये बात है क्या? यस सर। इसी तरीके से अगला है बॉन्ड पेयर, बॉन्ड पेयर। अब जब दोनों लोग पढ़ रहे हैं, है ना, तब तो नहीं डिस्टर्ब होगा मामला। क्लियर है जी? तो ये ऑर्डर आएगा, इसका रीजन पढ़ें। ऐसे चीजें लैंग्वेज में आती हैं, तुम्हें लगता हो कि तुम्हें ये ऑर्डर आता है तो वो कहेगा अच्छा तुम ऑर्डर जानते हो, चलो तुम्हारे साथ खेलते हैं, ये खेल देगा। फिर क्या लिखा है, the lone pair are localised on the central atom, मतलब सेंट्रल एटम पे बैठा रहता है। ठीक है जी। अगला लिखा है each bonded pair, bonded pair मतलब यहां वाला electron, is shared between two atoms. As a result, the lone pair electrons in a molecule occupy more space as compared to the bonding pair of electrons. कृपया आप पढ़े तुरंत, तुरंत इसको पढ़ के ये बताएं समझ में आया कि नहीं आया, तुरंत बताइए। चलिए चलिए बताइए, बोलो भाई यहां तक मामला समझ में आया क्या? यस सर पढ़ लिया, आगे बढ़ जाते हैं, आगे बढ़ जाओ भाई। यस आगे देखते हैं, हाइब्रिडाइजेशन का कॉन्सेप्ट सीखते हैं और आगे की दुनिया से ज्यादा पहचान बढ़ाते हैं, क्योंकि सबसे ज्यादा सवाल इन भाई साहब ने अपने अंदर समेट रखा है। चलिए निपटाते हैं इनको। क्या लिखा है? हाइब्रिडाइजेशन। सुनना ध्यान से, मैं इसको समझाऊंगा सी एच फोर मॉलिक्यूल के एग्जाम्पल को लेकर के। कार्बन था अकेला, कौन था? कार्बन था अकेला। कार्बन अकेला था तो एक बात बताओ, उसके पास वैलेंस सेल में कितने इलेक्ट्रॉन थे? आपने लिखा कि भैया ये टू एस था और टू पी थे, टू एस और टू पी, है ना, टू एस और टू पी थे। बताइए टू एस के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन थे? भैया दो इलेक्ट्रॉन थे। टू पी के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन थे? इस तरीके से दो इलेक्ट्रॉन थे। अच्छा, लेकिन कार्बन ने सोचा कि ये हमारे पास चार हाइड्रोजन जो मेरे पास आ रहे हैं बॉन्ड बनवाने के लिए, उनसे बॉन्ड बनाना है तो हमें अपने ऑर्बिटल्स के अंदर एक एक इलेक्ट्रॉन रखना पड़ेगा। कितने? एक एक इलेक्ट्रॉन्स रखना पड़ेगा। तो उसने क्या किया, थोड़ा सा आप अपने एक इलेक्ट्रॉन को एक्साइट किया, तो कार्बन इस समय एक्साइटेड स्टेट में है और सब में एक एक इलेक्ट्रॉन आ चुका है। ठीक है जी, तो इतनी बात समझ में आ गई, कार्बन की इतनी कहानी समझ में आई। लेकिन यार कार्बन ने सोचा कि यार मेरे पास एक एस ऑर्बिटल है और जो हमारे पास तीन पी ऑर्बिटल है। अब सुनना ध्यान से, अब वो क्या सोच रहा है पता है? वो ये सोच रहा है कि मेरे पास चार कटोरियां, कितनी? मेरे पास चार कटोरियां हैं जिसमें से एक कटोरी अलग है, बाकी तीन कटोरी एक जैसी है। उसने ये देखा एक कटोरी में दाल रखा है और बाकी तीन कटोरियों में चावल रखा है। दोबारा सुन लो, एक कटोरी में क्या रखा है? दाल, और तीन कटोरियों में चावल रखा है। अब आने वाले जो रिश्तेदार हैं, उसने सोचा ऐसा तो मैं कर नहीं सकता कि एक रिश्तेदार को मैं सिर्फ क्या दे दूं, दाल, और बाकी के तीनों को सिर्फ चावल चावल खिला दूं।
उसने सोचा ये मामला ठीक नहीं है, ऐसा करते हैं क्योंकि ये सारे मेरे ही रिश्तेदार हैं तो इनको बराबर की इज्जत देते हैं, क्योंकि चारों हाइड्रोजन उनके पास अप्रोच कर रहे हैं फॉर बॉन्डिंग। ठीक है, तो उसने क्या सोचा वो कहानी समझना हुआ इस कुछ इस तरीके से। उसने सोचा यार अच्छी बात तो यह है कि मम्मी से हमने कुछ सीखा था कि जब हमारे पास दाल चावल प्रेजेंट हो मिला करके खिचड़ी बना दो और चारों को खिचड़ी डिवाइड कर दो। क्या करो, चारों को खिचड़ी डिवाइड कर दो। तो क्या किया, इसको मिक्स कर दिया, इसको क्या कर दिया, मिक्स कर दिया। अब एक बात बताओ मेरे भाई, अगर तुम्हारे पास एक कटोरी दाल और तीन कटोरी चावल है तो जो फाइनल रिजल्ट आएगा उसमें भी क्वांटिटी तो उतनी ही होगी कि क्वांटिटी बदल जाएगी, खिचड़ी की क्वांटिटी तो सेम होगी ना भाई। तो यहां पर क्या हो जाएगा देखिएगा, ओवरलैप। यहां पे क्या हो जाएगा, यहां पे इस तरीके से चार कटोरियां हमारे पास प्रेजेंट हो जाएंगी। ध्यान से सुनिएगा, चार कटोरियां प्रेजेंट हो जाएंगी। यस सर, एक एस था एक पी, लेकिन अभी क्या हुआ, मिल गए। तो हम क्या कहेंगे, इनके एटॉमिक ऑर्बिटल्स कार्बन के आपस में मिक्स होकर के, इंटरमिक्स होकर के नए ऑर्बिटल्स पैदा करते हैं। तो ये नए ऑर्बिटल्स पैदा करते हैं, जिसको कह रहे हैं हम खिचड़ी, वो क्या है, नए ऑर्बिटल्स पैदा करते हैं। और इन्हीं नए ऑर्बिटल्स को हाइब्रिड ऑर्बिटल्स कहते हैं। इनको क्या कहते हैं मेरे भाई, हाइब्रिड ऑर्बिटल्स कहते हैं। ध्यान से सुन लीजिए, इनको क्या कहते हैं, हाइब्रिड ऑर्बिटल्स कहते हैं। तो हमारे पास टोटल चार हाइब्रिड ऑर्बिटल्स मौजूद होंगे। क्लियर है? Yes sir. इसके अंदर आप देखोगे, आप क्या किया आपने, चार कटोरियों में फिर से आपने खिचड़ी निकाल दी, चारों कटोरियों में फिर से आपने खिचड़ी निकाल दी। तो भैया क्या देखा आपने, एक कटोरी में आपको देखने पे लग रहा है कि हाँ इस वाले कटोरी का वन बाई फोर्थ हिस्सा एक कटोरी में आया, इस वाले का यहां पे वन बाई फोर्थ, यहां पे भी वन बाई फोर्थ, यहां पे भी वन बाई फोर्थ। इतनी बात समझ में आ गई। तो लिखने का तरीका क्या है कि भैया एक एस ऑर्बिटल और तीन पी ऑर्बिटल, मतलब एक कटोरी दाल की तीन कटोरी चावल की मिलकर के क्या बनाती है, हाइब्रिड ऑर्बिटल बनाती है या खिचड़ी बनाती है। और एक बात और है, जितने एटॉमिक ऑर्बिटल आपस में मर्ज होंगे, जितने आपस में मर्ज होंगे उतने ही नए हाइब्रिड ऑर्बिटल्स पैदा होंगे। तो यहां पर चार हाइब्रिड ऑर्बिटल्स आपको मिल जाते हैं और चारों के नाम क्या है, sp3। इस वाले का नाम भी sp3, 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 sp3। इसका मतलब अब कार्बन जो है आने वाले रिश्तेदारों को खिचड़ी आराम से दे सकता है, उस खिचड़ी का नाम है sp3 hybrid orbital. अब देखते हैं अगला, समझने की कोशिश करना। यहां पर हम, हमने क्या करा, कार्बन का, वो कार्बन का 2s लिख लिया, ये कार्बन का 2s है और 2p में आपको पता है कि एक मान लो 2px है, तो अगला क्या है, इसके परपेंडिकुलर 2py है और इन दोनों के परपेंडिकुलर एक हमने ले लिया 2pz है। यही तो था, अरे 2px, 2py, 2pz और ये 2s, आपस में ये क्या हुए, मिक्स हो गए। ये एटॉमिक ऑर्बिटल्स थे, आपस में मिक्स होकर के ये देखो भैया हाइब्रिड ऑर्बिटल्स दे देते हैं। हाइब्रिड ऑर्बिटल की शकल कुछ इस तरीके की होती है जहां पर एक छोटा लोब है, एक बड़ा लोब है और हमेशा बड़ा लोब इन्वॉल्व होता है बॉन्डिंग पर्पज के लिए। ये कौन है, ये sp3 hybrid orbital है।
ये sp3 hybrid orbital है मेरे भाई। ये कौन है? ये sp3 hybrid orbital है। ध्यान से सुनना, ये sp3 hybrid orbital, सकल सूरत इसकी ऐसी बनाई जाती है। अच्छा जी, मामला समझ में आ गया। अब क्या है? Intermixing of pure atomic orbital before bonding to produce new hybrid orbital specially for the bonding purpose is known as hybridization. कहानी क्लियर है? यस सर। अब देखना क्या हुआ, हमारे पास है भैया देखो एक कार्बन, ये कौन है? ये हमारे पास एक कार्बन है। अब कार्बन ने क्या देखा कि मेरे पास चार sp3 hybrid orbitals आ चुके हैं। अब चार ऑर्बिटल्स, ऑर्बिटल्स का मतलब क्या होता है? इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी। तो क्या होगा, एक दूसरे से दूर करने की कोशिश करेगा। चार को अगर वो अपने स्फेयर पर रखना चाहे कार्बन, तो कहां रखेगा? टेट्राहेड्रल फैशन में रखेगा। और जब टेट्राहेड्रल फैशन में रखेगा तो दो लोब्स के बीच में जो डिग्री आएगी वो 109 डिग्री 28 मिनट आएगी। बात समझ नहीं आई तो यहां पे देखिएगा, कार्बन ने पहले क्या किया, अपने एक ऑर्बिटल को बुलाया। क्या क्या देखना भैया ध्यान से, अपने उसने क्या किया, एक ऑर्बिटल को बुलाया, फिर उसने दूसरे ऑर्बिटल को बुलाया भैया तुम भी आ जाओ, तीसरे ऑर्बिटल को बुलाया sp3 को, चौथे को भी बुलाया। और वहां पे कैसे बुलाया देखना, यहां और इसके बीच में डिग्री कितना, 109 डिग्री 28 मिनट, इनके इनके बीच में 109 डिग्री 28 मिनट, इनके इनके बीच में 109 डिग्री 28 मिनट। मतलब कि कार्बन ने पहले से ही उसको 109 डिग्री 28 मिनट पर अरेंज कर रखा है। अब कहेगा अब भैया हाइड्रोजन आ जाओ, मेरे घर में तैयारी पूरी है, मैं आपके साथ बॉन्ड करने को तैयार हूं। अब आएगा बॉन्ड, देखना भैया क्या होगा। अब चार बॉन्ड्स अप्रोच करेंगे, फोर बॉन्ड्स अब अप्रोच करेंगे कुछ इस तरीके से। पहले से ये प्रेजेंट था, एक हाइड्रोजन देखिए भैया यहां पे आएगा इस तरीके से इनसे जुड़ने के लिए, एक हाइड्रोजन आएगा यहां पे इस तरीके से, अगला हाइड्रोजन इनकी तरफ, अगला हाइड्रोजन भैया इनकी तरफ। तो चारों हाइड्रोजन अब रीच कर रहे हैं किससे मिलने के लिए, sp3 hybrid orbital of carbon से मिलने के लिए। अगले में आप देखेंगे कि यहां पर बॉन्ड बन रहा है। बॉन्ड किसके बीच में, कार्बन का ये क्या है, कार्बन का ये sp3 hybrid orbital, क्या है ये sp3 hybrid orbital है, और जो ये s है ये क्या है भाई, हाइड्रोजन के पास क्या है, 1s है। तो यहां पर ओवरलैपिंग कैसी है, कार्बन के sp3 hydrogen के 1s के बीच में ओवरलैपिंग है, तब जाके यहां पे सिग्मा बॉन्ड का फॉर्मेशन हो रहा है, तब जाके यहां पे सिग्मा बॉन्ड का फॉर्मेशन हो रहा है। इसी तरीके से यहां पे भी क्या होगा सिग्मा बॉन्ड का, यहां पे भी सिग्मा बॉन्ड का फॉर्मेशन। तो चार के चारों सिग्मा बॉन्ड क्या है, सेम है। क्यों, क्यों सेम है भाई, सेम क्यों है, क्योंकि कार्बन ने चारों से ओवरलैप कराने के लिए sp3 दिया और हाइड्रोजन के पास अपना 1s था। तो ओवरलैपिंग अगर सेम होगी तो ये वाली बॉन्ड लेंथ, ये वाली बॉन्ड लेंथ, ये वाली बॉन्ड लेंथ, ये वाली बॉन्ड लेंथ सब के सब सेम होंगे। तो आप कहेंगे कि जब कभी भी आपको CH4 पे चर्चा की जाए तो आपसे पूछा जाए कि बताइए ये सारे बॉन्ड सेम है क्या, ये सारे बॉन्ड सेम है क्या, तो लिखना हाँ सारे बॉन्ड सेम है।
क्यों सेम है? क्योंकि ओवरलैपिंग सेम थी। ओवरलैपिंग क्यों सेम हुई? क्योंकि कार्बन ने पहले से ही हाइब्रिड ऑर्बिटल्स तैयार करके रखे थे चार, और हाइड्रोजन के साथ हो गई ओवरलैपिंग। ये मैं इसलिए सिखा रहा हूं, इसके पीछे रीजन है ताकि ना आपके दिमाग में कॉन्सेप्ट क्लियर हो। पहले आपको यह समझ में आए कि एक्चुअली हाइब्रिडाइजेशन क्यों है और क्या है। क्या है कि आप ना अभी ये जरूर हाइब्रिडाइजेशन निकालना आता होगा आपको, बट ये कॉन्सेप्ट जानना जरूरी है, क्योंकि अगर ये सीख गए तो ये लैंग्वेज के फॉर्मेट में जो बनाए जाते हैं ऑप्शन वो आप कर ले जाओगे, अदरवाइज तकलीफ होगी आपको। आप देखते हैं calculation of state of hybridization, मुझे पता है बहुत सारे लोग माहिर होंगे, आप जवाब देना शुरू करिए। चलिए आपका वक्त आ चुका है, सबसे ज्यादा प्रैक्टिस आपने इसी का किया है। क्या ये स्टेट ऑफ हाइब्रिडाइजेशन किसी सेंट्रल एटम का आपको हाइब्रिडाइजेशन निकालना है तो वहां पे हम निकालते हैं स्टेरिक नंबर से। स्टेरिक नंबर का मतलब कुछ और खास नहीं, स्टेरिक मतलब होता है भीड़। आपके एटम के किनारे कितनी भीड़ लगी हुई है, कितने वहां पे साइड एटम है, तो ये क्या लिखा है साइड एटम, कितने नंबर ऑफ साइड एटम है और आपके सेंट्रल एटम पे कितना लोन पेयर है, वही जोड़ दीजिए, उस एटम के किनारे की भीड़ के बारे में पता चल जाएगा। तो steric number is equal to number of side atom plus number of lone pair. आप पढ़िए, चलिए अगला खुद बताइए, अगर स्टेरिक नंबर टू है तो वहां पर किस तरीके का हाइब्रिडेशन होगा? मैं कमेंट देखना चाहता हूं। चलो भाई छापो, यहां पे क्या बोलोगे? दो है अगर तो एक एस और एक पी मिलकर के sp2 hybridisation होगा, है ना? अरे sp hybridisation होगा ना भाई, एक एस और एक पी। अच्छा, अगर sp hybridisation होगा तो ज्योमेट्री वहां पे लीनियर देखने को मिलेगी। कैसी? लीनियर देखने को मिलेगी। अच्छा, अगर थ्री होगी, कमेंट में आओ, कमेंट में आओ भैया क्या होगा? एक एस एक पी और एक क्या है यहाँ पे दूसरा पी। अरे भैया ये मान लो पी एक्स है तो यहां पर ये पी एक्स हो गया तो ये पी वाई, ये तीनों आपस में मर्ज हो गए तो sp2 hybridisation. अगर sp2 hybridisation तो आप क्या बोलोगे वहां पर? ट्राइगोनल प्लेनर। क्या? ट्राइगोनल प्लेनर। सर पढ़ रखा है ये सब तो आता है, कोई बात नहीं, एक बार देखते हैं। यहाँ पे फोर नंबर पे देखिए ये क्या हो जाएगा, स्टेरिक नंबर अगर फोर हुआ तो ये पी एक्स है, ये पी वाई है, ये पी जेड है और आएगा भैया ज्योमेट्री टेट्राहेड्रल। फाइव के केस में क्या बोलोगे, ये पी एक्स, इसके बाद ये पी वाई, ये पी जेड। अब बताओ ये वाला डी क्या होगा, जवाब दीजिए, मैं वेट कर रहा हूं आपका। चलिए चलिए बताइए, चलिए चलिए बताइए भैया क्या होगा यहां पे, यहां पे क्या लिखा जाए भैया? देखो यहां पे डी जेड स्क्वायर लिखा जाए। क्या लिखा जाएगा? डी जेड स्क्वायर लिखा जाएगा। क्लियर है जी, मामला समझ आ रहा है? Yes sir. D Z square, D Z square trigonal bipyramidal बनेगा। सर ये तो पहले से सीखा हुआ है, कोई बात नहीं। ये क्या है भैया? P X P Y P Z. ये देखो जो ऊपर लिखा है वो पहले नीचे भी छापो, डी जेड स्क्वायर। अगला क्या होगा? डी, अच्छा डी लिखा हुआ था, सिर्फ हमें क्या लिखना है? X square minus Y square, X square minus Y square. बहुत सारे लोगों ने डी जेड स्क्वायर तो छाप ही दिया होगा।
अच्छा जी, यहां पे क्या हो जाएगा भैया? ऑक्टाहेड्रल। सेवन की बात करें तो सेवन में देखिएगा, ये पी की बात तो क्लियर है कि पी एक्स होगा, पी वाई होगा, पी जेड होगा। ऊपर जो लिखा है वो डी जेड पहले छापो, पहले वो इत्मीनान से छाप लो। अगला क्या होगा? एक्स वाई। नया जो आएगा वो क्या होगा? D x Y. तो यहां पर हाइब्रिडाइजेशन क्या होगा लिख ले जाओगे, ये S P, S P two, S P three, S P three D, S P three D two, S P three D three, ठीक है जी। यहां पर क्या बोला जाएगा? ज्योमेट्री पेंटागोनल बाइपिरामिडल। क्या? पेंटागोनल बाइपिरामिडल। तो देखो भैया, स्टेट ऑफ हाइब्रिडाइजेशन से आप किसी की ज्योमेट्री निकाल सकते हैं, सेंट्रल एटम के किनारे किस तरीके से वो अरेंज्ड है वो चीज निकाली जा सकती है। कोई शक कोई संदेह तो नहीं है किसी को? कोई शक कोई संदेह तो नहीं है किसी को? यस, आगे आ जाते हैं। एसपी हाइब्रिडाइजेशन। एसपी हाइब्रिडाइजेशन समझना मेरे भाई, समझना। आगे हमने एग्जांपल में लिखा BeCl2। हमें पता है कि हमारा जो बेरिलियम है उसके पास दो इलेक्ट्रॉन है, तो वो क्या करेगा? क्लोरीन के साथ ऐसे रिश्ते बनाएगा, और दो इलेक्ट्रॉन को बेरिलियम क्या करेगा? अपने, अपने स्फीयर पर एक दूसरे को 180 दूरी पर रखेगा, मतलब theta is equal to 180। SP hybridisation के अंदर, अरे भैया ये बात तो पता होगी, थीटा क्या हो जाएगा? 180 डिग्री हो जाएगा। यस सर, मामला क्लियर है। हुआ क्या होगा? बेरिलियम का, बेरिलियम के पास था क्या? टू एस था, है ना, टू एस था और टू पी थे, टू एस और टू पी थे, तो टू एस में दो इलेक्ट्रॉन थे, तो उसने जंप करा के एक में पी कर दिया, तो ये है two S, two P X, two P Y, two P Z, two P Y and two P Z. होगा क्या? ये दोनों आपस में मिलेंगे, एसपी हाइब्रिडाइजेशन है ना मेरे भाई। अरे हमारा स्टेरिक नंबर कितना आया? दो। कैसे पता चला सर? स्टेरिक नंबर निकाल के चेक कर लो, स्टेरिक नंबर निकाल के चेक करो। Steric number is equal to number of side atom कितने हैं? दो। क्या कोई लोन पेयर है बेरिलियम पे? नहीं, इसका मतलब स्टेरिक नंबर टू। स्टेरिक नंबर टू मतलब एसपी हाइब्रिडाइजेशन। एक्चुअली इस तरीके से चलना है। फिर दोनों को आप मर्ज कराएंगे, क्या मिलेगा आपको? कितने हाइब्रिड ऑर्बिटल्स मिलेंगे सर? दो एटॉमिक ऑर्बिटल आपने मर्ज कराए तो दो हाइब्रिड ऑर्बिटल भी मिलेंगे, तो दो हाइब्रिड ऑर्बिटल, तो आपको क्या मिल गए? दो एसपी हाइब्रिड ऑर्बिटल्स मिल गए। और ये लोग क्या हैं? ये लोग तो क्या कर रहे हैं भैया? ये लोग हाइब्रिडाइजेशन में पार्ट नहीं कर रहे हैं, तो ये pure atomic form, pure atomic orbital के फॉर्म में रहेंगे, लेकिन ये मिक्स होकर के हाइब्रिड ऑर्बिटल्स बना रहे हैं। और ये दोनों कौन है? एसपी हाइब्रिड ऑर्बिटल्स हैं। अच्छा जी, तो ये क्या है? ये वैसा बचा रहेगा, ये भी ऐसा बचा रहेगा, है ना। बेरिलियम के पास ये दोनों ऐसा ही खाली पड़े रहेंगे, अ, P Y and P Z. कोई समस्या तो नहीं ना किसी को? नहीं होनी चाहिए। अब देखो हुआ क्या होगा कि जो बेरिलियम है, ध्यान से सुन लो, एक ही बार बताऊंगा इस चीज को। एसपी हाइब्रिड ऑर्बिटल्स कैसे लगते हैं, देखो एक इधर बना दो, छोटा वाला इधर बना सकते हो, लेकिन मैं उसको नहीं बना रहा हूं for the sake of simplicity, है ना, उसको हटा रहा हूं मैं। तो ये हुआ क्या कि जो हमारे पास दो एसपी हाइब्रिड ऑर्बिटल्स थे, बेरिलियम ने उसको एक दूसरे से इस तरीके से अरेंज कर दिया और दोनों में उसने क्या किया, एक एक इलेक्ट्रॉन रख दिए। यही हुआ होगा ना भाई? अच्छा यही हुआ। बाद में क्या हुआ, क्लोरीन आया, पेयर हो गया, क्लोरीन आया, पेयर हो गया और बॉन्ड बन गया। पहले से ही बेरिलियम ने उसको क्या किया, 180 पर रखा हुआ था। मामला क्लियर है क्या?
आइए अगला देखते हैं, बताइए CO2 में क्या होगा? CO2 में भी सेम कहानी है, तुरंत बता देना, है ना। कार्बन पे हाइब्रिडाइजेशन बताओ, कार्बन पे हाइब्रिडाइजेशन क्या होगा सर? दो साइड एटम है, कोई भी लोन पेयर नहीं है, मतलब कि दो है, अगर दो है तो sp hybridisation है, तो निश्चित रूप से थीटा क्या आएगा, 180 डिग्री आएगा, कोई शक नहीं, कोई संदेह नहीं। अगला है N2। N2 की बात पढ़ाना बहुत जरूरी है, ध्यान से सुनिएगा। N2 में क्या होता है, ट्रिपल बॉन्ड N, लेकिन नाइट्रोजन की खोपड़ी पे यहाँ पे लोन पेयर, ये लोन पेयर। अब मैं आपसे एक चीज पूछता हूं कि यहाँ पे नाइट्रोजन पे हाइब्रिडाइजेशन कितना, तो आप कहोगे देखो इसके पास एक साइड एटम है, इस नाइट्रोजन के पास एक साइड एटम है और यहां पर एक लोन पेयर है, मतलब कि टू, टू मतलब एसपी। नाइट्रोजन पर निश्चित रूप से एसपी हाइब्रिडाइजेशन है, एसपी हाइब्रिडाइजेशन है। अब मैं पूछता हूं ये लोन पेयर कहां होगा, तो कहना, तो भैया क्या कहना कि देखो यार एक एसपी हाइब्रिड ऑर्बिटल ये है, एक एसपी हाइब्रिड ऑर्बिटल ये है। सामने वाला जो नाइट्रोजन था उसने एक एसपी हाइब्रिड ऑर्बिटल के साथ इसके साथ सिग्मा बॉन्ड बना लिया, दूसरा ऐसे बना लिया। अभी मैंने क्या दिखाया है, अभी मैंने सिर्फ इस नाइट्रोजन के दो एसपी हाइब्रिड ऑर्बिटल, इसके भी दो एसपी हाइब्रिड ऑर्बिटल दिखाए। मामला क्लियर है क्या? यस सर क्लियर है। अब देखो हुआ क्या है, ध्यान से सुनना। इस नाइट्रोजन ने अपना एक इलेक्ट्रॉन दिया, इन भाई साहब ने अपना एक इलेक्ट्रॉन दिया, तो इनके एसपी एसपी आपस में मिलकर के एक बॉन्ड बनाएंगे जो कि है सिग्मा बॉन्ड। हाइब्रिड ऑर्बिटल्स क्या करते हैं मेरे भाई, हाइब्रिड ऑर्बिटल्स अपने अंदर या तो अपने से खुद को क्या बनवा सकते हैं, खुद से क्या बनवा सकते हैं, सिग्मा बॉन्ड, या तो वो लोन पेयर रखते हैं। लेकिन कभी भी हाइब्रिड ऑर्बिटल्स पाई बॉन्ड नहीं बनाया करते। चलो बताओ रीजन क्या है, हाइब्रिड ऑर्बिटल्स कभी भी पाई बॉन्ड नहीं बनाया करते, रीजन बता सकता है कोई? हाइब्रिड ऑर्बिटल या तो लोन पेयर रखेगा या तो सिग्मा बॉन्ड, तो चलो सिग्मा बॉन्ड बना दिया। अब देखो जो ये लोन पेयर है ना, ये लोन पेयर कहां रहता है, एसपी हाइब्रिड ऑर्बिटल के अंदर, एसपी हाइब्रिड ऑर्बिटल के अंदर। तो आप कहेंगे नाइट्रोजन पर जो ये लोन पेयर है, सब लोग बताओ, सब लोग बताओ भाई क्या है ये, एसपी हाइब्रिड ऑर्बिटल के अंदर लोन पेयर प्रेजेंट है, और सेम कहानी यहां पर भी है। तो कभी भी हाइब्रिड ऑर्बिटल्स के अंदर क्या जा सकता है, या तो वो सिग्मा बॉन्ड बनाने जा सकता है, या तो अपने अंदर वो लोन पेयर रख सकता है, लेकिन कभी भी पाई बॉन्ड नहीं बनाता। मैं पूछता हूं क्यों नहीं बनाता, मैं पूछता हूं क्यों नहीं बनाता, रीजन कोई बता सकता है? रीजन कोई बता सकता है? भैया एमओटी इस तरीके से पढ़ाऊंगा, विश्वास मानो अगले पंद्रह, जब भी पढ़ाऊंगा पंद्रह मिनट के अंदर एमओटी खत्म हो जाएगी, और उसके बाद आपसे एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होंगे, सारे टाइप के सब कुछ पढ़ाऊंगा कम से कम टाइम में। लेकिन अभी सुनिए यहां पे ध्यान से, ठीक है जी। तो आप बताइए पाई बॉन्ड क्यों नहीं बनाएगा? अरे सर आप ही ने तो बताया था कि हाइब्रिड ऑर्बिटल कुछ इस तरीके का होता है, कुछ इस तरीके का होता है, और इसमें एक ही लोब है जो बॉन्डिंग करता है, दूसरा वाला लोब बॉन्डिंग नहीं करता, ये वाला बॉन्डिंग ही नहीं करता। अब जब हमारे हाइब्रिड ऑर्बिटल में एक ही लोब है तो वो या तो सिग्मा बना ले या तो अपने अंदर लोन पेयर रख ले, लेकिन पाई बॉन्ड तो नहीं बना सकता, क्योंकि पाई बॉन्ड के लिए हमें दो ऐसे लोब चाहिए जो ओवरलैप करते हो। समझ आया क्या? अरे समझ में आया क्या? ये है इसका रीजन, कहानी समझ में आ गई होगी शायद। अगला देखते हैं sp2। sp2 hybridisation में आप क्या देखते हो, स्टेरिक नंबर कितना आएगा, दो, देख लीजिएगा, सॉरी स्टेरिक नंबर क्या आएगा, थ्री।
बी एफ थ्री देखो, बी एफ थ्री में क्या है, बोरोन है, तीन फ्लोरीन उससे लगे हुए हैं, कितने, तीन फ्लोरीन उससे लगे हुए हैं, ठीक है जी। आपसे मैं पूछूं ये थीटा कितना होगा, आप कहेंगे ये थीटा 120 डिग्री होगा, क्योंकि, क्योंकि रीजन बताइए, क्योंकि इस बोरोन पे sp2 hybrid. कैसे पता चला सर? अरे भैया इस बोरोन के पास कोई भी लोन पेयर नहीं है, जीरो। कितने साइड एटम है, कितने साइड एटम भैया, तीन, तो ओवरऑल रिजल्ट आया तीन, ओवरऑल रिजल्ट आया तीन। इतनी बात समझ में आई क्या? देख लो, इतनी बात समझ में आई क्या? अच्छा, और sp2 पे आपको पता है कि थीटा कितना आता है, 120 डिग्री आता है। मैं समझा देता हूं, यहां पे क्या है, टू एस है, टू पी है, है ना। यहां पे क्या हुआ, तीन लोग मिक्स हुए, तीन लोग मिक्स हुए, क्या हो जाएंगे हमारे पास? देखो भैया ये बहुत ध्यान से देखना, यहां पे ध्यान से देखना, हमारे इस, अ, बोरॉन के पास तीन sp2 hybrid orbital आ गए। ये भी sp2 है, इसके पीछे देखो ये छोटा सा बनाया है, इसके पीछे ये बनाया, इसके पीछे ये बनाया। तो यहां पे ये हम क्या दिखा रहे हैं कि हमारे पास तीन sp2 hybrid orbitals हैं, तीन sp2 hybrid orbitals हैं, जिसको आपने एक दूरी, एक दूसरे से कितने एंगल पे लगा रखा है, एक दूसरे से थीटा is equal to 120 degree पर रखा। क्यों रखा? ताकि इनके आपस में रिपल्सन मिनिमाइज हो। जब वो पहले से ही बोरॉन तैयार है sp2 hybrid orbital लेकर के थीटा is equal to 120 पर, तो फ्लोरीन भी आकर के वहीं लग जाएगा। तो निश्चित रूप से ये बॉन्ड पेयर्स के बीच में थीटा कितना आएगा, 120 डिग्री आएगा। कोई शक कोई संदेह तो नहीं ना किसी को? नहीं होना चाहिए। सर ऐसे क्यों है? ऐसे समझा नहीं मैं, ऐसे मतलब होता है side atom, number of side atom, S A side atom, number of lone pair. Side atom देखो कितना है, बोरॉन के किनारे कितने साइड एटम है, बोरॉन को छोड़ के देखो किनारे किनारे कितने लोग लगे हैं, इससे जुड़े हुए कितने लोग हैं, तीन, तो तीन साइड एटम है। लोन पेयर तो कोई है नहीं क्योंकि इनके पास तीन ही इलेक्ट्रॉन थे, तीनों ने बॉन्ड बना दिए, ठीक है जी। इसी तरीके से आगे बढ़ जाते हैं। अगला है sp3 hybridization. sp3 hybridization में आपको पता है कि स्टेरिक नंबर कितना आएगा, 4, और वहां पे अगर आप ज्योमेट्री देखोगे तो टेट्राहीड्रल आएगा। क्या आएगा? टेट्राहीड्रल आएगा। कोई शक कोई संदेह तो नहीं, क्या आएगा? टेट्राहीड्रल आएगा, ठीक है। अच्छा मैं पीछे एक चीज पढ़ाना चाहता हूं, यहां पे मैं आपको SO2 सिखाना चाहता हूं। क्या? SO2। SO2 का स्ट्रक्चर बनाओगे क्या होगा, सल्फर के आउटर सेल में भैया 6 इलेक्ट्रॉन, यहां पे 2 इलेक्ट्रॉन ये बॉन्ड बना देगा, 2 यहां बना देगा, तो एक क्या होगा, लोन पेयर, एक क्या होगा, लोन पेयर। अगर मैं पूछूं कि इस SO2 में इस सल्फर पर क्या आएगा स्टेट ऑफ हाइब्रिडाइजेशन, तो आप कहेंगे इसके किनारे निकाल लो सर, स्टेरिक नंबर कितने, 2 साइड एटम, लोन पेयर कितने हैं, एक, इसलिए ये हो जाएगा 3, ठीक है जी। समझ में आई बात? मैं कोई ट्रिक विक नहीं पढ़ाता यहां पे, क्यों? क्योंकि आपको ना स्ट्रक्चर सबका बनाना आना चाहिए, तभी फायदेमंद है पढ़ने का, क्योंकि सवाल हर तरीके का आ रहा है, ठीक है जी। तो स्टेरिक नंबर 3, अगर स्टेरिक नंबर 3 तो sp2 hybridization, और वहां पे थीटा 120 होने की कोशिश जरूर करेगा, लेकिन यहां पे क्या है, लोन पेयर, वो लोन पेयर क्या करेगा, इसको भी रिपेल करेगा, इसको भी रिपेल करेगा। अगर यहां पे इस तरीके से रिपल्सन होगा तो क्या ये 120 रह पाएगा? नहीं। अगर सही से बोलूं तो थीटा 119 डिग्री यहां पे मिलता है। कितना मिलता है थीटा 119 डिग्री, लेकिन मैं इसको लिखूंगा कि 120 से कम होगा, क्योंकि वो आपको रटना नहीं है वो फैक्टर, ठीक है जी। थीटा क्या होगा, 120 से कम होगा।
वन थीटा क्या होगा? 120 से कम होगा। क्लियर है जी? यहां पे क्यों होगा कम? क्योंकि इन्होंने रिपेल करके छोटा कर दिया होगा। अब आपको क्या यहां पे मैंने ये बताने की कोशिश करी थी कि यहां पे sp2 hybridization होगा, ठीक है जी, नहीं बताया बता देता हूं, sp2 hybridization होगा। अब मैं पूछता हूं एक सवाल, ये जो लोन पेयर है ना, ये लोन पेयर कहां पे रहता है? तो आप कहेंगे ये lone pair sp2 hybrid orbital के अंदर रहता है। कहां रहता है? sp2 hybrid orbital के अंदर रहता है। बोलो भाई मामला क्लियर है? बोलो भाई मामला क्लियर है? मामला क्लियर है क्या? अरे ट्रिक की जरूरत नहीं है, कोई ट्रिक नहीं चाहिए, यही ट्रिक है। नंबर आप, आप आपको देखो शुरुआत में ही, इसीलिए मैंने क्या सिखा दिया कि किसी भी सेंट्रल एटम के वैलेंस सेल में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं। वैलेंस सेल में आपको क्या करना है, इलेक्ट्रॉन निकालना है। निकालने के बाद जैसे मान लो बी एफ थ्री था, हमने देखा कि तीन, बोरॉन के पास तीन इलेक्ट्रॉन होते हैं, वैलेंस सेल में तीन इलेक्ट्रॉन होते हैं, और फ्लोरीन हमेशा एक बॉन्ड बनाता है, फ्लोरीन हमेशा एक बॉन्ड बनाता है, फ्लोरीन हमेशा यहां पे एक बॉन्ड बनाता है। तो भैया तीनों इलेक्ट्रॉन तो चले गए बॉन्ड बनाने में, इसका मतलब क्या हुआ कि यहां पे स्टेरिक नंबर थ्री आएगा, लोन पेयर कोई है ही नहीं। समझ बात आई? लेकिन SO2 के केस में सल्फर के किनारे छह इलेक्ट्रॉन थे, तो अगर कहीं पे ऑक्सीजन लगेगा, ध्यान सुनना, अगर कोई चार्ज नहीं है, कृपया ये लाइन ध्यान सुने, यहां पर अगर कोई भी चार्ज नहीं है तो ऑक्सीजन क्या है, न्यूट्रल, और न्यूट्रल ऑक्सीजन दो बॉन्ड बनवाएगा। कितने? दो बॉन्ड बनाएगा, तो इनके दो इलेक्ट्रॉन के साथ गठबंधन, इनके दो इलेक्ट्रॉन के साथ गठबंधन, तो चार तो चले गए तो दो बच गए, दो बच गए तो उसको एक लोन पेयर कहते हैं। कृपया इसी तरीके से निकालें, उसका रीजन ये है कि आपको सबका स्ट्रक्चर भी सही तरीके से पता होना चाहिए, गलती होने के चांस कम हो जाते हैं यहाँ पे। अच्छा जी, समझ गए होंगे शायद, मैं आगे बढ़ जाता हूं। अब देखिए भैया अगला लिखा हुआ है, देखो हमने सी एच फोर में तो समझा दिया आपको, सी एच फोर में मैंने क्या समझाया कि सी एच फोर में कार्बन की खोपड़ी पे क्या रहता है, कार्बन पे sp3 hybridization रहता है। उसी तरीके का एक दूसरा मॉलिक्यूल है NH4 positive. NH4 positive कैसे बनाएंगे? नाइट्रोजन के किनारे कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं सर? पांच होते हैं। प्लस का मतलब एक इलेक्ट्रॉन नाइट्रोजन से हटा दिया तो क्या हो जाएंगे, चार, चार हो गए, तो चार हाइड्रोजन एक एक बॉन्ड आराम से यहां पे बना पाएगा। देखो ये बात समझ में आई? Yes sir. अब देखो अगर मैं इस नाइट्रोजन की बात करूं तो यहां पर स्टेरिक नंबर कितना होगा, कितने साइड एटम है, एक दो तीन चार, चार साइड एटम है। अरे साइड एटम तो यहीं गिन लोगे यार, ये चार, चार साइड एटम, क्या कोई लोन पेयर नहीं, इसका मतलब क्या आएगा, स्टेरिक नंबर फोर। अगर स्टेरिक नंबर फोर है तो यहां पर क्या आएगा, बोलो भाई जल्दी बोलो, sp3 hybridization आएगा। क्लियर है? अगला देख लेते हैं जिससे शायद आप परेशान होते होंगे, जेनॉन O four, XeO4। आप क्या बोलेंगे? आपको पता है सर कि जेनॉन के आउटर सेल में आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं और हमारा न्यूट्रल है ऑक्सीजन, और न्यूट्रल ऑक्सीजन कितने बॉन्ड बनाते हैं, दो बॉन्ड। इसका मतलब है चार ऑक्सीजन क्या करेंगे, चार ऑक्सीजन क्या करेंगे, इसके साथ दो दो बॉन्ड बना करके ये रिश्तेदारी कर लेंगे। बोलो भाई ये रिश्तेदारी कर लेंगे, कर लेंगे कि नहीं कर लेंगे भाई?
ये चीज कर लेंगे कि नहीं कर लेंगे? यस सर कर लेंगे। देखो ये भी sp3 ही है, क्यों? क्योंकि यहां पर साइड एटम कितने हैं? तीन, तीन साइड एटम है। क्या कोई जेनॉन के ऊपर लोन पेयर नहीं, इसका मतलब सॉरी साइड एटम तीन कैसे हो जाएगा? चार होगा। कितने होंगे? चार होगा। तो यहाँ four plus zero equal to four, ये हो जाएगा sp3 hybridisation, मतलब टेट्राहेड्रल। यहाँ पे इसकी ज्योमेट्री क्या आएगी? टेट्राहेड्रल। मैं पूछूं ये थीटा कितना होगा, तो लिखना ये थीटा 109 डिग्री 28 मिनट होगा। यहाँ पे ये थीटा कितना होगा? सेम है ना, सेम वही थीटा यहाँ पे चिपका दीजिए, 109 डिग्री 28 मिनट होगा। इतनी बात समझ में आई? यस। अब अगली चीज देखिए NH3। NH3 में अगर आप देखिए तो क्या मिलेगा आपको? नाइट्रोजन, नाइट्रोजन से लगे हुए हैं कितने भैया? हाइड्रोजन, तीन हाइड्रोजन, तीन हाइड्रोजन और एक इसकी खोपड़ी पे लोन पेयर, एक इसकी खोपड़ी पे लोन पेयर। मामला क्लियर है क्या? यही है क्या कुछ और पढ़ा है हमने? सर यही पढ़ा है हमने। तो नाइट्रोजन पे अगर आप निकालेंगे हाइब्रिडाइजेशन तो आप कहेंगे तीन तो साइड एटम, एक लोन पेयर, मतलब sp3 hybridisation. क्या? sp3 hybridisation. तो यहां पे देखें कृपया, यहां पे देखें ये बना है नाइट्रोजन सेंट्रल एटम है, ये लोन पेयर है, ये तीन क्या है इसके साइड एटम हाइड्रोजन से। क्या मैंने इसी तरीके से बनाया? यस। नीचे देखो एक ट्रायंगल दिख रहा है, इसको कहते हैं ट्राइगोनल पिरामिडल, या इसको सिर्फ पिरामिडल भी कहा जाएगा। कब? जब हम लोन पेयर को हटाएंगे। दोबारा बताता हूं, ज्योमेट्री के अंदर आप बोलेंगे कि इसकी जो ज्योमेट्री है ना, इसकी ज्योमेट्री टेट्राहेड्रल है। ज्योमेट्री निकलती है हाइब्रिडाइजेशन से, लेकिन एक चीज होती है शेप। शेप में हम क्या करते हैं, इस लोन पेयर को हटा देते हैं। लोन पेयर को हटा दीजिए, क्या किया मैंने? लोन पेयर को हटा दिया। कैसा दिख रहा है ये? अरे सर ये तो पिरामिड लग रहा है, एक ट्रायंगल पर एक पिरामिड बना हुआ है, इसलिए इसका नाम है ट्रायगोनल पिरामिडल। क्या नाम है? ट्रायगोनल पिरामिडल। नोट डाउन करें इस चीज को, इसको क्या बोलेंगे? Trigonal pyramidal. अगला देख लें, अगला है XiO3। XiO3 में देखिए जेनॉन है, कितने ऑक्सीजन है भाई? तीन ऑक्सीजन, तीनों न्यूट्रल, कितने बॉन्ड बनाएंगे? दो दो। अब बताइए अगर छह इलेक्ट्रॉन जेनॉन के चले गए बॉन्ड बनाने में, तो जेनॉन के पास इलेक्ट्रॉन कितने बचे? दो। इसका मतलब क्या हुआ कि यहां जेनॉन के केस जो है NH3 की तरह ही होगा और यहां पर भी ट्राइगोनल पिरामिडल ही आएगा। यहां पे क्या आएगा? ट्राइगोनल पिरामिडल ही आएगा। कोई शक कोई संदेह तो नहीं है किसी को? क्या आपको ये सारी चीजें निपटती जा दिख रही हैं? यस सर दिख रही हैं। अगला देख लेते हैं, वाटर के केस में देखो, वाटर में क्या होगा भैया? ऑक्सीजन के पास total number of electron valence shell में छह, छह में से दो ने बना लिया बॉन्ड, तो क्या होगा? लोन पेयर होगा। इसके अंदर क्या होगा भैया? लोन पेयर होगा। इस तरीके का होगा क्या? यस सर। अब एक चीज समझना, यहां पे इसका शेप निकला, शेप निकालने का मतलब होता है लोन पेयर को हटा देना। लेकिन मैं अगर कहूं वाटर की ज्योमेट्री बताओ, तो ज्योमेट्री निकलती है डायरेक्ट हाइब्रिडाइजेशन से। ऑक्सीजन पे दिख रहा है दो लोन पेयर, दो साइड एटम, मतलब sp3 hybridisation होगा, क्योंकि स्टेरिक नंबर 4 है। इसका मतलब अगर स्टेरिक नंबर 4 है, sp3 है, तो टेट्राहेड्रल इसकी ज्योमेट्री है। लेकिन शेप क्या होगा? ये तो ज्योमेट्री है, शेप में क्या करना है आपको, ये लोन पेयर्स हटा देने हैं। तो ये कैसा दिख रहा है? बेंट दिख रहा है। कैसा दिख रहा है? बेंट दिख रहा है। तो यहां पर शेप की अगर बात की जाए तो बेंट होगा, लेकिन H2O के ज्योमेट्री की बात की जाए तो ये टेट्राहेड्रल होगा। क्या होगा? टेट्राहेड्रल होगा। अगला सवाल देखिए, एच ओ नेगेटिव, देखना क्या है, एक हाइड्रोजन एक ही बॉन्ड बनाता है ऑक्सीजन के साथ, ऑक्सीजन की खोपड़ी पर नेगेटिव है, अरे देखो एक ने तो एक इलेक्ट्रॉन बना लिया इधर, नेगेटिव का मतलब एक और ले लो, नेगेटिव का मतलब एक और इलेक्ट्रॉन आ जाएगा, ठीक। लेकिन उसके पास अपने कितने थे, छह, तो वो बनाइए, एक यहाँ पे है, दो तीन चार पाँच छः, छह हो गए, एक दो तीन चार पाँच छः, और एक और आ गया सात, लेकिन एक बना लिया बॉन्ड, इसका मतलब यहाँ पे तीन लोन पेयर, इसका मतलब यहाँ पे क्या, तीन लोन पेयर होगा क्या, बोलो भाई, तीन लोन पेयर एक बॉन्ड पेयर, तीन लोन पेयर एक बॉन्ड पेयर, सीधी लाइन आएगी, है ना। क्यों? क्योंकि भैया यहाँ पे सिर्फ केवल एक ही बॉन्ड पेयर है, बाकी हम क्या करेंगे शेप के अंदर लोन पेयर हटा देंगे, लोन पेयर्स को हमने रिमूव कर दिया, सीधा क्या मिला, लीनियर, तो देख लो यहाँ पर लीनियर है। तो इसका मतलब है कि टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री के अंदर ये सब भी कंसीडर किए जाते हैं, लेकिन शेप की बात करें तो लोन पेयर हटा करके आप जवाब दे सकते हैं, कोई शक कोई संदेह तो नहीं है किसी को, नहीं होनी चाहिए। अगली चीज देखें, परसेंटेज एस करेक्टर। देखो भैया हमारा ऑर्बिटल है, आपके सामने परसेंटेजेस लिखना है। अब हमारे पास एस ऑर्बिटल है, इसका मतलब उस ऑर्बिटल के अंदर हंड्रेड परसेंट एस करेक्टर, क्योंकि उसके अंदर क्या है, सिर्फ और सिर्फ क्या भैया, एस करेक्टर ही है। अगला देखिए पी ऑर्बिटल, पी ऑर्बिटल कैसा दिखेगा, मान लो ये न्यूक्लियस है तो पी ऑर्बिटल कुछ ऐसा होता है, देख लो शकल देखो इसकी पी ऑर्बिटल की ऐसी होती है। तो पी ऑर्बिटल के अंदर zero percent S character, zero percent S character. अगला क्या है, एसपी हाइब्रिड ऑर्बिटल, उसके अंदर परसेंटेज एस करेक्टर देखेंगे, लेकिन इसकी शकल सूरत देखना बहुत जरूरी है। बहुत सारे बच्चे यही नहीं जानते, इनकी शकल सूरतों से बच्चे परिचित नहीं होते, इसलिए मैं कहूंगा ये देख लो, देख लो भैया एसपी कैसा बनेगा, ऐसा ऐसा ही बनेगा ना। अरे भैया एक छोटा एक बड़ा लोब बनेगा, लेकिन यहां पे देखना पी तो इतना बड़ा था, पी का मतलब क्या होता है, न्यूक्लियस से इलेक्ट्रॉन डेंसिटी का दूर होना, यही तो है, पी के अंदर यही है। लेकिन एस के अंदर आप क्या देख रहे हो, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी एकदम न्यूक्लियस के पास पास है। तो अगर हम इन दोनों को मिक्स करेंगे तो इनके बीच की लेंथ आएगी, जैसे मान लो ये इतना दूर है तो देखो ये सिर्फ इतना दूर हो गया, थोड़ा सा ये करीब हो गया। क्यों? क्योंकि आपने क्या किया, पी के अंदर एस करेक्टर मिला दिया। अब दो लोग मिल करके एक ऑर्बिटल मिलाएंगे तो भैया जी दोनों लोग 50-50% देंगे, इसका मतलब 50% यहाँ पे एस करेक्टर। लेकिन आपको इसकी शकल आनी चाहिए, शकल से शायद आप परिचित नहीं थे पहले। अगला देखते हैं एसपी टू। एसपी टू के अंदर क्या है, ऐसी चीज बनाने जा रहे हो जहां पे, ध्यान से सुनेंगे इस लाइन को, जहां पे एस करेक्टर क्या हो जाएगा 33%, क्योंकि तीन लोग मिलकर के क्या बनाने जा रहे हैं, एक ऑर्बिटल। तो एस अपना 33 देगा, पी का दो गुना जाएगा तो 66 जाएगा, लेकिन उसकी शकल ऐसी हो, क्यों? क्योंकि पी के ज्यादा होने का मतलब क्या होता है, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी का न्यूक्लियस से दूर जाना, है ना। एस ऑर्बिटल के ज्यादा होने का मतलब होता है न्यूक्लियस के करीब रहना, ठीक है जी, इतनी बात समझ में आ गई, यस। तो यहां पे आप क्या बोलोगे, आप बोलोगे यहां पे, अ, अ, एस ऑर्बिटल का क्या है, एस परसेंट करेक्टर जो होगा वो 33% होगा, 33.3% होगा। लेकिन अगर मैं sp3 की बात करूं तो sp3 में देखो पी करेक्टर ज्यादा है, पी करेक्टर ज्यादा मतलब न्यूक्लियस से दूरी ज्यादा है। अगर ज्यादा है तो हम क्या लिखेंगे यहां पर, अगर हम एस करेक्टर की बात करें तो 25%, अगर पी करेक्टर की बात करें तो 75% यहां पे होगा। इनकी शकल सूरतें देख लो बस तुम। पी ऑर्बिटल प्योर वाले में ये चीज इतनी बड़ी होगी, sp3 में क्या हो। अब ऐसे मत सोचने लग जाना, कई बार बच्चा ऐसा सोचता है कि भैया यहां देखो ना, यहां पे तो सिर्फ पी था, यहां तो तीन बार पी है, तीन बार पी में तो ये बहुत बड़ा होना चाहिए था। अरे नहीं मेरे भाई, ऐसे सोचो ना, ये 100% पी करेक्टर है, यहां पर 100% पी करेक्टर है, पी करेक्टर है, लेकिन यहां पर कितना 25% तो एस है, इसका मतलब 75% पी करेक्टर है। अगर 75% ही पी करेक्टर है तो न्यूक्लियस से दूरी ज्यादा नहीं हो सकती, थोड़ा सा कम होगा विद रिस्पेक्ट टू। इतनी बात समझ में आई? सिर्फ ये लाइन समझ आई क्या सबको आई? ओके, आइए अगला देखते हैं। Bond length and percentage S character, अक्सर आप रटते रहे होंगे, यहां पे देख लेते हैं आज। कार्बन हमारा sp hybridised है, वो हाइड्रोजन से मिलना चाहता है। कार्बन हमारा sp2 hybridised है, वो हाइड्रोजन से मिलकर बॉन्ड बना रहा है। यह कार्बन sp3 hybridised और हाइड्रोजन से मिलना चाह रहा है। ये अगर एक्स एंगस्ट्रॉम है, ये वाई है, ये जेड है, ये एक्स वाई एंड जेड है, तो बताना है एक्स वाई जेड में बड़ा कौन है छोटा कौन है। उसको कैसे बताएंगे, कैसे समझाएंगे, उसको एक बार देख लीजिए। यहां पे देख लीजिए भैया, देखिए समझाने के लिए मैंने क्या बनाया। ये कार्बन का, अगर कार्बन sp hybridised है तो इसका लोब इतना बड़ा होगा, लेकिन अगर कार्बन, बोलो भाई ध्यान से इधर देखें, यहां देखें कि अगर कार्बन sp2 hybridised होगा तो बताओ इससे बड़ा होगा कि नहीं होगा? अरे बोलो भाई बड़ा होगा? यस सर, इससे थोड़ा सा बड़ा क्यों? क्योंकि पी करेक्टर थोड़ा सा ज्यादा है। sp3 में पी करेक्टर 75% है तो निश्चित रूप से ये लोब और बड़ा होगा। पहले ये देख लो, मैंने सिर्फ कार्बन बना के दिखाया। कार्बन जब sp hybridised है, कार्बन जब sp2 hybridised है, कार्बन जब sp3 hybridised है, अभी मैंने सिर्फ इतना बनाया, इतनी बात समझ में आई? यस सर। अब अगला देखिए, अगला देखिए, सामने से हाइड्रोजन आया, सामने से हाइड्रोजन आया, सामने से हाइड्रोजन आया बॉन्ड बनाने, तब जाकर के एक कार्बन जो कि sp hybridised है इसके साथ बॉन्ड बना, इसके साथ बॉन्ड बना, इसके साथ बॉन्ड बना। बोलो भाई मामला ठीक है? यस सर। अब बताइए डिस्टेंस ज्यादा कहां पे होगी? यहां पर देखो बॉन्ड लेंथ इतनी है, यहां पर बॉन्ड लेंथ इतनी है, यहां पर बॉन्ड लेंथ इतनी है, तो छोटी बॉन्ड लेंथ कहां दिखाई दे रही है? एक्स के केस में। छोटी बॉन्ड लेंथ कहां दिखाई दे रही है? एक्स के केस में, फिर वाई, फिर जेड। इसका मतलब क्या है कि जहां पे परसेंटेज एस करेक्टर ज्यादा है, परसेंटेज एस करेक्टर ज्यादा क्यों है? क्योंकि एसपी के अंदर कितना है भैया? 50%। यहां पे 33 और यहां पे क्या 25% एस करेक्टर है। तो जहां पे परसेंटेज एस करेक्टर ज्यादा होगा वहां पे बॉन्ड लेंथ छोटी आएगी, वहां पे बॉन्ड लेंथ क्या आएगी? छोटी आएगी। उसको बना करके मैंने समझा दिया है, दिमाग में टिका रहेगा, मेरे समझ से कोई दिक्कत नहीं होगी। अगला देख लेते हैं, Electronegativity and percentage S character. अब पूछा क्या जाता है, पूछा यह जाता है कि एक कार्बन sp हाइब्रिडाइज्ड है, दूसरा कार्बन sp2 हाइब्रिडाइज्ड है, तीसरा कार्बन sp3 हाइब्रिडाइज्ड है, तो बताओ ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव कौन है? ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव कौन है? जब कार्बन sp हाइब्रिडाइज्ड है, जब कार्बन sp2 हाइब्रिडाइज्ड है और जब कार्बन sp3 हाइब्रिडाइज्ड है। ठीक है जी। अब एक बात बताओ, अरे सारे लोग बताओ इसका जवाब तुरंत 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 इसका जवाब बताएंगे कि कौन सा ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है। तो उसको समझने का तरीका क्या है, हमने क्या किया, तीनों बना दिए। ये कार्बन कैसा है, sp, ये कार्बन sp2, ये कार्बन sp3 हाइब्रिडाइज्ड है। सामने से हाइड्रोजन आया, बॉन्ड बनाया, सामने से आया हाइड्रोजन ने बॉन्ड बनाया, क्या हुआ, इलेक्ट्रॉन पेयर्स यहां पे आए, इलेक्ट्रॉन पेयर यहां पे आई, इलेक्ट्रॉन पेयर्स यहां पे आए। देख लीजिए, अगर मैं पूछूं, ध्यान से सुनिएगा, अगर मैं ये पूछूं कि ये इलेक्ट्रॉन पेयर किधर कार्बन की तरफ ज्यादा जा रहे हैं, कब कार्बन की तरफ ज्यादा जा रहे हैं, तो आप कहोगे इस न्यूक्लियस से देखो ये वाला थोड़ा ज्यादा करीब है, इस वाले से थोड़ा दूर है, इस वाले से थोड़ा दूर है। इसका मतलब ये हुआ कि ये वाला जो कार्बन है वो ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव नहीं है, इसीलिए वो इस इलेक्ट्रॉन पेयर को अपनी तरफ नहीं खींच पा रहा है। एक्चुअली कहते ये हैं, लेकिन ओवरलैपिंग की वजह से रीजन आता है। समझ में आया? तो आप कहोगे जब परसेंटेज एस करेक्टर ज्यादा होगा तो ये इलेक्ट्रॉन पेयर न्यूक्लियस के करीब होगा, इसलिए उसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा होती है। समझ में आया? इलेक्ट्रोनेगेटिविटी किसकी ज्यादा होती है, इसकी। और ये पॉसिबल तब है जब परसेंटेज एस करेक्टर क्या होगा, ज्यादा। परसेंटेज एस करेक्टर ज्यादा होगा तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑफ दैट एलिमेंट भी ज्यादा होगा। वेरी गुड, बहुत सही, बहुत सही बता रहे हैं, एकदम सही है। ओके, नहीं कुछ लोगों ने sp3 बता दिया, गलत है। sp3 का ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कैसे हो सकता है भाई? ये देखो इस कार्बन से ये इलेक्ट्रॉन पेयर इतना दूर है, जबकि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी तो ये कहती है ना कि इलेक्ट्रॉन पेयर पास होना चाहिए इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट के। समझ में आई बात? यस सर, कहानी कुछ सुनी हुई सी लग रही थी। अगला देखते हैं sp3d हाइब्रिडाइजेशन। यहां पर क्लियर करता हूं, बहुत सारे मॉलिक्यूल्स दिखा दूंगा यहां पे। देखो भैया पहला क्या है, सिंपल PCl5। PCl5 में क्या होगा भैया, फॉस्फोरस यहां पे हो जाएगा, क्लोरीन यहां पे, क्लोरीन यहां पे, क्लोरीन यहां पे, क्लोरीन यहां पे, क्लोरीन यहां पे। इसमें कोई शक संदेह नहीं है। यहां पे आप क्या बोलोगे, ये थीटा कितना है, यहां पे एक ट्रायंगल है, ये ट्रायंगल है, अगर ट्रायंगल है ये तो आप क्या बोलते हो, बोलो बोलो भैया आप क्या बोलोगे, आप बोलोगे यहाँ पे थीटा कितना है, यहां पे एक मिनट, यहां पे थीटा कितना है, ये थीटा 120 डिग्री, ये थीटा 120 डिग्री है, लेकिन ये थीटा कितना है, ये थीटा 90 डिग्री है। सर समझ में बात आ रही है, ये है क्या? sp3d हाइब्रिडाइजेशन के अंदर आप देखते हो फॉस्फोरस के किनारे 5 इलेक्ट्रॉन क्लोरीन आकर के बॉन्ड बनाएंगे, 5 बॉन्ड बनेंगे, तो 5 ही साइड में कोई लोन पेयर नहीं है। अगर यहां पे स्टेरिक नंबर 5 है, अगर स्टेरिक नंबर 5 है तो sp3d हाइब्रिडाइजेशन होने से कोई नहीं रोक सकता। जहां पे ये डी क्या है, ये डी dz स्क्वायर है, ये डी क्या है, dz स्क्वायर है। अगली चीज देखिएगा, अगली चीज है SF4। बताइए सारे लोग एस एफ फोर बताइए। ये हाइब्रिडाइजेशन के कॉन्सेप्ट को सीख लो, आगे ये सारे कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे तरीके से हमें लगाने आने चाहिए, अदरवाइज ये सीखोगे नहीं फिर आगे चल के तकलीफ होगी। ठीक है जी, ये देखना एस एफ फोर की कहानी देखो। एस एफ फोर में सल्फर के किनारे कितने इलेक्ट्रॉन? सर छह होते हैं, डायरेक्ट सोचो छह होते हैं, चार फ्लोरीन ने बॉन्ड बना दिए, दो इलेक्ट्रॉन बचे मतलब पेयर। आप क्या बोलोगे, इस सल्फर की बात अगर करें तो इसके स्टेरिक नंबर क्या आएंगे? सल्फर के पास एक लोन पेयर, चार बॉन्ड पेयर हो जाएंगे, इसका मतलब टोटल पांच, पांच का मतलब S P three D hybridization. अगर S P three D hybridization होगा तो इस बात की गारंटी है कि वहां पर ट्राइगोनल बाई पिरामिडल ज्योमेट्री होगी। तो पहले ट्राइगोनल बाई पिरामिडल की तरह बनाते हैं, एक एग्जांपल और इसी की तरह, इसको भी छोड़ते हैं, अभी मैं एस एफ फोर की तरफ चल रहा हूं। तो देखिए ये ट्राइगोनल बाई पिरामिडल है, जहां पे आपने अपने लोन पेयर को कहां रख दिया है, यहां पे इक्वेटर पर रख दिया है। ध्यान रखिएगा, यहां पे आपको क्या करना है, लोन पेयर हमेशा इक्वेटर पर रखना है। ये इक्वेटोरियल पोजीशन है और ये और ये एक्सियल पोजीशन है। ये क्या है, इक्वेटोरियल पोजीशन है, ये इक्वेटर। अरे आपका अर्थ होता है, अर्थ में ये क्या है, एक्सिस है, यहां पे ये क्या है, इक्वेटर है। तो यहां पे अगर मौजूद है और ये तीनों लोग वहीं मौजूद होते हैं तो इस पोजीशन को इक्वेटोरियल पोजीशन कहते हैं, और ये एक्सिस है, इसके लिए एक्सियल पोजीशंस कहते हैं। तो ये एक्सियल पोजीशंस हैं लेकिन ये इक्वेटोरियल पोजीशंस हैं। इतनी बात समझ आई क्या? Yes sir. और हमने ध्यान से सुनना, हमने एक चीज पढ़ा हुआ होगा कि भैया हमें अपना ना हर बार लोन पेयर कहां रखना चाहिए, हमें अपना लोन पेयर कहां रखना चाहिए। आप कहेंगे भैया हमें रखना चाहिए इक्वेटोरियल पोजीशन पे। क्यों पता है? क्योंकि यहां पे थीटा कितना होता है, 120 डिग्री। 120 डिग्री पर रखने से रिपल्सन मिनिमम होगा, इसलिए हमने यहां रखा है। इसको हम यहां नहीं रख सकते क्योंकि रिपल्सन फिर 90 डिग्री पर लगने लग जाएगा, फिर बर्बादी शुरू हो जाएगी। इतनी बात समझ में आ गई? इतनी बात समझ में आ गई। तो हमने क्या बोला कि देखो यहां पे सल्फर है, बीच में सल्फर है, किनारे किनारे फ्लोरीन, किनारे किनारे क्या है भैया, फ्लोरीन। इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट्स को एक्सियल पोजीशंस पे लगाना है और लोन पेयर को कहां लगाना है, इक्वेटोरियल पोजीशंस पे लगाना है। ठीक है जी, तो आप लोन पेयर को कहां रखेंगे, इक्वेटोरियल पोजीशन पे, और कोई इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट आ जाए तो उसको रखेंगे एक्सियल पोजीशंस पे। बस यही कोशिश करनी है। ठीक है जी, ओके सर, समझ में आ गया। यहां पे एस एफ फोर समझ में आया। आपने क्या देखा, एस एफ फोर की जो ज्योमेट्री है वो क्या है, ट्राइगोनल बाई पिरामिडल ही है, ट्राइगोनल बाई पिरामिडल ही है। अब यहां पे भैया करिश्मा देखो क्या है, यहां पे क्या बताया मैंने, इसका एक हिस्सा हमने निकाला, क्या करा हमने, लोन पेयर हटा दिए। लोन पेयर हटा दिए तो ये कैसा दिख रहा है, इसके शेप के बारे में बताइए, शेप कमेंट करो, सारे लोग इसका शेप कमेंट करेंगे। चलो भैया इसका शेप कमेंट करो। देखो भैया क्या हो गया, इसको आप देखोगे तो इसका शेप समझ में आएगा। क्या दिख रहा है ये, अरे बचपन का एक खेल दिख रहा है, सी सॉ, या इसको ऐसे देख लो, सी मतलब क्या था, वो आई थी, वो आई थी तुम्हें देखने, सी, लेकिन तुम्हें देख के चली गई। तो क्या हुआ, देख के तुम्हें चली गई, तो ये था सी सॉ शेप। क्या है भैया, ये है सी सॉ शेप। इतनी बात समझ में आएगी? यस। अब एक चीज मैं पूछता हूं, क्या ये थीटा, क्या ये थीटा 120 डिग्री है? नहीं सर, ये कम होगा। क्यों? क्योंकि ये लोन पेयर क्या करेगा, इस बॉन्ड पेयर को रिपेल करेगा, ये इस बॉन्ड पेयर को रिपेल करेगा। जब रिपेल होगा तो ये कम हो जाएगा। इसका मतलब क्या हुआ कि ये वाला थीटा थोड़ा सा कम आएगा, ठीक है जी, यस। और ये लोन पेयर क्या इस वाले बॉन्ड पेयर को रिपेल नहीं करेगा? करेगा, इसको भी रिपेल करेगा और ये इसके भी बॉन्ड पेयर को रिपेल करेगा। जब ये बॉन्ड पेयर रिपेल होंगे तो ये सीधी लाइन नहीं होगी, जो मैंने यहां सीधी बनाई है थोड़ा सा नीचे की तरफ क्या होगी, बेंड। क्यों? क्योंकि लोन पेयर ने क्या किया, उसको रिपेल करके थोड़ा सा नीचे की तरफ कर दिया है। क्या आपको इतनी बात समझ में आई? क्या आपको इतनी बात समझ में आई है? यस सर। तो ये था सी सॉ शेप ऑफ क्या, SF4। SF4 की तरह अगली चीज जेनॉन O2F2, यहां पे आप गलती कर बैठोगे इसलिए आपको पढ़ा देता हूं। जेनॉन के किनारे वैलेंस शेल में कितने इलेक्ट्रॉन सर? 8। और आपको सिखाया गया कि जब तक कोई चार्ज ना हो ऑक्सीजन कितने बॉन्ड बनाएगा, 2, फ्लोरीन कितने बॉन्ड बनाएगा, 1। तो इसका मतलब हुआ फ्लोरीन ने 2 बॉन्ड बना दिए और ऑक्सीजन ने भी क्या करा भैया, अगर देखोगे तो यहां पे 4 बॉन्ड बनाएगा। देखना क्या बन जाएगा ये, फाइनली ये, ये बन जाएगा, फाइनली ये, ये बन जाएगा। क्यों बनाया मैंने वो भी मैं समझाऊंगा, फिलहाल मैं आपको बना के बता दे रहा हूं। जेनॉन के पास क्या होगा, एक लोन पेयर बचेगा, एकदम इसकी शकल SF4 की तरह होगी और ऐसा ही बनाया जाएगा। तो इसको भी आप सी सौ ही बोलेंगे। देखना भैया हमने क्या किया, फ्लोरीन जो कि ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव था तो उसको एक्सियल पोजीशन पे लगा दिए, एक्सियल पोजीशन पे लगा दिए। इक्वेटोरियल पोजीशन पे हमने क्या लगा दिया, लोन पेयर लगा दिया, लोन पेयर लगा दिया। और डबल बॉन्ड ऑक्सीजन हमने यहां पे इसलिए लगाया क्योंकि देखो यार दो लोगों के बीच में इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा है तो उसको हम 120 डिग्री पर रखें तो ज्यादा अच्छी बात होगी। क्या इतनी बात समझ में आई? इसी चीज को आप ऐसे बना सकते हो, ठीक है जी। तो यहां पर भी क्या बोलोगे, sp3d hybridisation होगा क्योंकि यहां पर स्टेरिक नंबर क्या आ रहा है, 5। कैसे आ रहा है, जेनॉन के किनारे 4 तो साइड एटम, एक लोन पेयर, टोटल 5 5 मतलब sp3d hybridisation. मामला क्लियर है? मामला क्लियर है? मामला क्लियर है क्या? Yes sir. अगला देख लीजिए ClF3। अगला क्या है, ClF3। यहां पर देखिए भैया ClF3 के केस में, ClF3 में आप सिंपली समझ सकते हो यार, क्लोरीन के पास क्या है भैया बताओ झटके से तुरंत बताओ, 7 इलेक्ट्रॉन होते हैं, 7 में आप क्या करोगे, 3 तो बॉन्ड बना दिया, 3 ने तो बॉन्ड बना दिया, इसे सिंपली समझाने के लिए 3 बॉन्ड, अब बचा कितना, 4, 4 को आप क्या करिए पेयर में, इसका मतलब 2 लोन पेयर और 3 उसके साइड एटम्स हो जाएंगे, तो टोटल हो गया 5। तो 5 को लिखने का तरीका क्या है, 5 को लिखने का तरीका क्या है, ये इसी का एक और एग्जाम्पल है, ठीक है। जैसे ये है, बीच में हमने क्या लिख दिया, क्लोरीन, ये भैया क्लोरीन, यहां पे रहेगा हमारा फ्लोरीन, फ्लोरीन एंड फ्लोरीन। आपको क्या बताया गया था कि जब कभी भी sp3d hybridisation हो तो आपको लोन पेयर्स कहां रखें, रखने भैया इक्वेटोरियल पोजीशन पे। कितने लोन पेयर थे सर, यहां पे 2 लोन पेयर थे, आपको पता चला था। तो इसको हम इस तरीके से बनाते हैं, ClF3 इस तरीके से टी टाइप का बनता है, देखो टी टाइप का, यहां टी ज्यादा अच्छे से नहीं दिखेगा तो यहां दिख जाएगा। चलो भैया आ जाओ, ये देखो भैया ये टी है सर, ये टी समझ में नहीं आया तो हमने क्या किया, हम घुमा दिया। तो यहां इसको बोलते हैं टी शेप, वैसे इसको बेंट टी शेप बोलते हैं, बेंट टी शेप।
S H A P E D. T shape तो दिख रहा है सर, बेंट क्यों बोला? अरे भैया ये लोन पेयर क्या करेगा, इसको रिपेल करेगा। तो ये जो यहां पे दिख रहा है 90 डिग्री, यहां 90 डिग्री नहीं होगा, ये थोड़ा सा इसकी तरफ बेंड हो जाएगा, इधर चला जाएगा। तो टी क्या होगा, ऐसे टी थोड़ा सा झुका हुआ होगा, ये वाली लाइन थोड़ी सी झुकी हुई होगी, ठीक है। ये थीटा अब 90 नहीं होगा, ये थीटा क्या होगा, लेस देन 90 डिग्री होगा। ये थीटा क्या होगा, लेस देन 90 डिग्री। सिमिलरली ये भी थीटा लेस देन 90 डिग्री होगा। क्लियर है भाई, मामला समझ में आ रहा है? कोई दर्द कोई परेशानी तो नहीं है? नहीं है सर। तो ये क्या है, बेंट टी सी बन जाएगा। इसी तरीके से एक चीज देखना क्या लिखा है, X I F three positive. अब एक चीज सोचो, सोचो जेनॉन पर पॉजिटिव चार्ज, तो भैया जेनॉन पे कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं बताओ? जेनॉन के आउटर सेल में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं सर? आउटर सेल में 8 इलेक्ट्रॉन, एक निकाल दिया कितने बचे, 7। तो क्या ये क्लोरीन जैसा नहीं हो गया? यस सर। तो जेनॉन का जो प्लस है वो एक्चुअली कुछ और नहीं, ये क्लोरीन का ही इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है। तो हम इसी तरीके से लिख सकते हैं। देखो क्लोरीन की जगह पे जेनॉन प्लस लिखा, बाकी चीजें तो सेम है, इसका मतलब X I F three positive भी बेंट टी शेप का होगा। इतनी बात क्लियर है क्या? एक बार देख लो, एक बार कृपया देख लें, इतनी बात समझ में आ गई है? यस सर, लग तो रहा है मेरे को समझ में आ गई है। अच्छा जी, अगला देख लेते हैं, I three negative, I C L two और अगला क्या है, एक्स आई एफ टू, सब एक जैसे हैं। देखना आई सी एल थ्री नेगेटिव में क्या है, एक आयोडीन है, ठीक है, उसके किनारे क्या होगा, 3 आयोडीन लगेंगे। नेगेटिव कहां रखना है भाई, सेंट्रल एटम पे। तो दो बॉन्ड बन गए, दो बॉन्ड बन गए और आयोडीन के पास टोटल 7 इलेक्ट्रॉन थे, दो बॉन्ड में चले गए, बचे कितने, 5, एक नेगेटिव 6, 6 को क्या करिए भैया यहाँ पे लोन पेयर, 6 को क्या करिए भैया इस तरीके से लोन, और आपको लोन पेयर कहां रखने होते हैं, इक्वेटोरियल पोजीशन पे। तो देखो भैया इक्वेटोरियल पे रख दिया, तो this is I three negative. इसी तरीके से आयोडीन यहां पे, क्लोरीन यहां, यहां लगा दो, ठीक। और एक्स आई एफ टू में देखो क्या है, आयोडीन पे ध्यान से सोच के देखो, इस बात को सोच सकते हो। मान लो हमारा जेनॉन है, यहां पे भैया वैलेंस सेल में कितने इलेक्ट्रॉन है, 8 इलेक्ट्रॉन। अगर मैं आयोडीन में एक नेगेटिव कर दूं तो क्या यहां पे भी 8 इलेक्ट्रॉन होंगे? यस सर। यहां पे 7 इलेक्ट्रॉन थे आयोडीन के, लेकिन एक हो जाएगा तो 8 इलेक्ट्रॉन। समझ में आ गया? तो इसी तरीके से यहां पर भी बन जाएगा एक्स आई एफ टू का स्ट्रक्चर। इतनी बात आई क्या? चलो बताओ, यहां पर, यहां का शेप बताइए सब लोग। मोहित साहब बताइए, मोहित, आर्यन, सूरज, जय, बिलास, रौनक, रोहित। रोहित ने सही बता दिया, रोहित ने एकदम सही बताया कि भैया यहाँ पे लीनियर आएगा, क्योंकि यहाँ पे देखो सीधी लाइन दिख रही है और 3 लोन पेयर दिख रहे हैं। क्लियर है मामला? तो इस तरीके से एक सीधी लाइन आएगी, कोई शक कोई समस्या किसी को? ठीक है, इनका तो मैंने बना ही दिया, यहाँ पे जेनॉन बना देता हूं, X E, X I F two, X I F two, ठीक है जी, एक्स आई एफ टू, ठीक है जी। तो शेप क्या होगा, शेप क्या बोलोगे? शेप सर लीनियर है। शेप कैसा है? लीनियर है। नोट डाउन कर लें, इन तीनों के लिए शेप क्या होगा? लीनियर होगा। लेकिन अगर मैं ज्योमेट्री पूछ लूं तो आप हाइब्रिडाइजेशन से बताइएगा। शेप तो लीनियर है नो डाउट, लेकिन ज्योमेट्री में आपने क्या बताया भैया कि इनके पास लोन पेयर हमें गिनना पड़ता है, हमें क्या करना पड़ता है, इनके लोन पेयर्स गिनने पड़ते हैं। तो इस तरीके से बन जाएगा, ठीक है जी, ओके। तो 3 लोन पेयर, एक दो बॉन्ड पेयर, इसका मतलब एस पी थ्री डी हो जाए। वेरी गुड, बहुत सही। ब्रेक अभी नहीं मिलेगा, ब्रेक 2 बजे, ब्रेक दो बजे मिलेगा भाई, जब मैं पढ़ा सकता हूं आप पढ़ क्यों नहीं सकते। चलिए next one is S P three D two hybridization. अरे भाई बहुत बड़ा चैप्टर है और बड़े चैप्टर को मैंने कोशिश करनी है भैया कम से कम में पढ़ाने की, है ना। तो यहाँ पे देखें ज्यादा आनंद आएगा। S P three D two मतलब क्या हो गया भैया, यहाँ के केस में आपको स्टेरिक नंबर कितना मिलेगा, स्टेरिक नंबर मेरे भाई मिलेगा, steric number is equal to, red colour से नहीं लिखना है, कितना हो जाएगा भैया, चार दो छह, सिक्स हो जाएगा। जैसे कि एस एफ सिक्स, सल्फर के किनारे कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं सर, सल्फर किनारे छह इलेक्ट्रॉन और छह फ्लोरीन लग जाएंगे, कहानी खत्म हो जाएगी। समझ में आ गया क्या? आपको इस तरीके से बनाना है, ठीक है जी। कैसे पता चला, हमने बताया कि भैया देखो इस सल्फर के किनारे छह साइड एटम है, कोई लोन पेयर नहीं है, तो स्टेरिक नंबर सिक्स है, इसका मतलब S P three D two hybridize, S P three D two hybridization है, इसका मतलब उसको ऑक्टाहेड्रल बनाना है। चलिए बताइए क्या बनेगा, ऑक्टाहेड्रल बनेगा। अगला बताइए, यहां पे बताइए क्या बनेगा। अब सब लोग कमेंट करेंगे, बहुत देर से मैं ही पढ़ाई जा रहा हूं, कुछ बताइए कृपया करके आप लोग भी। चलिए बताइए, चलिए बताइए, इन सबके जवाब बताइए, कमेंट करिए, कृपया कमेंट करिए। यहां पर क्या है, सल्फर, सल्फर के आउटर सेल में कितने इलेक्ट्रॉन थे, छह। अब फास्फोरस के आउटर सेल में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं भाई, फास्फोरस के आउटर सेल में पांच, कितने होते हैं भैया, पांच। लेकिन अगर मैं फास्फोरस पर एक नेगेटिव कर दूं तो क्या मैं यहां पे प्लस वन लिख सकता हूं? इसका मतलब सल्फर को फास्फोरस पर नेगेटिव चार्ज से रिप्लेस किया जा सकता है। मैं जस्ट एक तरीका बता रहा हूं, निकालने को तो आपको निकालना आता ही है, बना लोगे, ठीक है। यहां पर आइए सिलिकॉन के केस में देखिए, सिलिकॉन के केस में सिलिकॉन के बाहर कितने इलेक्ट्रॉन है, वैलेंस सेल में चार। अगर चार पर दो नेगेटिव चार्ज और दे दिए जाएं तो कितना हो जाएगा, छह। इसका मतलब सल्फर को रिप्लेस किया जा सकता है सिलिकॉन टू नेगेटिव से, सिलिकॉन टू नेगेटिव से रिप्लेस किया जा सकता है। इसी तरीके से एल्यूमिनियम में ध्यान से बताइए, एल्यूमिनियम के पास total number of valence electron कितने हैं, तीन। भैया तीन होते हैं ना, लेकिन थ्री नेगेटिव कर दिया जाए तो यहां पर तीन और आ जाएंगे, मतलब छह, छह मतलब सल्फर लिखा जा सकता है। तो सल्फर की जगह पे एल्यूमिनियम थ्री नेगेटिव लिख दिया है। लेकिन अगला क्या है, X I O six four negative, इसको बना के बताना पड़ेगा। अब एक चीज सोचना भाई, ये अच्छा हुआ कि आ गया, क्या लिखा है, X I O six four negative. ध्यान से सुनना इस लाइन को, कितने नेगेटिव चार्ज हैं, चार। करना क्या है, तुरंत सोचना, चारों नेगेटिव चार्ज ऑक्सीजन को देना है। क्या करना है, चारों नेगेटिव चार्ज ऑक्सीजन को देना है। तो मैं यहां पे बनाऊंगा, यहां पे जेनॉन है, कितने ऑक्सीजन है भैया, छह ऑक्सीजन है, छह ऑक्सीजन है, कम से कम एक बॉन्ड तो पहले बना ही दो, कम से कम एक बॉन्ड तो भैया बना ही दो। एक दो तीन चार पांच छह, ये बनाया क्या, छह बॉन्ड बन गए। अब क्या कह रहे हैं, फोर नेगेटिव, तो फोर नेगेटिव को डिस्ट्रीब्यूट करो, एक दो तीन, चार। अब चार नेगेटिव चार्ज इनके ऊपर हो गए, समझ में आई बात। अब दो लोग ऐसे हैं जिन पर कोई चार्ज नहीं है, और जिन पर चार्ज नहीं होता वो एक पाई बॉन्ड और बना सकते हैं। इस तरीके से पाई बॉन्ड और बना सकते हैं क्या? यस सर। तो अगर आप डायरेक्ट हाइब्रिडेशन निकालना चाहें तो आसान है, निकल जाएगा, ऐसा नहीं है निकलेगा नहीं, ठीक है जी। यहाँ पे आप लेकिन इस तरीके से कर लीजिए, तुरंत ही आ जाएगा कि हाँ आपको दिख रहा है जेनॉन के किनारे भैया कितने लोग हैं, छह लोग। क्या कोई लोन पेयर नहीं है, इसका मतलब सिक्स सिक्स मतलब S P three D two hybridization octahedral field में बनाना है। क्लियर है? ये क्लियर है क्या? ये स्ट्रक्चर्स भी तो आपको आने चाहिए, नहीं आएंगे तो कैसे बनाओगे भाई, नहीं बना पाओगे, ठीक है जी। आगे आ जाते हैं, अगला क्या है, B R F five and X I O F five. देखो भैया बी आर एफ फाइव मैंने पहले बता देता हूं क्या लिखा है। ब्रोमीन के आउटर सेल में कितने इलेक्ट्रॉन, सात, सात में से पांच ने बॉन्ड बना लिया, सात में से पांच ने क्या करा भैया, बॉन्ड बना लिया। तो पांच फ्लोरीन मैंने यहां पे लगा दिए, पांच फ्लोरीन हमने यहां पे लगा दिए, लेकिन दो इलेक्ट्रॉन बचे थे उसको पेयर के रूप में हमने यहां बना दिए। तो इसी को मैंने देखो यहां पे बना के दिखाया हुआ है। यहां पे बीच में क्या है, बीच में भैया ब्रोमीन, किनारे किनारे ग्रीन वाले। अरे नाम तो बोलते जाओ भाई, मैं आपको यहां पे एलिमेंट दोबारा बता देता हूं, आपको मैं मॉलिक्यूल्स बताऊंगा, आप कमेंट में उनके शेप जरूर बताएंगे। जिनको आ रहा है समझ में तुरंत वहां पे शेप कमेंट करें कि शेप क्या आएगा, ठीक है जी, ओके। तो यहां पर हम क्या बता रहे हैं कि भैया यहां पे इसका अगर हम ज्योमेट्री वाइज बनाएं तो ये बनेगा ऑक्टाहेड्रल, ऑक्टाहेड्रल बनेगा, कोई शक कोई संदेह तो नहीं ना किसी को, नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अगर हम लोन पेयर को हटा दें, अगर लोन पेयर को हटा दें तो बचा क्या, ये बचा। जहां पे आप क्या देख रहे हो, ये एक स्क्वायर प्लेनर है, ये एक स्क्वायर प्लेनर है, ऊपर एक ये बना, तो इसको कहते हैं स्क्वायर, स्क्वायर पिरामिडल। क्या बोलते हैं, कहते हैं कि स्क्वायर पर एक पिरामिड है, स्क्वायर पर एक पिरामिड बना हुआ है, इसलिए इसका नाम होगा स्क्वायर पिरामिडल। क्या होगा इसका नाम, इसका नाम होगा स्क्वायर पिरामिडल। यहां पे लिख दूं स्क्वायर, सही है क्या, स्क्वायर पिरामिडल सही है क्या मेरे भाई? स्क्वायर पर एक पिरामिड बना दिया है तो शेप ये हो जाएगा, क्लियर है। अगला पहले ये देखते हैं, एक्स आई ओ फोर है ना, जेनॉन, फिर क्या लिखा है एफ फोर, ठीक है जी। यहां पे हमें क्या करना है, यहां पे डबल बॉन्ड ऑक्सीजन, फ्लोरीन्स आप यहाँ पे इस तरह, आप कहीं पे भी लगा सकते हैं ना, बस आपको क्या करना है, डबल बॉन्ड ऑक्सीजन में क्या है, चार इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो लोन पेयर के अपोजिट रखना, लोन पेयर के अपोजिट रखना भैया, मिनिमम रिपल्सन होगा, अच्छी बात होगी। ये देखिए ये बन जाएगा, देख लो, रटना नहीं है, बनाना तो तुरंत। स्क्वायर कौन करे, अरे स्क्वायर प्लेनर कैसे संभव है, इसका, इसका क्या होगा, इसका स्क्वायर पिरामिडल होगा। अच्छा कहीं आप इसका तो नहीं बता रहे थे, देख लीजिए आई सी एल टू नेगेटिव, तो पहले इसका देखते हैं। आयोडीन के किनारे कितने इलेक्ट्रॉन थे भैया, सात, टू नेगेटिव तो पॉसिबल नहीं है, वन ही नेगेटिव होगा, एक हटा रहा हूं मैं, ठीक है, I C L four one negative होता है मेरे भाई, ठीक है जी। आयोडीन के किनारे वैलेंस सेल में सात इलेक्ट्रॉन, एक और आ गया आठ इलेक्ट्रॉन। आठ में से क्लोरीन ने क्या करा, एक एक ऐसे से बॉन्ड बना दिए। अगर बॉन्ड बना दिए तो आयोडीन के पास टोटल इलेक्ट्रॉन्स कितने बचे, चार। चार को क्या करिए, लोन पेयर को अपोजिट डायरेक्शन में रखिए ताकि इनके बीच में रिपल्सन मिनिमम हो, ताकि इनके बीच में रिपल्सन मिनिमम हो। अब इसको आप स्क्वायर प्लेनर कहेंगे। अब इसको आप क्या कहेंगे, स्क्वायर प्लेनर। भैया सही कह रहे हैं, एकदम स्क्वायर प्लेनर होगा। जेनॉन एफ फोर में भी वही होगा यार। देखो जेनॉन और यहाँ पे क्या लिखा था, आयोडीन नेगेटिव, दोनों का वैलेंस सेल के अंदर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन सिक्स ही होगा। तो बस जैसे क्लोरीन एक ही बॉन्ड बनाता है, फ्लोरीन भी एक ही बॉन्ड बनाता है। तो एक्स आई एफ फोर का अगर मैं शेप की बात करूं तो ये बनेगा स्क्वायर प्लेनर। क्या बनेगा मेरे भाई, ये बनेगा स्क्वायर प्लेनर। किसी को कोई समस्या तो नहीं है, किसी को कोई समस्या तो नहीं है भाई अभी तक? यहां तक समझने में जितना मॉलिक्यूल पढ़ा रहा हूं इतना ही कर लो बस, और कुछ नहीं करना है, ठीक है जी। बस एक एक बार लिखते जाइए तो अच्छा रहेगा, चैट रुकनी नहीं चाहिए भाई। ये क्वेश्चन का जवाब दीजिए। Based on VSEPR theory the number of 90 degree angle in BrF5 is. आप बताइए यहां पर कितने 90 डिग्रीज के एंगल हैं? ये क्वेश्चन मैंने जानबूझ के लिया ताकि आपको एंगल का कॉन्सेप्ट मैं सिखा सकूं। आप सोचेंगे भैया यहां पे ये देखो 90 डिग्री, ये स्क्वायर में भी तो अपने में 90 डिग्री ही होंगे। नहीं होंगे। क्या नहीं होंगे? पता है क्यों? क्योंकि इस लोन पेयर ने तहस नहस मचा दी। इस लोन पेयर ने तहस नहस मचा दी। कौन से वाले ने, कौन से वाले ने तहस नहस मचाई भैया? एक मिनट, इस वाले लोन पेयर ने, इस लोन पेयर ने पता क्या किया? इस लोन पेयर ने इस बॉन्ड को पीछे ढकेला, इस लोन पेयर ने इस बॉन्ड को भी पीछे, क्योंकि ये क्या है, प्लेन के नीचे है। अरे प्लेन के नीचे है तो वो क्या करेगा, इसको भी रिपेल करेगा, इसको भी रिपेल करेगा, इसको भी रिपेल करेगा और इसको भी रिपेल करेगा। अब हुआ क्या, लोन पेयर जो नीचे था इस प्लेन में जितने लोग मौजूद थे उसको ऐसे ऊपर कर देता है। पहले लोग प्लेन में थे लेकिन नीचे वाले लोन पेयर ने रिपल्सन करके इसको ऊपर कर दिया। अरे जब ऊपर कर दिया, ये चीज ऊपर जाएगी तो ये थीटा अब 90 नहीं रह जाएगी, और इनके बीच में जो आपस में 90 थे वो 90 नहीं रह जाएंगे। इसका मतलब कोई भी 90 नहीं है। तो यहां पे जवाब के तौर पे जीरो आएगा। ये आईआईटी जेई का सवाल है, मतलब कि आ, शायद कितने का 2010 में आया हुआ है। ये जीरो आएगा जवाब, फोर बता रहा है कोई। अरे दोबारा बता देता हूं, नीचे वाला लोन पेयर पूरे मॉलिक्यूल का सत्यानाश कर देगा। अरे जो स्क्वायर था अब वो स्क्वायर ऐसे नहीं, ऐसे टेढ़ा रहेगा। जब टेढ़ा रहेगा तो ऊपर से 90 डिग्री खराब हो गई और उनके स्क्वायर वो स्क्वायर ही नहीं रह पाए क्योंकि सबके सब ऐसे थोड़ा सा ऊपर उठ गए। समझ रहे हो बात को? यस सर, ठीक है जी। बोलो भाई, कहानी समझ आ रही है क्या अब तक की? आनंद आया क्या अब तक पढ़ने में? बताइए, अब तक जो पढ़ाया गया वो समझ में आया क्या? यस सर, आगे देख लेते हैं। अगला है S P three D two. यहां पर क्या भैया, I F five, I, I F seven, iodine के किनारे किनारे सात फ्लोरीन लगाने हैं। तो हम क्या करेंगे देख लीजिएगा, एक दो तीन चार पांच। पहले क्या करिए, पांच फ्लोरीन को पेंटागोनल में लगा दीजिए।
है ना। पांच फ्लोरीन को पेंटागन में लगाइए, एक यहां पे लगाइए, एक यहां पे लगाइए, बस दैट्स इट। तो ये क्या हो जाएगा, पेंटागोनल बाई पिरामिडल, है ना। सिंपली यार आप निकाल सकते हो आयोडीन के किनारे कितने इलेक्ट्रॉन है भैया वैलेंस शेल में, सात, और सात के साथ तो बॉन्ड बनाने चले गए, इसका मतलब कोई लोन पेयर नहीं है, तो आप कहेंगे सेवन प्लस जीरो, इसका मतलब सेवन स्टेरिक नंबर है, स्टेरिक नंबर सेवन का मतलब S P three D two, D three hybridization होगा। और इस कंडीशन में कौन कौन से डी इन्वॉल्व होंगे, ये अक्सर पेपर में पूछा जा रहा है। तो D Z square, D X square minus Y square, और अगला होगा डी एक्स वाई, अगला क्या होगा डी एक्स वाई, ये डी इन्वॉल्व हो रहे हैं यहाँ पे। एक स्पेशल केस पढ़ाने जा रहा हूं, एक स्पेशल केस पढ़ाने जा रहा हूं, वो ये रहा xenon F six gaseous state में। Xenon F six gaseous state में आप बताइए जेनॉन के आउटर सेल में कितने इलेक्ट्रॉन, और इनके कृपया जिसको आता है वो इनके शेप के बारे में बताइए, जिसको नहीं आता मैं बता रहा हूं। क्या लिखा है, दोबारा सुनेंगे, दोबारा सुनेंगे। जेनॉन के आउटर सेल में कितने इलेक्ट्रॉन है, आठ, सर आठ इलेक्ट्रॉन। फ्लोरीन ने कितने बॉन्ड बनाए भैया, छह, तो बचे कितने जेनॉन पे, दो इलेक्ट्रॉन, मतलब क्या हो जाएंगे लोन पेयर। तो भैया यहां पे क्या लिखोगे, यहां पे स्टेरिक नंबर लिखोगे जेनॉन के लिए, तो छह तो इसके क्या हो गए साइड टर्म, छह साइड टर्म, लोन पेयर एक, टोटल सात, सात मतलब S P three D two hybridization होगा। इतनी बात क्लियर है क्या? यस सर, लेकिन इसका स्ट्रक्चर थोड़ा सा अलग है, इसका स्ट्रक्चर, इसको बनाने का तरीका थोड़ा अलग है। बहुत सही जिन्होंने बताया है कि ये डिस्टॉर्टेड होगा। देखते हैं, ये हमारा जेनॉन, हमें लगाने कितने फ्लोरीन है, छह फ्लोरीन, कितने लोन पेयर हैं, एक लोन पेयर। तो देखो उसको बनाने का तरीका क्या है। जेनॉन ये रहा, छह फ्लोरीन देखना, एक दो तीन चार, चार ऐसे पांच छह, छह लोग तो इस तरीके से अरेंज हो जाते हैं, छह फ्लोरीन इस तरीके से अरेंज हो जाते हैं। देखना इसमें क्या है भैया, एक लोन पेयर यहां पे रहता है। लोन पेयर देखो है क्या कि पहले ना वो ऑक्टाहेड्रल की तरह बनने की कोशिश करते हैं, छह फ्लोरीन की वजह से वो ऑक्टाहेड्रल बनने की कोशिश करते हैं, लेकिन जो ये लोन पेयर है ना उस ऑक्टाहेड्रल को डिस्टर्ब कर देगा, डिस्टॉर्ट कर देगा, टेढ़ा कर देगा, इसलिए इसका नाम डिस्टॉर्टेड ऑक्टाहेड्रल बोला जाएगा। इसका शेप क्या होगा, कमेंट भर दो, डिस्टॉर्टेड ऑक्टाहेड्रल क्या होगा, डिस्टॉर्टेड ऑक्टाहेड्रल। क्या बोलोगे भैया, देखो यहां पे ये होगा, अब देखो ऊपर से ध्यान से देख लो भैया, ये ऊपर से आएंगे नीचे से आएंगे, ये ऑक्टाहेड्रल बनता हुआ दिख रहा है क्या, ऑक्टाहेड्रल फील आ रहा है, ऑक्टाहेड्रल फील आ रहा है। अब एक चीज देखना, बहुत खास चीज, वो क्या है वो बताता हूं। देखो यहां एक ट्रायंगल दिख रहा है, फ्लोरीन फ्लोरीन फ्लोरीन, इसके बीच में ये ट्रायंगल दिख रहा है, इस ट्रायंगल से बाहर की तरफ निकलता हुआ आपका लोन पेयर है। लोन पेयर क्या है, ऐसे बाहर की तरफ निकलता हुआ मेरे भाई, ये एक्चुअली ऐसे ही बनाना है। समझ में आया क्या? डायरेक्शन कुछ ऐसे होगा कि इस प्लेन से बाहर की तरफ निकलता है, और जब ये बाहर की तरफ निकलता तो होगा क्या पता है, ये लोन पेयर इसको रिपेल करेगा, इसको भी बहुत रिपेल करेगा और इसको भी रिपेल करेगा, और इसके रिपल्सन की वजह से ये जो लाइन ऐसे सीधी थी वो टेढ़ी हो जाएगी, ये जो सीधी थी थोड़ी टेढ़ी हो जाएगी, इस वजह से हमारा ऑक्टाहेड्रल टेढ़ा हो जाएगा, ऑक्टाहेड्रल टेढ़ा हो जाएगा। तो इसको याद रखेंगे, गलतियां ना करें, तो ये बन जाएगा। देखो भैया कुछ ऐसा है, इसके वजह से ये वाला बॉन्ड थोड़ा पीछे की तरफ चला गया है। यहां तक की लाइन क्लियर है, सबको क्लियर है? Distorted octahedral, very very good. Distorted octahedral इसको बोला जाता है, नोट डाउन कर लें कृपया।
या कैप्ड ऑक्टाहेड्रल। वेरी गुड, अनुराग ने बताया है कैप्ड ऑक्टाहेड्रल, वेरी गुड। ये कैप्ड ऑक्टाहेड्रल क्यों बोलते हैं? इसी लोन पेयर की वजह से बोलते हैं कि ये ऑक्टाहेड्रल था, इसमें उसने एक टोपी पहन रखी है, कौन सी? ये वाली लोन पेयर की टोपी, याद ऐसे रहेगा कैप्ड ऑक्टाहेड्रल, कि ऑक्टाहेड्रॉन के एक फेस से बाहर की तरफ कौन निकल रहा है? एक lone pair. Very very good, क्या बोलते हैं? कैप्ड ऑक्टाहेड्रल या डिस्टॉर्टेड ऑक्टाहेड्रल बोलते हैं। वेरी गुड वेरी गुड। दोबारा बता दूं, प्रशांत साहब बोल रहे हैं, दोबारा बता दें, सुनिएगा। एक्स आई एफ सिक्स थोड़ा सा स्पेशल है, उसको हम इस तरीके से नहीं बनाएंगे। और ऐसा क्यों नहीं बनाया पता है? अगर आप लोन पेयर कहीं यहां रख देते या यहां रख देते, अरे भाई क्या रिपल्सन करता हूं। आप सोच के देखो, एक, एक लोन पेयर मान लो, अब इसमें अंतर क्या है कि एक यहां पर क्या एक फ्लोरीन कम है और लोन पेयर है। अगर मैंने यहां लोन पेयर ले लिया तो पांचों फ्लोरीन को कितना रिपेल करेगा। इसलिए अपने को आपको उसने ऐसा बनाया कि कहा भैया मैं ऑक्टाहेड्रल रहूंगा और अपने लोन पेयर को इस फेस से बाहर की तरफ लगा दूंगा, तो रिपल्सन मिनिमाइज हो जाए। क्यों? क्योंकि इसका रिपल्सन फिर तीन ही फ्लोरीन तक ज्यादा रहेगा, बाकी के फ्लोरीन तीनों बच जाएंगे। क्लियर है मामला? अरे बोलो मामला क्लियर है क्या? यस सर, कहानी सही समझ में आई है। अगली चीज क्या है ये देख लो, वैसे मैं बहुत जल्दी में इसको पढ़ाऊंगा, कोई बहुत खास नहीं है। Hybridization in odd electron species. Odd electron species में आप ऐसे समझ लें, जैसे हमारे पास है C H four, C H four में आप बनाएंगे तो देखिए कार्बन के पास एक इलेक्ट्रॉन बचेगा, भैया चार होते हैं, चार में से तीन ने बॉन्ड बनाए, एक लोन पेयर बच, एक इलेक्ट्रॉन बच जाता है। तो देखो ऐसा होता है, कार्बन हाइड्रोजन हाइड्रोजन हाइड्रोजन, ठीक है। एक इलेक्ट्रॉन जो बचता है एक्चुअली वो कहां रहता है? वैकेंट पी ऑर्बिटल में रहता है। ये इलेक्ट्-, ये जो आपका इलेक्ट्रॉन है वो हाइब्रिडाइजेशन में पार्टिसिपेट नहीं करता। क्यों नहीं करता वो देख लो। कार्बन और हाइड्रोजन में ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव कौन है? कार्बन हाइड्रोजन में ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव आप देखोगे तो कार्बन है। कार्बन इज अक्सर ऐसा नहीं होता, लेकिन करीब करीब बराबर होने की वजह से कहानी देखने को मिलती है। कार्बन कितना होता है? 2.5, हाइड्रोजन का कितना है? 2.1। तो क्या है कि कार्बन ने अपनी खोपड़ी पर डेल नेगेटिव चार्ज रख रखा है। अरे भैया जब ये ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है इलेक्ट्रॉन इधर जाएंगे, मतलब इस पर इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी इकट्ठा होगी, समझना। और जब जब ऐसी स्थिति हो कि सेंट्रल एटम के ऊपर नेगेटिव चार्जेस बनने लग जाए तब हाइब्रिडाइजेशन नहीं होता, तब हाइब्रिडाइजेशन नहीं होता। तो ये जो इलेक्ट्रॉन है, ऑड इलेक्ट्रॉन क्यों बोला गया? क्योंकि अकेला है। भाई गिन के देखो ना, टोटल गिनोगे, मान लो टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने होंगे, कार्बन के पास अपने 6, हाइड्रोजन के गिन लो 3, 9, टोटल 9, तो 9 ये तो ऑड नंबर है, है ना। लेकिन यहां पर एक इलेक्ट्रॉन दिख रहा है आपको, तो ये हाइब्रिडेशन में पार्टिसिपेट नहीं करेगा इस कंडीशन में, इस कंडीशन में नहीं करेगा। तो आप क्या बोलोगे, यहाँ पे कार्बन पे sp2 hybridisation है और हमें देखने को भी प्लेनर मिलता है, हमें देखने को भी यहाँ पे प्लेनर मिलता है, हमें देखने को भी यहाँ पे प्लेनर मिलता है। लेकिन, लेकिन भैया जी जब हमने सी एफ थ्री की स्टडी करी, किसकी सी एफ थ्री की स्टडी करी, तो वहां पर भी एक इलेक्ट्रॉन था, लेकिन यहां पे कुछ ऐसा मिला, यहां पे जो एंगल है ना ये करीब करीब 120 था, लेकिन ये एंगल अब की बार वाला 120 नहीं।
ओके, यहां पर क्या होगा, एक इलेक्ट्रॉन जो होगा वो हाइब्रिड ऑर्बिटल के अंदर होगा। क्यों, ये कहां से पता चला पता है? ये ना थीटा के हिसाब से हम अंदाजा लगाते हैं। जब कार्बन पे, कार्बन से फ्लोरीन लगेगा, आप सोचो अगर फ्लोरीन है तो इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ खींचेगा तो कार्बन पे डेल पॉजिटिव चार्ज आएगा। यहां क्या था, कार्बन पे डेल नेगेटिव चार्ज, क्योंकि हाइड्रोजन लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव था लेकिन फ्लोरीन मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है। अगर इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ खींचेगा तो कार्बन पे नेगेटिव चार्ज, और जैसे जैसे कार्बन पे नेगेटिव चार्ज आएंगे तो उनका न्यूक्लियस मजबूत होगा, अगर न्यूक्लियस मजबूत होगा तो टू एस और टू पी को वो पास ला करके इंटरमिक्स आराम से करा सकते हैं। इस वजह से यहां पर हमें देखने को मिलता है कि हाइब्रिडाइजेशन हो रहा है। तो यहां पर हाइब्रिडाइजेशन होता है, कार्बन पे क्या है, S P three hybrid, S P three, ठीक है, लेकिन यहां पर क्या रहेगा, एस पी टू। क्लियर है मामला, क्लियर है मामला? यस सर, ओके। अगला देख लेते हैं। ये क्वेश्चन आप शायद आप खुद ही जवाब दे ले जाएंगे। अब मैंने सब कुछ पढ़ा दिया है, इसमें इसको छोड़ा ही नहीं है, ठीक है। इसको आप करेंगे, आपका होमवर्क है। अगला ये भी होमवर्क है, आपको करा दिया गया है। अब आती है एक चीज होती है आइसो स्ट्रक्चरल स्पीसीज। आप विश्वास मानिए इससे पता नहीं कितनी ही मोहब्बत है एनटीए को, बहुत सवाल पूछता है, जेई में भी पूछता है और नीट में भी पूछता है, भर भर के सवाल पूछता है मेरे भाई। वो क्या होता है यहां पे देखना, आइसो स्ट्रक्चरल स्पीसीज। आइसो मतलब होता है सेम, यहां पर स्ट्रक्चर शब्द का मतलब है शेप। अगर शेप सेम दिखाई दे जाए तो बोलेंगे आइसो स्ट्रक्चरल है। और शेप सेम होने का कंडीशन क्या होता है, शेप सेम होने का मतलब क्या होता है कि नंबर ऑफ लोन पेयर और नंबर ऑफ साइड एटम ये सेम होने चाहिए। नंबर ऑफ लोन पेयर और number of side atom same होने चाहिए। सिर्फ और सिर्फ हाइब्रिडाइजेशन से मत निकालना। देखो हाइब्रिडाइजेशन तो सेम होना चाहिए, लेकिन उससे जवाब बनेगा नहीं, वो तकलीफ दे देगा, है ना। आप क्या बोलोगे, नंबर ऑफ लोन पेयर और नंबर ऑफ साइड एटम दोनों सेम होने चाहिए, तभी हम उसको आइसो स्ट्रक्चरल घोषित करेंगे। अब अगला है आइसो इलेक्ट्रॉनिक। सर बहुत पहले से जानते हैं, स्पीसीज के अंदर अगर सेम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स मौजूद हैं, सेम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स मौजूद हैं तो इसको आइसो इलेक्ट्रॉनिक कहते हैं। इतनी गंदी राइटिंग लिखने के लिए आप मुझे मुबारकबाद दे सकते हैं, मैं इसको थोड़ा ठीक लिख देता हूं। इतनी बात ठीक है क्या, मामला समझ में आ गया? यस सर। और इससे बहुत ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, मैं आपको बता दूं, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। अगला देखेंगे C H four and C C L four. यहां पे देखें कृपया, C H four and C C L four, carbon के किनारे कितने इलेक्ट्रॉन्स बताइए, लोन पेयर कितने, जीरो, साइड एटम कितने, चार। यहां पे देखो लोन पेयर कितने भाई, लोन पेयर कितने, जीरो, साइड एटम कितने, चार। इसका मतलब ये दोनों आपस में क्या हैं, ये दोनों आपस में आइसो स्ट्रक्चरल हैं। ये दोनों आपस में क्या है, आइसो स्ट्रक्चरल हैं। इस कंडीशन में देखोगे दोनों में हाइब्रिडाइजेशन sp3 hybridisation आ रहा है, लेकिन हाइब्रिडाइजेशन से चेक मत करना, चेक हमेशा number of lone pair and side atom से करना, गलती कभी नहीं होगी। अगली चीज देखें, CH4 में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन देखो, कार्बन के पास टोटल इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं उनकी दुनिया में, मतलब उनके एटम में, तो टोटल सिक्स इलेक्ट्रॉन, हाइड्रोजन के पास एक एक इलेक्ट्रॉन चार है, तो four multiplied one is equal to ten electron total.
टोटल कितने इलेक्ट्रॉन? 10 इलेक्ट्रॉन। अच्छा, यहां पर देखिए नाइट्रोजन के पास टोटल 7 इलेक्ट्रॉन, लेकिन एक पॉजिटिव चार्ज का मतलब माइनस वन करना, और 4 हाइड्रोजन की बात आपको बचपन से पता है, यहां पे भी 10 इलेक्ट्रॉन, दोनों में 10 इलेक्ट्रॉन है। इसका मतलब ये दोनों आपस में आइसो इलेक्ट्रॉनिक हैं, ये दोनों आपस में आइसो इलेक्ट्रॉनिक हैं। अब मेरा सवाल ये है, क्या, क्या C H four and N H four positive, क्या ये दोनों आपस में iso structural and iso electronic है? चलिए लिखिए सब लोग, iso structural and iso electronic है। सब लोग बताएंगे iso structural and iso electronic क्या दोनों हैं? सर आइसो इलेक्ट्रॉनिक तो अभी हमने आप बता दिया, आइसो इलेक्ट्रॉनिक तो बता दिया गया है मेरे भाई, आइसो इलेक्ट्रॉनिक तो हैं, क्या ये आइसो स्ट्रक्चरल हैं? यस सर, क्योंकि नंबर आप देखना भैया, अगर आप वैलेंस सेल में देखें, वैलेंस सेल में आप जाएं तो आप देखेंगे, देखना भैया ध्यान सुनना, चलो लोन पेयर वाले से निकालते हैं। लोन पेयर कितने हैं? जीरो। यहां पे लोन पेयर कितना? जीरो। हाइड्रोजन के साथ आप देख रहे हैं कि 4 है, नंबर 4 है तो 4, एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन। यहां पर आइए, number of lone pair 0, लेकिन साइड एम कितने? 4, तो हो गया भैया 4, एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन। इसका मतलब ये पेयर जो है iso structural and iso electronic दोनों है, आइसो स्ट्रक्चरल एंड आइसो इलेक्ट्रॉनिक दोनों है। चलो भैया अगला क्या है? N H three and C S three negative, N H three and C S three negative. यहां पर देखें भैया नाइट्रोजन में डायरेक्ट बॉन्ड बना के बता दे रहा हूं, अब निकालना आप सीख चुके हैं, ऐसा भरोसा कर सकता हूं क्या आप पर? बताइए भैया, कर सकता हूं? कार्बन पर क्या थे? टोटल 4 इलेक्ट्रॉन, एक और आ गया तो 5 इलेक्ट्रॉन, 3 बॉन्ड में चला गया तो 2 इलेक्ट्रॉन यहां पर आ जाएंगे। क्या ये दोनों सेम दिख रहे हैं? यस सर। यहां दोनों की शक्ल क्या है? पिरामिडल। यहां पर आपको क्या दिख रहा है? ये भी पिरामिडल है और ये भी पिरामिडल है। Number of lone pair plus number of side atom, दोनों के केस में number of lone pair plus number of side atom same होने की वजह से ये आइसो स्ट्रक्चरल हैं और ये आइसो इलेक्ट्रॉनिक भी हैं। ये दोनों आपस में आइसो इलेक्ट्रॉनिक कैसे? नाइट्रोजन के पास 7 इलेक्ट्रॉन, हाइड्रोजन के पास 3, टोटल 10। यहां कार्बन के पास 6, 6 3 9, लेकिन नेगेटिव का मतलब 10, तो मतलब ये दोनों ही हैं। अब ये सवाल आप करेंगे, चलिए करिए, ये सवाल आप करिए, सबके सब लोग ये करिए। कितना सिंपल था यार, बहुत ही आसान था। ये बताओ, ये भी कहानी बड़ी आसान है। Which of the following are the isoelectronic and isostructural. आप देखो यार, आइसोइलेक्ट्रॉनिक का मतलब क्या है कि पूरे आपको दिखाना है क्या, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। तो यार एक सिंपल सी बात बताता हूं, सुनो। यहां पे देखो, यहां पे आ, क्लोरीन है, सल्फर है, तो देखो इनका तो आपस में बनता भी है कुछ। क्यों कह रहा हूं? क्योंकि क्लोरीन और सल्फर दोनों क्या है, एक पीरियड के एलिमेंट है, तो वहां तो जुगाड़ नेगेटिव प्लस करके बनाया जा सकता है ना। लेकिन यहां पे देखिए, ये यहां पे देखिए, मैं ये नहीं कह रहा हूं है, आपको चेक करना है। ये क्या भैया, carbon, carbon oxygen second period का, नाइट्रोजन ऑक्सीजन ये भी सेकंड पीरियड एलिमेंट का। ऐसे देखने पे जल्दी पता चल जाता है, बस इतनी सी बात है, है ना। पीरियड वाइज देख सकते हो तुरंत, नहीं तो निकालना चाहो तो निकाल लो। बोलो भाई कितने निकाल ले जाओगे क्या? नाइट्रोजन के पास टोटल 7 इलेक्ट्रॉन, ऑक्सीजन के पास कितने होते हैं? 8 इलेक्ट्रॉन। नेगेटिव का मतलब एक और आ जाएगा, तो जोड़ लीजिएगा। ये देख लीजिए, कार्बन के पास टोटल 6 इलेक्ट्रॉन, ऑक्सीजन के पास 8 इलेक्ट्रॉन, 2 जोड़ दीजिए ये मिल जाएगा। ये लगता है इनका गठबंधन हो जाएगा, ये दोनों आपस में आइसोइलेक्ट्रॉनिक तो मिल गए। क्या ये आइसो स्ट्रक्चरल होंगे? क्या ये आपस में आइसो स्ट्रक्चरल हैं? चलिए बनाकर देख लेते हैं। N double bond O, oxygen पे नेगेटिव चार्ज, इस तरीके से हो जाएगा नेगेटिव चार्ज, और ये इलेक्ट्रॉन डोनेट कर देंगे, तो ये एन ओ थ्री नेगेटिव। अब सी ओ थ्री की बात करें तो ये भी सिमिलर ही है, ये बात भी सिमिलर ही है। यहां पर आप देख लीजिए number of lone pair plus number of side atom, number of lone pair कितने? 0, नंबर ऑफ साइड एटम कितने? 3, नंबर ऑफ लोन पेयर कितने भैया? 0, साइड एटम कितने? 3। इसका मतलब ये दोनों आपस में आइसो स्ट्रक्चरल भी हैं, आइसो इलेक्ट्रॉनिक भी हैं, है ना। इनका आपस में चेक कर लेना। इनको देखो कि सल्फर में 16 होता है, क्लोरीन पे तो आपने एक और दे दिया है, तो यहाँ पे दिक्कत है, 18 हो जाएगा ये। समझ बात आ गई है क्या? क्लोरीन के पास टोटल 17 इलेक्ट्रॉन है, 17 के बाद एक 18 हो जाएगा, सल्फर तो 16 ही होता है, तो ये दोनों आपस में आइसोइलेक्ट्रॉनिक ही नहीं बन पाए। ये दो आइसोइलेक्ट्रॉनिक जवाब के तो अच्छा वाह भाई, वेरी वेरी गुड, जवाब सही मार रखा है भाई बच्चों ने तो, वेरी वेरी गुड। आगे बढ़ जाते हैं, अगला सवाल है नंबर ऑफ, ये बड़ा सवाल पूछते हैं यार, बहुत सिंपल तरीका बताऊंगा। Number of P pi P pi and number of P pi D pi bonds निकालने का तरीका एक मिनट में कृपया ध्यान से सुने, एक मिनट में कृपया ध्यान से सुने। पहले समझो भैया, इसमें से पाई बॉन्ड कौन बनाता है? अरे सर एस ऑर्बिटल नहीं बनाता, पी ऑर्बिटल बनाता और डी ऑर्बिटल बनाता है। तो कहीं भी एस ऑर्बिटल दिखे तो कहना पाई बॉन्ड नहीं बनेगा। अब आइए, अगर आपका जो भी एलिमेंट है, जो भी पाई बॉन्ड बनाने जा रहा है वो सेकंड पीरियड एलिमेंट है, जैसे कि आप ले सकते हो boron, carbon, nitrogen and oxygen. Second period element है तो आपको पता है कि वहां सेकंड पीरियड एलिमेंट के पास सिर्फ और सिर्फ एस हो सकता है या तो पी, डी तो होता ही नहीं है। अरे सेकंड पीरियड एलिमेंट के पास डी ऑर्बिटल होता है क्या? नहीं होता। उसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देख लो, मिलेगा ही नहीं, है ना। आप ऐसे बोलोगे कि सेल नंबर 2 में सिर्फ एस होता है और पी, डी तो एब्सेंट होता है, तो डी जब है ही नहीं तो पाई बॉन्ड तो ये बना नहीं सकते। अच्छा, और मजाक समझ में आया? मजाक समझ में आया? अरे एस ऑर्बिटल तो पाई बॉन्ड बनाता ही नहीं है, सिर्फ और सिर्फ पी बॉन्ड, सिर्फ और सिर्फ पी ऑर्बिटल ही है सेकंड पीरियड एलिमेंट में जो पाई बॉन्ड बना सकता है। इसका मतलब कहीं भी पाई बॉन्ड दुनिया में बना दिखे जहां पे सेकंड पीरियड एलिमेंट लगा हो, दिल खोल के जवाब दे दो कि वहां पर पी ऑर्बिटल नहीं बनाया होगा, कोई शक कोई संदेह नहीं हो सकता। ठीक है जी, यस। अब अगले में आइए। लेकिन अगर थर्ड पीरियड एलिमेंट हो, क्या हो, थर्ड पीरियड एलिमेंट हो, ये वाली लाइन मैंने यहां नीचे लिख दी है बस, थर्ड पीरियड एलिमेंट हो, जैसे कि आप क्या ले सकते हो, सल्फर, फॉस्फोरस, क्लोरीन, इन सब केसेस में आपको देखने को क्या मिलेगा, ये सब कहां के थर्ड पीरियड एलिमेंट हैं। थर्ड पीरियड एलिमेंट के पास एस ऑर्बिटल भी है, पी ऑर्बिटल भी है और डी ऑर्बिटल भी मौजूद है। अब देखो यार, एस तो पाई बॉन्ड बना नहीं सकते, तो जब कभी भी आपका एलिमेंट जो है थर्ड पीरियड या फोर्थ पीरियड कहीं का हो, तब आप कहोगे वहां पर पी और डी इन्वॉल्व होंगे पाई बॉन्ड में, और हमें यही निकालना होता है। हमें अपनी पूरी एनर्जी इसी बात पे लगानी है, इस पे नहीं लगानी, क्योंकि इधर कंफर्म है कि पी ऑर्बिटल ही होगा जब भी वो सेकंड पीरियड एलिमेंट होगा। एग्जाम्पल के तौर पे आपके सामने लेकर के मैं आ गया एच टू एस ओ फोर। अगर मैं एच टू एस ओ फोर की बात करूं तो ये है एच टू एस ओ फोर के structure, structure of H two S O four मेरे भाई, ये आप बताइए कैसे निकालते। देखो पहला तरीका क्या है, पहले सेंट्रल एटम का आप निकालेंगे हाइब्रिडाइजेशन। क्या निकालेंगे? हाइब्रिडाइजेशन। क्या आएगा? sp3 hybridisation. क्या आया? sp3 hybridisation. अब आपको पता है कि sp3 hybrid orbital या तो सिग्मा बना सकता है या तो लोन पेयर रख सकता है, लेकिन कभी भी पाई बॉन्ड नहीं बनाएगा। इसका मतलब क्या हुआ, एक एस ऑर्बिटल, सल्फर का एक एस ऑर्बिटल और तीन पी ऑर्बिटल कभी भी अब क्या नहीं बना सकते, पाई बॉन्ड नहीं बना सकते, क्योंकि वो हाइब्रिडाइज कर गए और हाइब्रिडाइज करके अब वो सिग्मा के लिए अवेलेबल हैं, वो पाई बॉन्ड के लिए अवेलेबल हो ही नहीं सकते क्योंकि पाई बॉन्ड बनाते ही नहीं है। अच्छा ये बात है, यस। अब यहां पे मान लो हमने लिखा सल्फर, सल्फर के वैलेंस सेल में sp3 ने मिलकर के क्या बना दिया, हाइब्रिड ऑर्बिटल। ये तो चले गए हाइब्रिड ऑर्बिटल बनाने, मतलब कि ये चले गए सिग्मा बॉन्ड बनवाने। अब बचे कौन से लोग, ये लोग, यही लोग पाई बॉन्ड बनवाएंगे। पहले सिग्मा बनता है फिर पाई बॉन्ड बनाना होता है। क्या करना होता है बाद में पाई बॉन्ड। अच्छा यहां पे कितने पाई बॉन्ड हैं, देखो जब भी दो लोगों के बीच में दो बॉन्ड होते हैं, एक सिग्मा एक पाई, तो यहां पर कितने बॉन्ड है भाई, दो, टू पाई बॉन्ड्स हैं यहां पे। ध्यान से सुनते जाना भाई, यहां पे कितने हैं, टू पाई बॉन्ड्स हैं। अच्छा जी, टू पाई बॉन्ड्स हैं। आप देखो यार यहां पे बॉन्ड्स किसके बीच में बन रहे हैं, सल्फर और ऑक्सीजन। सल्फर और ऑक्सीजन के बीच में क्या हो रहा है भैया, पाई बॉन्ड का फॉर्मेशन हो रहा है, एक यहां पर एक यहां पर। ऑक्सीजन सेकंड पीरियड एलिमेंट होने की वजह से हर बार पाई बॉन्ड बनाने के लिए अपने अंदर से वो पी ऑर्बिटल देगा, अपने अंदर से क्या देगा, पी ऑर्बिटल देगा। और सल्फर sp3 तक मिला करके सिग्मा बना चुका है, अब उसके पास पी अवेलेबल नहीं, बचा हुआ डी ही जाएगा। इसका मतलब सल्फर अपनी तरफ से डी ऑर्बिटल देगा। समझ में आया क्या? तो हमारे पास दो पाई बॉन्ड कैसे बनेंगे, सल्फर अपना डी पाई देगा, सब सल्फर अपना डी ऑर्बिटल देगा, ऑक्सीजन अपना पी ऑर्बिटल देगा। तो यहां पे जो ये पाई बॉन्ड है, इस पाई बॉन्ड को बोला जाएगा पी पाई। पी पाई मतलब यहां पर ऑक्सीजन ने क्या दिया, पी ऑर्बिटल, और डी पाई का मतलब सल्फर ने दिया डी ऑर्बिटल पाई बॉन्ड बनाने के लिए। तो इसका नाम होगा पी पाई डी पाई। यहां पे भी वही लिखा जाएगा पी पाई डी पाई। क्लियर हुआ कि नहीं? करना क्या है, पहले निकालना है हाइब्रिडाइजेशन। अगर हाइब्रिडाइजेशन sp3 आ गया, इसका मतलब एस और पी दोनों बिजी हो गए सिग्मा बॉन्ड बनाने में, बचे हुए लोग पाई बॉन्ड का फॉर्मेशन करेंगे। तो जो आपका थर्ड पीरियड एलिमेंट है, पी चला गया तो डी ही होगा, खाली जो जाएगा पाई बॉन्ड बनाने में। समझ आया क्या? अरे समझ आया क्या यहां की लाइन?
दोबारा बता दूं, कुछ बच्चे कह रहे हैं दोबारा बता दें, भैया देख लो एक ही लाइन की कहानी है, वो क्या है दोबारा सुन लो। हमारे पास था एच टू एस ओ फोर, स्ट्रक्चर बना के हमने चेक किया, सल्फर पे आया sp3 hybridization. sp3 hybridization का मतलब सल्फर का जो वैलेंस सेल था वहां का एक एस और तीन पी ने आपस में मिल मिक्स होकर के sp3 hybrid orbital बनाया, और जो sp3 hybrid orbital बनाया वो तो सिर्फ सिग्मा बॉन्ड बनाने के काम आ गया, इसमें से कोई पी, कोई भी पाई बॉन्ड नहीं बनाएगा। तो इतनी बात ढक दो, ये लोग तो पाई बॉन्ड बना ही नहीं सकते, अब बचे हुए लोग पाई बॉन्ड बनाएंगे, तो बचे हुए लोग में कौन है, सिर्फ डी ऑर्बिटल है। इसका मतलब सल्फर अब अगर पाई बॉन्ड बना रहा है तो वो अपने डी ऑर्बिटल यूज करके बना रहा है, तो सल्फर अपने डी ऑर्बिटल यूज करके बना रहा है। इस वाले पाई बॉन्ड को बनाने में सल्फर ने डी दिया, और ऑक्सीजन जो कि सेकंड पीरियड एलिमेंट है हर बार वो पी ऑर्बिटल ही देता है, तो ऑक्सीजन ने अपना पी दिया। इस वाले को भी बनाने में सल्फर ने अपना डी दिया, ऑक्सीजन ने अपना पी दिया, तो ये बन जाएगा। बोलो यहां तक आया या नहीं आया? सिर्फ और सिर्फ यहीं तक पढ़िए, यही चाहिए, यही चीजें और यही लाइनें आपको आनी चाहिए। अगला देखते हैं, जो बच्चे रिपीट कर रहे हैं उनको मैं अगले एग्जांपल में समझाऊं तो ज्यादा आनंद आएगा। एक्स आई ओ फोर की बात करें, चलो आ जाओ सबके सब लोग यहां पे दिमाग लगाओ। मैंने क्या बोला, जेनॉन का हाइब्रिडाइजेशन बताइए। चलिए जेनॉन का कृपया करके हाइब्रिडाइजेशन बताइए। जेनॉन का हाइब्रिडाइजेशन क्या होगा यहां पे, बोलो सर। जेनॉन का हाइब्रिडाइजेशन यहां पे sp3 आएगा। क्या आएगा मेरे भाई, sp3। अगर sp3 hybridization आया तो भैया जेनॉन ने जो sp3 hybrid orbital तैयार किए हैं, क्या वो पाई बॉन्ड बनाएंगे? नहीं। किसके लिए बनाए? सिग्मा बॉन्ड के लिए बनाए हैं। तो भैया यहां से अब की बार मैं क्या करने वाला हूं, सॉरी वो हट गया, ओह, गलत पे हो गया, ठीक है कोई बात नहीं, ऊपर वाला चीज यहां तक का नोट किया होगा तो ठीक है, मैं दोबारा बनाता हूं। जेनॉन को मैं दोबारा समझा देता हूं। कुछ बच्चे चाहते ही थे कि शुरू से बढ़ा दो सर, उनकी दुआएं लगी हैं या बददुआएं पता नहीं, लेकिन लग कुछ गया है यहाँ पे। ठीक है जी, देख लीजिए यहाँ पर मैंने क्या बताया कि भैया हमारा जो जेनॉन है ना, वो xenon sp2, sorry sp3 hybridization करेगा। अगर sp3 करेगा तो देखो भैया जेनॉन ने क्या किया, देखना भैया, पहले जेनॉन के सेंट्रल एटम की बात करो। सेंट्रल एटम ने अपने एक एस और तीन पी को आपस में मिक्स कर दिया। अब हम क्या करते हैं पता है, हम ये बताने की कोशिश करते हैं कि तुम इनसे पाई बॉन्ड नहीं बना सकते, ये लोग क्या बनाने आए हैं, सिग्मा बॉन्ड बनाने आए हैं। हाइब्रिडाइजेशन आपको ये समझाने की कोशिश करता है कि कितने लोग पाई बॉन्ड में नहीं आएंगे, तो ये लोग पाई बॉन्ड में नहीं आएंगे तो पाई बॉन्ड कौन बनाएगा, इसके बाद के बचे हुए लोग पाई बॉन्ड बनाएंगे। तो पाई बॉन्ड का फॉर्मेशन यहां पे होगा, पाई बॉन्ड का फॉर्मेशन यहां पे होगा। इतनी बात समझ में आई क्या? इतनी बात समझ आई क्या? Yes sir. अब देखो भैया जेनॉन ने, ध्यान से सुन लो इस लाइन को, जेनॉन और ऑक्सीजन ये दोनों मिलकर चार पाई बॉन्ड बना रहे हैं। कितने? चार पाई, एक दो तीन चार, यहां पे टोटल चार पाई बॉन्ड बन रहे हैं ना मेरे भाई। Yes sir. अब देखो भैया ध्यान सुनना, ध्यान सुनना, जेनॉन ने अब, अब क्या बचाया है अपने पास, क्या बचाया? सिर्फ डी। क्या बचाया? सिर्फ डी। तो डी डी D D. इसके पास क्या भैया, इसको चार बॉन्ड बनाने थे, इसलिए जेनॉन ने अपने चार डी ऑर्बिटल तैयार कर दिए। ले भैया इसके साथ पाई बॉन्ड बना, बनाएगा कौन? अरे जेनॉन के साथ कौन बना रहा है? ऑक्सीजन। जेनॉन के साथ ऑक्सीजन, जेनॉन के साथ ऑक्सीजन, जेनॉन के साथ ऑक्सीजन। अच्छा, इसका मतलब हुआ कि भैया देखो ऑक्सीजन के पास तो सिर्फ पी ऑर्बिटल अवेलेबल होता है पाई बॉन्ड के लिए, तो यहां पर क्या होगा? D pi P pi, D pi P pi, D pi P pi, D pi P pi. इसका मतलब इसके अंदर four P pi D pi bonds मौजूद हैं। Four P pi D pi bonds मौजूद है। कितना आसान था ये, मजा आया कि नहीं आया? अरे ड्रैगो कंपाउंड आगे आएगा मेरे भाई। अगला है पीओ फोर थ्री नेगेटिव, इसको आप खुद बनाएंगे या तो जवाब दीजिए। चलिए पीओ फोर थ्री नेगेटिव का जवाब दीजिए। P double bond O, oxygen पर नेगेटिव चार्ज, ऑक्सीजन पे नेगेटिव चार्ज, ऑक्सीजन पे। चलिए बताइए यहां पर एक ही पाई बॉन्ड है, वो किसने बनाया है? अगला ये भी, दोनों का जवाब दे, तुरंत जवाब दीजिए। अब टाइम नहीं लगना चाहिए मेरे भाई, अब टाइम नहीं लगना चाहिए। चलिए बताइए, चलिए बताइए। यहां पर देखो भाई, यहां पर जो एक पाई बॉन्ड बना है वो किसके बीच में है? ऑक्सीजन ने अपना क्या दिया होगा? पी दिया होगा क्या? ऑक्सीजन ने अपना पी ऑर्बिटल दिया होगा पाई बॉन्ड के लिए। अब एक बात सोचो, पी का जो हमारा फॉस्फोरस है उस पर sp3 है, sp3 मतलब इसके बाद डी ही होगा पाई बॉन्ड बनाने के लिए। तो यहां पर क्या होगा? पी पाई डी पाई। देखता हूं कितने लोगों ने सही बताया था, कितने लोगों ने सही बताया था, कितने लोगों ने सही बताया था? बहुत कम लोगों ने सही बताया मेरे भाई। यहाँ पे क्या होगा? अरे फास्फोरस का डी लगेगा, इसका पी लगेगा यार, इसमें सिंपल सी बात है। sp3 होने के बाद सिर्फ डी ऑर्बिटल ही खाली है पाई बॉन्ड के लिए। सेंट्रल एटम के पास इतनी छोटी सी बात नहीं समझ में आ रही है आपको। यहां पर देखेंगे दो पाई बॉन्ड है, अगर दो पाई बॉन्ड है, दोबारा सुन लें, दो पाई बॉन्ड है और सल्फर हमारा sp3 hybridised हो गया, तो बचा हुआ सिर्फ यही है ना, यही है ना। तो इसका मतलब क्या है कि अब की बार फिर से वही ऑक्सीजन हर बार क्या देता है? अपना पी, लेकिन सल्फर क्या देगा? डी। ये कितने बनेंगे? दो। तो यहां पर दो P pi D pi bonds मौजूद होंगे। कितने? दो P pi D pi bonds मौजूद होंगे। सिर्फ यही ट्रिक है, ये तरीका है सीखने का। कितना आसान है, कुछ नहीं देखना। sp3 दिख गया, अच्छा sp3 हो गया, इसका मतलब सेंट्रल एटम का पी जो है पाई बॉन्ड में इन्वॉल्व नहीं होगा। कौन इन्वॉल्व होगा? अब बचा हुआ सिर्फ डी ही है। तो इसका मतलब सेंट्रल एटम अपना डी ऑर्बिटल यूज करेगा पाई बॉन्ड के फॉर्मेशन के लिए। और वो पाई बॉन्ड बना किससे रहे हैं? ऑक्सीजन से बना रहे हैं। और ऑक्सीजन के पास अगर पाई बॉन्ड बनाने की क्षमता है तो किसके साथ है? सिर्फ अपना पी ऑर्बिटल देने के बाद है, सिर्फ अपना पी ऑर्बिटल देने के बाद है। तो ये चीज मिलेगी देखने को, जबरदस्त था ना, मजा आया ना? यस सर। XeO3 में बताइए, चलिए XeO3 यहां पे सब में बताइएगा। अक्सर आपको ये सवाल पूछा जाता है, अक्सर आप SO3 और SO2 पढ़ते हो number of P pi D pi के लिए। चलिए बताइए, सब लोग बताएंगे।
सब लोग बताएंगे मेरे भाई, देख लीजिए, सब लोग बताएंगे कि कहां पे कितने number of P pi D pi bonds हैं। चलिए पहले वाले में बताइए, पहले वाले में number of P pi D pi bonds बताइए, क्या बताएंगे आप? आप कहेंगे कि यहां पर देखिए जेनॉन में, जेनॉन के पास तीन साइड एटम है, एक लोन पेयर है, इसका मतलब फोर आएगा, इसका मतलब फिर से यहां पे sp3 आया। अगर जेनॉन sp3 hybridise हो गया तो अब फिर से वही जेनॉन और ऑक्सीजन की दोबारा वही कहानी है। जेनॉन हर बार अपनी डी ऑर्बिटल देगा और कितनी बार देना पड़ेगा, जितने पाई बॉन्ड है। कितने पाई बॉन्ड है? तीन, और इसका तो फिक्स है ऑक्सीजन का, तो तीन यहाँ पे तीन बन जाएगा। वेरी वेरी गुड। यहां पे आ जाइए, यहां पे बताइए SO3 के केस में सल्फर पे आपने निकाला तो हो गया sp2 hybridisation. अब समझना, अगर sp2 hybridisation हो गया मेरे भैया, अब देखो यहां देखो सब लोग यहां देखो, sp2 hybridisation हो गया कहां पर, सल्फर के केस में। अब की बार SO3 का जो सल्फर है उस पर sp2 hybridisation है, इसका मतलब हुआ कि ये वाला P क्या बनाएगा, पाई बॉन्ड। ये वाला P क्या बनाएगा, पाई बॉन्ड। एक P orbital है पाई बॉन्ड के फॉर्मेशन के लिए, तो आप लिखेंगे कि यहां वाले केस के लिए मैं लिख रहा हूं कि सल्फर है, ऑक्सीजन है, कितने पाई बॉन्ड बन रहे हैं सर, तीन पाई बॉन्ड दिख रहे हैं हमें। अगर यहां पे तीन पाई बॉन्ड हैं तो देखो यार, यहां पे जो ऑक्सीजन है उसका कंफर्म होता है, ऑक्सीजन हर बार क्या देता है मेरे भाई, हर बार वो अपना पी ऑर्बिटल ही दे देता है। अच्छा, लेकिन सल्फर अब की बार अपना पी ऑर्बिटल देगा पहले, फिर बाकी के दो डी ऑर्बिटल देंगे। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब यह हुआ कि यहां पे बनेगा पी पाई पी पाई, एक इसमें से होगा पी पाई पी पाई और दो होंगे इसमें से पी पाई डी पाई। देख लो, इतनी बात समझ में आई क्या, इतनी बात समझ में आई है क्या? सिमिलरली यहां पर आइए, ये लोन पेयर कहां होगा, sp2 hybrid orbital के अंदर होगा, है ना। दो तो दिख गया होगा, इतना देर से पढ़ा रहा हूं। अब दो पाई बॉन्ड है, अब यार sp2 hybridisation है तो निश्चित रूप से सल्फर और ऑक्सीजन की अगर बात करें, ऑक्सीजन का तो फिक्स होता है कि वो पी देता है, लेकिन सल्फर पे आपको चेक करना होगा हाइब्रिडेशन क्या है, sp2। sp2 का मतलब अभी एक पी खाली है पाई बॉन्ड के फॉर्मेशन के लिए, तो पहले आप पी लिखिए फिर आप डी लिख दीजिए। तो एक होगा पीपी, दूसरा होगा पी एंड डी। बोलो यस सर, मेरी समझ से अब आप कभी गलती नहीं करेंगे number of P pi D pi bonds निकालने में। ठीक है जी, एक क्वेश्चन है, बड़ा शानदार क्वेश्चन है, एक बार देख लेते हैं। लिखा है the nodal plane, इसके बारे में मैंने एक बार चर्चा कर दी है शुरू में। The nodal plane in the pi bond of ethene is located in. Ethene क्या होता है? इथीन का मतलब है कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड है, यहां पर हाइड्रोजन मौजूद है, यहां पर हाइड्रोजन मौजूद है, यहां पर इस तरीके से हाइड्रोजन मौजूद है, यहां पर हाइड्रोजन मौजूद है। चलिए इसके, इसका थोड़ा सा पोस्टमार्टम करते हैं। यहां जो कार्बन है वो sp2 hybridised है, यहां पे जो कार्बन है वो sp2 hybridised है, इसमें कोई शक और संदेह तो नहीं है। अरे भैया कार्बन के किनारे तीन साइड एटम, एक दो तीन, इसलिए sp2, यहां पे भी एक दो तीन, इसलिए sp2। Clear मामला? अब ये देखो भैया, ये हमने बनाया एक कार्बन, ठीक है, इस कार्बन पर sp2 hybrid orbital ऐसे बनाए जाएंगे ना, sp2 hybrid orbital को हमने एक दूसरे से one zero, uh, one two zero degree पर रखने की कोशिश करी है। बोलो मेरे भाई, बोलो मेरे भाई, 2 बजे ब्रेक मिल जाएगा आपको, 2 बजे के आसपास ब्रेक मिलेगा आपको। फिलहाल देखें यहां पे, कृपया यहां पे देखें, यहां पे जो कार्बन है, ये वाला कार्बन, इस वाले कार्बन को मैंने बनाया और इस कार्बन पे 3 sp2 hybrid orbital मैंने बनाए। कितने? 3 sp2 hybrid orbital. अब ये वाला जो कार्बन है वो भी sp2 hybrid orbital बनाएगा, तो देखो भैया यहां पे बनेगा, यहां पर क्या है sp2 hybrid orbital. अरे बोल दो ना यार, कितना sp2 hybrid orbital, कितने होंगे? 3 sp2 hybrid orbital. होगा क्या? एक sp ये और ये आपस में मिलके सिग्मा बॉन्ड का फॉर्मेशन करेंगे। इस कार्बन पर प्रेजेंट sp2, इस कार्बन पर प्रेजेंट sp2 आपस में गठबंधन करेंगे, क्या बनेगा? सिग्मा बॉन्ड का फॉर्मेशन होगा। तो इस तरीके से देखो यहां पे सिग्मा बॉन्ड बनता है। समझ में आया? इन दोनों में से एक सिग्मा बॉन्ड का एक्सप्लेनेशन हमने दे दिया, बचा हुआ है पाई बॉन्ड, लेकिन उससे पहले मैं इन हाइड्रोजन्स के बारे में बताऊंगा वो कैसे लगे हुए हैं, ठीक है। अच्छा यहां पे देखिए पाई बॉन्ड ही बता देता हूं। देखिए अब ये जो कार्बन है, कार्बन पर क्या बचा है? एक पी ऑर्बिटल। अरे भैया ध्यान सुनना, आपने कहा इस कार्बन का हाइब्रिडाइजेशन sp2 है, इसका मतलब एक पी अभी बचा हुआ है। अरे sp2, P कितने होते हैं? 3, पी कितने? 3, लेकिन एक पाई, एक जो है बचा हुआ है, अगर एक बचा हुआ तो कुछ ऐसा है। इस कार्बन पर एक प्योर पी ऑर्बिटल, इस कार्बन पर भी एक प्योर पी ऑर्बिटल, क्योंकि दोनों पर sp2 था, तो ये आपस में क्या करेंगे? आपस में ये पाई बॉन्ड का फॉर्मेशन करेंगे। ये आपस में क्या करेंगे? Pi bond. जो, जो डॉटेड लाइन से आप देख रहे हो ये पाई बॉन्ड है, क्योंकि पाई बॉन्ड बनाने के लिए आप इस तरीके से ओवरलैप कराते हो। देख लो, यहां पे टाइम दो, यहां पे टाइम दो मेरे भाई, ये आपस में ओवरलैप कराते हैं। मैं क्यों समझा रहा हूं आगे समझ में आ जाएगा ये, क्योंकि इस तरीके के एग्जांपल मैंने नहीं करे तो क्वेश्चन के हिसाब से समझाना चाह रहा हूं। तो ये पाई बॉन्ड हो गया, ये सिग्मा, बचे हुए ये लोग क्या करेंगे? सिग्मा बॉन्ड किसके साथ? हाइड्रोजन के साथ। देखिए ये वाला sp2 hydrogen का 1s, sp2 1s, sp2 1s, sp2 1s orbital of hydrogen. तो ये चार सिग्मा बॉन्ड जो किनारे की तरफ थे वो वहां बन गए और बीच में एक सिग्मा और एक पाई बन गया। तो पूरा मैंने एक्सप्लेन कर दिया इथीन कैसे बनता है। सवाल देखते हैं, the nodal plane in the pi bond of the ethene is located in. Pi bond में मैंने बताया था ना नोडल प्लेन होता है, याद करो, अरे याद करो। तो भैया दो लोगों को, दो पी ऑर्बिटल को मिला करके यहां पर पाई बॉन्ड मिला था, तो इसका नोडल प्लेन मैंने क्या बताया था, यहां होता है। नोडल प्लेन कहां होता है, यहां। और ये जो नोडल प्लेन तुम डाल रहे हो, इसी नोडल प्लेन पर ये कार्बन होगा, ये कार्बन, ये हाइड्रोजन, ये हाइड्रोजन, ये हाइड्रोजन, ये हाइड्रोजन, जिसको कहते हैं मॉलिक्यूलर प्लेन। जिसको क्या कहते हैं, मॉलिक्यूलर प्लेन। इसलिए जवाब के तौर पर ये सही है। देख लो भैया, ये मत सोचना ये प्लेन में, नहीं नहीं ये ऐसे है। अरे ये हमने ऐसे लिया, अगर इसको हमने ऐसे लिया है तो ये वाली चीज देखो, ये, ये दोनों हाइड्रोजन, 1 2 3 4, ये चारों हाइड्रोजन और ये दोनों कार्बन इसी प्लेन पर लाई करते हैं, तभी तो ये 90 डिग्री पर होंगे यार, तभी तो ये 90 डिग्री पर होंगे। अरे अब तो बोलो मामला समझ में आ रहा है क्या, समझ में आया क्या? इसीलिए मैंने टाइम दिया है कि आप मॉलिक्यूलर प्लेन समझो। मॉलिक्यूलर प्लेन ये है जो कि नोडल है, यहां पर इलेक्ट्रॉन है क्या? अरे पाई बॉन्ड का इलेक्ट्रॉन देखना है यार, बोलो समझ में आ रहा है? बोलो भाई मामला समझ में आ रहा है? बोलो भाई मामला समझ में आ रहा है? ए, हाँ ए सही है ना, कोई दिक्कत तो नहीं है ना। इस तरीके से वो पाई बॉन्ड के लिए नोडल प्लेन पूछ रहा था, लिखा है the nodal plane in the pi bond, यही जो गलती कर जाओगे नहीं तो। पाई बॉन्ड के अंदर पाई बॉन्ड का नोडल प्लेन कहां होगा? अरे पाई बॉन्ड यहां है तो इसके परपेंडिकुलर होगा, that's it, मामला क्लियर है। उसी को मॉलिक्यूलर प्लेन कहते हैं, क्यों कहते हैं वो समझाना था मुझे। अच्छा अब अगला है रेजोनेंस की फिनोमिना, चलिए आपको समझाते हैं। आपने सुना होगा रेजोनेंस क्या है, delocalisation of pi electron. Pi electron का घूमते रहना रेजोनेंस की फिनोमिना, लेकिन वहां पर कॉन्जुगेशन होना चाहिए। जैसे कि एग्जांपल के तौर पे यहां पे देख लीजिए, लिखा है H C double bond O O negative, तो यहां पर क्या है, एक एटम पर नेगेटिव चार्ज है, फिर सिंगल बॉन्ड है, डबल बॉन्ड। तो होता क्या है, जो यहां का नेगेटिव चार्ज, वो नेगेटिव चार्ज इन दोनों एटम के बीच में आता है, इन दोनों एटम्स के बीच में आता है। फिर कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में जो इलेक्ट्रॉन है वो दोनों इलेक्ट्रॉन उठ करके ऑक्सीजन की खोपड़ी पर जाते हैं। इसी फिनोमिना को रेजोनेंस कहते हैं। क्या हो रहा है, यहां पर जो पाई बॉन्ड था वो उठ करके यहां दोनों आ जाएंगे, अगर आ जाएंगे दोनों तो हो जाएगा नेगेटिव चार्ज। अच्छा ये नेगेटिव चार्ज इन दोनों के बीच में आएगा तो क्या बनेगा, पाई बॉन्ड बनेगा। तो देखना भैया क्या लिखेंगे, देखना ध्यान से, इसको आप बनाएंगे इस तरीके से, इसको क्या बोलते हैं, रेजोनेंस का साइन। कैसे लिखते हैं भाई, एच सी। कभी भी रेजोनेंस में जब भी कुछ बनाना हो तो आपको पहले सिग्मा बॉन्ड बना लेना चाहिए, सिर्फ और सिर्फ सिग्मा बॉन्ड पहले बनाओ, बन गया। अब देखो ये नेगेटिव चार्ज इन दोनों के बीच में आया, मतलब यहां पे पाई बॉन्ड बनेगा, लेकिन ये पाई बॉन्ड उखड़ गया भैया, ऊपर आ गया किसके, ऑक्सीजन की खोपड़ी पे। तो ये दोनों आपस में क्या है, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स। ये दोनों आपस में क्या है, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स हैं। समझ में आ गया, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स हैं। अब देखो इसी से एक चीज बनाई जाती है, that is resonance hybrid. क्या, रेजोनेंस हाइब्रिड। रेजोनेंस हाइब्रिड को बनाने का तरीका सीखिए। क्या करना है, जो आपका मॉलिक्यूल दिया गया है उसके पहले सिग्मा बॉन्ड्स बना लीजिए। हमेशा पहले क्या बनाइए, सिग्मा बॉन्ड्स। रेजोनेंस हाइब्रिड बनाने के लिए पहले आप क्या करिए, सिग्मा बॉन्ड बना लीजिए। ऐसे सवाल पूछे जा रहे हैं इसलिए मैं आपको पढ़ाना चाह रहा हूं मेरे भाई। क्या बताया मैंने, रेजोनेंस हाइब्रिड पहले सिग्मा बॉन्ड बनाइए, फिर देखिए कि भैया पाई बॉन्ड पहले यहां था, फिर देखो यहां है। इसका मतलब पाई का जो इलेक्ट्रॉन है वो मूव कर रहा है यहां से लेकर के यहां तक। हम पाई इलेक्ट्रॉन पहले यहां था, बाद में यहां आ रहा है। इसका मतलब इसको लिखाने का तरीका है, इसको बताने का तरीका है कि डॉटेड लाइन से आप क्या करिए, हर तरफ बनाइए। ये डॉटेड लाइन क्या बताती है कि पाई इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी यहां पर भी मौजूद थी और यहां पर भी मौजूद थी। तो रेजोनेंस हाइब्रिड का मतलब होता है दोनों रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स के कैरेक्टर को मिला करके एक चीज क्रिएट कर देना। तो this is resonance hybrid. लेकिन देखना ध्यान से, आपके इस मॉलिक्यूल पे, इस स्पीसीज पे कितना चार्ज है सर, माइनस वन का चार्ज। कितना, माइनस वन का चार्ज है। और अगर माइनस वन का चार्ज दो लोगों पर डिवाइड हो, दो ऑक्सीजन पे जाए, यहां भी आ रहा है यहां भी आ रहा है, तो एक के हिस्से कितना आएगा सर, एक के हिस्से माइनस वन बाई टू आएगा।
एक के हिस्से माइनस वन बाई टू आएगा। तो जो चार्ज, ध्यान से सुनना, रेजोनेंस हाइब्रिड में यहां एक एटम को मिल रहे हैं, इन्हीं के लिए एक शब्द यूज किया जाता है, that is formal charge. क्या भैया यहां फॉर्मल चार्ज तो हमने नहीं पढ़ा था, यही होता है फॉर्मल चार्ज। आगे मैं बताऊंगा जो पढ़ा भी था आपने, ठीक है। ये क्या है, फॉर्मल चार्ज। तो इस तरीके से आपको इनके फॉर्मल चार्ज भी लगाने आने चाहिए। ये आपका फॉर्मल चार्ज निकल जाएगा और ये बन गया रेजोनेंस हाइब्रिड। इस तरीके से कंप्लीट होता है रेजोनेंस हाइब्रिड। एक में आ जाए बहुत अच्छी बात है। आप सुनना, अगली एक चीज पूछी जाती है बॉन्ड ऑर्डर। बॉन्ड ऑर्डर निकालने का तरीका क्या है, जहां पे रेजोनेंस इन्वॉल्व हो वहां पर बॉन्ड ऑर्डर अगर निकालना हो तो आप लिखेंगे number of sigma plus number of pi divide by number of sigma. Number of sigma plus pi divide by sigma. देखना यहां पर देखो भाई ध्यान से सब लोग देखेंगे कितना सिग्मा है जो कि रेजोनेंस में इन्वॉल्व्ड है, तो एक ये है, एक ही, एक सिग्मा यहां, एक सिग्मा यहां, लेकिन यहां पर देखो एक पाई बॉन्ड है। तो आप कहोगे, आप कहोगे दो सिग्मा था, दो सिग्मा था, एक पाई था, तो यहां पर क्या आ जाएगा, बॉन्ड ऑर्डर 1.5। बॉन्ड ऑर्डर 1.5 का मतलब क्या होता है, पहले समझो बॉन्ड ऑर्डर क्या होता है, कई लोगों को यही नहीं पता होगा। बॉन्ड ऑर्डर का मतलब होता है number of bonds between two atoms. दो एटम के बीच में कितने बॉन्ड मौजूद हैं इसी को बॉन्ड ऑर्डर कहते हैं। इतनी बात ठीक है। तो देखो यहां पे क्या है, यहां पे दो लोगों के बीच में 1.5 बॉन्ड्स मौजूद हैं, तो ये 1 क्या है, 1 तो कंप्लीट सिग्मा बॉन्ड होता है, लेकिन 0.5 जो होता है ये, ये किसको बताता है, पाई बॉन्ड के बारे में बताता है। और ये 0.5 क्यों हुआ पता है, क्योंकि एक पाई बॉन्ड था जो कि घूम रहा था हर तरफ, तो आधा यहां आया आधा यहां आया, इसलिए बॉन्ड ऑर्डर में 1.5 लिखा जाता है। भाई अभी भी लैग है क्या, अभी भी लैग आ रहा है क्या? कृपया बताएं क्या लैग अभी भी आ रहा है? अब ठीक है, एक बार बताइएगा क्या ये ठीक है, अभी सब कुछ दिख रहा है क्या, अभी सब कुछ दिख रहा है सही तरीके से? ओके ना, ओके चलो अभी ओके आ रहा है।
ठीक है जी। तो इस तरीके से बॉन्ड ऑर्डर निकालेंगे, number of bonds between two atoms. तो यहां पर क्या है, एक सिग्मा बॉन्ड है और ये डॉटेड लाइंस का मतलब यहां पे हो जाएगा कि पॉइंट फाइव का बॉन्ड, आ, पाई बॉन्ड है, ठीक है जी। अच्छा, अब एक चीज देखते हैं अगला, यहां पे आप बताइए, यहां पर है C O three two negative, C O three two negative ऐसे बनाया जाएगा, एक नेगेटिव चार्ज है, तो आप क्या करिए, पहले रेजोनेंस इस तरफ करा लीजिए, तो इसका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बन जाएगा। क्या बोलो, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बना लोगे? यस सर बना देंगे। बना दूं क्या मैं? सर आप ही बना दिया करिए, ज्यादा अच्छा रहता है। तो देख लो भैया, बना ही देता हूं मैं। इससे देखो ये बन जाएगा, और जो हम डिस्टर्ब नहीं कर रहे वो पार्ट वैसे छाप दो। ये यहाँ पे पाई बॉन्ड बनाएगा, इलेक्ट्रॉन यहाँ पे चला जाएगा तो ये बनेगा। क्लियर है जी? यस सर। क्लियर है जी? यस सर। अब अगला चीज देखें, क्या यही एक बनेगा? नहीं सर, एक और बन जाएगा। ये जो नेगेटिव चार्ज है उसको आप इधर लेकर के आइए, ये दोनों उठ करके यहाँ पे आ जाएंगे। ऐसा होने की कंडीशन में आप क्या लिख पाएंगे? आप यहाँ पे लिख पाएंगे कि देखो भैया ये आपस में तो थे ही, एक और बन जाएगा ऑक्सीजन डबल बॉन्ड कार्बन, और यहां पर क्या होगा, ऑक्सीजन पे नेगेटिव चार्ज। देखो भैया समझ में आया क्या? देखो भैया समझ में आया क्या? तो ये हमने बनाए रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स। अब इसके बाद हम बनाएंगे रेजोनेंस हाइब्रिड। पहले पढ़ लो, देख लो, देखो रेजोनेंस हाइब्रिड समझ में आया नहीं आया तो दोबारा बता दूंगा, लेकिन अभी देखो भाई समझ में आ गया होगा शायद, है ना। अब क्या करना है, रेजोनेंस हाइब्रिड बनाते वक्त हमेशा एक काम करो मेरे भैया कि सिग्मा बॉन्ड पहले बना लो। क्या करना है भैया? अरे आपको सिखाया गया है रेजोनेंस का मतलब सिग्मा बॉन्ड पे कोई फर्क नहीं आता, सिर्फ और सिर्फ पाई बॉन्ड घूमता टहलता है भैया, सन्यासी बन जाता है। तो यहां पर क्या बोलोगे सर, सिग्मा बॉन्ड बना लिया, अब क्या करूं? अब देखो पाई बॉन्ड कहां घूम रहा है, पहले यहां था, फिर यहां था, फिर यहां था। इसका मतलब ये पाई बॉन्ड तीनों जगह पर जा रहा है, तो तीनों जगह पर डॉट लाइन बनाइए। क्या क्या बनाइए भैया? ये डॉटेड लाइन, ये डॉटेड लाइन, डॉटेड लाइन बना दिया। अच्छा जी समझ में आ गया। चलिए फॉर्मल चार्ज बताइए भैया। यहां पे हमने देखा था CO three to negative, दो नेगेटिव चार्ज थे, पहले दो ऑक्सीजन पे थे, दूसरे वाले में दूसरे दो पे हो गए, तीसरे वाले में दूसरे पेयर पे हो गए। इसका मतलब ये दोनों नेगेटिव चार्ज तीनों ऑक्सीजन पर घूम रहे हैं। हमारे पास दो रोटी है, लोग तीन है, एक के हिस्से कितना? अरे बोलो भैया एक के हिस्से कितना? माइनस टू बाई थ्री। कितना? माइनस टू बाई थ्री। एक के हिस्से कितना? माइनस टू बाई थ्री। कोई पूछ लेना कि यहां पर फॉर्मल चार्ज कितना आएगा, लिखना माइनस टू बाई थ्री आना चाहिए क्या? यस। अब अगला सुनो, बॉन्ड ऑर्डर बताएंगे। मैं चाहता था आप बताएं बॉन्ड ऑर्डर, मैं चाहता था आप बताएं बॉन्ड ऑर्डर। क्या आप सक्षम हैं? क्या आप सक्षम हैं भैया? अपनी आत्मा को थोड़ा कुरेदो मेरे भाई। कोई, कोई ज्ञानी यहां पर वन, वन बाई थ्री बता रहा है। अरे मेरे भैया बचपन में जब मम्मी कह रही थी वन टू थ्री फोर, नालायक सीखा नहीं तब तूने, हैं? कैसे आएगा भैया, कैसे आएगा? समझे नहीं? यस सर। यहां पे बताइए बॉन्ड ऑर्डर कैसे निकालेंगे? Number of sigma plus pi. कोई ब्रेक मत लो यार। देख भाई मैं हर बार ये कहता हूं, आईआईटी क्या मांगती है? त्याग मांगती है, परित्याग मांगती है। हम भी तुम्हारे साथ ही हैं यार, हमने भी सुबह से कुछ खास खाया नहीं है, तुम्हें भूख लगे जा रही है। हम अपनी एनर्जी झोंकने को तैयार है जितना हमारे पास एनर्जी है। हाँ नहीं रह जाएगी तब देख लेंगे अपन बात मुलाकात करके अभी, ठीक है। थोड़ी देर और पढ़ लीजिए, ठीक है। यस 1.33 कोई कह रहा है, देख लेना चाहिए क्या नंबर ऑफ सिग्मा कितने? अरे भैया एक दो तीन, तीन सिग्मा, नंबर ऑफ सिग्मा तीन, और पाई बॉन्ड कितने थे? एक, डिवाइड बाई कितना भैया तीन, कितना चार बाई, ओके बहुत सही, सबसे ज्यादा लोगों ने सही बताया है 1.33। इसका मतलब ये हुआ ये जो सिंगल बॉन्ड सॉलिड लाइन बनी वो तो सिग्मा, लेकिन जो डॉटेड डॉटेड लाइन है वो 0.33 पाई बॉन्ड्स के बारे में बताती है। मामला क्लियर है क्या? ऐसा आगे बढ़ जाते हैं। अगला ये सवाल करेंगे, बहुत जरूरी है, करिए। PO four three negative ion, the formal charge on each oxygen atom and PO bond order is. मैं चाहता हूं डायरेक्ट कमेंट करें, कृपया डायरेक्ट कमेंट करें, स्ट्रक्चर मैं बना दे रहा हूं, कृपया डायरेक्ट कमेंट करें। चलिए चलिए जवाब दें, चलिए जवाब दें भैया यहां पे, ठीक है भैया, यस सर। यहां पे आएंगे, क्या बताएंगे रेजोनेंस हाइब्रिड कैसे बनेगा। मैं जानबूझ के पहले रेजोनेंस हाइब्रिड बनवा रहा हूं ताकि आप जवाब अपने आप निकाल ले जाएं फिर, ठीक है जी, ठीक है जी। बोलो क्या करना चाहिए? अरे सर डॉटेड लाइन लगा दीजिए हर जगह, क्योंकि पाई बॉन्ड हर जगह जाएगा, रेजोनेंस मेरे को दिख रहा है, क्लियर दिख रहा है रेजोनेंस, यस सर। अब बताओ तीन नेगेटिव चार्ज है, चार लोगों पे डिवाइड करूं, कितना दूंगा एक को? अरे एक की हिस्सेदारी माइनस थ्री बाई फोर, एक की हिस्सेदारी माइनस थ्री बाई फोर, तो एक ऑक्सीजन का formal charge minus three by four, एक ऑक्सीजन का माइनस थ्री बाई फोर। कोई शक कोई संदेह तो किसी को नहीं हो रहा? काहे का संदेह सर, मजा आ गया समझ के। अच्छा जी बॉन्ड ऑर्डर की बात कर लेते हैं। चलो भैया बॉन्ड ऑर्डर चिपका दो। बॉन्ड ऑर्डर कौन बता रहा है? बॉन्ड ऑर्डर कौन बता रहा है? वेरी गुड, सी जवाब है क्या? चलो भैया तुम कह रहे हो मान लिया मैंने, लेकिन देख लेता हूं, तुम्हारे पर भरोसा कर सकते हैं क्या? बोलो भाई। नंबर ऑफ सिग्मा कितने? चार, पाई कितने? एक, डिवाइड बाय कितना? चार, कितना हो जाएगा? पांच बटा चार, कितना हो जाएगा भैया? 1.25। अच्छा वाह, भरोसेमंद लगते हो आप सभी हैं।
ओके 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 ओके, अब आ रही है क्या आवाज? हेलो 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 हेलो, आवाज आ रही है? अभी आ रही है क्या? अभी आ रही है क्या आवाज? शायद आ रही होगी। ओके, आ चुकी है। अभी आ गई है क्या आवाज? भाई नालायक हूं, आप तो बता दो। हाँ, अभी भी नहीं आई, स्विच ऑफ तो नहीं हुआ था। आ चुकी है, आ चुकी है। ओके ओके, देखना भैया ध्यान से, दोबारा बताता हूं क्या बताया मैंने, हमारे पास क्या था। दोबारा सुनेंगे कहानी पूरी, पूरी कहानी दोबारा सुनाने को मैं तैयार हूं, कोई दिक्कत परेशानी हो तो जरूर बताइएगा। अच्छा जी, यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे तीन ऑक्सीजन थे, दो लोगों ने पहले इस तरीके से रिश्तेदारी कर ली, फिर इनको कैसे जोड़ेंगे, तो इन्होंने कहा भैया देखो मेरे पास दो इलेक्ट्रॉन है, ऐसा करो दोनों मैं आपको ही दे देता हूं। अब देखें भैया, जब कभी भी कोऑर्डिनेट बॉन्ड को कैसा बनाना हो, कोवलेंट, तो भैया क्या करिए, ऐसा कोवलेंट बना लीजिए, लेकिन जो इलेक्ट्रॉन दे रहा है, जो इलेक्ट्रॉन दे रहा है उसकी खोपड़ी पर पॉजिटिव, और जो इलेक्ट्रॉन रिसीव कर रहा है उसकी खोपड़ी पर नेगेटिव, तो ये दोनों एक ही बातें हैं। आपको इतनी बात समझ आई क्या? अरे इतनी बात समझ आई क्या? इन दोनों को एक ही बात कहते हैं भैया, समझ में आया? ओ थ्री बन गया। अच्छा, क्या यहां रेजोनेंस की फिनोमिना पॉसिबल है? यस यस सर, रेजोनेंस की फिनोमिना पॉसिबल है। अगर रेजोनेंस की फिनोमिना पॉसिबल है तो हम क्या लिखेंगे, ध्यान से सुनिएगा, हम लिखेंगे ऑक्सीजन डबल, यहां आप डबल बॉन्ड इस साइड नहीं रहेगा, क्या रहेगा? Single bond. क्यों रहेगा सिंगल बॉन्ड? क्योंकि यहां का पाई इलेक्ट्रॉन उठ गया है भैया, कहां चला गया? नेगेटिव चार्ज। यहां डबल बॉन्ड ऑक्सीजन, यहां पे क्या नेगेटिव से पॉजिटिव। देख लो ये दोनों आपस में रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स बनेंगे, तो ये भैया आपस में रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है, ये तो एक ही स्ट्रक्चर है, तो इसके दो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स बनेंगे। क्या बॉन्ड ऑर्डर बता पाएंगे? मैं नीचे वाले का बॉन्ड ऑर्डर पूछ रहा हूं, चलिए बताइए, बॉन्ड ऑर्डर ऑफ ओ थ्री कितना होगा? सर नंबर ऑफ सिग्मा देखो दो एक पाई, तो two plus one divide by two मतलब कि आप कह रहे हो वन पॉइंट फाइव। बॉन्ड ऑर्डर कितना? वन पॉइंट फाइव। क्लियर है कि नहीं? देख लो भैया, देख लो भैया, मामला क्लियर है कि नहीं?
इस समय मामला क्लियर है कि नहीं? Three by two, very very good, very very good, मामला क्लियर है। अच्छा ये वाले का बताया क्या आपने? ओ नालायक बंधु छोड़ दिया गया आपने। ओ भाई साहब, नंबर ऑफ सिग्मा कितने सर? चार, पाई कितने? दो, इसके बाद डिवाइड बाई इतना, इसका मतलब ये हो गया सिक्स बाई फोर, इसका मतलब three by two one point five. अच्छा नालायक हो तुम इसका वन पॉइंट फाइव बता रहे हो क्या? ओके, यहां पे भी वन पॉइंट फाइव और यहां पे भी वन पॉइंट फाइव। चलिए एक फॉर्मल चार्ज को मैं यहां समझाऊं, इसको नोट डाउन करें, इसको नोट डाउन करें। एक फॉर्मल चार्ज थोड़ा सा जो आपके एनसीईआरटी में मेंशन है मैं वो पढ़ाता हूं। एक तो ये रेजोनेंस वाला होता है, ठीक है जी, नोट डाउन कर लेना, मैं अगला यहां पे बना देता हूं, ठीक है। अगला देखिए भैया फॉर्मल चार्ज क्या होता है। एक फॉर्मल चार्ज मैं सिखाना चाहूंगा, सब लोग सीखेंगे यहां पे आराम से, इत्मीनान से, प्यार से। कैसे? हम चलिए फॉर्मल चार्ज ऑफ ओ थ्री निकालते हैं, ठीक है। तीनों ऑक्सीजन पे क्या चार्जेस आते हैं उसको निकालने का तरीका है कि ये जो चीज दी गई है उसको पहले बना लीजिए। जहां पे कोवलेंट बॉन्ड है, कोवलेंट बॉन्ड यहां था बना लिया, लेकिन क्या ये कोवलेंट है? नहीं, ये क्या है? कोऑर्डिनेट। तो कोऑर्डिनेट को क्या करिए पहले कोवलेंट, कोऑर्डिनेट को क्या करिए कोवलेंट बना लिया सर। अब जब कोवलेंट बनाओगे तो जो इलेक्ट्रॉन दे रहा होता है उसकी खोपड़ी पर पॉजिटिव, जो इलेक्ट्रॉन ले रहा होता है उसकी खोपड़ी पर नेगेटिव। तो ये दोनों एक्चुअली एक ही स्ट्रक्चर है, दोनों एक्चुअली एक ही स्ट्रक्चर है। जो आपके एनसीईआरटी में दिया हुआ है उसके हिसाब से फॉर्मल चार्ज कैसे बताते हैं, हम बताते कैसे हैं कि देखो भैया इस ऑक्सीजन की खोपड़ी पर एक नेगेटिव चार्ज है, इसलिए यहां वाले ऑक्सीजन पर माइनस वन होगा। इस वाले ऑक्सीजन पर कितने का चार्ज है, प्लस वन का चार्ज है, इसलिए यहां पर फॉर्मल चार्ज प्लस वन होगा। लेकिन यहां पर ऑक्सीजन दो बॉन्ड बनाता है, दोनों बना चुका है, न्यूट्रल है, तो यहां पर फॉर्मल चार्ज जीरो आता है। तो मॉलिक्यूल को डायरेक्ट देख के जब आप बनाना है तो ऐसे बताना होता है। क्लियर हुआ क्या? अब तक की लाइन क्लियर हुई है क्या? एक बार देख लें कृपया सारे लोग, एक चीज देख लीजिए, ये चीज समझ में आई क्या? Formal charge in O three direct बताने का ये तरीका, ये नजरिया है। रेजोनेंस हाइब्रिड वाला फॉर्मल चार्ज नहीं, डायरेक्ट मॉलिक्यूल के अंदर देखना हो तो ऐसे बनाना होता है। क्लियर है? मैं ये मान लेता हूं अब आपको ये चीज तो आ ही गई होगी। यहां पे कितना charge, minus one plus one, ये जीरो, इसलिए हमने लिख दिया है। ठीक है जी, आगे बढ़ते हैं। अगला क्या है, ये आपको शायद दे दूं, कर ले जाएंगे। इनके आपको स्ट्रक्चर्स बनाने हैं और इनकी स्टेबिलिटी बतानी है, बॉन्ड ऑर्डर कर ले जाएंगे क्या भाई? देख लो भैया, C L O four negative, एक बार थोड़ा सा मैं बना के बताता हूं। ये हो जाएगा C L O four negative. अगला क्या है, सी एल ओ थ्री। अगला क्या है, C L O three negative. यहाँ पे क्या होगा, एक लोन पेयर, कोई दिक्कत नहीं, लोन पेयर से कोई प्रॉब्लम नहीं होती। अगला क्या है भाई, सी एल ओ टू। बोलो भाई, जोश कहाँ चला गया आप सभी का? जोश, जज्बा, जुनून सब जिंदा है ना भाई? क्लियर है? यहाँ पे क्या है, नेगेटिव चार्ज, क्लोरीन पे क्या होगा? ये मैंने स्ट्रक्चर बना दिया ताकि अब जिसको ना आता हो उसको भी समझ में आ जाए। हमेशा क्या सोचना है, जो नेगेटिव चार्ज अगर वहां पे ऑक्सीजन तो ऑक्सीजन की खोपड़ी पे जाएगा, जब ऑक्सीजन की खोपड़ी पे जाएगा तो वो सिर्फ एक बॉन्ड बनाएगा, और जो न्यूट्रल ऑक्सीजन है वो हमेशा दो बॉन्ड बनाएगा। कहानी क्लियर है? कहानी क्लियर है? मामला क्लियर है? Yes sir, okay. For यार हर बार कौन लिख रहा है, नालायक की आवाज नहीं आ रही है। हेलो एवरीवन, आवाज आ रही है भाई, दिख रहा है सामने मुझे। ओके आ रही है, ओके चलिए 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 चलिए, ये स्ट्रक्चर बन गया। बॉन्ड ऑर्डर खुद निकाल लेंगे, बॉन्ड ऑर्डर का ऑर्डर क्या होगा देख लेंगे। पेपर में बॉन्ड ऑर्डर का ऑर्डर पूछ लेता है भैया, यहाँ का बॉन्ड ऑर्डर बताइए, चलिए कमेंट करिए, यहाँ का बॉन्ड ऑर्डर बताइए, यहाँ का भी बॉन्ड ऑर्डर बताइए, अगले वाले का भी बॉन्ड ऑर्डर बताइए, बता ले जाइएगा। यस सर। अब यहाँ पे एक चीज समझाता हूं, देखो बॉन्ड ऑर्डर आप निकाल लेना। अब एक चीज देखो, ये जो नेगेटिव चार्ज है वो नेगेटिव चार्ज कितनी जगहों पे जा सकता है, एक यहां पे आएगा तो एक जगह पर जा सकता है, दोबारा यहां पे, मतलब ये नेगेटिव चार्ज चारों ऑक्सीजन पर घूमेगा, एक ही नेगेटिव चार्ज चार जगह पर घूमेगा। इसका मतलब एक पॉइंट पर इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की प्रोबेबिलिटी कम, डेंसिटी कम, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम, तो स्टेबिलिटी ज्यादा। क्यों? क्योंकि अगर किसी एटम पर किसी जगह पर इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी ज्यादा है, चार्ज ज्यादा है, तो वो ज्यादा रिएक्टिव हो जाता है, और ज्यादा रिएक्टिव होने का मतलब होता है कम स्टेबल होना। तो ये नेगेटिव चार्ज पूरे बॉडी पर स्प्रेड हो रहा है in form of resonance phenomena. अगर रेजोनेंस के थ्रू ये पूरे बॉडी में घूमेगा तो एक पॉइंट पर चार्ज डेंसिटी कम होगी, तो ये चीज ज्यादा स्टेबल होगा। लेकिन यहां पे देखिए, एक नेगेटिव चार्ज तीन ऑक्सीजन पे जाएगा, एक नेगेटिव चार्ज दो ऑक्सीजन पे जाएगा, एक नेगेटिव चार्ज अपने ही ऑक्सीजन पे बैठेगा। मतलब ये सबसे ज्यादा रिएक्टिव है, फिर ये है, फिर ये है, फिर ये, मतलब ये सबसे ज्यादा स्टेबल है। तो ये बात समझ में आ गई। तो लिखोगे C L O four negative सबसे ज्यादा स्टेबल है, फिर C L O three negative है, फिर C L O two negative है, और इसके बाद सी एल ओ नेगेटिव है। क्लियर है क्या भाई? इतनी बात क्लियर है? Yes sir. इनके बॉन्ड ऑर्डर्स कौन बता रहा है? सेवन बाई, देख लेते हैं भैया, यहां पे टोटल सिग्मा कितने? सिग्मा चार, पाई कितने? तीन, डिवाइड बाई कितना? चार। सही लिख रहा हूं क्या? यहां पर कितना? तीन सिग्मा। देखो भैया तीन सिग्मा, दो पाई, तीन सिग्मा। यहां पे क्या है भैया? दो सिग्मा, एक पाई, यहां पे ऐसा कर दीजिए, यहां पे तो एक ही सिग्मा। क्लियर है क्या? यहां पे इनके बॉन्ड ऑर्डर्स का ऑर्डर पूछा जाता है, तो आप निकाल के बता देंगे। क्लियर है मामला। अगली चीज क्या है? एसिडिक स्ट्रेंथ। ये क्वेश्चन आता है कि इनमें से ये जो एसिड्स हैं उनमें से सबसे अच्छा एसिड कौन सा है, तो इसको पहचानने का क्या तरीका है? हमेशा एसिड में से क्या करते हैं? H plus निकालते हैं। हमेशा आपको क्या करना है? एसिड में से H plus निकालना है। जब इनमें से आप H plus निकालेंगे तो ये बनेगा C L O four negative. यहां से निकालोगे तो क्या बनेगा? C L O three negative. अरे सर ये तो यही वाला दिख रहा है। यस जनाब, सही बोल रहे हैं आप। यहां पे क्या हो जाएगा? C L O negative. बताओ ये निकलेगा कि नहीं निकलेगा? जब कभी भी एसिड के स्ट्रेंथ को कंपेयर करने को बोला जाए तो पहले उसका क्या बना दीजिए, उस एसिड का कॉन्जुगेट बेस। क्या बनाएंगे?
उस एसिड का कॉन्जुगेट बेस, कॉन्जुगेट बेस मतलब एसिड में से H प्लस निकाल दो, जो पार्ट बचा नेगेटिव में उसको कॉन्जुगेट बेस कहते हैं। अब देखो कि कॉन्जुगेट बेस कौन सा ज्यादा स्टेबल है, कॉन्जुगेट बेस कौन सा ज्यादा स्टेबल है, तो यहां से आपको पता चला सबसे ज्यादा स्टेबल ऊपर वाला है। स्टेबिलिटी की बात करें तो ये वाला ज्यादा स्टेबल है। अब ध्यान से सुनना, अगर ये ज्यादा स्टेबल है तो यहां से जो H प्लस निकला था, ध्यान सुनेंगे, यहां से जो H प्लस निकला था इसके साथ, तो ये इसके साथ दोबारा रिएक्शन करके रिएक्शन को बैकवर्ड नहीं ले जाना चाहेगा। और जब रिएक्शन बैकवर्ड नहीं जाएगी तो इसका मतलब ज्यादा से ज्यादा H प्लस मिलेगा, तो वो एसिड ज्यादा एसिडिक होगा। इसका मतलब HClO4 मोर एसिडिक है। ये रहा एसिडिक स्ट्रेंथ और स्टेबिलिटी ऑफ कॉन्जुगेट बेस, ये दोनों प्रोपोर्शनल होते हैं, इस वजह से ऐसा देखने को मिलता है। मामला क्लियर है? वेरी वेरी गुड, एकदम समझ में आ गया है। ओके, एक ने लिखा है आधी पब्लिक भाग गई। मैं अक्सर कहता हूं आधी भीड़ है छट चुकी, कुछ भाग गए मैदान से। आधी भीड़ है छट चुकी, कुछ भाग गए मैदान से। तू टिका है अगर तो जीत के ही जाएगा, लिखा है ये कर्म के प्रावधान से, या वैसे था प्रकृति के संविधान से। चलिए मामला आगे बढ़ाते हैं। बॉन्ड पैरामीटर ज्यादा टाइम ना देते हुए इधर देते हैं भैया, bond angle, bond length, bond energy and dipole moment. अब ज्यादा वक्त नहीं लेंगे, सुनना ध्यान से। इस तीनों को अगले 15 मिनट में करने के बाद, 15 से 20 मिनट में करने के बाद आपको थोड़ा सा एक गैप मिलेगा, इसके बाद हम डाइपोल मोमेंट पे चर्चा करेंगे। ठीक है जी, आइए देखते हैं बॉन्ड एंगल क्या होता है भैया। दो बॉन्ड के बीच में angle is known as bond angle. अरे इतनी सिंपल बात है, यस सर। अब देखो पहला कंपैरिजन हो सकता है कि मॉलिक्यूल्स विदाउट लोन पेयर, ऐसे ऐसे मॉलिक्यूल्स आपको दे दिए जाएं जिसके सेंट्रल एटम पे कोई भी लोन पेयर नहीं है, तो उस समय क्या करना है, उस समय सिर्फ हाइब्रिडाइजेशन का कॉन्सेप्ट लगाना है। हाइब्रिडाइजेशन का कॉन्सेप्ट लगाना मतलब क्या होता है, अगर वहां पर sp हाइब्रिडाइजेशन है तो थीटा 180 डिग्री होगा, अगर sp2 है तो निश्चित रूप से थीटा क्या होगा, 120 डिग्री होगा, अगर sp3 है तो वहां पर थीटा क्या होगा, 109 डिग्री 28 मिनट होगा। ठीक, तो आपको पता चल गया कि जहां कहीं पे या अगर sp हाइब्रिडेशन होगा तो वहां पर सबसे ज्यादा बॉन्ड एंगल आएगा। क्लियर है? इसी तरीके से आप sp3d, sp3d2, sp3d3 तक बॉन्ड एंगल निकाल के चेक कर लेंगे। चलिए आपके सामने एक क्वेश्चन रखता हूं।
अभी आवाज आ रही है क्या? अभी आवाज आ रही है क्या? एक बार देखना, सबके सब लोग देख लो भाई, एक बार आवाज आ रही है क्या? मामला क्लियर है? एक बार अभी आवाज आ रही है? थोड़ी सी लैग की प्रॉब्लम आ रही थी बीच में, कोई नहीं, ओके ओके, आवाज आ रही है जी। देखिए, अगर मॉलिक्यूल ऐसे मिल गए जहां पर कोई लोन पेयर नहीं है और हमें बॉन्ड एंगल कंपेयर करने को दे दिया, तो वहां पर हम हाइब्रिडाइजेशन का कॉन्सेप्ट लगाएंगे। तो अगर हमारे सेंट्रल एटम पर sp हाइब्रिडाइजेशन होगा तो वहां पर थीटा 180, sp2 हुआ तो 120, sp3 हुआ तो 109 डिग्री 28 मिनट होगा। क्लियर है जी? यस सर। अगला देख लेते हैं। यहां पर देखो, यहां कार्बन पे क्या आएगा? sp हाइब्रिडाइजेशन, यहां कार्बन पे sp2 हाइब्रिडाइजेशन, यहां कार्बन पे sp3 हाइब्रिडाइजेशन। तो जहां पर sp होगा वहां पर थीटा की वैल्यू ज्यादा होगी, जहां पर sp होगा वहां पे थीटा ज्यादा, फिर ये आएगा, फिर ये आएगा। तो दिख रहा है यार, सिंपल सी बात है। वही चीज यहां पर भी लगानी है। चलिए यहां पर आप बताइए, यहां पर, यहां पर लगाइए भैया, बता दीजिए। CF4 में कार्बन पे sp3, यहां पे भी कार्बन पे sp3, यहां पर भी नाइट्रोजन पे sp3, जेनॉन पे sp3। अगर इन सब पर सेंट्रल एटम पर sp3 है और यहां पर कोई लोन पेयर नहीं है तो इन सब में 109 डिग्री 28 मिनट ही आएगा। तो यहां पर बॉन्ड एंगल क्या होगा? सेम। यहां पर बॉन्ड एंगल कितना आया? 109 डिग्री 28 मिनट। दिख रहा है क्या? इतनी बात समझ में आ रही है? 109 डिग्री 28 मिनट। तो शायद कहानी अब तक की क्लियर हो चुकी होगी, ठीक है। ओके, अगला देखते हैं। समझ में आ गया होगा यार, सिंपल सी कहानी है, बहुत ज्यादा नहीं है। अगला देखें, मॉलिक्यूल्स विथ लोन पेयर। अब ऐसे मॉलिक्यूल दे दिया गया जहां पे लोन पेयर है, तो वहां पर देखिए क्या करना है। वहां पे भी पहले हाइब्रिडाइजेशन चेक करना है। अगर हाइब्रिडाइजेशन सेम है, ध्यान सुनना, अगर हाइब्रिडाइजेशन सेम निकल गया, देखो हाइब्रिडाइजेशन अलग-अलग है तब तो बॉन्ड एंगल कंपेयर कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, वहां पर भी विथ लोन पेयर में भी। लेकिन अगर हाइब्रिडाइजेशन सेम हो गया तब आएंगे आप नंबर ऑफ लोन पेयर कितने हैं सेंट्रल एटम पे। मान लो हमारे पास दो मॉलिक्यूल्स हैं, ठीक है, जैसे मान लीजिए यहां पर, यहां पे तीन मॉलिक्यूल्स दिए गए, इन तीनों मॉलिक्यूल्स में देखो ये कार्बन पर कोई भी लोन पेयर नहीं है, इस नाइट्रोजन पे दो लोन पेयर है, इस पर सॉरी एक लोन पेयर नाइट्रोजन पर, इस ऑक्सीजन पे दो लोन पेयर है। तो जितने ज्यादा लोन पेयर होंगे थीटा की वैल्यू, बॉन्ड एंगल थीटा की वैल्यू उतनी ही कम होगी, बॉन्ड एंगल थीटा की वैल्यू उतनी कम होगी। तो आप क्या बोलोगे कि सी एच फोर में ज्यादा होगी, फिर इधर होगी, इधर 109 डिग्री 28 मिनट, यहां 107 डिग्री, यहां पे 104.5 डिग्री आता है। क्यों? क्योंकि ऑक्सीजन पे दो लोन पेयर, दोनों लोन पेयर क्या करेंगे, बॉन्ड पेयर को रिपेल करके बॉन्ड एंगल को छोटा कर देंगे। यहां पर एक है तो थोड़ा सा कम रिपल्सन होगा, लेकिन सी एच फोर में कोई भी लोन पेयर नहीं होने की वजह से यहां परफेक्ट 109 डिग्री 28 मिनट ही आता है। क्लियर मामला? यस सर। अगला देख लेते हैं। अगर मान लो नंबर ऑफ लोन पेयर भी सेम हो गए, फिर क्या करोगे, फिर ये तीन फैक्ट लगाएंगे। साइज ऑफ, देखना साइज ऑफ सेंट्रल एटम, अगर साइज ऑफ सेंट्रल एटम, ध्यान दीजिएगा, अगर साइज ऑफ सेंट्रल एटम बढ़ेगा तो वहां पे थीटा की वैल्यू कम होगी। जो सेंट्रल एटम है वो क्या है, अगर साइज बड़ा करता जाएगा तो वो उनके जो साइड एटम्स हैं और अगल बगल आ सकते हैं। मामला ठीक है क्या? बोलो भैया मामला ठीक है क्या? यस सर। तो ये साइज ऑफ सेंट्रल एटम के बढ़ने से साइज यहां क्या हो जाएगा, थीटा कम हो जाएगा। यहां पर देख लें एग्जांपल के तौर पे, एग्जांपल के तौर पे यहां पे देखें NCl3, PCl3, AsCl3, क्या हो रहा है, नाइट्रोजन फास्फोरस आर्सेनिक, ऊपर से नीचे जाएंगे साइज बढ़ेगा, अगर साइज बढ़ेगा तो थीटा की वैल्यू नीचे की तरफ कम होता जाएगा, नीचे की तरफ थीटा की वैल्यू क्या होता जाएगा, कम होता जाएगा। बोलो मामला ठीक, बोलो भाई मामला यहां तक ठीक है क्या? कोई दिक्कत कोई परेशानी तो नहीं है? नहीं है सर, ये आ रहा है समझ में। अगला size of central, size of side atom, ऐसे मतलब साइड एटम, अगर साइड एटम जो किनारे की तरफ लोग लगे हैं उनकी साइज बड़ी हो गई तो वो रिपेल करके बॉन्ड एंगल को ओपन कर देंगे। ठीक है जी, अभी बना के दिखा देता हूं। तो size of central atom, sorry size of side atom जितना बड़ा होगा थीटा की वैल्यू भी उतना ही बड़ा होगा। एग्जाम्पल के तौर पे O B R two and O C L two, देखिए हमारे पास ये रहा ऑक्सीजन, यहाँ पे हमने लगाया ब्रोमीन, यहाँ है ब्रोमीन, ऑक्सीजन की खोपड़ी पे दो क्या है, ऑक्सीजन की खोपड़ी पे यहाँ पे दो लोन पेयर भी है, यहाँ पे क्लोरीन, क्लोरीन की साइज होगी छोटी, क्या होगी क्लोरीन की साइज, क्या होगी मेरे भाई, क्लोरीन की साइज होगी विद रिस्पेक्ट टू ब्रोमीन छोटी, इसलिए क्या होगा ये पास पास आएंगे, तो अगर आएंगे तो थीटा क्या होगा कम, लेकिन ये बड़े बड़े साइज होने की वजह से ये दूर दूर रहना चाहेंगे ताकि रिपल्सन उनके बीच में ना हो, तो ये थीटा ज्यादा होगा, मतलब यहाँ पे थीटा ज्यादा आएगा। समझ में आया क्या? यस सर आ चुका है। अगला देख लेते हैं, अगला देख लेते हैं मेरे भाई, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑफ साइड एटम जितना ज्यादा होगा वहां पे थीटा की वैल्यू उतनी कम होगी, ये देखने को मिलता है। देखो N H three and N F three में, एन एच थ्री और एन एफ थ्री में ये चीज देखने को मिलती है। एग्जांपल के तौर पे मैं यहां समझा देता हूं, जैसे आप ले लीजिए एन एच थ्री तो ये है, एन एफ थ्री यहां बना देता हूं, यहां पे बना देता हूं भाई, ठीक है, मामला क्लियर है? बोलो भाई। फ्लोरीन क्या करेगा, नाइट्रोजन से इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ खींचेगा, क्योंकि फ्लोरीन बहुत ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है। इलेक्ट्रॉन यहां अपनी तरफ खींचेगा भाई, यहां इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ खींचेगा, तो इलेक्ट्रॉन जो बॉन्ड्स के अंदर वो कहां चले जाएंगे, फ्लोरीन की तरफ चले जाएंगे। लेकिन नाइट्रोजन हाइड्रोजन में नाइट्रोजन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो इलेक्ट्रॉन्स कहां जाएंगे, नाइट्रोजन की तरफ जाएंगे। यहां पे कहां जाएंगे, नाइट्रोजन की तरफ जाएंगे। यहां पे कहां जाएंगे, नाइट्रोजन की तरफ जाएंगे। अब होगा क्या, नाइट्रोजन ने इलेक्ट्रॉन पेयर्स को पास बुला लिया, तो वहां पर आपस में रिपल्सन होगा, और रिपल्सन होने की वजह से ये बॉन्ड एंगल थीटा की वैल्यू क्या होगी, ज्यादा होगी। लेकिन यहां देखो फ्लोरीन ने इलेक्ट्रॉन बुलाया, लेकिन फ्लोरीन के इलेक्ट्रॉन यहां रहेंगे, यहां रहेंगे, तो उनके बीच में रिपल्सन कम होगा, यहां पर रिपल्सन कम होगा, तो क्या होगा भैया, यहां पर रिपल्सन कम होगा तो थीटा की वैल्यू क्या होगी भैया, कम होगी। ये मतलब पास आ सकते हैं ना। अरे यार यहां पे देखो नाइट्रोजन के बगल में इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इकट्ठा हो गई, इकट्ठा हो गई तो दूर दूर जाना चाहेगी तो थीटा की वैल्यू ज्यादा। लेकिन इस फ्लोरीन के केस में क्या है, इलेक्ट्रॉन्स यहां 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 मौजूद हैं, दूर दूर मौजूद हैं, तो अभी वो करीब आ सकते हैं, तो थीटा कम हो जाएगा। क्लियर है, इतनी बात क्लियर है, शायद क्लियर होगी। अब अगला देखते हैं ड्रैगो कंपाउंड्स, ये एक बार देख लें, है ना, बॉन्ड एंगल के आगे आप कहानी खत्म करते हैं इसके बाद। ड्रैगो कंपाउंड्स वो कंपाउंड्स हैं जिनके अंदर देखा गया कि कोई भी हाइब्रिडाइजेशन नहीं पाया जाता। याद मैं क्लास में करवा देता हूं क्या लिखना है, ड्रैगो को लिखना है नो हाइब्रिडाइजेशन। नो हाइब्रिडाइजेशन को ऐसे समझना, ये क्या है, एन मतलब हो गया नाइट्रोजन, नाइट्रोजन फैमिली, कौन सी फैमिली, नाइट्रोजन। ओ का मतलब है ऑक्सीजन फैमिली, कौन सा oxygen family. No hybridization nitrogen and oxygen family के क्या देखना है, हाइड्राइड्स देखने हैं। नाइट्रोजन एंड ऑक्सीजन फैमिली के हाइड्राइड्स देखने हैं। और वहां पर आप ये देखते हो कि जहां पे पीरियड नंबर 3 के बाद जितने भी लोग आते हैं वहां पर कोई हाइब्रिडाइजेशन पाया नहीं जाता। क्या है, पाया नहीं जाता। जैसे यहां पर देखना, एग्जांपल के तौर पर समझना, यहां पे समझने की कोशिश करो मेरे भाई। ये देखो नाइट्रोजन और ऑक्सीजन ये दोनों कहां के हैं, सेकंड पीरियड एलिमेंट है। तो यहां पर आपको इन दोनों ही केस में sp3 hybridisation देखने को मिलेगा। नाइट्रोजन पे भी sp3 है, ऑक्सीजन पे भी sp3, तभी इनके बॉन्ड एंगल 109 डिग्री के आसपास हैं। इनका 7 है और इनका कितना है, 104 है। ऐसा क्यों हुआ, क्योंकि इसके पास एक लोन पेयर, इसके पास दो लोन पेयर। लोन पेयर के ज्यादा होने से रिपल्सन क्या होता है, ज्यादा तो बॉन्ड एंगल छोटा हो जाता है। तो यहां पर तो क्या है, sp3 hybridisation है, लेकिन कहा क्या जा रहा है, नाइट्रोजन ऑक्सीजन फैमिली के में जो आपका पीरियड नंबर 3 है और पीरियड नंबर 4 5 है, यहां की जो हाइड्राइड्स हैं इनमें कोई भी हाइब्रिडाइजेशन नहीं पाया जाता, इनमें कोई भी हाइब्रिडाइजेशन नहीं पाया जाता, नो हाइब्रिडाइजेशन इज देयर. यहां पर कोई हाइब्रिडाइजेशन का प्रोसेस नहीं होता। और इसको बोला कैसे गया, इसको बोला गया बॉन्ड एंगल का ये डेटा देख करके। देखने पे हमें क्या पता चला, हमें देखने पे यह पता चला, ध्यान से सुनेंगे सब लोग, यहां से देखने में यह पता चला कि सब में 90 90 डिग्री है।
अच्छा 90 डिग्री है, ऐसे होने को तो PS3 में sp3 होना चाहिए था, एक लोन पेयर है, तीन बॉन्ड पेयर। अगर वो एक यहाँ पे sp3 होता तो बॉन्ड एंगल तो 109 डिग्री के आसपास आना चाहिए था, 105, 104, 107 ऐसा कुछ आना चाहिए था, लेकिन ये 90 आ रहा है, इसका मतलब यहां पर हाइब्रिडाइजेशन नहीं हुआ होगा। यहां पर प्योर पी ऑर्बिटल्स ने क्या किया होगा, हाइड्रोजन के साथ बॉन्ड बनाए होंगे। प्योर पी ऑर्बिटल्स एक दूसरे के साथ 90 डिग्री पर होते हैं, तभी वहां पर बॉन्ड एंगल 90 आ रहा है। क्लियर है मामला? क्लियर है मामला? यहां पे देखना, ये हमारा फास्फोरस, मैं PS3 के बारे में समझा देता हूं। ये हमारा फास्फोरस है, फास्फोरस के पास ये हमने एक पी ऑर्बिटल लिया, ठीक है जी, ये हमने दूसरा पी ऑर्बिटल ले लिया, ये मान लो पी एक्स है और ये मान लो पी वाई है, तो अगला देखो भैया ये पी जेड है, P X P Y P Z, P Z actually इस तरीके से, ठीक है, लेकिन बनाना हमें इस तरीके से पड़ेगा। अब हाइड्रोजन क्या हो रहा है, यहां आ रहा है, हाइड्रोजन देखना इस तरफ से भी आ रहा है, तो देखना भैया ध्यान से, इस चीज को समझने की कोशिश करें कृपया। वो क्या है, यहां पर एक बॉन्ड है, यहां पर भी एक बॉन्ड का फॉर्मेशन होगा, इन दोनों बॉन्ड्स के बीच में थीटा कितना आएगा सर, 90 डिग्री आएगा। यहां पर फास्फोरस क्या कर रहा है, हाइब्रिडाइज नहीं करा रहा, बल्कि प्योर पी ऑर्बिटल के थ्रू क्या करा रहा है मेरे भैया, ओवरलैपिंग करा रहा है, तो यहां पर 90 डिग्री मिलेगा। इतनी बात यहां तक समझ में आई क्या? दोबारा बता देता हूं, ड्रैगो कंपाउंड्स याद करना होता है, नाइट्रोजन ऑक्सीजन की फैमिली के जो हाइड्राइड्स होते हैं जो कि थर्ड पीरियड से शुरू होते हैं, उनके अंदर आपको देखने को मिलता है थीटा इक्वल टू 90 डिग्री है। तो इसका मतलब है वहां पे कोई हाइब्रिडेशन नहीं हुआ होगा, क्योंकि अगर हाइब्रिडेशन हुआ होता तो 109 डिग्री के आसपास इसका बॉन्ड एंगल जरूर आता, लेकिन नहीं आया, लेकिन नहीं आया। इसका मतलब है कि यहां पर हाइब्रिडेशन नहीं हुआ। अगर हाइब्रिडेशन नहीं हुआ तो बॉन्डिंग कैसे हुई होगी, उसको बताने का तरीका था कि देखो भैया हमारे पास था ये फास्फोरस, हमारे पास था ये फास्फोरस, फास्फोरस ने क्या किया, अपने पी ऑर्बिटल्स को यहां बनाया, P X P Y P Z, मतलब उसके पास तो प्रेजेंट ही थे, उसके बाद प्रेजेंट थे। फिर क्या हुआ, एक हाइड्रोजन इधर से आया पी से जुड़ गया, एक हाइड्रोजन इधर से आया दूसरे पी से जुड़ गया, एक हाइड्रोजन इधर से आया तीसरे पी से जुड़ गया, और ये तीनों हाइड्रोजन के बीच में अगर जो बॉन्ड्स हैं उनके बॉन्ड एंगल्स देखे जाएं तो 90 डिग्री ही आएंगे। मुझे नहीं लगता कोई दिक्कत है, मुझे नहीं लगता कोई दिक्कत है। अब ड्रैगो कंपाउंड भी समझ में आ गया होगा, आगे बढ़ जाता हूं मैं। अगला क्या है, लुईस बेसिसिटी कंपेयर करना है NH3 और PH3 का। तो NH3 के केस में आप बताइए क्या होता है, आप कहेंगे दो इलेक्ट्रॉन यहां है, एक इलेक्ट्रॉन यहां और यहां होता है, ऐसा होता है क्या? बोलो भाई, two S two, two P three होता है क्या? यस सर यही होता है। हमें क्या करना देखना भैया, हमने पढ़ा है कि NH3 के केस में इनका क्या हो जाएगा, हाइब्रिडाइजेशन। NH3 के केस में हाइब्रिडेशन होता है मेरे भाई, खाली PH3 के केस में नहीं हो रहा है। आपको क्या बताया गया था, सेकंड पीरियड एलिमेंट कर रहे होते हैं तो दो इलेक्ट्रॉन यहां है, एक यहां, एक यहां, एक यहां, इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं है। इसका मतलब जो हमारा NH3 है वहां पे कुछ ऐसा हुआ होगा कि sp3 hybrid orbital ने, sp3 hybrid orbital ने क्या किया है, हाइड्रोजन के साथ बॉन्ड बनाया है।
यह मैंने सब sp3 hybrid orbitals बनाए हैं। एक में क्या है लोन पेयर, लेकिन बाकी में क्या हाइड्रोजन आकर के बॉन्ड बनाएगा, बाकी में हाइड्रोजन क्या करेगा, बॉन्ड बनाएगा, बाकी में हाइड्रोजन क्या करेगा, बॉन्ड बनाएगा। तो इस तरीके से देखिए नाइट्रोजन हाइड्रोजन के बीच में ये बॉन्ड बनेगा और यहां पर क्या रहेगा, लोन पेयर। ये लोन पेयर कहां रहता है, ये लोन पेयर sp3 hybrid orbital के अंदर रहता है। बहुत देर से ये चीज पढ़ा रहा हूं, sp3 hybrid orbital के अंदर रहता है, कोई दिक्कत कोई परेशानी कोई समस्या नहीं होगी। अब अगली बात है PS3 की। PS3 के केस में भी सेम कहानी है, यहां पे भी दो इलेक्ट्रॉन होंगे, एक एक और एक इलेक्ट्रॉन होंगे। मामला ठीक है क्या बताइए, क्या यहां पर कोई हाइब्रिडाइजेशन है? नहीं, यहां पर कोई हाइब्रिडाइजेशन नहीं है। तो ये थ्री एस है, ये थ्री पी एक्स है, ये थ्री पी वाई है, ये थ्री पी जेड है। जैसे मैंने पीछे बताया था कि इन्हीं से हाइड्रोजन जुड़ करके बॉन्ड बना लेता है और थीटा 90 डिग्री आता है। लेकिन अगर मैं कहूं कि फास्फोरस में जो आपका लोन पेयर है वो लोन पेयर कहां रहता है, तो वो लोन पेयर एस ऑर्बिटल के अंदर रहता है। अब मैं पूछता हूं आपसे कि अब मान लो सामने से तुम आ गए कि भैया तुम मुझे ये वाला इलेक्ट्रॉन पेयर तुम दे दो और इनके पास आए तुम दे दो, आसानी से कौन देगा, आसानी से कौन देना चाहेगा? अरे भैया ये इलेक्ट्रॉन एस ऑर्बिटल के अंदर है, वो न्यूक्लियस के बहुत करीब है, उस पर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज्यादा है, तो ये डोनेट करना नहीं चाहेगा। लेकिन यहां पर जो sp3 hybrid orbital है वहां पर 25% परसेंटेज करेक्टर है, तो थोड़ा सा न्यूक्लियस से दूर है। sp3 hybrid orbital के अंदर प्रेजेंट इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस से दूर होता है, अगर न्यूक्लियस से दूर है तो उसको लेना आसान है। इसका मतलब ये जो NH3 है ना, वो आराम से इलेक्ट्रॉन डोनेट कर सकता है विद रिस्पेक्ट टू PH3, और इलेक्ट्रॉन डोनेशन के इसी करेक्टर को लुईस बेसिसिटी कहते हैं। क्या कहते हैं? लुईस बेसिसिटी कहते हैं। तो Lewis basicity of NH3 is, uh, higher than with, uh, PH3। ठीक है, ये पढ़ लेना। पढ़ो क्या लिखा है, due to fact that lone pair on nitrogen in sp3 hybrid orbital which is more diffused and directional. Diffused and directional का मतलब क्या होता है, अपने, अ, जो न्यूक्लियस होता है उससे दूर की तरफ इस तरीके से डायरेक्शन बना होता है। ठीक है, डिफ्यूज्ड होने का मतलब ऐसा होता है कि मतलब कुछ इस तरीके से, जबकि एस ऑर्बिटल डिफ्यूज नहीं, वो सब तरफ अपनी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी फैला के रखता है। यहां पे मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन डेंसिटी न्यूक्लियस से दूर है, इस वजह से ये डोनेट होना आसान है इसके इन केस ऑफ NH3। समझ में आया? समझ में आया? यस सर। ठीक है, अगला है बॉन्ड लेंथ। बस 10 मिनट के अंदर आपको ब्रेक, ब्रेक दिया जाएगा। एकदम सही बोल रहे हो मानस साहब, आपको मिल रहा है, बस 10 मिनट रुकिएगा। बॉन्ड लेंथ पे देखिए, बॉन्ड लेंथ मतलब क्या है, दो एटम के बीच में जो इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस है उसी को बॉन्ड लेंथ कहा जाता है। तो बॉन्ड लेंथ जो होता है वो नंबर ऑफ सेल के प्रोपोर्शनल है, नंबर ऑब्वियसली सेल के प्रोपोर्शनल होगा। मान लो दो एटम है, बड़े बड़े एटम होंगे, बड़े बड़े एटम का मतलब नंबर ऑफ सेल क्या होगा, वैलेंस सेल नंबर ज्यादा होगा, उनका वैलेंस सेल नंबर ज्यादा होगा, तभी तो एटम के बड़े होने का मतलब सही तरीके से बताया जा सकता है या चरितार्थ होता है। अच्छा जी, आपके सामने प्रस्तुत करता हूं H F S C L H B R N H I. तो यहां पर देखते हो एच तो सेम साइज का होगा, H तो सेम साइज का है, तो मान लो ये H है और आपका फ्लोरीन ये है, लेकिन यहां पर देखो H इतना बड़ा है, क्लोरीन इतना बड़ा है, H अभी भी उतना बड़ा है, ब्रोमीन और बड़ा है, H भैया क्या है, छोटा सा है, आयोडीन पूरा बड़ा सा है। तो बताइए, तो बताइए भैया बॉन्ड लेंथ कहां पे ज्यादा आएगी? बताओ भैया कहां पे ज्यादा आएगी? आप कैसे देखोगे? नंबर ऑफ पीरियड देख लीजिए, नंबर ऑफ सेल देख लीजिए। आप कहोगे यहां पे जो फ्लोरीन है उसका जो सेल नंबर है वो टू है, वैलेंस सेल टू है, इसका वैलेंस सेल नंबर थ्री है, इसका वैलेंस सेल नंबर फोर है, इसका वैलेंस सेल नंबर फाइव है। अगर सेल नंबर बड़ा होगा तो निश्चित रूप से यहां पे बॉन्ड लेंथ बड़ी आएगी। कमेंट करो भाई सारे के सारे लोग, सबसे बड़ा ये आएगा। कितना आसान है भाई कंपेयर करना। यस सर। अगला देखिए, bond length and bond order. Bond order क्या होता है? दो लोगों के बीच में नंबर ऑफ बॉन्ड्स अगर ज्यादा है तो बोला जाता है बॉन्ड ऑर्डर ज्यादा है। नंबर ऑफ बॉन्ड्स दो लोगों के बीच में ज्यादा मतलब फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज्यादा है। अगर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज्यादा दोनों पास पास आएंगे, अगर पास पास आएंगे तो बॉन्ड लेंथ क्या बोला जाएगा, कम बोला जाएगा। मतलब क्या बोला जाएगा, कम बोला जाएगा। अगर बॉन्ड ऑर्डर ज्यादा तो बॉन्ड लेंथ कम, बॉन्ड ऑर्डर ज्यादा तो बॉन्ड लेंथ क्या बोला जाएगा, कम बोला जाएगा। तो आप निकाल ले जाएंगे, बोलो भाई निकाल ले जाएंगे। यहां पे देखिए, यहां दो लोगों के बीच में तीन बॉन्ड है, यहां दो लोगों के बीच में दो बॉन्ड है, यहां पर वन, तो यहां पर बॉन्ड ऑर्डर थ्री टू वन। तो बॉन्ड लेंथ किसकी ज्यादा है? चलिए बॉन्ड लेंथ, बॉन्ड लेंथ का ऑर्डर कहेंगे भैया यहां पर सिर्फ एक बॉन्ड ऑर्डर था, यहां टू था, यहां पे थ्री था। इतनी बात समझ में आ गई है क्या? यस सर, तो बड़ा आसान था। अगला चीज करिए, बॉन्ड लेंथ आपको O2, O3 negative, H2O2 and Na2O2, इनमें निकालना, इनमें कंपैरिजन करना है। ये आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं और अभी आगे भी ये फ्यूचर में दिखाई देंगे, क्योंकि भैया थोड़े यूनिक टाइप के होते हैं, थोड़े यूनिक टाइप में होते हैं। बताओ बताओ भैया, बता ले जाओगे क्या? दो ऑक्सीजन के बीच में क्या होगा? दो बॉन्ड। यहां पे आप बताइए, अरे सर ये तो वो वाला है जो आपने पढ़ाया था अभी थोड़ी देर पहले। क्या पढ़ाया था? यहां पर खोपड़ी पे पॉजिटिव चार्ज, यहां पे खोपड़ी पे नेगेटिव चार्ज। तो आप क्या बोलोगे बताओ? आप बोलोगे यहां दो बॉन्ड प्रेजेंट है, इसका मतलब यहां पर बॉन्ड ऑर्डर टू है। यहां पर निकाल लीजिए रेजोनेंस के थ्रू, तो आप रेजोनेंस के थ्रू निकालोगे number of sigma plus pi divide by sigma, तो यहां पे आएगा वन पॉइंट फाइव। ठीक है जी। एच टू ओ टू की बात करें तो ये क्या है? ओपन बुक लाइक स्ट्रक्चर। पढ़ा होगा कुछ ना कुछ, नहीं पढ़ा है तो देख लीजिए ऐसा होता है। ठीक है जी। सर ये ओपन बुक क्यों बोला जा रहा है? देखो भाई अगर ऐसे देखें तो एक बुक में ये है, एक बुक में ये है, तो ऐसे ओपन बुक है। ठीक है जी। लेकिन यहां पे कहानी सुने ध्यान से, यहां पे क्या है, एक ही बॉन्ड है, तो आप कहेंगे यहां पर बॉन्ड ऑर्डर वन है। यहां पे बॉन्ड ऑर्डर क्या है, वन है। एन ए टू ओ टू की बात करें तो यहां पर देखना क्या है, ऑक्सीजन, यहां पे क्या है, एन ए प्लस, यहां पे भी है एन ए प्लस। ध्यान से सुनना, अगर यहां पे प्लस है तो ऑक्सीजन की खोपड़ी पे नेगेटिव चार्ज, और ऑक्सीजन के पास पहले से छह इलेक्ट्रॉन थे, एक और पा गया सात, सात में से एक ने बॉन्ड बनाया, मतलब यहां पे क्या होगा, कितने इलेक्ट्रॉन पेयर होंगे, तीन, तीन लोन पेयर यहां पे होंगे, तीन तीन लोन पेयर हैं भाई, यहां पे कितने लोन पेयर हैं, यहां पे कितने लोन पेयर, थोड़ा कलरफुल करता हूं। यहां पे क्या होगा, यहां पे भैया दो लोन पेयर, तो देखो दोनों लोन पेयर इधर ऐसे हो जाते हैं और इनके लोन पेयर इधर हो जाते हैं, ताकि ना रिपल्सन कम हो। तो क्या हुआ, ये ऑक्सीजन ऑक्सीजन का बॉन्ड है, तो दो इलेक्ट्रॉन यहां रहते हैं, दो लोन पेयर यहां, दो लोन पेयर यहां, ताकि इनका आपस में ज्यादा तकरार ना हो, इसीलिए वो ये स्ट्रक्चर अडॉप्ट करते हैं। ठीक है, अब बताइए यहां पर भी दोनों के बीच में एक ही बॉन्ड है, तो यहां पर भी बॉन्ड ऑर्डर वन है, यहां पर भी बॉन्ड ऑर्डर वन है। अब कैसे कंपेयर करेंगे देखना, पहले इनको देखो, यहां पर बॉन्ड ऑर्डर टू है, इसका मतलब क्या है, दोनों करीब ज्यादा आएंगे, तो बॉन्ड लेंथ में ये ज्यादा आएगा क्योंकि इसका बॉन्ड ऑर्डर क्या है, कम है। अब इनके और इनकी बात करें तो निश्चित रूप से ये वाले भाई साहब क्या होंगे, इनके रिस्पेक्ट में यहां पे बॉन्ड लेंथ जो होगी वो छोटी होगी, क्योंकि इन दोनों में बॉन्ड ऑर्डर वन है। अच्छा, अब इनमें कैसे कंपेयर करेंगे, प्रश्न तो ये है। अब प्रश्न ये है, बताइए कौन जवाब देगा, कौन जवाब देगा कि भैया इनमें कैसे देखेंगे, बताइए मेरे भाई, यहां पर कैसे देखा जाए, यहां पर कैसे देखा जाए, कोई है, कोई है वीर सपूत जो ये बता सकता है? सर आप आदेश तो करिए, हम सब बता देंगे। देखना भैया होगा क्या, ध्यान से सुनना इस लाइन को, बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है ये। क्या है ये कि देखो भाई दोनों में बॉन्ड ऑर्डर वन जरूर है, लेकिन यहां पर इनका लोन पेयर आपस में ज्यादा रिपेल नहीं करते, लेकिन यहां पर रिपल्सन ज्यादा है। इस ऑक्सीजन पे तीन इलेक्ट्रॉन पेयर, इस ऑक्सीजन पे तीन इलेक्ट्रॉन पेयर, यहां पे भी इलेक्ट्रॉन्स हैं, यहां पे भी इलेक्ट्रॉन्स हैं, आपस में ये रिपेल करेंगे तो ये खींच करके बॉन्ड को थोड़ा सा बड़ा कर देंगे, इसकी बॉन्ड लेंथ को ये बढ़ा देंगे ताकि मिनिमम रिपल्सन की तरफ जा पाए। जब बॉन्ड लेंथ बढ़ेगा तो रिपल्सन मिनिमाइज होगा, तो बॉन्ड लेंथ यहां पे ज्यादा देखने को मिलती है with respect to this one. समझ में आया क्या ये लाइन? शायद आ गया होगा, शायद आ गया होगा। तो ये तरीका है भैया निकालने का। मजा आया क्या, आनंद आया क्या? यस सर। अगला देख लेते हैं। आनंद मतलब कोई मनुष्य नहीं है वो, ठीक है, वो एक अनुभूति है भाई, हर बार ये लाइन में बोलता हूं। यहां पे देखें ये क्या है, एच टू ओ टू, लेकिन अगला क्या है भैया, देखो ये आपसे पूछा जा रहा है, मान लो ये एक्स एंगस्ट्रॉम है और ये वाई एंगस्ट्रॉम है, तो एक्स और वाई में बड़ा कौन है और क्यों है, ये जवाब देना है। तो देखो भैया दो इलेक्ट्रॉन यहां पे, इलेक्ट्रॉन पेयर यहां पे, दो ही यहां पे है। अब कैसे कंपेयर करोगे मेरे भाई, अब कैसे कंपेयर होगा ये चीज, कंपेयर कैसे करोगे? आप कहोगे देखो ऑक्सीजन हाइड्रोजन में इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ खींच कौन रहा है, ऑक्सीजन खींच रहा है, तो इलेक्ट्रॉन कहां आएगा, ऑक्सीजन की तरफ। यहां पर इलेक्ट्रॉन कहां जाएगा, ऑक्सीजन की तरफ। तो इलेक्ट्रॉन इकट्ठा कहां पर होगा, ऑक्सीजन के ऊपर। अगर ऑक्सीजन के ऊपर इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी इकट्ठा होगी तो ये रिपेल करके एक दूसरे को बड़ा कर देंगे, इसका मतलब X is greater than Y. मैंने गारंटी ले ली, लेकिन उसको समझा देता हूं, समझा देता हूं, डोंट वरी। ऑक्सीजन फ्लोरीन में oxygen is less electronegative than fluorine, electron इधर शिफ्ट करेगा, अरे इसका इलेक्ट्रॉन इधर शिफ्ट करेगा। जब इलेक्ट्रॉन दोनों अपोजिट डायरेक्शन में जा रहे हैं, देख रहे हो भाई, इलेक्ट्रॉन ये इधर खींच रहा है, ये इधर, तो ऑक्सीजन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम। अगर दोनों ही ऑक्सीजन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम हो गई तो रिपल्सन कम हो जाएगा। अब इन दोनों के बीच में अगर रिपल्सन कम है तो निश्चित रूप से बॉन्ड लेंथ क्या होगी, बोलो भाई बॉन्ड लेंथ क्या होगी, छोटी होगी। यहां पर बॉन्ड लेंथ क्या होगी, छोटी होगी। तो बॉन्ड लेंथ बड़ा कहां देखने को मिलता है, इस केस में। तो शायद यहां तक आपको मजा आया होगा, आनंद आया होगा। बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी एक बार ये देख लीजिए, इसके बाद कुछ क्वेश्चन है जो आपके लिए छोड़ दिया जाएगा, आप घर से करेंगे, बाकी देखते हैं। बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी मतलब ही निकल गया, बॉन्ड को तोड़ने में जितनी एनर्जी लगती है वो minimum energy bond dissociation energy कहलाती है। किसी भी बॉन्ड को तोड़ने में जितनी मिनिमम एनर्जी रिक्वायर्ड है उसी को बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी कहते हैं। जैसे कि यहां पे देखो, ये दोनों छोटे छोटे हैं और ये दोनों बड़े बड़े भैया। अगर ये बड़े बड़े साइज के हैं सिलिकॉन एंड सिलिकॉन, तो इनकी बॉन्ड लेंथ बड़ी होगी। बॉन्ड लेंथ अगर बड़ी है तो बॉन्ड स्ट्रेंथ खराब होगी। अगर बॉन्ड स्ट्रेंथ खराब है तो इसको तोड़ना आसान है, अगर इसको तोड़ना आसान है तो कम एनर्जी देकर ये टूट जाएगा। इसका मतलब बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी का ये ऑर्डर आएगा, इसका मतलब बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी का ये ऑर्डर आएगा। मामला क्लियर है? ये दोनों छोटे छोटे थे, अच्छी ओवरलैपिंग करेंगे, करीब करीब आएंगे, रिश्ता अच्छा होगा, बॉन्ड लेंथ छोटा होगा, तो इसको तोड़ने में ज्यादा एनर्जी लगेगी, कोई शक नहीं है। लेकिन अगले चीज में सावधान सावधान भैया, क्या लिखा है, नाइट्रोजन नाइट्रोजन, ऊपर कितना छाप मत देना, यहां पे कुछ कहानी बदल जाएगी। क्यों? क्योंकि अब की बार लोन पेयर है, अब की बार लोन पेयर है। अब की बार क्या हुआ देखना, ये दोनों साइज में बड़े बड़े थे तो इनके लोन पेयर दूर दूर हैं। जब उस करीब भी आएंगे तो बॉन्ड लेंथ बड़ी होने की वजह से इनके जो लोन पेयर्स होंगे ये आपस में नहीं टकराएंगे। लेकिन ये तो छोटे छोटे हैं, करीब आएंगे, इनके बॉन्ड पेयर आपस में ही झगड़ा कर लेंगे। और जिसके घर में पहले से ही लड़ाई हो उसको भैया तोड़ने में ज्यादा एनर्जी नहीं लगानी पड़ती, उसको तोड़ने में ज्यादा एनर्जी नहीं लगानी पड़ती, तो ये ऑर्डर जस्ट उल्टा हो जाएगा। ऐसा क्यों हुआ, उसका क्या रीजन दोगे? उसका रीजन ये है मेरे भाई, उसका रीजन ये है कि यहां पे तोड़ना आसान इसलिए हुआ क्योंकि इनके लोन पेयर आपस में ही सर फोड़ रहे थे, रिपेल कर रहे थे, वो दूर होना चाहते थे, थोड़ा सा ठक मार दिया, टूट गया भैया। समझ में आया क्या कहानी? अगली चीज सुनेंगे, यही बात आगे भी है दोहरानी। अगली चीज में भी क्या है, हर ऑक्सीजन पे दो दो, सल्फर पे दो दो लोन पेयर। यहां पे भी क्या बोलोगे, इसको तोड़ना कठिन है लेकिन इसको तोड़ना आसान है, क्योंकि यार ये दोनों छोटे हैं तो साइज में छोटे होने से इनके लोन पेयर आसपास आ जाएंगे, तो इनको तोड़ना क्या हो जाएगा, इनको जो तोड़ना है वो मेरे भैया आसान हो जाएगा। ठीक है, ये क्वेश्चन आपके लिए है। इसके बाद डाइपोल मोमेंट हम शुरुआत करेंगे, मिलते हैं कुछ ही देर में। खाना खाने का भरपूर टाइम दूंगा मैं, ठीक है, खाना खाने का भरपूर टाइम दूंगा, इतना टाइम लीजिए, करिए। अभी हम आधे पर पहुंचे हैं मेरे भाई, टाइम हमें लगेगा क्योंकि चैप्टर बड़ा है। ठीक है जी, यहाँ पे एक बार देखते हैं कहाँ रहता है हमारा क्लॉक। नहीं नहीं, क्लॉक नहीं चलाना।
टाइमर दिख रहा है क्या भाई तुम्हें? ये दिख रहा है टाइमर। 25 मिनट ठीक रहेगा? 5 मिनट, 5 मिनट में नालायकों खाना थोड़ी खा पाओगे। 25 मिनट यहां पे देखते रहो, 25 मिनट में आना है सबको, ठीक है? ओके।
क्या हालचाल भाई लोग, सब पहुंच गए क्या? आ जाओ भैया, खा पी चुके हो तो आ जाओ, खा पी चुके हो तो आ जाओ भाई, थोड़ा देखते हैं। हेलो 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 हेलो, क्या हालचाल, पहुंच गए क्या भाई? पहुंच गए भाई सारे लोग? हाजिरी लगा दो अपनी। अब तक का पढ़ाया समझ में आ रहा है क्या, आनंद आ रहा है क्या, बताइए पहले, फिर आगे बढ़ेंगे। अब ज्यादा कथा कहानी नहीं है, अब आराम से भी चलेंगे तो हो जाएगा। अपने को मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थियरी पढ़ना है, आयनिक बॉन्डिंग और इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स, तीन पार्ट और है, हो जाएगा, डोंट वरी। आनंद आ रहा है क्या? आनंद आ रहा है भाई? अगर आनंद आ रहा है तो कमेंट में दिखिए। कई लोगों को, कई बच्चे जय ज्वाला लिखते हैं, बाकी को शायद नहीं पता होगा। बाकी आप जय ज्वाला क्यों लिखते हैं कुछ बच्चे, पता है आपको? चलिए मैं बता देता हूँ। एक्चुअली ना एक कहानी एसोसिएटेड है हमारे ज्वालामुखी हॉस्टल से, आईआईटी दिल्ली का। आईआईटी दिल्ली में एक हॉस्टल है ज्वालामुखी, ठीक है, दिल्ली है ना, आईआईटी दिल्ली में एक हॉस्टल है ज्वालामुखी, वहाँ से जय ज्वाला की कहानी चलती है। आप जाओगे आईआईटी तब आपको समझ में आएगा कि वहाँ क्या बोला जाता है ज्वाला के लिए, ठीक है। वो यहाँ पे मैं यूज नहीं कर सकता, वो थोड़ा सा होता है ना कि, अ, हॉस्टल्स के बीच में थोड़ी राइवलरी चलती है, तो वो थोड़ा सा ज्वाला के लिए कुछ इंपॉर्टेंट बात बोली जाती है, है ना, कि ज्वाला सबका समथिंग समथिंग। आगे बढ़ते हैं, आइए अगला देखते हैं टॉपिक की। अब करते हैं भैया फुल एनर्जी के साथ शुरुआत। आपने भी खा पी लिया, एनर्जी तो आई गई होगी, है ना। आइए कुछ देर की चर्चा और कुछ देर की यात्रा एक बार साथ फिर से करते हैं। और आगे हम जो पढ़ने वाले हैं वो भी बहुत भैया इंपॉर्टेंट है। एमओटी तो हर बार पूछा जा रहा है, हर बार आएगा, और ऐसा करा देंगे भैया गलतियाँ अब से नहीं होंगी अगर अब तक आपकी हुई होंगी तो। चलिए देख लेते हैं, आ जाइए। क्वेश्चन तो हो गया था, डाइपोल मोमेंट की बात करते हैं। पहले समझो डाइपोल मोमेंट है क्या। जैसे हमारे पास एक HCl molecule है जो कि एक कोवेलेंट मॉलिक्यूल है। इस मॉलिक्यूल के अंदर आप देखते हैं क्लोरीन लगा, हाइड्रोजन। क्लोरीन क्या है? ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है। क्लोरीन के ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होने की वजह से बॉन्ड पेयर के जो इलेक्ट्रॉन है वो शिफ्ट होंगे क्लोरीन की तरफ, तो इधर हो जाएँगे माइनस डेल और इधर हो जाएगा प्लस डेल। इसका मतलब है कि हमारे HCl molecule पर क्या आ रहे हैं, चार्जेज क्रिएट हो रहे हैं, आयंस क्रिएट हो रहे हैं। ठीक है जी, इतनी बात समझ में आ रही है? यस। हम क्या बोलेंगे, ये क्या है, डाइपोल्स हैं, दो पोल्स क्रिएट हो रहे हैं, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव। तो बोला जाता है कि यहां पर एक टर्म डिफाइन होगा mu is equal to Q into L. ठीक है, mu is equal to Q into L. इनके चार्ज वगैरह की स्टडी करने के लिए एक मैथमेटिकल टर्म बनाया गया जो कि है dipole moment, and dipole moment of HCl is equal to क्या लिखा जाएगा, Q into L। जहां पे Q क्या है, डेल मतलब क्या होता है, छोटा चार्ज, पार्शियल चार्ज। ये जो पार्शियल चार्ज है, मान लो उसकी क्वांटिटी Q coulomb है, एंड H और Cl के बीच की जो बीच की जो दूरी है, क्या है वो, जो इनके बीच की दूरी है वो क्या बोली जाएगी, बॉन्ड लेंथ बोली जाएगी। इस केस में बॉन्ड लेंथ, अदरवाइज क्या कहते हैं कि, अ, डिस्टेंस बिटवीन टू, अ, जो भी बोलेंगे पार्टिकल्स, है ना। तो यहां पर या पार्टिकल बोला जाए या यहां पे इसको क्या, क्या बोला जाएगा, अ, टू एटम्स, तो ये हो जाएगा क्यू इंटू एल। समझ में आ गया? तो ये मैथमेटिकल क्वांटिटी है जिससे आप इसके चार्ज के बारे में बताते समझाते हैं। ठीक है जी, इतनी कहानी है। अगला देख लेते हैं। अब इनको डिनोट कैसे किया जाता है, इसको डिनोट किया जाता है, यूनिट क्या है इसकी, डिबाई। इसकी यूनिट होती है डी बाय। ठीक है, इसमें कोई सख्त समस्या नहीं है, कोई संदेह तो नहीं है। अब एक चीज होती है, एक यूनिट है, मेरे साथ पढ़िएगा, ESU, electrostatic unit of charge. बोलिए, कमेंट करिए, electrostatic unit of charge, electrostatic unit of charge, ESU। दोबारा सुनेंगे, ESU क्या है, इलेक्ट्रोस्टैटिक यूनिट ऑफ चार्ज। ये भी चार्ज की एक यूनिट है। क्या है, चार्ज की यूनिट। जैसे कूलम एक यूनिट होती है, उसी तरीके से ESU भी एक यूनिट है। अब देखना, चार्ज के लिए मैं ESU लिख दे रहा हूं और L के लिए मैं क्या लिखूंगा, सेंटीमीटर, डिस्टेंस के लिए सेंटीमीटर। ठीक है, तो सेंटीमीटर इंटू ESU या ESU into centimetre, ये भी यूनिट है किसका, डाइपोल मोमेंट का। किसका यूनिट है, डाइपोल मोमेंट का। चलिए आगे देख लेते हैं।
जो वन डिबाई होता है वो टेन की power minus eighteen ESU centimetre के बराबर होता है। दो अलग अलग यूनिट्स हैं, उनके बीच में आप इंटर कन्वर्जन कर सकते हैं इस तरीके से कि one debye is equal to ten की power minus eighteen ESU into centimetre. जो जय ज्वाला लिखेगा उसके दिमाग में बैक ऑफ द माइंड ये चीज जाएगी। एक सवाल पूछ रहा है भैया कि जय ज्वाला क्यों, उसके दिमाग में ये जाएगा कि हाँ मुझे भी आईआईटी दिल्ली के ज्वाला में जाकर के क्या करना है, आराम फरमाना है कुछ दिन। ठीक है जी, आगे देखते हैं। यहां पे ये बात समझ में आ गई, वन डिबाई दिमाग में क्लिक कर रहा है, टेन की power minus eighteen ESU into centimetre. अब अगली कहानी सुनो, ये वाली बात से थोड़ा सा आप परिचित होंगे। एक इलेक्ट्रॉन पे कितना चार्ज होता है, क्यू ई मतलब एक इलेक्ट्रॉन पे कितना चार्ज, सर बचपन से सीख रहा हूं, one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन कूलम होती है। बोलो होती है क्या? यस सर होती है। अगर मैं, अगर मैं एक इलेक्ट्रॉन के चार्ज को ESU के अंदर डिफाइन करूं तो देखो कितना होती है। एक इलेक्ट्रॉन का चार्ज आप याद करेंगे 4.8 point एट इंटू टेन की पावर माइनस टेन ESU। दोबारा सुनेंगे, दोबारा सुनेंगे, एक इलेक्ट्रॉन पे जो चार्ज है वो कितना है, 4.8 point एट इंटू टेन की पावर माइनस टेन ESU के बराबर होती है। तो क्या आप यहां से एक कूलम बराबर कितना ESU होता है ये निकाल ले जाएंगे? यस सर, मैं तो कहूंगा कि आप यही प्रेफर करें कि इसको इसी तरीके से याद करें कि एक इलेक्ट्रॉन पर कितना चार्ज है, 1.8, सॉरी 1.6 इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन कूलम, एंड इसी को लिखा जा सकता है 4.8 इंटू टेन की पावर माइनस टेन ESU। इतनी बात याद हुई क्या? बहुत जरूरी है, जानबूझ के याद करा रहा हूं, टाइम दे रहा हूं, ठीक है। ओके, जय ज्वाला भाई सारे लोग। ओके आगे देखते हैं भैया, अब पोलर मॉलिक्यूल के पहले बारे में बताऊंगा तब आगे लेके चलूंगा। जैसे देखो यार, हमारा जो ये मॉलिक्यूल है, इस मॉलिक्यूल के अंदर डाइपोल मोमेंट मौजूद है, है ना भाई। अगर क्यू की कुछ वैल्यू होगी, लेंथ तो कुछ ना कुछ होगा, तो डाइपोल मोमेंट की कुछ ना कुछ वैल्यू आएगी। मतलब इसके लिए लिखोगे dipole moment is not equal to zero. इस HCl के लिए डाइपोल मोमेंट जीरो नहीं होगा, तो जिस भी मॉलिक्यूल के लिए डाइपोल मोमेंट की वैल्यू जीरो नहीं है वो पोलर मॉलिक्यूल बोला जाएगा, वो मॉलिक्यूल पोलर मॉलिक्यूल बोला जाएगा। इसका मतलब HCl एक पोलर मॉलिक्यूल है। दोबारा सुने, HCl क्या है? एक पोलर मॉलिक्यूल है। इसमें कोई समस्या नहीं, नहीं है। अब उतरते हैं अपने असली अवतार में, है ना। अब भैया थोड़ा स्पीड पकड़ सकते हैं हम। ये रहा हमारा वाटर। वाटर में आप क्या देख रहे हो भैया, दो बॉन्ड्स किसी एंगल पे लगे हुए हैं। ऐसी चीज कभी आपने पढ़ी है? ऐसी वेक्टर वाली चीज कहानी कभी सुनी है कि एक एंगल पे हो तो उसका रिजल्टेंट वेक्टर कैसे निकाला जाता है? चलिए कमेंट करिए, तब तक बताइए। मैं यहां पे आपको डाइपोल मोमेंट का सिंबल बताता हूं, देखो कैसे लिखा जाता है। देखो पहले एक लाइन बनाओ जहां से इलेक्ट्रॉन खींच के जाएगा। देखो ये साइन है, ये साइन किसका? डाइपोल मोमेंट इन बॉन्ड, किसी बॉन्ड के अंदर कि इलेक्ट्रॉन किधर की तरफ शिफ्ट हो रहा है ये बनाना होता है। चलिए बताइए, अगर यहां पे दो बॉन्ड्स हैं तो आप कैसे बनाएंगे? इलेक्ट्रॉन कौन खींचेगा, ये खींचेगा या ये खींचेगा? आप कहेंगे ऑक्सीजन खींचेगा, तो इलेक्ट्रॉन इधर खींचा जा रहा है। इसका मतलब इस बॉन्ड के अंदर भी डाइपोल मोमेंट है। डाइपोल मोमेंट क्यों है? क्योंकि इलेक्ट्रॉन शिफ्ट होगा ऑक्सीजन की तरफ, तो उधर डेल नेगेटिव, छोटा सा नेगेटिव चार्ज, इधर डेल पॉजिटिव, छोटा सा पॉजिटिव चार्ज, और इस पर भी डेल पॉजिटिव होगा कि नहीं होगा?
देख लीजिए, तो दो वेक्टर्स हैं ये। आप कहोगे डाइपोल मोमेंट क्या है, एक वेक्टर क्वांटिटी है। वो क्या है मेरे भाई, एक वेक्टर क्वांटिटी है। ठीक है जी, इतनी कहानियां पड़ी हुई है। अगर इस पे थीटा एंगल हो तो क्या आप निकाल सकते हैं रिजल्टेंट? बताइए। आपको मैं यहां पे बना के दिखाता हूं। आपने ऐसा पढ़ा होगा ना, आपने पढ़ा होगा कि हमारे वेक्टर की जो टेल है उसको एक जगह मिला दें, है ना, इनकी खोपड़ी को इस तरीके से दूर रखें और इनके बीच में अगर ये थीटा कितना है, अगर मान लो ये एंगल जो है थीटा है और ये जो डाइपोल मोमेंट है ये म्यू वन है और ये डाइपोल मोमेंट म्यू टू है, तो रिजल्टेंट डाइपोल मोमेंट क्या होगा? कोई लिख के बता सकता है? रिजल्टेंट डाइपोल मोमेंट कोई बता सकता है? यस सर बता सकते हैं। क्या लिखेंगे? Under root of mu one square plus mu two square plus two, क्या लिखा जाएगा? Mu one into mu two, mu one into mu two, फिर लिखा जाएगा cos theta. Mu one into mu two into cos theta, बोलो लिखा जाएगा कि नहीं? बोलो भैया लिखा जाएगा कि नहीं? यस सर लिखा जाएगा। अब एक चीज और सुनना, जो कॉस थीटा होता है वो थीटा के इम्प्रोपोर्शनल है। क्या आप मेरी इस बात से सहमत हैं? अरे भैया सचिन सर से पढ़ते हो मेरे भाई, इतना बुद्धि तो तुम्हारे पास होगी। बोलो मेरे भाई, कॉस थीटा और थीटा इम्प्रोपोर्शनल है, कैसे पता सर आपको? बता दिया जाएगा भाई। क्या बोलेंगे हम? बोलेंगे कि भाई देखो, कॉस एक ऐसा फंक्शन है जो कि हायर थीटा पे अप्लाई होता है तो लोअर वैल्यू दे देता है। जैसे जब कॉस जीरो होता है तो हाई वैल्यू आती है 90, लेकिन जब कॉस 90 होता है, सॉरी सॉरी कॉस क्या रहता है, जीरो रहता है तो आती है वैल्यू 1, कॉस जीरो रहता है तो आती है वैल्यू 1, लेकिन कॉस 90 होती है वैल्यू जीरो आती है, मतलब ये इम्प्रोपोर्शनल रिलेशन रखता है। तो बोलेंगे कॉस थीटा और थीटा क्या होते हैं, इम्प्रोपोर्शनल होते हैं। अगर इम्प्रोपोर्शनल ये हैं, और एक बात और आप समझ रहे होंगे कि जो म्यू आर है रिजल्टेंट वो कॉस थीटा के क्या है, प्रोपोर्शनल, वो कॉस थीटा के प्रोपोर्शनल। इसका मतलब जो रिजल्टेंट है वो वन बाई थीटा के क्या होता है, बोलो भैया वन बाई थीटा के क्या होता है, इम्प्रोपोर्शनल। बोलो भाई मामला ठीक है, इतनी बात समझ में आ गई है, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं है, इतनी बात समझ में आई। अच्छा, इसका मतलब मैं ये कह रहा हूं जितना कम, जितना कम ये थीटा होगा रिजल्टेंट की वैल्यू उतनी ज्यादा होगी, ये वेक्टर में हम पढ़ते हैं। तो इतनी बात मैं समझ रहा हूं कि आपको आ गया होगा। अगर मैं आपसे पूछूं क्या, क्या ये वाला मॉलिक्यूल पोलर मॉलिक्यूल है, तो कहेंगे आप कि हां भैया है। क्या ये पोलर मॉलिक्यूल है? यस सर, क्योंकि यहां पे भी दो वेक्टर्स हैं, दो डाइपोल मोमेंट्स हैं, एक थीटा पर लगे हुए हैं, तो निश्चित रूप से कुछ ना कुछ वैल्यू तो आएगी ही आएगी। अरे म्यू आर की कुछ ना कुछ तो वैल्यू आएगी। अगर इसके लिए रिजल्टेंट डाइपोल मोमेंट की वैल्यू जीरो के बराबर नहीं है तो एच टू ओ एक पोलर मॉलिक्यूल बोला जाएगा, इसमें कोई शक नहीं है, इसमें कोई संदेह नहीं है। मामला क्लियर है क्या? यस। अगला देख लेते हैं। अगला है पोलर मॉलिक्यूल, उसी चीज के लिए है, उसका एग्जाम्पल दिया जाएगा आपको। एग्जाम्पल है, क्या लिखा हुआ भैया देख लीजिए, हेट्रोन्यूक्लियर, हेट्रोन्यूक्लियर डायटोमिक। हेट्रोन्यूक्लियर डायटोमिक मतलब दो एटम है लेकिन दोनों एटम अलग-अलग हैं, जैसे HCl, जैसे एच एफ, जैसे एच बी आर, ऐसे लोग, दो अलग-अलग लोग हैं, तब यहां पे हमेशा क्या बोला जाएगा कि हाँ भैया ये पोलर ही होंगे, है ना, क्योंकि इनके अंदर भी डाइपोल मोमेंट है, इनके अंदर भी डाइपोल मोमेंट है, तो रिजल्टेंट डाइपोल मोमेंट कभी जीरो की वैल्यू नहीं गेन कर पा रहा है, तो वो पोलर है। नॉन पोलर का मतलब क्या है कि वहां पर रिजल्टेंट जो होगा, ध्यान सुनना, जो रिजल्टेंट होगा उसकी वैल्यू निश्चित रूप से जीरो के बराबर आएगी। इसका प्राइम जो एग्जाम्पल है वो है होमोन्यूक्लियर डायटोमिक एग्जाम्पल के तौर पे hydrogen hydrogen, chlorine and chlorine. अरे H2 molecule में दोनों एटम सेम है, कोई किसी का इलेक्ट्रॉन खींचेगा नहीं क्योंकि दोनों के इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सेम है। इसका मतलब यहां पर पोलैरिटी नहीं, जब पोलैरिटी नहीं है तो डाइपोल मोमेंट क्रिएट होने की कोई बात आ ही नहीं सकती। इसका मतलब भैया यहां पे क्या होगा, ये नॉन पोलर। किसी को कोई संदेह तो नहीं है, समझ में आ रहा है क्या? यस। अगला देखते हैं क्या लिखा हुआ कि होमोन्यूक्लियर डायटोमिक के अंदर जीरो परसेंट आयनिक करेक्टर। अब इसको समझने की कोशिश करना। देखो भैया, जब इनके ऊपर आयंस ही नहीं आई तो इसका मतलब वहां पे आयनिक करेक्टर क्रिएट ही नहीं होगा, आएगा ही नहीं तो जीरो परसेंट। लेकिन HCl में देखो क्या है, छोटा सा पॉजिटिव छोटा सा नेगेटिव, इसका मतलब था तो HCl एक कोवेलेंट मॉलिक्यूल, लेकिन उसके ऊपर चार्जेज होने की वजह से हम ये कहते हैं कि उसके अंदर थोड़ा सा आयनिक करेक्टर डेवलप हो गया। क्या डेवलप हुआ? आयनिक करेक्टर डेवलप हो गया है। तो आप बोलते हैं कि पोलर मॉलिक्यूल्स के अंदर आपको अगर ऐसे बॉन्ड्स हैं तो आप कहते हो कि भैया यार वहां पे क्या होगा, वहां पे आयनिक करेक्टर होगा उनके बॉन्ड्स में। क्लियर है मामला? Yes sir. अगले पर आ जाते हैं। अगला है SO2 and SO3। इसको एक बार समझ लीजिए ध्यान से, इत्मीनान से, आगे दो चार स्लाइड निपट जाएगी इसी से। ये हमारा SO2 है और अगला हमने बनाना भैया SO3 कहां गया हमारा, ये रहा SO3। ध्यान से देख लें कृपया, ध्यान से देख लें। यहां पे कौन कौन है, सल्फर है और ऑक्सीजन है। यहां पर कौन कौन से हैं, सल्फर और ऑक्सीजन है। यहां पर देखो भैया ऑक्सीजन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ खींचेगा, यहां पर ये ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ खींचेगा, ये ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ खींचेगा। इसका मतलब यार यहां पे तीन बार आपको डाइपोल मोमेंट दिखेंगे। ये है मान लो म्यू, ये भी म्यू, ये भी म्यू। अरे सर आपने हर जगह म्यू क्यों लिखा? अरे मेरे भाई अगर दोनों एटम सेम है तो बॉन्ड लेंथ भी सेम है और जो चार्ज क्रिएट होगा वो भी सेम है, तो क्यू की वैल्यू भी यहां पे सेम आएगी इस बॉन्ड के लिए। तो इस बॉन्ड में भी डाइपोल मोमेंट है, इस बॉन्ड में भी डाइपोल मोमेंट है, इस बॉन्ड में भी डाइपोल मोमेंट है, लेकिन क्या इस पूरे मॉलिक्यूल में डाइपोल मोमेंट है क्या, ये पता करके बताओ। तो इसको कैसे निकालेंगे, इन दोनों को आप लिखोगे थीटा 120, तो इन दोनों का रिजल्टेंट जो निकलेगा वो भी म्यू के बराबर ही होगा। यहां से जो थीटा निकलेगा वो भी म्यू के बराबर होगा, तो ऊपर वाला म्यू नीचे वाले म्यू को कैंसल आउट कर देगा, तो रिजल्टेंट जो होगा, resultant R is equal to क्या आ जाएगा, जीरो। पूरे मॉलिक्यूल का जो रिजल्टेंट है वो जीरो है। इन दोनों का जो रिजल्टेंट आया वो ऊपर वाले के बराबर था, तो भैया एक वेक्टर ऊपर है एक नीचे है, क्वांटिटी वाइज सेम है, तो कैंसल आउट होने के पूरे चांस है। कोई दिक्कत बोलो भाई, कोई दिक्कत किसी को नहीं है। अब इसी को समझने का एक दूसरा तरीका, एक दूसरा नजरिया है, वो क्या है सुनिएगा ध्यान से सारे लोग। क्या बोलते हैं कि ये SO3 जो है ना, ये सिमेट्रिकल मॉलिक्यूल है।
क्या है ये? ये सिमेट्रिकल मॉलिक्यूल है। और जब कभी भी आपको सिमेट्रिकल मॉलिक्यूल दिख जाए तो वहां के केस में रिजल्टेंट डाइपोल मोमेंट की वैल्यू हमेशा जीरो आती है। ये एक लाइन है, उसको समझाता हूं कैसे समझते हैं, रिज-, कैसे समझते हैं सिमेट्रिकल। समझना, यहां पे एक बॉन्ड है, उस बॉन्ड से जब 120 डिग्री आप यहां पे आते हो तो अगला बॉन्ड मिलता है, इस बॉन्ड से यहां पे आते हो तो अगला बॉन्ड मिलता है, और सारे बॉन्ड हमें सेम मिलते हैं। सेम बॉन्ड एंगल पर सेम बॉन्ड्स अगर मिल रहे हैं तो उसको बोला जाएगा कि वो सिमेट्रिकल मॉलिक्यूल है। लेकिन क्या ये सिमेट्रिकल है? नहीं सर। कैसे पता? देखना ध्यान से, यहां इन दोनों के बीच में, इन दोनों के बीच में कितना एंगल है? 120 से कम। लेकिन जब आप यहां से यहां आएंगे तो 120 से ज्यादा है, यहां से यहां तो बहुत ज्यादा है, 120 तो नहीं है ना, इसका मतलब ये सिमेट्रिकल नहीं है। ये क्या है? ये अनसिमेट्रिकल मॉलिक्यूल है। ये क्या है? अनसिमेट्रिकल है। ये एक अनसिमेट्रिकल मॉलिक्यूल है और अनसिमेट्रिकल मॉलिक्यूल में हमेशा कुछ ना कुछ डाइपोल मोमेंट वैल्यू आएगी, जीरो के बराबर नहीं होगी। दोबारा बता देता हूं, मान लीजिए आपने यहां से चलना शुरू किया तो यहां, यहां से जब आप इधर आएंगे तो इतना, इतना कम एंगल चलना पड़ेगा, लेकिन यहां से यहां आने में ज्यादा एंगल चलना पड़ेगा। तो सेम एंगल चलने पर ये दोनों एक दूसरे से नहीं मिल पा रहे हैं। देखो इधर से इधर चला, मान लो 120 ही, यहां से यहां चले 120 चले, मिल गया, लेकिन क्या हम 120 चलेंगे तो ये मिलेगा नहीं, ये यहीं तक आएगा। इसका मतलब ये अनसिमेट्रिकल है। या सिंपल सी बात, इसके अंदर भी क्या है? डाइपोल मोमेंट, इस बॉन्ड के अंदर भी डाइपोल मोमेंट, और दो अगर वेक्टर इस तरीके से किसी थीटा पर होंगे तो उसका रिजल्टेंट वेक्टर भी आएगा, इसका मतलब यहां पे कुछ ना कुछ वैल्यू आएगी। यही कहना चाह रहा था मैं, ठीक है जी। नीचे वाली लाइन इसी लाइन से रिलेटेड जो मैंने अभी समझाया है। अब मैं थोड़ा सा पीछे चलता हूं। कहानी समझ में आ गया? कहानी समझ में आ गया क्या? अगला देखेंगे, linear molecule A B two B E C L two type, या हो सकता है देख लीजिए H G C L two. तो होगा क्या, ध्यान से सुनना भाई, यहां पे सारे लोग ध्यान से सुन लें क्या लिखा है। जैसे B E C L two, यहां पे बी ई लिख दो, यहां पे क्लोरीन लिख दो, यहां पे क्लोरीन लिख दो। होगा क्या, इलेक्ट्रॉन शिफ्ट हो रहा है कहां पे, क्लोरीन की तरफ, इलेक्ट्रॉन शिफ्ट हो रहा है क्लोरीन की तरफ। इसका मतलब डाइपोल मोमेंट इधर भी म्यू है और इधर भी डाइपोल मोमेंट म्यू है, तो दोनों क्या है, एक दूसरे से 180 डिग्री पर हैं। तो थीटा के 180 को रखने से हमें देख लेना, उस फॉर्मूले में ले जाके रखना, आपको मिलेगा रिजल्टेंट की वैल्यू जीरो, रिजल्टेंट की वैल्यू जीरो। क्या ये सिमेट्रिकल है? यस यस, ये सिमेट्रिकल है। कैसे? ये देखो BeCl का जो बॉन्ड है इससे 180 डिग्री आने पर वही वाला बॉन्ड मिलेगा, और इधर से यहां आने पर थीटा इक्वल टू 180 पर वही बॉन्ड मिलेगा। अगर सेम एंगल चलने पर, देखो BeCl bond था, ये देखो सी BeCl bond था, यहां से 180 डिग्री चलने पर एक बॉन्ड मिल रहा है और वही बॉन्ड सेम एंगल चलने पर भी मिल रहा है, इसका मतलब ये सिमेट्रिकल है। अगर सिमेट्रिकल है तो गारंटी है कि रिजल्टेंट डाइपोल मोमेंट जीरो होगा। इसी तरीके से ट्राइगोनल प्लेनर में देख लीजिए, ट्राइगोनल प्लेनर में B C L three, B S three, S O three, इन सब में क्या होगा, सबकी शक्ल ऐसी ही होगी। तो आप कहोगे इसका डाइपोल मोमेंट ऊपर होगा, इसका इधर होगा, इसका इधर होगा, तो इन दोनों का जो रिजल्टेंट आएगा वो इसके बराबर होगा, तो कैंसिल आउट हो जाएगा। या आप इसको किस तरीके से निकाल लीजिए कि भैया ये सबके सब सिमेट्रिकल हैं, सबके सब सिमेट्रिकल हैं। कैसे? आप इस वाले बॉन्ड को पकड़िए, 120 चलेंगे तो ये वाला बॉन्ड, यहां से चलेंगे तो ये वाला बॉन्ड, 120 चलेंगे तो ये वाला बॉन्ड, सेम डिग्री पर चलने से सेम बॉन्ड्स अगर मिल रहे हैं तो वो मॉलिक्यूल सिमेट्रिकल बोला जाता है। क्या बोला जाता है? क्या बोला जाता है भाई? सिमेट्रिकल बोला जाता है। क्या बोला जाता है मेरे भाई? सिमेट्रिकल। तो ये सिमेट्रिकल था। अगला टेट्राहेड्रल में भी सेम कहानी। इसका मतलब है कि यार अगर जो हमने पढ़ा था ना विदाउट लोन पेयर वाली कहानी, उसमें एक सेंट्रल एटम के किनारे सेम टाइप के लोग लग जाएं तो वहां पे सिमेट्रिकल होगा ही। यहां पे देखो कार्बन के किनारे चारों सेम है, नाइट्रोजन के किनारे चारों सेम है, और वो टेट्राहेड्रल फैशन में, तो यहां पर भी डाइपोल मोमेंट जीरो आएगा। कितना आएगा? डाइपोल मोमेंट की वैल्यू जीरो आएगी रिजल्टेंट। बाई पिरामिडल की बात करें तो PCl3, PCl5 में भी आएगी। कैसे बोलोगे? देखो ये जो ऊपर की तरफ है, मान लो ये देखो क्या है, मान लो ये फ्लोरीन है, फॉस्फोरस एंड फ्लोरीन, तो ऊपर की तरफ होगा फॉस्फोरस, ये आपस में कैंसिल आउट हो जाएंगे। ट्रायंगल वाले तो पहले से कैंसिल आउट होते आते हैं, इसका मतलब यहां पे भी रिजल्टेंट डाइपोल मोमेंट की वैल्यू जीरो आएगी। समझ में आ गया? इसी को सिमेट्रिकल भी बोल सकते हैं, है ना भाई। सिमेट्रिकल है क्योंकि एक सेंट्रल एटम उसी किनारे किनारे साइड एटम तो सेम लगे हुए हैं, इसलिए कैंसिल आउट हो जाएगा, कोई सरदर्द कोई परेशानी नहीं है। ठीक है जी, ओके। अगला देख लीजिए, ऑक्टाहेड्रल में क्या है, S F, S F six, यहां पर देखें एस एफ सिक्स में देखें सल्फर और यहां पे फ्लोरीन, तो होगा क्या, यहां पे जो डाइपोल मोमेंट, यहां पे सल्फर है, यहां पे फ्लोरीन, तो डाइपोल मोमेंट ऊपर की तरफ फ्लोरीन की तरफ होगा, तो ये आपस में कैंसिल आउट। यहां वाले पे देखोगे तो इधर खींचेगा, इधर खींचेगा, ये भी कैंसिल आउट, यहां भी कैंसिल आउट, तो overall resultant dipole moment is equal to zero. Resultant dipole moment is equal to zero. Same कहानी पेंटागोनल बाइपिरामिडल में भी आएगी, जैसे आप I F seven में ले लीजिए। तो जब भी कभी हमने जो पुराना पढ़ा है जहां पे लोन पेयर्स नहीं थे, सिंपली ऐसी चीजें लिखी हुई हो जहां पे सेंट्रल एटम के किनारे साइड एटम सारे सेम लगे हुए हों और ऊपर कोई लोन पेयर ना हो, तो वहां पर सिमेट्री पाई जाती है। और देख लीजिए इन सब पर रिजल्टेंट डाइपोल मोमेंट की वैल्यू जीरो आती ही आती है। अब अगली उसी लाइन को देख लीजिए, ये बहुत ज्यादा पूछा जाता है, आ जाइए देख लेते हैं। N S three versus N F three, ये है हमारा एन एस थ्री, ठीक है जी। एन एस थ्री में क्या होगा देखना भैया ध्यान से सब लोग, नाइट्रोजन इस हाइड्रोजन से इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ ले जाएगा, मतलब यहां वेक्टर का डायरेक्शन ये, यहां पे वेक्टर का डायरेक्शन ये, तो सारे वेक्टर्स एक पॉइंट पे जाकर के इकट्ठा हो रहे हैं, पहली चीज। दूसरा, यहां पे नाइट्रोजन में क्या है भैया, लोन पेयर, और लोन पेयर का अपना खुद एक डाइपोल मोमेंट होता है, उसको दिखाने का तरीका आपको सीखना है, वो क्या है भाई, कि देखना नाइट्रोजन क्या है, आपका एटम जिसके ऊपर लोन पेयर है। लोन पेयर को आप कैसे दिखाते हो कि सेंट्रल एटम से दूर, सेंट्रल एटम से दूर की तरफ दिखाते हो, है ना। और ये किसी से कैंसिल नहीं होगा, अगर ये कैंसिल होगा लोन पेयर वाला तो सिर्फ लोन पेयर वाले से, है ना, क्योंकि लोन पेयर और बॉन्ड पेयर का कभी भी डाइपोल मोमेंट सेम नहीं आएगा। अब एक चीज सोचो, ये तीनों के डाइपोल मोमेंट यहां पे आ रहे हैं और इसके साथ ऐड हो रहे हैं, तो रिजल्टेंट डाइपोल मोमेंट थोड़ा सा बड़ा आएगा। क्लियर है। लेकिन NF3 के केस में क्या है, नाइट्रोजन और फ्लोरीन में फ्लोरीन इज मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव, तो इलेक्ट्रॉन इधर शिफ्ट होंगे अगर, तो इधर डाइपोल मोमेंट होगा, इधर डाइपोल मोमेंट होगा। लेकिन इस लोन पेयर वाले का किधर होगा भाई, अरे हमने बताया था ना, ऊपर की तरफ होगा। तो यहां पे क्या है, यहां पे तो नीचे की तरफ जा रहा है, इसका डाइपोल मोमेंट थोड़ा ऊपर, तो रिजल्टेंट क्या आएगा, नीचे की तरफ तो आएगा लेकिन थोड़ा छोटा आएगा। तो ये वाला रिजल्टेंट छोटा है, रिजल्टेंट बड़ा, अपने आप पता चल गया कि NH3 के केस में, NH3 के केस में डाइपोल मोमेंट ज्यादा होगा। NH3 के केस में डाइपोल मोमेंट क्या होगा, ज्यादा होगा। कोई शक और कोई संदेह नहीं होना चाहिए इनमें। आ जाइए अगला देख लेते हैं। ये देखिए भैया, ऐसे सवाल पूछे जा रहे हैं, इनका जवाब कैसे निकालते हैं इन तीनों में बताइए, आप खुद से ऑर्डर बताइए। चलिए चलिए भैया आप ऑर्डर बताइए, सब लोग ये ऑर्डर बताएंगे, तुरंत बताइए। इसको लगाने का तरीका क्या है, देखो हमारे पास है बेंजीन, तब तक आप बताइए, मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा, ठीक है जी। यहां पे ध्यान से सुनना, एक बॉन्ड से देखो रिलेटेड कितना थीटा आता है, एक बॉन्ड से रिलेटेड क्या करना है, इनको यहां पे मिला दीजिए, इसको यहां पे मिला दीजिए, इसको यहां पे मिला दीजिए। देखिए इस ऐसे मिलाया तो यहां पर एक सेंटर पॉइंट बना और आपको दिख रहा है इसके 6 पार्ट्स हैं, तो 360 डिवाइड बाई 6, यहां पे क्या है 360 डिवाइड बाई 6 इक्वल टू थीटा। तो यहां पे जो थीटा आया एक बॉन्ड के, एक बॉन्ड के सामने जो थीटा है इस तरीके से, उसको हम क्या बोलेंगे कि ये 60 डिग्री होगी। इतनी बात समझ में आ गई? इतने में तो कोई सर दर्द नहीं है ना किसी को, नहीं होना चाहिए। समझ में आ गया सर? ठीक है, आप आइए यहां लगाते हैं। देखना ये कार्बन और ये क्या क्लोरीन, ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव कौन है, क्लोरीन। ये कार्बन ये क्लोरीन, ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव कौन है, क्लोरीन। हुआ क्या, दो वेक्टर्स हैं जो कि यहां सेंटर पॉइंट पे मिलेंगे, है ना। तो एक बॉन्ड के लिए थीटा मैंने कितना बताया 60। तो हो क्या रहा है कि एक ऐसा है और एक ऐसा है, ठीक है जी। ये थीटा कितना है 60 डिग्री, यही है भाई, कुछ नहीं है, कितना आसान है। ये म्यू है और ये भी म्यू है भाई। यहां पे जो डाइपोल मोमेंट की क्वांटिटी होगी वही यहां पे भी होगी, तो यहां रख दिया और इस तरीके से थीटा है। तो यहां पे एक रिजल्टेंट देखेंगे, चलो यहां देखते हैं। यहां के लिए बोलोगे तो यहां पे भी ऊपर है, यहां के लिए नीचे की तरफ है। तो आप बोलोगे देखो भैया एक यहां जा रहा है, एक यहां जा रहा है, जहां पे ये थीटा 120 डिग्री, जहां पे ये थीटा 120 डिग्री है, यहां पे क्या बोलेंगे, ये ऊपर है ये नीचे, सर ये तो कैंसिल आउट हो जाएगा, लग तो रहा है, हाँ। तो यहां पे क्या बोलोगे आप कि ये वेक्टर्स आपस में कैंसिल हो जाएंगे। इतनी बात समझ में आई क्या?
यहां पे ये थीटा कितना है, 180 डिग्री। और आपको क्या पढ़ाया गया था, आपको पढ़ाया गया कि अगर थीटा बढ़ेगा, अगर थीटा बढ़ेगा तो कॉस थीटा की वैल्यू घटेगी, अगर कॉस थीटा की वैल्यू घटेगी तो रिजल्टेंट की भी वैल्यू घट जाएगी। तो थीटा यहां पे ज्यादा है तो कॉस थीटा कम है तो रिजल्टेंट कम है, इसका मतलब ये ऑर्डर आएगा, इसका मतलब ये ऑर्डर आएगा, देख लीजिए, इसका मतलब ये ऑर्डर आएगा। वेरी वेरी गुड, कुशाग्र साहब ने बहुत सही जवाब दिया है। अगला देख लेते हैं, बाकियों के नाम मैं पढ़ नहीं पा रहा हूं, इसका मतलब ये नहीं कि वो उन्होंने गलत बताया है, ठीक है जी। आगे देख लेते हैं, ये अगला जो पढ़ाने जा रहा हूं इसको भैया इत्मीनान से ध्यान से कृपया देखेंगे। देखो भाई यहां पे मैंने क्या बताया, एक ऊपर खींच रहा है एक नीचे खींच रहा है, इसलिए डाइपोल मोमेंट यहां पे कितना आएगा, resultant dipole moment in this case is zero, इस वाले केस में जीरो आएगा और सबसे कम यही आएगा, जीरो ही आ सकता है, ठीक है। तो यहां पे कितना आएगा, जीरो। अब मैं ना कुछ चीजें आपके ख्याल में लाना चाहता हूं, वो ये है, क्या है, यहां पे एक बेंजीन है, अगर यहां पे क्लोरीन लगा है, क्लोरीन लगा है, क्या लगा है भाई, ध्यान से सुन लो, अगर यहां पे एक क्लोरीन लगा है, यहां पे भी एक क्लोरीन लगा है, तो यहां पे रिजल्टेंट डाइपोल मोमेंट की वैल्यू कितनी आती है, जीरो। वो देख लो, यही वाली चीज यहां पे छाप दी मैंने, अच्छा क्यों छापी बताऊंगा। ओ एच लिखा हुआ है, ओ और एच, यहां पे क्या लिखा हुआ है, ओ और एच। तो होगा क्या भैया देखना, क्या यहां पे जीरो आएगी, क्या यहां रिजल्टेंट डाइपोल मोमेंट की हाइड्रोजन में ये खींचेगा, यहां पे भी कौन खींचेगा, ये खींचेगा। अब ये देखो, ये वाला जो डाइपोल मोमेंट है वो इस डाइपोल मोमेंट से कभी कैंसल आउट नहीं होता, इसको बोलते हैं ड्यू टू रोटामर्स। क्या बोलते हैं, रोटामर्स। मैं समझाता हूं ये है क्या, रोटामर्स की कहानी शायद आपने सुनी हो, क्या होता है सुनिएगा। ये वाला जो ऑक्सीजन है इसके ऊपर लोन पेयर भी है, ये जो हाइड्रोजन है ना, ये हाइड्रोजन कभी यहां रहता है, कभी यहां रहता है, कभी यहां रहता है, हाइड्रोजन ऐसे से घूमता रहता है, ऐसे से हाइड्रोजन घूमता रहता है मेरे भाई, वो एक जगह पर फिक्स नहीं है। जब फिक्स नहीं है तो इनके डाइपोल मोमेंट कभी कैंसल आउट होंगे, कभी नहीं होंगे, कभी होंगे, कभी नहीं होंगे, तो एज अ रिजल्टेंट नहीं होंगे। इनका क्या बोला जाएगा कि यहां पे जीरो नहीं आता है। सुपर डुपर क्लियर होना चाहिए मेरे भाई, कोई लैग नहीं है यार, सही दिख रहा है मुझे, ठीक है जी, ओके। यही चीज आपको यहां पे भी लगानी है। अगर यहां पे ट्रायंगल ऐसा बन जाए, एंगुलर टाइप एस एच, अगर यहां पे इस तरीके से देखो एंगुलर टाइप बन जाए, इसको एस और एच को सीधा नहीं कर सकते, क्यों? क्योंकि यहां पे क्या होगा, लोन पेयर। क्यों, क्यों नहीं होगा? क्योंकि यहां पे लोन पेयर होगा। तो कभी भी एस के बाद एच को सीधा मत बना देना इस तरीके से एंगुलर। और जब भी एंगुलर बनेगा तो ये हाइड्रोजन कभी यहां रहेगा, कभी यहां, कभी पीछे, इस तरीके से घूमता रहता है। इसको बोलते हैं रोटामर्स। रोटामर्स मतलब रोटेशन करने के बाद बनने वाले आइसोमर्स, ठीक है। तो यहां पर सल्फर है और इसमें कौन है ज्यादा, ये, तो इलेक्ट्रॉन ये खींच लेंगे, इनमें क्या होगा, ये खींच लेंगे, तो ये कभी कैंसिल आउट आपस में नहीं होंगे, नहीं होंगे भैया, इनका अलग ही बन गया अपना डाइपोल मोमेंट, तो क्या करोगे, वो कैंसिल ही नहीं हो पाएंगे। अगला देखो क्या है, सी एन। आप सोचोगे भैया इसका मतलब अगर एक से ज्यादा लोग होंगे तो इसका मतलब वहां जीरो नहीं लिखेंगे, नहीं भाई, यहां पे देखो, यहां पे भी जीरो आ जाएगा। सी एन में देखना कैसे, C triple bond N, C triple bond N मतलब सीधी लाइन हो गई, सी ट्रिपल बॉन्ड, यहां पे थोड़ा नहीं लिख मिलेगा, मैं दोबारा लिख देता हूं थोड़ा ऊपर करके ना, C triple bond N, C triple bond N लगा दिया यहां, तो देखो भैया यहां पे आप टेढ़े नहीं लगा सकते, क्यों? क्योंकि कार्बन पर एसपी हाइब्रिडाइजेशन है और एसपी हाइब्रिडाइजेशन होने से ये, ये हमेशा 180 डिग्री रहेगा, ये भी ऐसे 180 डिग्री रहेगा। अब सोच के बताओ यहां जीरो होगा कि नहीं, यहां जीरो होगा कि नहीं? कार्बन नाइट्रोजन में इलेक्ट्रॉन कौन खींचेगा? नाइट्रोजन। कार्बन नाइट्रोजन में इलेक्ट्रॉन खींचेगा कौन? नाइट्रोजन। ये देखो, ये देखो 180 डिग्री पर कैंसल आउट, कैंसल आउट होंगे, तो इस वाले के लिए रिजल्टेंट डाइपोल मोमेंट की वैल्यू जीरो आती है। लेकिन इन दोनों के लिए जहां पर एंगुलर है, जहां पर ये एंगल बन रहा है, जहां पे ये एंगल बन रहा है, वहां पे कभी जीरो नहीं आती है, कभी भी जीरो नहीं आती है। ये बात समझ आ गई क्या? अगली चीज एक और है, सी डबल ओ एच की कहानी। सी डबल ओ एच की कहानी में भी ओ और एच आता है, तो यहां पर भी कैंसल आउट नहीं होगा। सेम कहानी यहां पर भी है, ओ एच वाला यहां भी है, ओ एच यहां पे भी है, तो वहां पे कैंसिल आउट नहीं होगा। या तो याद कर लो तुम, है ना, कि कहीं ओ एच ओ एच आ जाएगा तो कैंसिल नहीं करेंगे, that's it, ठीक है। क्योंकि यहां पर क्या होगा, एंगुलर होगा। अगर, अरे आपको इतनी बार तो समझा दिया, कहीं एंगुलर बनेगा तो उसका एक रिजल्टेंट डाइपोल मोमेंट तो आ ही जाएगा ना मेरे भाई। ओके, आ चुके हैं हम, एमओटी जल्दी आ जा रहे हैं भाई, डोंट वरी, आ चुके हैं हम। If molecule have zero dipole moment, अगर मॉलिक्यूल में जीरो डाइपोल मोमेंट है तो वहां पे क्या कंडीशन हो सकती है कि जो आपका, पढ़िए पढ़िए इसको पहले एक बार पढ़िए सब लोग, टाइम दे रहा हूं, पढ़िए क्या लिखा है। इफ मॉलिक्यूल है जीरो डाइपोल मोमेंट तो क्या पॉसिबिलिटीज हैं? तो आपका जो मॉलिक्यूल है या तो वो लीनियर होगा या तो वहां पे सिमेट्री दिखाई देगी, या तो वहां पे सिमेट्रिकल ज्योमेट्री होगी, जितना आपको पीछे पढ़ाया था मैंने, ठीक है। जैसे एग्जांपल के तौर पे लीनियर में लोगे तो CO2, CS2, BCl2, इन सब के लिए डाइपोल मोमेंट जीरो आएगा। सिमेट्रिकल लोगे BF3, CH4, PCl5, SF6, IF7, और अगला ले लेते हैं xenon F4। Xenon F4 को देखो कैसा होता है, जेनॉन F4 ऐसा होता है ना, बोलो मेरे भाई ऐसा होता है क्या? यस सर, ऐसा ही होता है। अब देखो जो डाइपोल मोमेंट इसके अंदर है, इस लोन पेयर के अंदर, नीचे भी उतना ही होगा, तो इनके डाइपोल मोमेंट आपस में कैंसिल। यहां पे जो होगा डाइपोल मोमेंट वो इससे कैंसिल, यहां पर जो डाइपोल मोमेंट होगा वो इससे कैंसिल। तो ओवरऑल क्या है, ये एक नॉन पोलर मॉलिक्यूल है। ये क्या है, एक नॉन पोलर मॉलिक्यूल की कहानी यहां पर लिखी गई है, डाइपोल मोमेंट जीरो होने का मतलब। अब अगला देखें, जहां पे डाइपोल मोमेंट जीरो नहीं होगा, डाइपोल मोमेंट कहां जीरो नहीं होगा, दो कंडीशन है। पहली बात तो ये कि वो एंगुलर हो सकता है, एंगुलर का मतलब ऐसे एंगल पर, किसी एंगल पर हो सकता है, एंगुलर का मतलब यह है, ठीक है, या अनसिमेट्रिकल ज्योमेट्री होगी, या वहां पे अनसिमेट्रिकल ज्योमेट्री होगी। एग्जांपल के तौर पे S N C L two, S N कहां पे आता है, कार्बन की फैमिली में, ठीक है, दो बॉन्ड बनाया तो वहां पे एक लोन पेयर बच जाएगा, ठीक है जी, सही बात बता रहे हैं ना, यस सर। ओके, यहां लेड भी क्या कार्बन की फैमिली का है। सल्फर, सल्फर पे एक लोन पेयर, तो एंगुलर यहां बनने का पूरा चांस है, जहां एंगुलर है वहां डाइपोल मोमेंट की वैल्यू जीरो नहीं आती। इसी तरीके से अनसिमेट्रिकल की भी हमने कहानी लिख दी है, आप एक बार इन सबको मैच कराइएगा, ये चीज आपको मिल जाएगी, ठीक है जी। आगे देखते हैं H F S C L H B R H I में आपको पता है कि जो म्यू होता है, ध्यान से देख ले, म्यू इज इक्वल टू क्या होता है, क्यू इंटू एल। हमेशा आपको ज्यादातर ख्याल रखना पड़ता है चार्ज का, अगर चार्ज कहीं पर ज्यादा है तो डाइपोल मोमेंट हमें ज्यादा मिलता है, तो पहले हम यही वाला फैक्टर लगाते, बाद में कहां नहीं लगाते वो मैं समझा दूंगा, ठीक है। चलिए बताइए ज्यादा चार्ज कहां पे होगा? अरे सर फ्लोरीन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, अगर ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव तो इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ खींच के रखेगा, तो इस पर बहुत ज्यादा नेगेटिव चार्ज आएगा with respect to this one, इस वजह से यहां पे ये चीज आएगी। ये क्या है, डाइपोल मोमेंट म्यू का ऑर्डर है, क्लियर है। यहां पे लेंथ नहीं लगाएंगे, यहां पर कौन सा ऑर्डर होगा, सिर्फ चार्ज के आधार पे। अगला C S three F, C S three C L, C S three B R and C S three I. यहां पर देखो भैया, यहां कार्बन और फ्लोरीन का बॉन्ड है, यहां पर कार्बन और क्लोरीन का बॉन्ड है, यहां पर कार्बन और ब्रोमीन का बॉन्ड है, और यहां के केस में कार्बन और आयोडीन का बॉन्ड है। मैंने क्या बताया, पहले कुछ हद तक चार्ज वाला चीज चलता है। तो पहले देखें भैया ध्यान से, अगर मैं यहां से यहां से आगे की बात करूं तो बताइए fluorine, bromine and iodine, fluorine bromine iodine में ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव कौन है? सर ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव क्लोरीन है। अगर क्लोरीन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो वो ज्यादा चार्ज पैदा करेगा इनके ऊपर, अगर ज्यादा चार्ज पैदा होगा इसका मतलब है कि ये ऑर्डर आएगा। तो ये जो चीज है, ये जो ऑर्डर है, ये हमने चार्ज को ध्यान में रख करके बनाया है। लेकिन पहली बार एक ऐसी चीज मिलेगी जहां पर हम लेंथ का फैक्टर लगाएंगे। यहां पर देखिए कार्बन और क्लोरीन में लेंथ ज्यादा होगा, एल वन है मान लो, ये एल टू है, तो बताइए बॉन्ड लेंथ किसकी ज्यादा होगी, एल वन ज्यादा होगा with respect to L two. ये बड़ा होगा तो हम कहेंगे ये ज्यादा है, ठीक है। ये ऐसा केस है, ये याद रखना पड़ेगा, ये आपको चीज याद रखनी पड़ेगी। लास्ट के तीन में आपने क्यू का फैक्टर लगाया, पहले के दोनों में आपने लेंथ का फैक्टर लगाया। क्यों लगाया कि कहानी नहीं है, एक्सपेरिमेंटली ये मिलता है, दिमाग में ये सेट करना पड़ेगा, ये चीज हमें याद ही करनी पड़ेगी। आगे बढ़ते हैं, ज्यादा वक्त ना गंवाते हुए। आप ये शायद खुद लगा ले जाएंगे कि सर देखिए कार्बन के किनारे चारों साइड एटम सेम लगे हैं, इसका मतलब यहां पर रिजल्टेंट क्या होगा, कैंसल आउट हो रहा होगा। अगर रिजल्टेंट कैंसल आउट हो रहा होगा तो इसका मतलब जीरो आएगा। इसका मतलब यहां के केस में रिजल्टेंट डाइपोल मोमेंट की वैल्यू जीरो आएगी। अगर जीरो आएगी तो सबसे कम यही होगी, तो देख लो भैया ये ऑर्डर आएगा। बाकी का रीजन आप खुद भी लगाइए, बुद्धि लगाइए। एक कार्बन ब्रोमीन का बॉन्ड है, एक डाइपोल मोमेंट तो होगा, म्यू होगा, लेकिन यहाँ पे दो म्यू हो गए किसी थीटा पर, थोड़ा कम हो जाएगा, यहाँ पे और कम हो जाएगा, वहां पर तो एकदम ही कैंसल आउट हो जाएगा, ठीक है जी। तो ये ऑर्डर आ जाएगा। यहाँ पे छोड़ते हैं, अगला देखते हैं। ये क्वेश्चन आपके लिए है सारा।
कर ले जाइएगा भैया। अगला है percentage ionic character in covalent bond. कभी कभी इन पे बेस्ड सवाल आए हुए हैं, उनको करने का तरीका क्या है, बस आप ना थोड़ी देर इत्मीनान से साथ लगे रहिए, काम निपटा दूंगा मैं। क्या लिखा है, ionic character in covalent bond. अरे हमने बात तो कर ली थी कि हमारे HCl के अंदर क्या है, देखो भैया आयन के करेक्टर आ रहे हैं। HCl हमारा कोवेलेंट था लेकिन उसके ऊपर आयन के करेक्टर आए। अब सवाल यह है इनके आयनिक करेक्टर को एक्सप्लेन कैसे किया जाए, यह कैसे बताया जाए कि इसके अंदर कितना परसेंट आयनिक करेक्टर है। तो उसके लिए एक मेथड, एक तरीका निकाला गया है जो कि आधार रखता है किस पर, डाइपोल मोमेंट पर। किस पर भैया, डाइपोल मोमेंट पर। तो सुनिएगा, आपके पेपर में एक्सपेरिमेंटल दिया जाएगा। जैसे मान लीजिए HCl molecule के बारे में बात किया जाए तो आपके पेपर में लिखेगा HCl molecule का जब डाइपोल मोमेंट देखा गया तो वो आता है कुछ, मान लो यहां पे लिख देगा, कुछ वैल्यू लिख देगा कि मान लो x लिखा गया, ठीक है जी। इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन भी है पीछे, तो एक काम करता हूं वो डिजिट ही उठा लेता हूं मैं, 1.03, 1.03, ठीक है। एक क्वेश्चन था पीछे, ओह अब ये भाई साहब नहीं हटा सकते। ये क्या है, 1.03 डिबाई, 1.03 डिबाई। ये आपके क्वेश्चन में दिया जाएगा कि हमारे पास एक HCl molecule है, उसका एक्सपेरिमेंटल जब वैल्यू देखा गया डाइपोल मोमेंट का तो वो आता है one zero, one point zero three debye के बराबर। और उन्होंने उसी में बताया हुआ है कि जो यहां पे लेंथ है HCl की, जो बॉन्ड लेंथ है वो 1.275 एंगस्ट्रॉम है। उन्होंने उसी क्वेश्चन में बताया हुआ कि इतना है। तो सवाल वो पूछ रहे हैं इस HCl के अंदर परसेंटेज आयनिक करेक्टर कैसे निकाला जाएगा। कोई है जो बता सकता है? कोई है जो बता सकता है? बहुत एक बंदे ने तो पूरा कैलकुलेट करके रखा हुआ है, ठीक है। तब उस समय क्या करना है, हमें एक पहले अपना अपने तरीके से डाइपोल मोमेंट कैलकुलेट करना पड़ेगा। हम क्या करेंगे, कुछ थियरी लगाएंगे, कुछ बुद्धि लगाएंगे और कैलकुलेशन करेंगे। किसका भैया, किसका कैलकुलेशन करेंगे? डाइपोल मोमेंट का। किसके डाइपोल मोमेंट का? HCl के डाइपोल मोमेंट का। तो देखो थ्योरेटिकली हम कुछ मानने वाले, हम ये मानने वाले हैं कि जो हमारा HCl है वो जो है कंप्लीटली आयनिक है। कंप्लीटली आयनिक का मतलब क्या होता है कि यहां पे कम प्लस चार्ज है पूरा का पूरा, यहां पर पूरा का पूरा नेगेटिव चार्ज है। जबकि रियल तो ये है ना कि डेल नेगेटिव डेल प्लस होता है। क्यों माना गया समझ जाओगे। अभी फिलहाल इतना जानना है कि हमने माना परसेंटेज आयनिक करेक्टर 100% है। अगर 100% आयनिक करेक्टर है तो मैं चार्ज पूछता हूं कितना आएगा। अरे भैया एक इलेक्ट्रॉन का ही तो चार्ज आएगा, एक इलेक्ट्रॉन इनका इनकी तरफ शिफ्ट हो गया तब इनके ऊपर एक नेगेटिव चार्ज आया, तो एक पर कितने का चार्ज रहता है? अभी याद कराया था 4.8 इंटू टेन की power minus ten E S U, याद कराया था क्या?
एक इलेक्ट्रॉन पर कितने का चार्ज होता है तुरंत बोलेंगे सब लोग, सब लोग तुरंत बोलेंगे कितना होगा, 4.8 इंटू टेन की पावर माइनस टेन ESU होता है एक इलेक्ट्रॉन का चार्ज। कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो हमने एक्चुअली माना कि ये हमारा HCl 100% आयनिक करेक्टर है रखता है, तो इसका मतलब हम मान रहे हैं कि एक इलेक्ट्रॉन कंप्लीटली ट्रांसफर हो गया हाइड्रोजन से क्लोरीन की तरफ, हाइड्रोजन से क्लोरीन की तरफ। तो आप यहां पर क्या लिखेंगे कि म्यू थ्योरेटिकल, ध्यान से सुनना, mu theoretical is equal to ये वाला चार्ज 4.8 इंटू टेन की पावर माइनस टेन, और इन दोनों के बीच में लेंथ कितनी थी 1.275, लेकिन ये एंगस्ट्रॉम में है, सेंटीमीटर में करोगे तो माइनस एट। यहां से आपने कैलकुलेट कर दिया थ्योरेटिकल, आपको क्या दिया गया था एक्सपेरिमेंटल। आप देखो परसेंटेज आयनिक करेक्टर का एक फॉर्मूला है, percentage ionic character is equal to mu observed या एक्सपेरिमेंटल जो पेपर में दिया गया है, डिवाइड बाई जब आपने 100% माना थ्योरेटिकल इनटू 100। इस तरीके से आप जवाब निकाल लेंगे। ये जो है आप यहां पे छाप दीजिए 1.03 डिबाई। तो डिबाई को अगर हम क्या करें 10 की पावर माइनस एटीन ESU centimetre लिख दें, कोई दिक्कत तो नहीं है। इसको डिवाइड किससे कर दें, उससे 4.8 इंटू टेन की पावर माइनस टेन। इसके बाद देखिए क्या हो जाएगा, अगला है 1.275 इंटू टेन की पावर माइनस एट। कैलकुलेशन कर लीजिएगा, इससे आपका परसेंटेज को 17% के आसपास आ जाता है। कोई दिक्कत तो नहीं है, कोई दिक्कत तो नहीं है, मामला ठीक लग रहा है क्या? कोई परेशानी होगी तो जरूर बताना भाई। एक हाँ, वन डिवाइड इक्वल टू क्या था, टेन की power minus eighteen ESU centimetre, तो सही लिखा है, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पे टेन ESU है और ये हमने सेंटीमीटर में ही लिखा है, ठीक है। यहां से आप कैलकुलेट करेंगे और यहां पे 100 से आप मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपको इसका परसेंटेज मिल जाएगा। अरे ये याद नहीं रखना है, याद क्या रखना बताऊं, याद सिर्फ ये फॉर्मूला रखना होता है, ये सब याद नहीं रखना, याद सिर्फ ये फॉर्मूला लिखना है। फॉर्मूला क्या है, percentage ionic character is equal to mu observed या mu experimental divide by mu theoretical. Dipole moment जो आपकी क्वेश्चन पेपर में था डिवाइड बाई थ्योरेटिकली जो आपने निकाला इनटू 100, जो आपने निकाला उसमें आपने 100% आयनिक करेक्टर माना है, तो जहां पे 100% आयनिक करेक्टर माना है उसको नीचे, और जो कम वाली वैल्यू होती है उसको ऊपर रखते हैं। तो इस तरीके से ये निकाला जाता है। मेरी समझ से कोई दिक्कत नहीं है, किसी को कोई समस्या तो नहीं आ रही है, समझ में अभी आ रहा होगा, ठीक है, कर लेना भाई। अगला ये तो यही था बैक बॉन्डिंग। अब ये समझ लेते हैं, कुछ वक्त दीजिए आपको निपटा देता हूं। हाँ आइए बैक बॉन्डिंग BF3 में देखते हैं भैया। BF3 में कहा जाता है भैया यहां बैक बॉन्डिंग क्यों है वो देख लीजिए। ये देखो भैया हमारा BF3 है, ध्यान से सुनना। हुआ क्या है कि बोरॉन के पास था एक वैकेंट ऑर्बिटल। देखो यार इसका पेट भरा नहीं है। बोरॉन के पास टोटल इलेक्ट्रॉन कितने, 6, चाहिए कितने, 8। तो वो क्या करेगा, पड़ोसियों से हेल्प मांगेगा, पड़ोसियों से हेल्प मांगेगा तो होगा क्या, ये इलेक्ट्रॉन इसमें डोनेट करेंगे। अगर ये इलेक्ट्रॉन डोनेट करेंगे तो बनेगा क्या, देखना भैया ध्यान से, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है ये।
ये भैया बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। होगा क्या, फ्लोरीन क्या कर रहा है भैया, फ्लोरीन वैकेंट ऑर्बिटल के अंदर इलेक्ट्रॉन डाल रहा है। कहां से? अपने पी ऑर्बिटल से, क्योंकि भैया क्या होता है, फ्लोरीन के पास तो लोन पेयर्स मौजूद होते हैं, सारे फ्लोरीन के पास मौजूद है, ठीक है, बस मैं एक का दिखा रहा हूं। फिर अगर ये इलेक्ट्रॉन देगा तो फ्लोरीन और बोरोन के बीच में एक पाई बॉन्ड का फॉर्मेशन हो जाएगा। क्या हो जाएगा? पाई बॉन्ड का इस तरीके से फॉर्मेशन हो जाएगा। इलेक्ट्रॉन, ये बात समझ आई क्या? अभी फिलहाल ये बात समझ में आई? यस सर। अब हो क्या रहा है कि आप इलेक्ट्रॉन को ऐसे डोनेट कर रहे हो, आप इलेक्ट्रॉन को डोनेट कर रहे हो, सामने वाला जो बोरोन है वो इलेक्ट्रॉन को रिसीव कर रहा है, देने वाला कौन है भैया? फ्लोरीन। पहले से एक बॉन्ड बन चुका है, जो अब बॉन्ड बनेगा उसको हम क्या बोलेंगे? पाई बॉन्ड बोलेंगे। लेकिन यार ये ऐसा पाई बॉन्ड है जहां पे एक ही आदमी इलेक्ट्रॉन दे रहा है, इसका मतलब ये कोऑर्डिनेट पाई बॉन्ड है। तो बैक बॉन्डिंग कुछ और नहीं होती वो, बल्कि कोऑर्डिनेट पाई बॉन्ड है। तो यहां पर क्या बना? कोऑर्डिनेट पाई बॉन्ड बना। इतनी बात आपको समझ आ रही है क्या? चलिए बताइए। अरे बोरॉन के पास छह इलेक्ट्रॉन थे, उसने सोचा मैं अपना ऑक्टेट पूरा करता हूं, उसने फ्लोरीन जो कि उसका पड़ोसी है उससे बोला कि भैया देख भैया हमने आपके साथ सिग्मा बॉन्ड बना रखा है, आप भैया मेरे साथ क्या करो पाई बॉन्ड बना दो, अपने दोनों इलेक्ट्रॉन मेरे को दे दो। जब इन्होंने दोनों इलेक्ट्रॉन दिए तो इन दोनों के बीच में क्या हुआ, पाई बॉन्ड का फॉर्मेशन हुआ। सर आपको कैसे पता पाई बॉन्ड बना? अरे पहले से सिग्मा बन चुका तो दूसरा बॉन्ड क्या बनता है, पाई ही बनता है। और वहां पे आप देख रहे हो एक ही एटम इलेक्ट्रॉन दे रहा है, इसका मतलब ये कोऑर्डिनेट पाई बॉन्ड है। चलिए बीच में लिखिए, सारे लोग कमेंट करके बताइए। यस मुझे पता है कि बैक बॉन्डिंग, सॉरी यहां पे क्या होता है, बैक बॉन्डिंग है, बॉन्डिंग लिख दिया गया है, ये बैक बॉन्डिंग लिख लेना, बी ए सी के, ठीक है। ये क्या भैया बैक बॉन्डिंग, थोड़ा क्लियर लिखना पड़ेगा, बी ए सी, ठीक है। इतनी बात समझ में आ गई? तो ये बात समझ में आ गई, यस सर। अब एक बात देखो, मैंने क्या सिखाया हुआ है आपको कि कहीं भी अगर कोऑर्डिनेट बॉन्ड है तो जो इलेक्ट्रॉन देता है उसकी खोपड़ी पर पॉजिटिव चार्ज, जो इलेक्ट्रॉन लेता है उसकी खोपड़ी पर नेगेटिव चार्ज। यहां इन्होंने इलेक्ट्रॉन लिया तो इस पर नेगेटिव, फ्लोरीन ने दिया तो इस पर क्या आ जाएगा, पॉजिटिव। बोलो आया कि नहीं आया? इसी वाले बॉन्ड के फॉर्मेशन को बोलते हैं कि यहां पर बैक बॉन्डिंग हुई है, पहले से सिग्मा बना हुआ था, फ्लोरीन ने दोबारा इलेक्ट्रॉन दिया तो ये क्या हुआ, बैक बॉन्डिंग। बॉन्डिंग के बाद दोबारा bonding is known as back bonding. अच्छा ये बात है क्या? यस, यहां पे देखें फ्लोरीन के पास क्या है भैया, वो देखता है कि बाकी लोग रिश्ते बना रहे हैं भैया बोरॉन के साथ, पाई पाई बॉन्ड चल रहा है, अच्छा मैं भी क्या करता हूं, खेल खेलता हूं। तो इसने यहां इलेक्ट्रॉन फेंक के मारा तो ये दोनों इलेक्ट्रॉन कहां आ गए, यहां पर आ गए। तो अब क्या होगा, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स बनेंगे। यहां पर देखना भैया रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स बनेंगे, समझना ध्यान से क्या लिखा है भैया, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स बनेंगे। क्या बनेंगे भैया, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स बनेंगे। कैसे बनेंगे वो देख लो।
यहां पे क्या होगा, ये इलेक्ट्रॉन देगा तो पाई बॉन्ड यहां दिया इसने, इसलिए पर पॉजिटिव चार्ज, यहां पे पहले से नेगेटिव, ठीक है। ये यहां पे आया, पाई बॉन्ड टूट के कहां आ गया, ध्यान सुनो, ऐसे फ्लोरीन पे जहां पहले से पॉजिटिव चार्ज था, इलेक्ट्रॉन पाते ही न्यूट्रल हो जाएगा, ये न्यूट्रल तो ये बन जाएगा। अगली चीज सुनेंगे ध्यान से, अब क्या होगा, इस वाले फ्लोरीन को रहा नहीं गया, उसने कहा मेरे पास भी तो लोन पेयर है, मैं भी इनके पाई बॉन्ड उखाड़ फेंकूंगा, मैं भी इनके पाई बॉन्ड उखाड़ फेंकूंगा। तो यहां पर रिश्ते कुछ ऐसे बन गए कि भैया देखो, ये जो पाई बॉन्ड है हर तरफ नाच रहा है, आपका जो पाई बॉन्ड है वो हर तरफ नाच रहा है, पहले यहां था, पहले यहां था दोनों के बीच में, अब यहां नाच रहा है, अब देखो कहां जाएगा, अब इन दोनों के बीच में पाई बॉन्ड बनेगा और इस पर फ्लोरीन पर पॉजिटिव चार्ज आएगा, यहां नेगेटिव चार्ज, ये न्यूट्रल हो जाएंगे दोनों। तो ये क्या बने, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स। तो क्या मैं इसके रेजोनेंस हाइब्रिड बना सकता हूं? चलो बताओ, क्या मैं इनके रेजोनेंस हाइब्रिड बना सकता हूं? यस सर, बना सकते हैं। और रेजोनेंस हाइब्रिड बनाते वक्त आपको एक चीज सिखाई गई है, बताओ भाई सारे लोग बताओ, क्या आपको यह बात सिखाई गई है कि आपको क्या करना है, पहले इसमें सिग्मा बॉन्ड बना लेने, इसके बाद पाई बॉन्ड को डॉटेड लाइन से बनाना है। यस सर, पहले यहां था, फिर यहां है, फिर यहां, इसका मतलब हर तरफ, इसका मतलब है ये पाई इलेक्ट्रॉन हर तरफ है, इसका मतलब है ये पाई इलेक्ट्रॉन हर तरफ है, पाई इलेक्ट्रॉन मेरे भैया हर तरफ फैला हुआ है। तो ये आया रेजोनेंस हाइब्रिड। अब यहां से आप एक्सप्लेनेशन दोगे। अब मैं आपसे एक चीज पूछता हूं कि अगर मान लो ये बोरॉन फ्लोरीन का जो बॉन्ड लेंथ है, ये मान लो एक्स एंगस्ट्रॉम है, ये वाई एंगस्ट्रॉम है, ये वाला जेड एंगस्ट्रॉम है, तो बताइए क्या आएगा? तो आप कहेंगे X is equal to Y is equal to Z आएगा। एक्स, वाई और जेड ये तीनों बॉन्ड लेंथ बराबर होंगे, क्योंकि यहां पे सिग्मा बॉन्ड है और पाई बॉन्ड तो आप देख ही रहे हैं कि रेजोनेंस होता जा रहा है। क्या आपको समझ में आया? बॉन्ड ऑर्डर वगैरह आप लिख ले जाइएगा, फिलहाल इतनी बात समझ में आई कि नहीं आई। तो आप एक ऐसी फिनोमिना देख रहे हैं जहां पे पहले सिग्मा बॉन्ड बन चुके थे, बाद में साइड एटम ने इलेक्ट्रॉन्स दिया है, क्योंकि इनके पास क्या था, वैकेंट पी ऑर्बिटल था, तभी जाके इनके बीच में बैक बॉन्डिंग होती है और इस तरीके से बॉन्ड लेंथ आप समझ पाते हो। अब देखो हुआ क्या, पहले क्या था, मान लो अगर ये इलेक्ट्रॉन नहीं देता तो इस बोरॉन के पास सिर्फ सिक्स इलेक्ट्रॉन्स होते, लेकिन अभी क्या हुआ, ये भी इलेक्ट्रॉन दे रहा है, ये भी दे रहा है, तो थोड़ा इस ये जो बोरॉन है उसका पेट भरा हुआ है, वो खुश है अभी थोड़ा कि यार चलो मेरे पास छह थे लेकिन मेरे पड़ोसियों ने मेरी बहुत ज्यादा हेल्प कर दी, तो मेरे पास थोड़े छह से ज्यादा ही इलेक्ट्रॉन हो गए हैं, तो मैं तो अभी भैया प्रसन्न हूं। इतनी बात समझ में आई? तो ये क्यों कर रहा है, ताकि अपने आप को ऑक्टेट की तरफ ले जा पाए। क्या ऑक्टेट कंप्लीट हो पाया? नहीं मेरे भैया, ऑक्टेट कंप्लीट नहीं हो पाया। क्या ऑक्टेट कंप्लीट हो पाया? नहीं, कभी नहीं कंप्लीट हो सकता। अरे भैया ये बात ध्यान रखो, जो नंबर आपके हैं वो आपके हैं, पड़ोसी से नकल मार के कभी पास नहीं हो पाओगे। यही कहानी बता रहा है ये, यही कहानी बता रहा है मेरे भाई ये, ठीक है। तो कभी भी बोरॉन का ऑक्टेट कंप्लीट नहीं होता। हाँ, वो इलेक्ट्रॉन लेता है फिर चला जाता है, फिर लेता है फिर चला जाता है, मतलब कि थोड़ी देर के लिए इसको खुशी महसूस जरूर होती है। ठीक है जी, इतनी कहानी समझ में आ गई, शायद समझ में आ गई होगी। आप बात करते हैं बॉन्ड लेंथ ऑफ दिस। ये देखो भैया क्या है ये, B F three and B F four negative, समझना ये तो बी एफ थ्री है, बी एफ फोर नेगेटिव में बनाता हूं। बी एफ फोर नेगेटिव में क्या है, चार फ्लोरीन के साथ ऐसे बॉन्ड्स होंगे, चार फ्लोरीन के साथ बॉन्ड होंगे, एक नेगेटिव चार्ज यहां होगा। अब एक बात ध्यान से सुने, कृपया ध्यान से सुने मेरे भाई, यहां पे मैं अगर कहूं ये वाली बॉन्ड लेंथ मान लो एम एंगस्ट्रॉम है और ये सब एक्स वाई जेड है, तो बड़ा कौन छोटा कौन आपके हिसाब से बताइए। आप कहेंगे कि भैया यहां सिग्मा बॉन्ड भी है और बाद में पार, पार्शियल पाई बॉन्ड भी है, इसका मतलब ये लेंथ छोटी होगी, एकदम सही। बी एफ थ्री की लेंथ छोटी होती है with respect to B F four negative के। यहां पर देखो ध्यान से सुनना, ये वाला जो बोरॉन है इस पे आठ इलेक्ट्रॉन पहले से मौजूद है, आठ इलेक्ट्रॉन मौजूद है, तो फ्लोरीन के पास भले लोन पेयर है लेकिन वो यहां पे दे नहीं सकता क्योंकि बोरॉन ने अपना ऑक्टेट कंप्लीट कर लिया है बी एफ फोर नेगेटिव बना करके। तो यहां पर कोई भी बैक बॉन्डिंग नहीं होती, लेकिन बैक बॉन्डिंग होने से क्या होता है, बॉन्ड लेंथ छोटी हो जाती है क्योंकि दो लोगों के बीच में बॉन्ड ऑर्डर बढ़ जाता है, तो ये लेंथ क्या होती है, छोटी हो जाती है। तो क्या कहोगे, बॉन्ड लेंथ छोटी हो जाती है ड्यू टू बैक बॉन्डिंग, इसमें कोई शक नहीं है। अब इसके कंडीशन की बात करते हैं। देखो भाई कंडीशन क्या है, मान लो ए है और बी है, ध्यान से सुनना, एक के पास इलेक्ट्रॉन होना चाहिए और एक के पास वैकेंट ऑर्बिटल होना चाहिए। एक के पास क्या होना चाहिए, वैकेंट होना चाहिए, दूसरे के पास इलेक्ट्रॉन होने चाहिए, तभी तो ये इनके में इलेक्ट्रॉन दे पाएगा। बस इतनी सी कहानी है। लेकिन अच्छी बैक बॉन्डिंग कहां देखने को मिलती है, जब ए, ध्यान से सुन लो, अच्छी बैक बॉन्डिंग सिर्फ यहीं देखने को मिलती है दो जगहों पर। कोई भी एलिमेंट अगर सेकंड पीरियड का है, कहां का है, अगर दोनों ही एलिमेंट सेकंड पीरियड के हैं तो अच्छी बैक बॉन्डिंग होगी। एक जो है सेकंड का है, दूसरा जो है थर्ड का है, बस यही देखना है, एक सेकंड का एक थर्ड का है तो भैया तब भी बैक बॉन्डिंग होगी, लेकिन इसके अलावा बैक बॉन्डिंग कहीं और अच्छी नहीं देखी जाती। ध्यान से सुन लो, एक ध्यान सुनिए, दो लोग हैं जिनके बीच में बैक बॉन्डिंग होगी, तो एक के पास इलेक्ट्रॉन होना चाहिए और एक ऐसा होना चाहिए जिसके पास इलेक्ट्रॉन ना हो, कमी हो, तभी तो ये इलेक्ट्रॉन इसमें देगा। तो पहली कंडीशन। दूसरी, दूसरी कंडीशन ये है कि जो दो लोग एक दूसरे के साथ जुड़ने जा रहे हैं बैक बॉन्डिंग की वजह से, वहां पे दोनों अगर सेकंड पीरियड एलिमेंट हुए तो अच्छी बैक बॉन्डिंग होगी। अगर ऐसा हुआ कि एक सेकंड है, एक सेकंड पीरियड एलिमेंट का है और दूसरा जो है थर्ड पीरियड का है, तब भी चलेगा। लेकिन ऐसा ना हो एक सेकंड पीरियड एलिमेंट हो और एक जो है फोर्थ पीरियड एलिमेंट हो, तब वहां पे बैक बॉन्डिंग नहीं होती, ना के बराबर होती है। इतने हो गया, इतना हो गया, इतनी बात समझ में आ गई है क्या? मेरी समझ से कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं होगी, मैं आगे बढ़ जाता हूं। एक, एक क्वेश्चन कर लो, लिखा है the B F bond length in this is this. पहले देख लो ये है क्या, है कुछ ऐसा। देखो नाइट्रोजन, नाइट्रोजन पे क्या लगे, तीन मिथाइल ग्रुप हैं और यहां पर क्या है, लोन पेयर। अगला क्या है, बी एफ थ्री। ध्यान से देखें कृपया, ये है भैया बी एफ थ्री, ये क्या है बी एफ थ्री। हो क्या रहा है कि नाइट्रोजन के पास इलेक्ट्रॉन्स हैं और बोरोन के पास इलेक्ट्रॉन्स नहीं है, वो चाह रहा है कि मेरे को इलेक्ट्रॉन मिल जाए, तो ये इलेक्ट्रॉन इसको डोनेट हो जाता है, ये इलेक्ट्रॉन इसको डोनेट हो जाएगा, ठीक है जी। तो इनके बीच में क्या हो गया, बॉन्ड बन जाएगा। दो अलग स्पीसीज आपस में मिल जाएं तो कहते हैं यहां पर एडक्ट बन गया। ऐड होने को क्या बोलते हैं, अगर प्रोडक्ट में डायरेक्टली वो जुड़ रहे हैं तो वो बोलते हैं कि एडक्ट बन गया। दो लोग थे आपस में मिल गए तो क्या हो गया, एडक्ट। अब यहीं पे एक क्वेश्चन पूछा जाता, आगे मैं सवाल पे चलता हूं, लेकिन मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं और बताओ इस नाइट्रोजन में, अच्छा बताओ पहले जब ये, ये है क्या, ये लिखा है N M E thrice, M E मतलब क्या होता है C S three, M E मतलब क्या C S three, M E मतलब क्या होता है C S three, M E का मतलब क्या होता है सी एस थ्री। चलिए बताइए, मैं आपसे एक सवाल पहले पूछता हूं। देखो मान लो ये डोनेशन नहीं हुआ होता तो इस नाइट्रोजन पर हाइब्रिडाइजेशन क्या था, इस नाइट्रोजन पर हाइब्रिडाइजेशन क्या था सर, एस पी थ्री था, क्योंकि एक लोन पेयर तीन बॉन्ड पेयर दिख रहे हैं। और यहां पर क्या बोलोगे, यहां पर एस पी टू था, एस पी थ्री एस पी टू। लेकिन जब वो इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है तो क्या चेंज देखने को मिलता है, जब वो इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है तो वहां पर क्या चेंज देखने को मिलता है कि भैया जब ये डोनेट कर रहे होते हैं तो अब बोरॉन के पास देखो क्या हुआ, एक दो तीन चार, चार साइड एटम हो गए, क्योंकि ये भी तो इससे कनेक्ट हो गया। इसका मतलब अब बोरॉन जो कि पहले एस पी टू हुआ करता था, अब वो कैसा हो जाएगा, अब वो भी एस पी थ्री हो जाएगा। नाइट्रोजन पहले एस पी थ्री था, अभी भी वो एस पी थ्री है। इस बॉन्ड के, इस चीज के फॉर्मेशन के बाद भी अभी भी वो एस पी थ्री, इसमें कोई शक और कोई संदेह नहीं होना चाहिए, नहीं है सर। अब यार जो क्वेश्चन है ना, अब उस पे आते हैं, ठीक है, ये भी बताना जरूरी था। अब वो क्या कह रहा है, कह रहा है कि यहां पे जो बॉन्ड लेंथ है, यहां पे जो बोरॉन और फ्लोरीन के बीच में बॉन्ड है, ध्यान से सुनना आगे इस लाइन को, यहां पे जो बॉन्ड लेंथ है वो कह रहा है कि 1.35 एंगस्ट्रॉम है। इस वाले एडक्ट के अंदर ये जो बॉन्ड लेंथ है वो कह रहा है इतना है, लेकिन, लेकिन नॉर्मल बी एफ थ्री के अंदर, नॉर्मल बी एफ थ्री के अंदर वो कह रहा है कि ये बॉन्ड लेंथ 1.30 एंगस्ट्रॉम है। मतलब वो कहना चाह रहा है नॉर्मल बी एफ थ्री में तो बॉन्ड एंग-, अ, बॉन्ड एंगल कह रहा हूं, बॉन्ड लेंथ कम है, नॉर्मल बी एफ थ्री के अंदर बॉन्ड लेंथ कम है, लेकिन जब ये एडक्ट बना तो बॉन्ड लेंथ बढ़ा हुआ दिख रहा है। ऐसा क्यों, इसका क्या रीजन है, चलिए बताइए, इसका क्या रीजन है, चलिए बताइए। इसका रीजन मेरे भाई ये है कि यहां पर बैक बॉन्डिंग होने की वजह से लेंथ छोटी हो जाएगी, लेकिन यहां पे बैक बॉन्डिंग पॉसिबल नहीं है क्योंकि बोरॉन ने अपने किनारे अब 8 इलेक्ट्रॉन इकट्ठा कर लिए, तो यहां पर बैक बॉन्डिंग नहीं हो रही है। तो ड्यू टू बैक बॉन्डिंग ऐसी चीज होगी, ठीक है, ड्यू टू बैक बॉन्डिंग ऐसी चीज होगी। क्या आपको इतनी बात समझ में आ रही है? इसमें कोई समस्या, कोई स-, संदेह तो नहीं है? नहीं होनी चाहिए। मैं आगे बढ़ जाता हूं भाई।
बहुत ज्यादा वक्त ना लगाते हुए यहां पे सीखते हैं हम कि यहां पे क्या होगा। देखो भाई यहां पे तो हमें पता है direction of back bonding, side atom से यहां पर इलेक्ट्रॉन कहां आ रहा है, सेंट्रल एटम की तरफ आ रहा है। साइड एटम से सेंट्रल एटम की तरफ कभी आएगा। देखो पहले भी बी एफ थ्री में बोरॉन का हाइब्रिडाइजेशन एस पी टू था, इन्होंने अगर यहां पाई बॉन्ड बना भी दिया तब भी हाइब्रिडाइजेशन एस पी टू होगा। तो आप कहेंगे no change in hybridization, no change in hybridization. सुन लो ध्यान से, ये लाइन कई लोगों को नहीं आती। ये इलेक्ट्रॉन इसमें देगा तो देखो भैया इलेक्ट्रॉन देगा तो पाई बॉन्ड बनाएगा, और पाई बॉन्ड को हम हाइब्रिडाइजेशन में काउंट नहीं करते, इसलिए हम कहते हैं कि पहले भी एस पी टू था, अभी भी ये एस पी टू ही है। अगला देख लीजिए, नाइट्रोजन यहाँ का जो लोन पेयर है उसको उठा के क्या करेगा, इनके लिए दे देगा, क्योंकि नाइट यहाँ कार्बन पे क्या पॉजिटिव चार्ज है, यहाँ पे पी ऑर्बिटल प्रेजेंट है, तो यहाँ का पी ऑर्बिटल इस पी ऑर्बिटल के साथ मिलकर के पाई बॉन्ड बना देगा। अभी भी कार्बन का जो हाइब्रिडाइजेशन होगा पाई बॉन्ड बनने के बाद भी अभी भी ये एस पी टू होगा। अगला चल रहे हैं भाई, स्लो पढ़ाऊं भाई, स्लो ही चल रहा है ये, अभी तो बहुत कुछ बाकी है, मोटी वगैरह भी बाकी है भाई, मैथ की तुम्हारी क्लास भी है, ठीक है। चलिए यहाँ पे देखते हैं मेरे भाई, बहुत ही स्लो हो जाएगा नहीं तो। यहाँ पे क्या हो जाएगा, एन एच टू मैं अच्छा बना के दिखा देता हूँ, शायद आपको समझ में नहीं आ रहा होगा तो देख लो भैया, बना देता हूँ। क्या है, ये इलेक्ट्रॉन पाएगा तो ये कार्बन न्यूट्रल हो जाएगा और इस वाले नाइट्रोजन पर पॉजिटिव चार्ज आएगा, तो इस तरीके से ये बन जाएगा, ठीक है, ओके। यहां देख लीजिए ऑक्सीजन, फिर लिखा है S I H three, oxygen S I H three, देख लीजिएगा क्या है यहां पे, ध्यान से देख लो मेरे भाई। यहां पे ऑक्सीजन के पास क्या है, लोन पेयर, ये लोन पेयर इस सिलिकॉन के अंदर जाएगा, यहां पे जो लोन पेयर है वो भी इस सिलिकॉन के अंदर जाएगा। ऐसा क्यों होगा, ये एक एक्स्ट्रा ऑक्सीजन बन गया, यहां ऐसा क्यों जाएगा भाई, क्योंकि सिलिकॉन के पास क्या प्रेजेंट है, vacant d orbital, vacant d orbital present है। ध्यान देना भैया, क्या प्रेजेंट है, वैकेंट डी ऑर्बिटल प्रेजेंट। तो ये इलेक्ट्रॉन यहां पे जा सकता है। अरे इनके पास इलेक्ट्रॉन है लेकिन इनके पास इलेक्ट्रॉन नहीं है, तो ये भाई साहब इनमें इलेक्ट्रॉन दे सकते हैं, तो यहां पर बैक बॉन्डिंग पॉसिबल है। क्लियर है, यहां पे बैक बॉन्डिंग पॉसिबल। सवाल एक्चुअली ये आता है कहां पे बैक बॉन्डिंग है कहां पे नहीं है, बस यही जानना होता है, ठीक है। आगे बढ़ जाते हैं। अब यहां पे क्या है, central atom to side atom जाएगा। यहां पे देखना नाइट्रोजन के पास क्या है, लोन पेयर, सिलिकॉन किनारे लगे हुए हैं, सिलिकॉन कहां का, थर्ड पीरियड एलिमेंट, उसके पास डी ऑर्बिटल है, तो यहां पर वैकेंट डी ऑर्बिटल है। यहां पे क्या है मेरे भाई, ध्यान से सुन लें, यहां पे वैकेंट डी ऑर्बिटल है। अगर यहां पर वैकेंट डी ऑर्बिटल तो इसके अंदर इलेक्ट्रॉन ले सकता है, ये इसके इलेक्ट्रॉन ये ले सकता है, इसके अंदर ये इलेक्ट्रॉन इस तरीके से ले सकता है। बोलो भाई, ये इलेक्ट्रॉन इस तरीके से रिसीव होंगे क्या? यस सर, यहां पे इलेक्ट्रॉन इस तरीके से रिसीव होंगे तो पता है क्या होगा, अरे नाइट्रोजन जो कि सेंट्रल एटम था उसका जो लोन पेयर है वो हर जगह डिस्ट्रीब्यूट हो गया, तो इसका मतलब ये हाइब्रिडाइजेशन में पार्टिसिपेट नहीं करेगा, और अगर हाइब्रिडाइजेशन में पार्टिसिपेट नहीं करेगा तो बताओ इस नाइट्रोजन का हाइब्रिडाइजेशन क्या होगा, एस पी टू होगा।
क्योंकि ये लोन पेयर तो खाली नहीं है। ये क्या कर रहा है, इनके साथ पाई बॉन्ड बना रहा है, इनके साथ पाई बॉन्ड बना रहा है, इनके साथ पाई बॉन्ड बना रहा है, वो पूरी तरह से पूरे मॉलिक्यूल में डिस्ट्रीब्यूट हो गया बैक बॉन्डिंग के लिए। अगर बैक बॉन्डिंग यहां पे हो गई तो ये नाइट्रोजन sp2 होगा, अगर sp2 होगा तो आप कहेंगे ये प्लेनर मॉलिक्यूल है। sp2 में क्या आता है भैया, प्लेनर मॉलिक्यूल है। ट्राइगोनल प्लेनर रहता ना तो आप क्या बोलोगे, ये एक प्लेनर मॉलिक्यूल है। मैं उसको लिख के दिखा देता हूं, पेपर में कैसा लिखा जाएगा, N S I H three thrice लिखा जाएगा। N S I H three thrice जो है वो प्लेनर हो जाता है। क्यों, कहना वहां पे बैक बॉन्डिंग है। क्या बोलोगे मेरे भाई, कहोगे भैया बैक बॉन्डिंग है। इतनी बात समझ में आई, ये सबसे ज्यादा पूछा जाता है, ये सबसे ज्यादा पूछा जाता है। ठीक है जी, क्लियर मामला सबको समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ जाता हूं मैं। यहां पे क्या है, नाइट्रोजन पे यहां पे लोन पेयर, वो लोन पेयर कहां जाएगा, इस सिलिकॉन के अंदर। अक्सर ऐसे सवाल पूछे जा रहे हैं तो इसलिए मैं आपको बता रहा हूं। यहां पे क्या हो जाएगा, यहां पे इलेक्ट्रॉन डोनेट होगा। अगर डोनेट होगा तो इस नाइट्रोजन का मैं पूछूं हाइब्रिडाइजेशन क्या होगा, तो कहना sp hybridisation. क्यों, क्योंकि यहां पर एक क्या है, एक बॉन्ड इधर, एक बॉन्ड सिग्मा का इधर, दो सिग्मा बॉन्ड, मतलब स्टेरिक नंबर टू, स्टेरिक नंबर टू का मतलब sp hybridisation. तो यहां पे जो थीटा वो करीब करीब 180 डिग्री के पास आता है और ये एक लीनियर मॉलिक्यूल बन जाता है। ये कैसा है, ये एक लीनियर मॉलिक्यूल बन जाता है। ऐसा क्यों हो पाया, क्योंकि नाइट्रोजन का जो लोन पेयर था वो बैक बॉन्डिंग में चला गया, बैक बॉन्डिंग में चला गया तो वो हाइब्रिडाइजेशन में पार्टिसिपेट नहीं कर पा रहा है, इसलिए यहां पर sp hybridisation और लीनियर आ रहा है। सबके सबको समझ में आ रहा है, सब लोगों को समझ में आ रहा है। सेम कहानी यहां पर भी लगानी है। कार्बन के ऊपर नेगेटिव चार्ज, वो नेगेटिव चार्ज क्लोरीन के ऊपर जाएगा, क्लोरीन के ऊपर जाएगा, क्लोरीन के ऊपर जाएगा, तो यहां पर भी बैक बॉन्डिंग देखने को मिलती है। चलिए जी आगे देख लेते हैं। यही क्वेश्चन के फॉर्म में आपसे पूछा गया, क्या है देख लीजिए, वही चीज क्वेश्चन बना दिया गया। क्या है, ट्राइसिलाइल एमाइन। ट्राइसिलाइल एमाइन का मतलब नाइट्रोजन है, एमाइन कैसे लिखते हैं, इसके बाद सिलाइल का मतलब एस आई एच थ्री। अरे जैसे सी एच थ्री होता ना, सी एच थ्री मतलब सी एच थ्री का मतलब होता है मिथाइल, है ना, सी एच थ्री का मतलब मिथाइल, लेकिन एस आई एच थ्री का मतलब क्या होता है, सिलाइल। क्लियर है, तो ट्राइसिलाइल का मतलब तीन बार सिलाइल ग्रुप, ठीक इस तरीके से। और नाइट्रोजन का लोन पेयर क्या हो रहा है, इसके अंदर भी जा रहा है, इसके अंदर भी जा रहा है और इसके अंदर भी जा रहा है, इसी वजह से ये प्लेनर होता है, इसी की वजह से ये प्लेनर होता है। और लिखा जा रहा है कि ये जो मॉलिक्यूल है वो एक लुईस बेस नहीं है, ये एक लुईस बेस नहीं है। बताओ क्यों, पूछा जा रहा है कि ये एक लुईस बेस नहीं है, क्यों, कोई बता सकता है? अरे सर क्यों नहीं, क्योंकि ये नाइट्रोजन, ध्यान से सुनना, अपने लोन पेयर अपने मॉलिक्यूल के अंदर ही पाई बॉन्ड बनाने में खर्च हो जाता है। क्या हो जाता है, पाई बॉन्ड बनाने में खर्च हो जाता है। दिखा देता हूं, वो पाई बॉन्ड देखो कहां मिलता है, यहां पे जो लोन पेयर था एक्चुअली वो यहां पे पाई बॉन्ड बनाने में चला गया, तो नाइट्रोजन के ऊपर तो लोन पेयर रहा ही नहीं, रहा नहीं तो वो इलेक्ट्रॉन डोनेट कर ही नहीं सकता, कर नहीं सकता, इसका मतलब ये लुईस बेस नहीं है। लेकिन वहीं पर अगला लिखा हुआ है ट्राईमिथाइल एमाइन। ट्राईमिथाइल एमाइन का मतलब एक नाइट्रोजन है और तीन मिथाइल ग्रुप एस एस थ्री का थ्राइस है, नाइट्रोजन की खोपड़ी पे लोन पेयर है। अरे क्या है, नाइट्रोजन की खोपड़ी पे लोन पेयर है। अब यहां देखो, नाइट्रोजन की खोपड़ी पे लोन पेयर, क्या यहां पे किसी तरीके का कोई डोनेशन होगा? क्या ये कार्बन इलेक्ट्रॉन ले सकता है? अरे नहीं सर, वहां पे तो चार आठ इलेक्ट्रॉन होने चाहिए, आठ हो चुके। इसका मतलब हुआ, ध्यान से सुनना, इसका मतलब तो ये हुआ कि ये सामने से अगर कोई इलेक्ट्रॉन लेने आएगा तो ये इलेक्ट्रॉन दे सकते हैं। अगर ये इलेक्ट्रॉन दे सकते हैं तो आप इनको लुईस बेस कहते हैं। इनको क्या कहते हैं? लुईस बेस कहते हैं। और अगर मैं कहूं कि नाइट्रोजन पर हाइब्रिडाइजेशन क्या होगा, आप कहेंगे sp3 hybridisation होगा। इसी वजह से ये पिरामिडल है, इसी वजह से ये पिरामिडल शेप का होता है। सारी कहानी क्लियर कर दी, अगला देख लीजिए। अब ये देखिए क्या है, ये है सिलाइल आइसोसाइनेट, NCOH isocyanate. Silyl का मतलब SiH3। यहां पे लिखा जाएगा कि भैया ये इलेक्ट्रॉन इसके अंदर डोनेट हो रहा है, इसी वजह से ये लीनियर है, मैं पहले ही पढ़ा चुका हूं। लेकिन, लेकिन अगला लिखा मिथाइल आइसोसाइनेट, इसका मतलब क्या हुआ कि यहां पर CH3 लगा दोगे तो यहां पर जो लोन पेयर है वो लोन पेयर इस बॉन्ड पेयर को रिपेल करेगा, इसको भी रिपेल करेगा। रिपल्सन की वजह से वो थोड़ा एंगुलर बन जाएगा। ये कैसा होगा? एंगुलर। तो जब एंगुलर बन जाए तो उसके लिए शब्द यूज होता है कि ये बेंट मॉलिक्यूल है, बट ये लीनियर मॉलिक्यूल है। शायद समझ में आया होगा, आगे बढ़ जाते हैं। लुईस एसिड करेक्टर तीनों में बताना, देख, देखना भैया ध्यान से। लुईस एसिड करेक्टर का मतलब क्या होता है? कोई ऐसा जो एकदम भिखारी टाइप का हो, जिसका पेट भरा ना हो, जो सामने से अभी इलेक्ट्रॉन लेने की क्षमता रखता हो। ठीक है, इतनी बात समझ में आ गई? यस। तो पहले क्या करते हैं, बाकी, आ, इसी मॉलिक्यूल के पहले चर्चा करते हैं। देखो यहां पे जो फ्लोरीन है ये जब इलेक्ट्रॉन देगा तो ये आराम से ले लेगा। पता है क्यों? क्योंकि यहां पे जो ओवरलैपिंग है उसको देखो, एक्सटेंट ऑफ ओवरलैपिंग क्या है, बोरॉन भी अपने टू पी ऑर्बिटल यूज करेगा पाई बॉन्ड बनाने के लिए, और फ्लोरीन भी क्या करेगा टू पी, क्योंकि हमने बताया ना second period element two P two P use करते हैं। यहां पर क्या है, क्लोरीन अपना थ्री पी यूज करेगा, लेकिन बोरॉन अपना टू पी ऑर्बिटल यूज करेगा पाई बॉन्ड के फॉर्मेशन के लिए। पाई बॉन्ड के फॉर्मेशन का मतलब बैक बॉन्डिंग के लिए। यहां पर ये क्या करेगा भैया, ये जो है अगर ये थ्री पी यूज कर चुका तो ये फोर पी और टू पी की ओवरलैपिंग होगी। इतनी बात समझ में आ गई। अच्छी ओवरलैपिंग कौन होगी? टू पी टू पी की ओवरलैपिंग होगी। तो आप कहेंगे अच्छी बैक बॉन्डिंग कहां देखने को मिलती है, अच्छी बैक बॉन्डिंग कहां देखने को मिलती है? यहां पे अच्छी बैक बॉन्डिंग यहां पे है। अगर अच्छी बैक बॉन्डिंग यहां पे है तो इस बोरॉन का पेट थोड़ा भरा हुआ होगा। अच्छे बैक बॉन्डिंग होने की वजह से बोरॉन ने, बोरॉन ने क्या किया है, फ्लोरीन से इलेक्ट्रॉन ले लेकर के अपना पेट भर लिया है। इसने क्या किया, अपना पेट भर लिया मेरे भाई, इसने अपना पेट भर लिया है। तो क्या ये अच्छा लुईस एसिड है? नहीं, क्योंकि इसका पेट तो भरा हुआ है। यहां पे ये ऐसा है जहां पे इन दोनों में अच्छी ओवरलैपिंग नहीं हुई, अच्छी ओवरलैपिंग नहीं हुई तो अच्छे तरीके से ये इलेक्ट्रॉन नहीं दे पाया। यहां बोरॉन इसको अच्छा तरीके से इलेक्ट्रॉन नहीं दे पाया, तो ये जो बोरॉन था वो अभी बहुत बड़ा भिखारी है, बहुत बड़ा भिखारी है। इसका मतलब क्या है कि अगर कोई लुईस बेस जैसे कि एन एच थ्री आए और इलेक्ट्रॉन देना चाहे तो वो कहेगा खुशी खुशी दे दो भाई, मैं तो प्रसन्न हूं, मेरे को दे दो, क्योंकि मेरे पास अभी आठ इलेक्ट्रॉन के आसपास पहुंचने की क्षमता हुई नहीं है। ये कहेंगे मेरा तो थोड़ा पेट भरा है तो एन एच थ्री तुम मत दो यार, मेरे को कोई खास जरूरत नहीं है, तुम उधर देख करके आ जाओ। तो इसका मतलब अगर मैं कहूं लुईस एसिड करेक्टर की बात, तो इसका मतलब वहां पे ज्यादा होगा। समझ में इतनी बात शायद आ गई होगी। तो इस तरीके से समझते हैं मेरे भाई। अगला सवाल क्या है, सब लोग देखो भाई, इसको देखो, ज्यादा एसिडिक कौन होगा, कौन बता सकता है इसको, कौन बता सकता है कि इनमें से ज्यादा एसिडिक कौन होगा? मैं जवाब बताता हूं डायरेक्ट। यहां पे देखना क्या होगा, एसिड में से आपको क्या करना है, H प्लस हटाना है। एसिड में से H प्लस हटाते ही कार्बन की खोपड़ी पे नेगेटिव चार्ज बन जाएगा और क्लोरीन, क्लोरीन, हमने क्या किया, एसिड से H प्लस हटा दिए, H प्लस हटाते ये बन जाएगा। और हम क्या देखते हैं कि ये नेगेटिव चार्ज इसके अंदर भी जा सकता है, इसके अंदर भी जा सकता है, इसके अंदर भी जा सकता है। इसका मतलब यहां पे अच्छा खासा बैक बॉन्डिंग है। अच्छे खासे बैक बॉन्डिंग की वजह से ये जो आपने एनायन लिखा है वो क्या होगा, स्टेबल होगा। बैक बॉन्डिंग होगी तो वो स्टेबल होगा। और अगर किसी एसिड का कॉन्जुगेट बेस, दोबारा सुने, ध्यान सुने, किसी एसिड का कॉन्जुगेट बेस स्टेबल है, इसका मतलब वो सबसे ज्यादा एसिडिक है, इसका मतलब वो सबसे ज्यादा एसिडिक है, तो इसका मतलब ये सबसे ज्यादा एसिडिक है। बाकी का जवाब आप खुद लगाएं। कुछ बच्चों को लग रहा है कि भैया ये ज्यादा एसिडिक होगा, नहीं, क्यों नहीं होगा वो देख लो। कार्बन के ऊपर negative charge, fluorine, fluorine and fluorine. यहां पे देखो भाई, ये नेगेटिव चार्ज यहां पे जाएगा क्या, यहां कोई बैक बॉन्डिंग नहीं है, यहां पे कोई बैक बॉन्डिंग नहीं है, तो ये उतना स्टेबल नहीं है। आप कहेंगे फ्लोरीन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो वो ये खींच लेगा, लेकिन उतनी स्टेबिलिटी नहीं आएगी ना जितना बैक बॉन्डिंग से आती है। इस वजह से क्लोरोफॉर्म मोर एसिडिक है। ये चीज आपको आनी चाहिए मेरे भाई, ठीक है। आगे बढ़ जाते हैं। इनऑर्गेनिक बेंजीन क्या होती है? इनऑर्गेनिक बेंजीन देखो कैसे लिखते हैं, B three N three H six, B three N three H six is borazine, या इसको लिखा जाता है बोराजीन, इसी को लिखा जाता है बोराजोल या इनऑर्गेनिक बेंजीन। अब देखो कैसे बनता है, यहां मान लो बोरॉन है तो अगला आपको बनाना नाइट्रोजन, अगला क्या बना नाइट्रोजन, नाइट्रोजन बनने के बाद फिर से आएगा बोरॉन, फिर से क्या आएगा बोरॉन, फिर से यहां पे क्या आ जाएगा नाइट्रोजन। इस तरीके से बना लो, अल्टरनेट करके लगाया। कितने हाइड्रोजन है, छह हाइड्रोजन, तो छह एटम है भाई। अरे इनऑर्गेनिक बेंजीन का मतलब एकदम बेंजीन की तरह बनाना है, एकदम बेंजीन की तरह बनाना मेरे भाई। बेंजीन ऐसे ही होता है ना कुछ, यस सर ऐसा ही होता है। यहां पर क्या बैक बॉन्डिंग पॉसिबल है? यस सर पॉसिबल है। कैसे पॉसिबल है बताओ। नाइट्रोजन के पास लोन पेयर है, नाइट्रोजन के पास लोन पेयर है, नाइट्रोजन के पास लोन पेयर है। अब देखो बोरोन के पास तीन ही बॉन्ड है, तो ये इलेक्ट्रॉन यहां पे डोनेट हो सकता है, ये इलेक्ट्रॉन यहां पे डोनेट हो सकता है, ये इलेक्ट्रॉन यहां पे डोनेट हो सकता है। तो इस तरीके से जो चीज बनी इसको इनऑर्गेनिक बेंजीन बोला जाता है। ये भी एरोमेटिक है और ये प्लेनर है और ये भी क्या है, यहाँ पे, अ, पोलैरिटी क्या होती है, जीरो होती है। ये नॉन पोलर मॉलिक्यूल होता है। इतनी बात को सम, इतनी बात तो समझ में आ गई होगी। यस, अगला देख लेते हैं, ब्रिज बॉन्डिंग। बस जल्दी खत्म होने वाला, ज्यादा टाइम बचा नहीं है, मतलब कि ये वाले टॉपिक के लिए। ब्रिज बॉन्डिंग देखो कैसे देखी जाती है, ध्यान से सुन लो भाई। ब्रिज बॉन्डिंग दो तरीके की होती है। अगर हमारे वाई के पास देखो लिखा रहेगा एक्स एक्स वाई थ्री, तो और अगर वाई के पास लोन पेयर है तो वो लोन पेयर इसको डोनेट कर देता है। अगर वाई के पास लोन पेयर है तो ये दोनों इस तरीके से डोनेट करके आपस में क्या करते हैं, गठबंधन करते हैं। कुछ हुआ ऐसा है, कि एक यूनिट ये था, एक यूनिट ये था, दोनों यूनिट ने अपने साइड एटम से क्या करा, इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट करवा दिए। अगर Y के पास इलेक्ट्रॉन पेयर होते हैं तो वो इसको डोनेट कर देते हैं। ऐसा होने पर इस X के पास 8 इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे, इस X के पास भी 8 इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे, मतलब इलेक्ट्रॉन की कोई नहीं कमी है, तो इसको कहते हैं इलेक्ट्रॉन प्रिसाइज मॉलिक्यूल। क्या कहते हैं? इससे जो बनता है मॉलिक्यूल उसको कहते हैं इलेक्ट्रॉन प्रिसाइज, प्रिसाइज मॉलिक्यूल। क्या बोलते हैं बोलो, सब लोग एक साथ बोलेंगे, क्या है ये? इलेक्ट्रॉन प्रिसाइज मॉलिक्यूल। ठीक है जी, यहां पर इलेक्ट्रॉन प्रिसाइज मॉलिक्यूल होगा। लेकिन यहां पर एक कंडीशन क्या है, अगर बी के पास कोई लोन पेयर नहीं है तो वो क्या करेगा, अपने सिग्मा बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन्स को यहां दे देगा, वो यहां के सिग्मा बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन्स को यहां दे देगा। सिग्मा बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन्स, देख रहे हो कितना बड़ा डोनेशन चल रहा है। सिग्मा बॉन्ड के बॉन्ड कब जाएंगे, जब बी के पास कोई लोन पेयर नहीं है। If B has no lone pair, अगर लोन पेयर नहीं है और ये एक दूसरे के साथ जुड़ना चाहते हैं तो ये तरीका है। लेकिन अगर वाई के पास लोन पेयर तो इलेक्ट्रॉन दे देगा, आठ आठ हो जाएंगे, मतलब ये इलेक्ट्रॉन प्रिसाइज है। लेकिन यहां पर देखो क्या है, वही इलेक्ट्रॉन जो बॉन्ड के अंदर था वही तुम यहां लेते हो, यहां लेते हो, तो क्या कभी ए के पास 8 इलेक्ट्रॉन हो पाएंगे? नहीं हो पाएंगे। इसका मतलब ये इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट मॉलिक्यूल्स हैं। ये क्या है? ये इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट मॉलिक्यूल है। एग्जांपल के तौर पे देख लीजिए, A L C L three, A L C L three में एल्युमिनियम के पास इलेक्ट्रॉन्स थे तो ये इनको दे देंगे, इस वाले A L C L three का जो ये वाला एल्युमिनियम है वो इनको इलेक्ट्रॉन दे देगा। तो इस तरीके से डायमर का फॉर्मेशन होगा। जो A L C L three था वो क्या हो गया, दो बार आपको कनेक्ट होता हुआ दिख रहा है, इसका मतलब ये है A L two C L six. अगर कोई पूछे A L two C L six electron deficient है या प्रिसाइज, कहना इलेक्ट्रॉन प्रिसाइज है, क्योंकि साइड एटम के पास लोन पेयर थे और उसने इलेक्ट्रॉन दे दिए हैं। बताओ भाई मामला क्लियर है? Yes sir. और जो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होते हैं वहां पर एक शब्द यूज होता है बनाना बॉन्डिंग, एंड इतनी बात समझ में आ गई क्या यूज होता है, बनाना बॉन्डिंग। अब एक बात देखो, शब्द आप पूछ सकते हैं कि सर ये ब्रिज बॉन्डिंग क्यों लिखा गया? अरे भैया दोनों के बीच में क्या हो रहा है, ये साइड एटम एक ब्रिज का काम कर रहे हैं, इसका मतलब यहां पे ब्रिज बॉन्डिंग हो रही है। ये सेम कहानी यहां पे भी है। एग्जाम्पल के तौर पे आप ये ले लीजिए, एग्जाम्पल के तौर पे आप ये ले लीजिए, बी एच थ्री है, यहां पे क्या करिए, इस तरीके से बॉन्ड बना दीजिए, इन दोनों के बीच में बॉन्ड बना दीजिए। एक्चुअली क्या हुआ है, यहां के सिग्मा के इलेक्ट्रॉन यहां पर वैकेंट ऑर्बिटल जो है उसके अंदर चले गए, यहां वाला इसके वैकेंट ऑर्बिटल के अंदर चला जाता है, तो ये बन जाता है। ठीक है जी, एकदम क्लियर है। यहां पर जो बॉन्डिंग होती है, यहां पर एक बार देख लो, एक बार देखो सारे लोग यहां पे, एक सेंटर, दो सेंटर, तीन सेंटर, यहां क्या है, तीन सेंटर, एक दो तीन, यहां पर टोटल तीन सेंटर है और तीन सेंटर पे आप देख रहे हो दो ही इलेक्ट्रॉन है, यही वाला इलेक्ट्रॉन तो इधर लेके गए थे, इसका मतलब तीन इलेक्ट्रॉन, सॉरी तीन सेंटर दो इलेक्ट्रॉन का बॉन्ड, इसीलिए इसको इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट बॉन्ड कहते हैं, क्योंकि दो बॉन्ड के लिए भैया, दो बॉन्ड के लिए तो चार इलेक्ट्रॉन चाहिए, लेकिन यहां पे दो ही इलेक्ट्रॉन, इसलिए इसको इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट कहते हैं और इसी को बनाना बॉन्ड भी कहते हैं। क्या कहते हैं? बनाना बॉन्ड भी कहते हैं। वो कहते हैं बनाना बॉन्ड इसलिए हो जाता है क्योंकि यहाँ पे इनकी शक्ल थोड़ी मैच करती है। आगे शायद मिलेंगे ये चीज आपको, आगे देख लेते हैं। B E C L two के केस में एग्जांपल देखना, ये इलेक्ट्रॉन इनको देंगे, ये इलेक्ट्रॉन इनको देंगे। इसी तरीके से और ज्यादा, मतलब यहाँ पे क्या है, पॉलीमर बनाए जा सकते हैं, इस तरीके से पॉलीमर बनाए जा सकते हैं, ठीक है। तो सामने से यहाँ भी इलेक्ट्रॉन आएगा, मतलब एक और होगा तो ये भी इलेक्ट्रॉन देगा, सामने से होगा तो इनको भी इलेक्ट्रॉन मिलेगा, ठीक है। तो इस तरीके से बहुत सारी यूनिट्स एक साथ जुड़ जाएंगी, एक साथ बहुत सारी यूनिट जुड़ जाएंगी, तो उसको बोलते हैं वहां पर पॉलीमर का फॉर्मेशन हो जाएगा। एन की वैल्यू बहुत ज्यादा है, ठीक है। इतनी बात समझ में आ गई है क्या? इतनी बात समझ में आ गई है, कोई दिक्कत तो नहीं है। ये वाले एग्जाम्पल आ गए, ये भी आ गए, सिमिलर, ये सिमिलर ही है, बोरॉन की जगह पे एल्युमिनियम लिख दिया बस। चलिए भैया आप डाइबोरेन देख लेते हैं। डाइबोरेन में क्या भैया, डाइबोरेन का मतलब क्या, बोरेन होता है बी एच थ्री, जैसे सी एच थ्री होता है मिथाइल, फिर सिलाइल, इस तरह की इसको बोलते हैं बी एच थ्री को तो बोरेन, क्योंकि एल्केन होता ना, एल्केन में कार्बन से चार हाइड्रोजन जुड़े हुए क्योंकि वैलेंसी उतनी ही है, है ना। यहाँ पे क्या तीन ही है, तो यहाँ पे बी एच थ्री दो बार हो गया तो ये डाइबोरेन, इसको लिखते हैं बी टू एच सिक्स। अब बी टू एच सिक्स में देखना भाई ध्यान से, बी टू एच सिक्स में दो बोरोन हमने बनाए, ये क्या है, ये दो बोरोन बनाए, दो बोरोन पे देखिएगा ये हाइड्रोजन आकर के लग रहे हैं, हाइड्रोजन आकर के लग रहे हैं भाई, यहाँ पे चार हाइड्रोजन इस तरीके से लगेंगे, एक बोरोन पे दो हाइड्रोजन इस तरीके से, इस तरीके से। अब क्या होगा, दोनों के बीच में, दोनों के बीच में एक हाइड्रोजन आएगा और यहाँ पे दोनों के बीच में ये हाइड्रोजन आएगा। देखना भाई ध्यान से, ये किनारे वाले को हम कहते हैं terminal hydrogen, terminal hydrogen, terminal hydrogen, terminal hydrogen. जो रेड वाले हैं उनको कह देते हैं ब्रिज, क्योंकि यहां पर क्या हो रहा है, दो एटम के बीच में ये ब्रिज का काम कर रहा है, तो इसलिए ब्रिजिंग हाइड्रोजन बोला जाता है। ठीक है जी, इतनी बात समझ में आ गई है? यस सर, समझ में आ गई है। अब देखो यहां पे क्या है, यहां पे इस तरीके से इनके बीच में बॉन्ड बना हुआ है। ठीक है जी, इतनी बात समझ में आ गई। ये किनारे किनारे वाले कौन है, टर्मिनल, और बीच वाले हो जाएंगे ब्रिज। ठीक, समझ बात आ गई। अच्छा, अब एक चीज देखने में आ रहा है कि भैया इस बोरॉन के किनारे चार बॉन्ड है, अगर चार बॉन्ड है तो sp3 हाइब्रिडाइजेशन होना चाहिए। क्या होगा भैया, चार बॉन्ड है तो sp3 हाइब्रिडाइजेशन होना चाहिए। तो बोरॉन के लिए देखो क्या होगा, यहां पे एक इलेक्ट्रॉन, यही होगा ना, यही होगा ना भाई, एक्साइटेड स्टेट में हमने इसको मर्ज कर दिया। जब मर्ज करेंगे तो यहां पर sp3 एक दो तीन चार, sp3 हाइब्रिडाइजेशन होगा, sp3 होगा तो एक दो तीन, और यहां पे क्या है, तो वैकेंट हो जाएगा। देखो एक sp3 वैकेंट हो जाएगा, क्लियर है। देखो हुआ क्या है, बोरॉन के पास चार sp3, एक दो तीन चार, चार sp3, एक बोरॉन और है, उसके पास भी चार sp3, क्या है भैया, चार sp3। दोनों बोरॉन के पास sp3 हाइब्रिड ऑर्बिटल्स हैं, नो डाउट, लेकिन जो हाइड्रोजन जो बीच में लगा है उसका क्या है, वन एस, तो ये हाइड्रोजन का वन एस है, ये जो हाइड्रोजन है का क्या है, बीच में वन एस है। ठीक है जी, ये बात समझ में आई क्या? तो बीच में ये क्या है, बोरॉन ने अपना sp3 हाइब्रिड ऑर्बिटल दिया, फिर वन एस और sp3।
इस ओवरलैपिंग से बीच वाला बॉन्ड बनता है। तो three centre two electron bond कैसे बन रहा है? बोरॉन ने अपना sp3 दिया है, हाइड्रोजन ने अपना 1s दिया है, फिर से बोरॉन ने अपना sp3 दिया है, तो इस तरीके से बॉन्ड का फॉर्मेशन हो रहा है। क्लियर है जी? यहां पर देखो, ध्यान से देखो, LT का मतलब क्या होता है कि टर्मिनल पर जो ये बॉन्ड लेंथ है ये LT है, ये वाला जो है वो वाला क्या है, L आगे आएगा LB है। LB मतलब समझते हो, LB है, L मतलब लेंथ, लेंथ जो कि जुड़ा हुआ ब्रिज से, लेंथ जुड़ा हुआ है जो कि ब्रिज से। थोड़ा सा बड़ा है भाई चैप्टर, है ना, इसको आप इसी तरीके से पढ़ सकते हैं, तभी आराम समझ में भी आएगा। तो देखा क्या जाता है, आप बताइए, यहां पे तो अच्छी बॉन्डिंग हो रही है भाई, यहां पे sp3 था, sp3 क्या हुआ, 1s के साथ मिलकर के अच्छी बॉन्डिंग कर रहा है। अगर बॉन्ड अच्छा बना, ओवरलैपिंग अच्छी हुई, तो ये लेंथ छोटी हो जाएगी, ये लेंथ छोटी हो जाएगी। लेकिन यहां पे देख रहे हो, यहां पे डिस्टर्बेंस है, यहाँ पे अच्छे तरीके से ओवरलैप थोड़ी हो पा रहा है, है ना, तो यहाँ पे, यहाँ पे लेंथ बड़ा आएगा, तो बीच वाले का लेंथ बड़ा आता है। अब एक चीज बॉन्ड एंगल देखते हैं, अगर मैं मान लूं कि ये जो थीटा है वो थीटा बी है और ये वाला थीटा थीटा टी है, क्योंकि क्या हो रहा है, ये टर्मिनल हाइड्रोजन के बीच का है तो टी लिख दिया, ये ब्रिजिंग हाइड्रोजन के बीच का है तो इसलिए बी लिख दिया। आप बताइए बड़ा कौन है? अरे सर सिंपल दिख रहा है, ये तो एक स्क्वायर टाइप का दिख रहा है, तो ये करीब करीब 90 डिग्री आएगा और ये करीब करीब 120 डिग्री आता है। ठीक है जी, 120 डिग्री आता है। तो बताइए एल टी और एल बी में बड़ा कौन होगा? इन दोनों में एल बी छोटा होगा, क्योंकि ये वाला अप्रोक्सीमेट 90 डिग्री के आसपास आता है और ये वाला 120 डिग्री के आसपास आता है। क्लियर है? चलो भैया बी एच थ्री हमने खत्म कर दिया। ये तो आप खुद बनाएंगे, I to C L six खुद बनाएंगे। एक बार चाहें तो मैं हिंट के तौर पे बता देता हूं, ये आपस में कनेक्ट हो जाएंगे, ये इलेक्ट्रॉन दे रहे हैं, ये इलेक्ट्रॉन दे रहे हैं, इनके ऊपर भी क्या होगा, एक लोन पेयर। ये आपका होमवर्क है, आप एक बार देख लेंगे बस, ठीक है। इस तरीके से आपसे पूछा गया number of atoms in same plane, same plane में बताइए कितने एटम्स हैं। ये अभी मैंने बताया नहीं इसलिए बता देता हूं। देखो 1 2 3 4 5 6 7 7 8, ये सबके सब एटम्स क्या है, प्लेन में है, और इस प्लेन के ऊपर एक लोन पेयर, एक नीचे, एक इधर, एक इधर। ठीक है जी, ये आपका होमवर्क है, आप खुद बनाएंगे। ठीक है, अब आते हैं एमओटी के ऊपर। आ जाओ भाई, जो ढूंढ रहे थे एमओटी आ गया भैया आपका। एमओटी के बारे में क्या लिखा हुआ है? मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थियरी क्या है? Quantum mechanical theory of chemical bonding. Quantum mechanical model का मतलब क्या है कि यहां पर हम वेव फंक्शन साई वगैरह यूज करते हैं। Quantum mechanical, quantum mechanical theory भैया साई यूज किया जाएगा। ठीक है जी, पढ़ा दिया जाए। पहले बताओ जोश हाई है तो बढ़ाया जाए। चलें भैया शुरुआत करें, यहां से नंबर बटोरेंगे बहुत। करें भैया।
एमओटी क्या है? क्वांटम मैकेनिकल मॉडल है। क्वांटम मैकेनिकल शब्द आपने कहां पे सुना था? जब हम श्रोडिंगर वेव इक्वेशन सुन रहे थे, वहां पे हम इलेक्ट्रॉन से रिलेटेड एसोसिएटेड एक वेव फंक्शन साई पढ़ा करते थे और हम ये कहते थे कि अगर आपने साई का स्क्वायर कर दिया तो वो ऑर्बिटल को रिप्रेजेंट करने लग जाएगा। ये बात समझ में आ रही है? यस सर। अब यहां पे देखें भैया ध्यान से सारे लोग, दो मिनट लूंगा सबको समझ में आ जाएगा। देखो एक वेव फंक्शन है, ये ये हमारा एक वेव है, ठीक है, ये एक वेव है जिसका एक वेव फंक्शन मैं साई ए ले रहा हूं, एक वेव है जिसका वेव फंक्शन मैं साई ए ले रहा हूं, ठीक है जी। तो ये मान लो प्लस है और ये माइनस है, वेव को ऐसे दिखाया जा सकता है ना? यस सर। तो ये पॉजिटिव ये नेगेटिव है। अगर मैं कहूं कि दोनों वेव ने कंस्ट्रक्टिव ओवरलैप किया है, अच्छी मर्जिंग करी है, तो वहां पे क्या होगा? ये जो एम्पलीट्यूड है वेव्स के वो ऐड हो जाएंगे। बोलो भाई हो जाएंगे कि नहीं हो जाएंगे? हाँ सर हो जाएंगे। तो ये प्लस हो जाएगा और ये माइनस हो जाएगा। और अगर ये साई ए है, नीचे वाला वेव जो इससे मिलने आया वो साई बी है, तो बताइए रिजल्टेंट कैसे लिखा जाएगा? सर आपने यहां पे कहा कि यहां पे कंस्ट्रक्टिव होगा, इसका मतलब psi A plus psi B होगा। कंस्ट्रक्टिव का मतलब ये देखो एम्पलीट्यूड ऐड होते हुए हमें यहां पे नजर आ रहे हैं, तो रिजल्टेंट वेव कुछ ऐसा दिखेगा। बोलो भाई, बोलो भाई रिजल्टेंट वेव कुछ ऐसा दिखेगा क्या? यस सर दिखेगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है, समझ में आया है। अगली चीज देखना, लेकिन अगर मैं कहूं कि मेरे पास एक वेव है, उसके लिए भी मैं साई ए लिख रहा हूं, ये प्लस है ये माइनस है, लेकिन अब की बार वाले का देखो ये क्या है, ये प्लस है और ये क्या है, ये प्लस है और ये माइनस है। एक मिनट, ये क्या है, माइनस है और ये भाई साहब प्लस है, ये माइनस होगा और ऊपर वाला प्लस। तो अगर ये साई ए है और ये साई बी है तो इनके मर्जिंग से क्या होगा सर? सीधी लाइन आएगी अगर इनके एम्पलीट्यूड सेम हुए। अगर एम्पलीट्यूड सेम नहीं हुए और मैं कहूं इस वाले का एम्पलीट्यूड थोड़ा बड़ा होगा तो ये कुछ ऐसा पतला दुबला सा आएगा। क्यों? क्योंकि जिसका जो रिजल्टेंट निकलेगा उसमें आप साई ए माइनस साई बी लिखोगे। यहां पे कंस्ट्रक्टिव ओवरलैप नहीं हुआ, डिस्ट्रक्टिव ओवरलैप हुआ है, क्योंकि प्लस और माइनस की वजह से। अगर मान लो ये एम्पलीट्यूड बड़ा होगा तो रिजल्टेंट में थोड़ा सा छोटा दिख जाएगा, और क्या होगा, इससे ज्यादा कुछ पॉसिबल है क्या? बोलो भाई सभी लोग, इतनी बात समझ आई क्या? मेरी समझ से समझने में कोई दिक्कत नहीं होगी। अब मैं आपको ले चलता हूं ऑर्बिटल की तरफ। किसकी तरफ? ऑर्बिटल की तरफ। वहां पे भैया दिमाग और ध्यान लगाना। देखो हमारे पास क्या है, एक एस ऑर्बिटल दूसरा एस ऑर्बिटल है, दोनों मिलकर के मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनाते हैं। ये हमने वीबीटी में ही सीख लिया था। लेकिन यहां पे देखना, एक ऑर्बिटल को कैसे लिखा जाता है, साई ए स्क्वायर, दूसरे ऑर्बिटल को कैसे लिखा जाता है, साई बी स्क्वायर लिखा जाता है क्या? यस सर, वेव फंक्शन का स्क्वायर होते ही वो ऑर्बिटल को रिप्रेजेंट करने लग जाता है। तो यहां पर कैसे लिखोगे? रिजल्टेंट का स्क्वायर करो, रिजल्टेंट का स्क्वायर क्या आएगा? अरे ये आएगा psi A plus psi B, इसका स्क्वायर आएगा कि नहीं आएगा?
अरे बोलो आएगा कि नहीं आएगा? यस सर आएगा। अगर आएगा तो इसको ओपन करो, लिखा जाएगा psi A square plus psi B square, अगला टर्म होगा two psi A into psi B. क्या आएगा? Two psi A into psi B. एक बात तो समझ में आ गई कि जब दो ऑर्बिटल आपस में ओवरलैप कर रहे थे तो देखो भैया ये psi A square psi B square तो यहां पे प्रेजेंट है, लेकिन एक एक्स्ट्रा टर्म आ जाता है, इसको कहते हैं ओवरलैप इंटीग्रल। क्या? Overlap integral. ओवरलैप की वजह से दोनों न्यूक्लियाई के बीच में इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ती हुई नजर आ रही है। अरे दोबारा सुनो इस लाइन को, दोनों क्या थे फैक्टर जब आपस में मिले, कौन कौन से ओवरलैप करे, psi A square and psi B square. जब ये आपस में ओवरलैप करेंगे तो भैया रिजल्टेंट के तौर पे बीच में इलेक्ट्रॉन डेंसिटी दोनों न्यूक्लियस के ज्यादा मिलेगी। ये टर्म बताता है कि इनके बीच में इलेक्ट्रॉन डेंसिटी थोड़ी सी बढ़ जाएगी, दोनों न्यूक्लियाई के बीच में इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ गई। अगर दो न्यूक्लियस के बीच में इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी बढ़ रही है, इसका मतलब वो चीज स्टेबल हो रहा है। क्यों? क्योंकि तब ये न्यूक्लियाई और करीब आ सकते हैं। अगर वो और करीब आ सकते हैं इसका मतलब है खुद को वो स्टेबल कर रहे हैं। अगर वो और करीब आ सकते हैं इसका मतलब वो और स्टेबल हो रहे हैं। अगर कोई चीज स्टेबल हो रही है तो इसका मतलब वहां से एनर्जी निकली होगी, वहां से एनर्जी क्या हुई होगी, निकली होगी। अगर कहीं से एनर्जी निकल रही है तो उस चीज का, उस सिस्टम का, उस स्पीसीज का एनर्जी लोअर हो जाएगी, कम हो जाएगी, क्योंकि उसने अपने अंदर से एनर्जी निकाल दिया है। तो आप बोलोगे, आप बोलोगे क्योंकि यहां पर स्टेबिलिटी आ रही है तो इसकी एनर्जी कम होगी, इस वाले की एनर्जी क्या होगी बोलो, कम होगी। इतनी बात समझ में आ गई क्या? यस। आप समझ लो, एक चीज बताता हूं, ये एक एटॉमिक ऑर्बिटल है, ये भी एक एटॉमिक ऑर्बिटल है, ये जो बना ये किसी मॉलिक्यूल का ऑर्बिटल है, इस वजह से ये मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है, ये मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है। अब एक बात सुनो, एस ऑर्बिटल एस ऑर्बिटल आपस में मिलके क्या बनाएंगे, हमेशा सिग्मा बॉन्ड बनाएंगे, इसलिए लिखा जाएगा sigma molecular orbital, sigma bonding molecular orbital, क्योंकि इससे बॉन्ड का फॉर्मेशन होगा तो इसके लिए शब्द यूज किया जाएगा सिग्मा बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल। और इसकी एनर्जी क्या होती है, कम होती है। क्यों होती है, चीज समझ में आ गई है, चीज समझ में आ गई है, यस सर। अगली चीज सुनना, अगली चीज सुनना, ये मान लो मेरे पास एक, अ, एटॉमिक ऑर्बिटल है, ये इस पर मान लो प्लस फेज है और इस पर क्या है, माइनस फेज है। एमओटी कहता है कि सिर्फ ये मत मानो कि यहां पर देखो, एमओटी क्या कहता है, एमओटी कहता है सिर्फ ये मत मानो कि यार यहां पर पॉजिटिव फेज है, पॉजिटिव फेज है, दोनों मिलकर के सिर्फ पॉजिटिव वाले ही देंगे। मतलब ये तो होगा ही जो वीबीटी में हुआ करता था, लेकिन एमओटी कहता है कि भैया आदमी सिर्फ अच्छे नहीं होते, ऐसा नहीं होता कि कंस्ट्रक्टिव ओवरलैप हो गया और इलेक्ट्रॉन डेंसिटी दोनों न्यूक्लियाई के बीच में बढ़ गई, सिर्फ ऐसा नहीं होता। इस सृष्टि में हरामखोर टाइप के लोग भी हैं, वहां पे वो आपका घाटा करवाते हैं। डिस्ट्रक्टिव ओवरलैप भी साथ साथ आपकी जिंदगी में चलता है। पाप और पुण्य ये दोनों एक सिक्के के पहलू हैं, एक साथ चलेंगे, समझ रहे हो कहानी को तुम? यस, तो वो पुण्य को अब कंसीडर कर रहा है, सॉरी पाप को, पुण्य को कर चुका है कि इलेक्ट्रॉन डेंसिटी दोनों न्यूक्लियाई के बीच में बढ़ेगी। अब की बार देखो, अब की किसकी बारी है? पाप की बारी है। सुनना क्या है, ये है साई ए स्क्वायर, ये कौन है? साई बी स्क्वायर, ठीक है जी। ये है क्या? वन एस ऑर्बिटल, ये दूसरा वाला वन एस ऑर्बिटल, इतनी बात ठीक है। ये दोनों आपस में ओवरलैप करेंगे। अब एक प्लस है एक माइनस है, तो समझना इसको निकालने का तरीका क्या है। तो रिजल्टेंट क्या आएगा? आप कहेंगे सर यहां पे जो रिजल्टेंट आएगा वो मैं यहां लिख देता हूं, psi A minus psi B. बोलो भाई, यहां पे जो आएगा वो साई, अरे यहां से रिजल्टेंट देखो ना, psi A minus psi B था, तो psi A minus psi B का स्क्वायर कराओगे तभी तो ऑर्बिटल्स के बारे में पता चलेगा। ये तो वेव फंक्शंस हैं, वेव फंक्शन के स्क्वायर करने से एटॉमिक ऑर्बिटल या मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल पैदा होते हैं। तो जो यहां पर मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल आएगा वो इससे आएगा, psi A square minus psi B square. तब आप देखोगे psi A square plus psi B square minus two time psi A into psi B. आपको क्या नजर आया? आपको कुछ नजर आया? आपको नजर आया कि दो ऑर्बिटल जब आपस में मिले तो यहां पे टर्म तो दिख रहा है psi A square psi B square का, लेकिन एक एक्स्ट्रा टर्म आ गया। लेकिन अब की बार ये एक्स्ट्रा टर्म माइनस में है, इसका मतलब अब दोनों न्यूक्लियाई के बीच में इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम होगी। अब दोनों न्यूक्लियाई के बीच में इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम होगी, तो देखना क्या होगा, देखना भैया क्या होगा ध्यान से। ये एक न्यूक्लियाई है, ये एक न्यूक्लियाई है, इन दोनों न्यूक्लियाई के बीच में इलेक्ट्रॉन डेंसिटी आपको नहीं बनानी है। इसी से पता चलता है कि यहां पे ये बॉन्ड नहीं बन रहा है, बल्कि बॉन्ड का एक विरोध हो रहा है। क्या हो रहा? बॉन्ड का विरोध। क्या बोला जा रहा है? दोनों न्यूक्लियाई के बीच में इलेक्ट्रॉन डेंसिटी नहीं लानी है मेरे भाई। जब आप ये वाली ओवरलैपिंग कराएंगे तो क्या बताया, प्लस फेज यहां पे और माइनस फेज इसमें, प्लस फेज यहां पे, माइनस फेज मेरे भैया इसमें। अगर प्लस माइनस है तो दोनों के न्यूक्लियाई के बीच में इलेक्ट्रॉन डेंसिटी नहीं आएगी। क्या आपको यह बात समझ में आ गई? और इसको नाम दिया गया कि यह बॉन्डिंग का विरोध करता है, इसलिए एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है। क्या ये, इसको नाम दिया गया कि ये एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है। बोलो भाई, इतनी बात समझ में आई? इतनी बात समझ में आई कि यार ये एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है, एकदम मामला क्लियर है? Yes sir, anti bonding molecular orbital है। अंतर क्या है सर? अरे भैया यहां पे क्या हुआ, दोनों न्यूक्लियाई के बीच से तुमने इलेक्ट्रॉन हटा दिए, इलेक्ट्रॉन का क्लाउड हटा दिया। अगर इलेक्ट्रॉन क्लाउड हट गए तो दोनों न्यूक्लियस पे पॉजिटिव चार्ज है, ये आपस में सर फोड़ेंगे। अरे दोनों पर पॉजिटिव चार्ज है तो रिपल्सन हावी होने लग जाएगा। यहां बॉन्डिंग नहीं बल्कि बॉन्डिंग का विरोध हो रहा है, इसलिए इसका नाम एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है। और दोनों न्यूक्लियाई के बीच में इलेक्ट्रॉन डेंसिटी के कम होने की वजह से यहां पर रिपल्सन बढ़ेगा, रिपल्सन बढ़ेगा तो आप कहेंगे इस एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल की जो एनर्जी है वो भी बढ़ेगी, क्योंकि जहां कहीं भी रिपल्सन होता है वहां पे एनर्जी हाई होती है, जहां पे क्या बोला मैंने? रिपल्सन होता है, वहां पे एनर्जी हाई होती है, तो एंटी बॉन्डिंग की एनर्जी ज्यादा होगी लेकिन बॉन्डिंग की एनर्जी कम होगी। शायद आपने पहली बार ये चीज सीखी होगी इस तरीके से। समझ में आया? अभी तक पढ़ाया जो था वो सब समझ आया? यस सर, आनंद आया। अब आगे बढ़ जाइए। मामला क्लियर है सर? सुपर डुपर क्लियर है। अच्छा जी, अब एक चीज और सीखिएगा, जब दो लोग प्यार मोहब्बत से ये चीज बनाते हैं तो हाँ अच्छी खासी एनर्जी वहां से निकलेगी, अच्छा खासा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है। लेकिन बेटा याद रखना, जब दो लोगों के बीच में तकरार होता है ना, प्लस और माइनस हो जाता है, दो लोगों के बीच में तकरार होता है, प्यार नहीं तकरार होता है ना मेरे भाई, तो इंतकाम देखेगी तक मामला जाता है। इंतकाम देखेगी मतलब कि जब रिपल्सन होता है तो भैया बहुत अच्छे तरीके से रिपल्सन होता है, जितनी मोहब्बत होती है ठीक ठाक हो जाती है, लेकिन रिपल्सन के टाइम पे आदमी समझ रहे हो खून सवार रहता है खोपड़ी में। इसका मतलब क्या कहना चाह रहा हूं, रिपल्सन ज्यादा, बहुत ज्यादा रिपल्सन बहुत ज्यादा होता है तो एनर्जी उसकी बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। तो एंटी बॉन्डिंग की जो एनर्जी है वो बहुत ज्यादा होती है with respect to even atomic orbitals, atomic orbital. बस इस लाइन को दिमाग में रखना, मैं आगे समझाऊंगा। यह बहुत शानदार कॉन्सेप्ट है, बहुत शानदार, कि रिपल्सन होगा तो इंतकाम देखेगी तक जाएगा, नहीं तो भैया कहां तक जाएगा देख लो, है ना, गली मोहल्ले तक रह जाएगा। ठीक है जी, आगे देखते हैं। आगे की कहानी है एसएस और ओवरलैपिंग एंड सिमेट्री टर्म। देखो भैया, ये मैंने आपको पढ़ा दिया, इसमें कोई दर्द तो नहीं है किसी को। अरे इस पर पॉजिटिव फेज है, इस पर पॉजिटिव, और ये बन गया पॉजिटिव। तो ये मैंने क्या बनाया, sigma bonding molecular orbital, sigma bonding molecular orbital. अब यहां पे हमें एक सिमेट्रिक टर्म सीखना होता है जिसको बोलते हैं जी रेड। क्या बोलते हैं? जी रेड। और एक क्या होता है, unzeraed. Gerade and ungerade, note down करिए तब तक। ठीक है भाई, यहां पे देखना क्या हुआ, ध्यान से सुनेंगे। अब ये जीरेड अनजीरेड को कैसे डिफाइन किया जाता है, इस सिमेट्रिक टर्म को कैसे बताया जाता है, सीख लो। यहां पे दोनों न्यूक्लियस के बीच में एक ऐसा पॉइंट ढूंढना है, ध्यान से सुनना, दोनों न्यूक्लियस के बीच में एक पॉइंट ढूंढना है जहां से कहीं किसी भी तरफ 180 डिग्री पर जाइए, यहां पर जाइए, इसके पीछे जाइए, अगर आपको हर तरफ सेम फेज मिलता है, देखो भैया ये पूरा यार दोनों ही पॉजिटिव पॉजिटिव थे, ओवरलैप कर गए, तो इस पूरे का पॉजिटिव फेज होगा। अगर पॉजिटिव फेज होगा तो आप क्या बोलेंगे, अगर सबके सब पॉजिटिव फेज होगा तो आप बोलेंगे कि अगर inter nuclear distance, sorry inter न्यूक्लियर के बीच में, सॉरी एक मिनट, दोनों न्यूक्लियस के बीच में अगर हम एक ऐसा पॉइंट लें जिससे हम क्या करें 180 डिग्री पर किसी भी डायरेक्शन में जाएं और अगर हमें सेम फेज मिलता है तो वो कहा जाएगा कि वो चीज सिमेट्रिकल है। वो चीज कैसी है? सिमेट्रिकल है। दोबारा बता देता हूं इस लाइन को, मैंने क्या बोला, दोनों न्यूक्लियाई के बीच में एक पॉइंट ले लो, इसको कहते हैं सेंटर ऑफ सिमेट्री। इसको क्या कहते हैं? Centre of symmetry. अगर सेंटर ऑफ सिमेट्री प्रेजेंट है तो वो बोला जाता है जीरेड है। सेंटर ऑफ सिमेट्री प्रेजेंट है तो वो कैसा है? जीरेड। दोबारा सुन बता देता हूं, सेंटर ऑफ सिमेट्री प्रेजेंट है तो उसको क्या बोला जाता है कि वो जीरेड है। ठीक है जी। अब देखो दोनों के बीच में एक पॉइंट लिया, एक सेंटर लिया, सेंटर से अगर मैं इस तरफ आऊंगा तब भी ये पॉजिटिव फेज है, इधर जाऊंगा तब भी ये पॉजिटिव फेज है। क्यों? क्योंकि पूरे ऑर्बिटल में ही पॉजिटिव फेज है। तो आप किसी भी डायरेक्शन में जाएंगे आपको पॉजिटिव फेज ही मिलेगा। इसका मतलब ये पॉइंट एक सेंटर ऑफ सिमेट्री है। अगर वो पॉइंट सेंटर ऑफ सिमेट्री है तो बोला जाएगा सिग्मा बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल जो है वो कैसा है? जी रेड है। इसको सिग्मा जी लिख करके समझाया और बताया जाएगा। इतनी बात पच गई हो तो बताइए, इतनी बात पच गई हो तो बताइए, ये बात समझ में आ गई है? Yes sir. अगली चीज देखिएगा, अगले में क्या था? एक में प्लस था, दूसरे में क्या था? माइनस। एक में प्लस, दूसरे में माइनस। अगर ओवरलैप करेंगे तो इधर प्लस, इधर क्या है मेरे भाई? माइनस। निकालने का तरीका क्या सिखाया? दोनों न्यूक्लियाई के बीच में, दोनों न्यूक्लियाई के बीच में एक पॉइंट बनाइए, दोनों न्यूक्लियाई के बीच में एक सेंटर बनाइए। सेंटर से आप इधर देखिए लेफ्ट आइए तो पॉजिटिव मिला, राइट जाइए माइनस मिला। इसका मतलब क्या हुआ? ये सेंटर ऑफ सिमेट्री नहीं है क्योंकि उस पॉइंट के हर तरफ सेम फेज नहीं है। इधर जाने पर पॉजिटिव फेज है, इधर जाने पर नेगेटिव फेज है। अगर फेजेस अपोजिट होंगे तो ये अनजीरेड बोले जाएंगे। क्या बोला जाएगा? अनजीरेड बोला जाएगा। बोला जाएगा क्या? ये अनजीरेड है। और ये है कौन? ये है sigma anti bonding molecular orbital. इसके लिए लिखा जाता है सिग्मा स्टार और इसी के लिए लिखा जाता है सिग्मा अनजीरेड। अनजीरेड का मतलब यू लिखना है, सिग्मा यू। तो यहां पर सिग्मा अनजीरेड। क्या आपको इतनी बात समझ में आई? ये कहीं भी लगाया जा सकता है, हर तरफ जितना भी हम पढ़ाएंगे सब में लगा करके आप निकाल सकते हो। मुझे नहीं लगता कोई समस्या आने वाली है। अरे जीरेड का मतलब सेंटर ऑफ सिमेट्री प्रेजेंट है, अनजीरेड का मतलब सेंटर ऑफ सिमेट्री प्रेजेंट नहीं है। अगर मॉलिक्यूल में आप देख रहे हो अपने एटॉमिक ऑर्बिटल में, अपने एटॉमिक ऑर्बिटल के मर्ज होने के बाद जो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बना उसके दोनों न्यूक्लियाई के बीच में एक ऐसा सेंटर मिल पा रहा है जिससे लेफ्ट राइट किसी भी तरफ जाओ और वहां 180 डिग्री पर जाने पर सेम फेज मिलता है तो सेंटर ऑफ सिमेट्री है, अदरवाइज नहीं है। और अगर सेंटर ऑफ सिमेट्री है तो वो जीरेड, अगर नहीं है तो अनजीरेड बोला जाएगा। यहां तक की बात समझ आई क्या? यस सर। अगला देख लेते हैं।
फॉर्मेशन ऑफ H2, बहुत देर से यही सीख रहे हैं लेकिन इसको ढंग से सीख लेते हैं। क्या बताया हमने कि हमारे पास वन एस है, ये हमारे पास वन एस है, ये देखिए भैया हाइड्रोजन, ये भी वन एस है, दोनों वन एस ने आपस में गठबंधन किया तो यहां पर क्या बन गया, बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल। ये कौन है, ये सिग्मा बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल। ये कौन है, सिग्मा बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल। अगर मान लो ये वन एस था, ये वन एस था, तो इसको इस तरीके से भी लिखा जाएगा कि भैया sigma one S. Sigma one S का मतलब क्या होता है कि दोनों ने आपस में मुलाकात करके अपनी एनर्जी डाउन कर ली है और ये क्या हो गए, सिग्मा बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल हो गए। लेकिन यही दोनों उसी समय क्या होंगे, एक एंटी बॉन्डिंग भी बनाएंगे। तो ये क्या बन गया, एंटी बॉन्डिंग। तो इसको लिखते हैं sigma anti bonding molecular orbital. दोबारा सुन ले, ध्यान सुन ले, ये क्या होगा, sigma anti bonding molecular orbital. और आप यहां पे जानते हैं इसको क्या लिखते हैं, सिग्मा यू, और यहां पे इसके लिए लिखा जाएगा सिग्मा जी। तो सारी चीजें निपट गई, इतनी बात समझ में आ गई। अच्छा अब एक बात बताओ, ये यहां पे एनर्जी इतनी ही ड्रॉप हुई, लेकिन यहां पर देखो एनर्जी बहुत बढ़ गई। मैंने बताया था, मैंने बताया कि था कि दो न्यूक्लियाई जब आपस में रिपल्सन करने लग जाते हैं तो इंतकाम तक ले गए भैया। ये अब अपनी एनर्जी क्या कर रहे हैं, हाई कर रहे हैं। तो एंटी बॉन्डिंग की एनर्जी ज्यादा होती है विद रिस्पेक्ट टू बॉन्डिंग के। समझ में आ गया ओवरऑल कहानी क्या है? यस सर, ये यहां पे लगानी होती है। तो आप कभी भी इसको बराबर नहीं समझेंगे कि सर ये वाला ये वाला बराबर है, नहीं भैया, नीचे वाला कम है ऊपर वाला बड़ा है, क्योंकि यहां पर रिपल्सन ज्यादा है और जहां जहां रिपल्सन है इस दुनिया में, सृष्टि में, पूरे एटम्स के बीच में, वहां पर क्या होगी भैया, और ज्यादा एनर्जी बढ़ती जाएगी। मामला क्लियर है क्या? अरे भाई मामला क्लियर है क्या? यस सर। अब अगली चीज देख लेते हैं, इतनी बात समझ में आ गई। अगली चीज देखते हैं। अगली चीज है भैया bond order. Molecular orbital theory के अंदर बॉन्ड ऑर्डर कैसे निकालते हैं, उसके निकालने का तरीका है number of electron in bonding molecular orbital minus number of electron in anti bonding molecular orbital divide by two. क्या कह रहे हैं, बॉन्डिंग के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन हैं, एंटी बॉन्डिंग के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन हैं, इससे निकाला जाता है बॉन्ड ऑर्डर। बोलो मामला समझ में आया? बोलो भाई मामला समझ में आया? यस सर समझ में आ गया, इसमें कोई दिक-, दिक्कत तकलीफ नहीं। अब आओ H2 वाले में मैं समझाता हूं बॉन्ड ऑर्डर निकालते कैसे। देखो अब आपको भी पता है कि यहां पर हाइड्रोजन में एक एक इलेक्ट्रॉन होते हैं, हाइड्रोजन में क्या है, एक एक इलेक्ट्रॉन होंगे यहां पर और वहां पर। तो आपके पास टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने हैं, दो। आपके मॉलिक्यूल में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन दो हैं, तो उसको पहले कहां भरोगे, जिसकी एनर्जी कम होगी। एनर्जी कम किसकी होती है, बॉन्डिंग वाले की। इसलिए दोनों इलेक्ट्रॉन्स कहां जाएंगे, अरे बोल दो ना यार, कहां जाएंगे, बॉन्डिंग के अंदर। तो अगर मैं कहूं H2 molecule का, H2 molecule का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखिए, तो आप लिखेंगे सिग्मा वन एस टू। यह है क्या, ये सिग्मा वन एस, उसके अंदर कितने इलेक्ट्रॉन है, दो इलेक्ट्रॉन। तो H2 molecule का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कैसे लिखा जाएगा, ये बात समझ में आ गई है? यस सर, यहां तक बात समझ में आ गई। अब मैं आपसे एक चीज पूछता हूं कि बताइए इसका बॉन्ड ऑर्डर कितना होगा। चलिए H2, H2 plus और H2 negative, इनका आपको bond order, bond length, bond dissociation energy and existence बताना है। यहीं पर ढंग से सीख लीजिए, आगे बस चीजें आपको थोड़ी सी बताई जाएंगी, यहीं पर सीख लीजिए, बहुत कुछ मैं यहीं क्लियर करने वाला हूं।
देखो क्या होगा, देखो भैया क्या होगा, यहां पे देखो हाइड्रोजन के केस में बॉन्ड ऑर्डर निकालो, number of electron in bonding, number of electron in bonding, वहां से देखो कितने बॉन्डिंग में कितने इलेक्ट्रॉन है भैया, दो इलेक्ट्रॉन है। एंटी बॉन्डिंग में चेक करो कितने इलेक्ट्रॉन है, एंटी बॉन्डिंग में कितने इलेक्ट्रॉन है, यहां पे जीरो, तो आप क्या लिखोगे one sorry two minus zero divide by two is equal to one. इसका मतलब दो हाइड्रोजन के बीच में एक बॉन्ड होगा। बॉन्ड ऑर्डर वन होने का मतलब दो हाइड्रोजन के बीच में एक बॉन्ड होगा। ये तो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी भी कह रही है और पहले से भी हम जानते रहे हैं। अच्छी बात है। अगली चीज देखो भैया ध्यान से, अगली चीज देखो भैया ध्यान से क्या है, ये H two plus लिखा है। H two plus का मतलब क्या है कि H two plus का ये मतलब हुआ कि जो ये H two का आपने बनाया है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, वहां से एक इलेक्ट्रॉन हटा दिया जाए, प्लस का मतलब एक इलेक्ट्रॉन हटा दिया जाए, प्लस का मतलब एक इलेक्ट्रॉन हटा दिया जाए। अब बताइए यहां पर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या आएगा, इस केस में इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखा जाएगा सिग्मा वन एस वन, क्योंकि अब यहां पर एक ही इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल के अंदर, तो यहां पर सिग्मा वन एस वन लिखा जाएगा, कोई दिक्कत तो नहीं है। बॉन्ड ऑर्डर बताइए कितना होगा, आप कहेंगे बॉन्डिंग के अंदर एक इलेक्ट्रॉन, एंटी बॉन्डिंग में zero divide by two, bond order हो जाएगा जीरो पॉइंट फाइव। कितना हो जाएगा जीरो पॉइंट फाइव। अगली चीज है एच टू नेगेटिव। अब देखो पहले एच टू बनाओ, अभी ये क्या बना है एच टू बन गया जहां पे दो इलेक्ट्रॉन है, लेकिन लिखा है एच टू माइनस, माइनस का मतलब बाहर से एक इलेक्ट्रॉन लेना है। आप कमेंट करके बताइए अभी कितना आएगा, अभी कितना आएगा एच टू माइनस में कितना आएगा, तो आप कहेंगे कि भैया एक इलेक्ट्रॉन इसको देना है, मतलब यहां पे जाएगा। एच, पहले से देखो क्या था, ये एच टू था, आपने एक इलेक्ट्रॉन इसको दिया तो ये क्या बन गया एच टू माइनस। पहले एच टू न्यूट्रल था, आपने उसको क्या किया, एक इलेक्ट्रॉन दिया, जब आप एक इलेक्ट्रॉन दोगे तो ये बन जाएगा एच टू माइनस। क्लियर है क्या? यस सर। अब total number of electrons in bonding कितने हैं सर, दो। बॉन्डिंग में दो इलेक्ट्रॉन, लेकिन एंटी बॉन्डिंग में एक इलेक्ट्रॉन, तो ये हो जाएगा two minus divide by two, zero point five. कितना होगा जीरो पॉइंट फाइव। तो इन दोनों के केसेस में बॉन्ड ऑर्डर कितना होगा जीरो पॉइंट फाइव। इतनी बात समझने में मेरी समझ से किसी को कोई दिक्कत नहीं हो रही होगी। बहुत सारी बेसिक बातें भी हमने सिखा दी हैं कि जिसको एकदम से ना आता हो वो सीख जाएगा अब, ठीक है। अब देखिए बॉन्ड लेंथ कैसे निकालते हैं, जिसका बॉन्ड ऑर्डर ज्यादा होगा उसकी बॉन्ड लेंथ कम होगी। इतनी बात समझ में आती है क्या? जिसका बॉन्ड ऑर्डर ज्यादा उन दोनों से बॉन्ड लेंथ उसकी कम होगी। अच्छा, लेकिन इन दोनों का तो बॉन्ड ऑर्डर ही सेम है। जब बॉन्ड ऑर्डर सेम होता तो बताओ क्या करते हैं, कैसे निकालते हैं बॉन्ड लेंथ? अगर बॉन्ड ऑर्डर सेम आ जाए तो आप देखेंगे एंटी बॉन्डिंग के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन है। जिस मॉलिक्यूल के लिए एंटी बॉन्डिंग के अंदर ज्यादा इलेक्ट्रॉन होंगे, बॉन्ड ऑर्डर सेम है, लेकिन अगर एंटी बॉन्डिंग में इलेक्ट्रॉन ज्यादा हो गए, इसका मतलब क्या हुआ, एंटी बॉन्डिंग में इलेक्ट्रॉन ज्यादा है, मतलब वो बॉन्डिंग का विरोध कर रहा है, बॉन्ड को तोड़ना चाह रहा है। अगर बॉन्ड टूटेंगे तो दोनों एक दूसरे से दूर जाएंगे, दूर जाएंगे मतलब कि बॉन्ड लेंथ बढ़ेगी।
मतलब कि बॉन्ड लेंथ बढ़ेगी, मतलब कि बॉन्ड लेंथ बढ़ेगी। जब दोनों के बॉन्ड ऑर्डर सेम नजर आए तो एंटी बॉन्डिंग के इलेक्ट्रॉन देखो ज्यादा जहां पे होगा वहीं पर बॉन्ड लेंथ ज्यादा आएगी। अब देखो H2 plus के अंदर तो कोई भी एंटी बॉन्डिंग के अंदर इलेक्ट्रॉन नहीं मिलेंगे, लेकिन H2 minus में एंटी बॉन्डिंग में एक इलेक्ट्रॉन है, तो हम कहेंगे यहां पर एंटी बॉन्डिंग के अंदर इलेक्ट्रॉन ज्यादा तो इसकी बॉन्ड लेंथ क्या आएगी, ज्यादा आएगी। अब अगली बात होती है बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी। अब एक बात बताओ, जिसकी बॉन्ड लेंथ बड़ी होगी उसको तोड़ना आसान है, अगर उसको तोड़ना आसान है तो ये जल्दी टूट जाएगा, तो इसका मतलब H2 फिर क्या आएगा H2 plus, फिर आएगा H2 minus. ये बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी का ऑर्डर होगा। अब कभी-कभी पूछा जाता है कौन एग्जिस्ट करेगा कौन नहीं, क्या H2 exist करेगा, तो कहना हाँ। क्यों एग्जिस्टेंस कैसे बताते हैं, अगर किसी का बॉन्ड ऑर्डर जीरो के बराबर नहीं है तो वो एग्जिस्ट करेगा। अगर किसी भी मॉलिक्यूल के लिए बॉन्ड ऑर्डर जीरो के बराबर नहीं है तो वो एग्जिस्ट करेगा, हमेशा करेगा। ध्यान रखना भैया, क्या करेगा, हमेशा करेगा। क्लियर है मामला? तो H2 भी एग्जिस्ट करेगा क्योंकि इसका बॉन्ड ऑर्डर वन है, ये भी करेगा क्योंकि कम से कम पॉइंट फाइव तो है, जीरो नहीं है ना, ये भी क्या है, ये भी एग्जिस्ट करेगा। मतलब H2, H2 plus, H2 negative, ये सब एग्जिस्ट करते हैं अकॉर्डिंग टू MOT theory. और सच बताऊं इतना ही चीज सीखना होता है बेसिक के रूप में। अब आते हैं भैया मेन कहानी जो आपको और है बतानी थोड़ी सी, ये भैया आप खुद करेंगे। देखो क्या हुआ, एक पी ऑर्बिटल ने मिलके क्या किया, पी ऑर्बिटल ने क्या किया, सिग्मा बॉन्ड का फॉर्मेशन किया, तो इसको लिखते हैं sigma bonding molecular orbital. Sigma bonding molecular orbital. अब देखो एंटी बॉन्डिंग एक का प्लस माइनस के साथ जब भिड़ेगा तो देखो एक छोटा हो जाएगा एक दूर हो जाएगा, ये इसको क्या बोलते हैं, sigma anti bonding molecular orbital. Anti bonding क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि देखो दोनों न्यूक्लियाई के बीच में इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी घट रही है। एंटी बॉन्डिंग में क्या होता है, इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी घटती है। समझ में आया क्या? यस सर। अब इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को घटाने का तरीका क्या है, आप इसको थोड़ा छोटा बना दीजिए। आप इसको थोड़ा छोटा बना देंगे तो दोनों न्यूक्लियस के बीच में इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो इसको बोलेंगे हम एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है। क्लियर है? कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं है। यहां पर आइए, इसमें भैया वो आप निकाल ले जाओगे क्या, सिग्मा जी रेड अनजी रेड वाली जो कहानी है बता दूं। यहां पे देखो, यहां पे अगर दोनों न्यूक्लियाई के बीच में एक पॉइंट ले लो, पॉइंट से इधर जाओगे तभी यही सेम कलर है, यहां पे भी सेम कलर है। यहां पे कलर किस चीज को बता रहा है, फेज को समझा रहा है, ठीक है। इसका मतलब क्या है कि ये जो सिग्मा बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है, यहां पर सिमेट्री है, यहां पे क्या है, सेंटर ऑफ सिमेट्री प्रेजेंट है। अगर सेंटर ऑफ सिमेट्री प्रेजेंट है तो ये सिग्मा जी रेड होगा। लेकिन यहां देखो दोनों न्यूक्लियस के बीच में ये अगर मान लो आपने पॉइंट माना, इधर जाओगे दूसरा कलर है, इधर जाओगे दूसरा कलर है, अगर ऐसा है तो यहां पर सेंटर ऑफ सिमेट्री मौजूद नहीं है, और अगर सेंटर ऑफ सिमेट्री मौजूद नहीं है तो इसको हम क्या बोलेंगे कि ये सिग्मा अनजीरेड है। ये वाला सिग्मा अनजीरेड है। मेरी समझ से समझ में आया होगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। यहां देखें, यहां पे पाई बॉन्ड का फॉर्मेशन समझते हैं। जब ये दोनों ऊपर वाले मिलेंगे तो ऊपर देखो ऐसा बनेगा, नीचे वाले मिलेंगे तो ऐसा बनेगा। ये कलर से समझ जाओ कि ऊपर प्लस है तो नीचे माइनस है, ऊपर प्लस है तो नीचे माइनस है। इतनी बात समझ में आई?
ये क्या है, ये पाई बॉन्ड है, ये क्या है, molecular orbital, pi bonding molecular orbital. अरे इन दोनों के मिलने से पाई बॉन्ड का फॉर्मेशन हो रहा है, फॉर्मेशन हो रहा है, तो इसलिए हम क्या लिख रहे हैं, पाई बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल। अब दोनों न्यूक्लियस के बीच में आप एक पॉइंट लो, पॉइंट से आप ऊपर जाओगे, मान लो ऊपर प्लस है तो नीचे की तरफ माइनस है, ऊपर की तरफ प्लस है तो नीचे की तरफ क्या है, माइनस है। इसका मतलब यहां पर सेंटर ऑफ सिमेट्री मौजूद नहीं है, और अगर सेंटर ऑफ सिमेट्री यहां मौजूद नहीं है, इसका मतलब है कि ये सिग्मा, सॉरी, ये जो पाई बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है ये अनजीरेड है। ये कैसा है, अनजीरेड है मेरे भाई। अब इसी तरीके से अगला निकाल लीजिए, यहां पर देखो ये प्लस है तो ये माइनस है, ये माइनस है तो ये प्लस है, तो ये जब आपस में करेंगे देखना कैसे होगा। आपको क्या सिखाया गया कि इन दोनों को जब पास लाओगे एंटी बॉन्डिंग करने के लिए, पाई का एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल अगर आपको बनाना है तो आपको क्या करना होगा बोलो, इनको दूर करना पड़ेगा। अरे इनको पास लेके आओगे तो यार ओवरलैपिंग में जाएंगे ना वो, लेकिन एंटी बॉन्डिंग के टाइम पे क्या बताते हो, दोनों के न्यूक्लियाई के बीच से इलेक्ट्रॉन डेंसिटी दूर करनी है, दूर करनी है तो देखो इधर इसकी तरफ कर दिया, इसको इधर कर दिया, समझ में आया? तभी तो आप बता पाओगे ना कि दोनों न्यूक्लियाई के बीच में कोई भी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी नहीं है। अगर यहां इलेक्ट्रॉन डेंसिटी नहीं है तो हम बाहर से एक नोडल प्लेन डाल सकते हैं, बाहर से एक नोडल प्लेन डाल सकते हैं। तो देख लो जहां कहीं पे दोनों के बीच में इलेक्ट्रॉन्स नहीं होंगे वहां हमेशा आप नोडल प्लेन डाल सकते हैं। नोडल प्लेन का मतलब एक ऐसी प्लेन जो क्या करता हो, जो कोई भी इलेक्ट्रॉन क्लाउड कंटेन ना करता हो, उसको हम नोडल प्लेन कहते हैं। यहां तक की बात समझ आई है या नहीं आई है? शायद आ गई होगी, कोई दिक्कत नहीं है अभी, ठीक। अगर आप यहां पे निकालना चाहते हो क्या ये वाला सिग्मा जीरेड अनजीरेड, तो समझो इन दोनों न्यूक्लियाई के बीच में एक पॉइंट ले लो, उस पॉइंट से आप इधर आते हो तो आपको ये वाला कलर मिलता है, इस वाले जाते हो तो सेम कलर मिलता है, मतलब प्लस प्लस मिल रहा है। लेकिन आप इधर भी जाएंगे तो माइनस मिलेगा, इधर जाएंगे माइनस, इसका मतलब है कि ये जी, ये क्या है, सेंटर ऑफ सिमेट्री रखता है। तो यहां पर सिमेट्री है, अगर सेंटर ऑफ सिमेट्री है तो वहां पर पाई जी रेड लिखा जाएगा, लेकिन अब की बार स्टार होगा। स्टार का मतलब होता है एंटी बॉन्डिंग, ये क्या है, स्टार का मतलब एंटी बॉन्डिंग। क्लियर है? तो ये हो गया पाई स्टार। क्लियर है? बोलो। यहां तक की बात मेरी समझ से सबको समझ में आई होगी। अब मैं चलता हूं जो आपके पेपर में आता है। भाई अब तक जो पढ़ाया वो नहीं आता, अरे वो भी आता है, लेकिन देखो भाई अब याद कराने का तरीका क्या है। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आपको पढ़ना होता है। ऐसे मॉलिक्यूल्स आपके पेपर में हैं जहां पे एक इलेक्ट्रॉन से लेकर के 20 इलेक्ट्रॉन्स को भरना होता है मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स के अंदर, तो उसको दो हिस्से में डिवाइड किया गया। पहला हिस्सा ऐसा है जहां पे नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन 14 के बराबर या 14 से कम है, लेकिन दूसरी तरफ ऐसा हिस्सा है जहां पे नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन जो है मॉलिक्यूल के अंदर 14 से ज्यादा है। एग्जाम्पल के तौर पर यहां पे ले सकते हैं जैसे N2, N two में क्या है, एक नाइट्रोजन के पास टोटल इलेक्ट्रॉन कितना है, सेवन, तो सेवन प्लस सेवन ये आपको फोर्टीन नजर आएगा। तो यहां पे क्या होगा, इधर का रूल लगेगा। लेकिन अगर मैं ओ टू ले लूं, ओ टू के केस में क्या है, एक में आठ इलेक्ट्रॉन, दूसरे में भी आठ, इसका मतलब टोटल सोलह इलेक्ट्रॉन, सोलह का मतलब क्या हुआ, फोर्टीन से ज्यादा, तो इधर का रूल लगाएंगे। क्या है वो देख लेते हैं। यहां पे देखो भैया, ये वन एस है, ये वन एस है, हमारे पास क्या है, दो एटम्स हैं, दो एटम्स आपस में मिलकर के मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स बनाते हैं, जैसे हमने एच टू में पढ़ाया। तो वन एस वन एस आपस में मिलकर के ये देखो सिग्मा वन एस दे देंगे। ध्यान से देखना भैया, ये क्या है, वन एस है, ये भी क्या है, वन एस है, ये दोनों आपस में मिलेंगे तो ये क्या हो जाएगा, सिग्मा वन एस। स्टार को कैसे क्या बोलेंगे, सिग्मा स्टार वन एस। अगला देखिए भैया, ये क्या हो जाएगा, टू एस, ये क्या हो जाएगा मेरे भाई, two S, two S two S आपस में मिलेंगे तो क्या बन जाएगा, सिग्मा टू एस, ये क्या हो जाएगा, सिग्मा स्टार टू एस। अगला देखिए, ये क्या हो जाएगा, टू पी। अगला क्या हो जाएगा मेरे भाई, टू पी। ठीक है जी, okay. Two P, two P में क्या होगा, पहले देखो भैया दो पाई बॉन्ड बनेंगे तो लिखते हैं पाई, तो दो पाई मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स तैयार होते हैं, तो इसलिए हम लिखते हैं पहले पाई, फिर आएगा सिग्मा। ये सीक्वेंस याद करना पड़ेगा, ये वाला सीक्वेंस, ठीक है। ये तो कुछ है ही नहीं, कुछ बहुत खास है नहीं, है ना। क्या लिखा है, बॉन्डिंग फिर एंटी बॉन्डिंग, बॉन्डिंग फिर एंटी बॉन्डिंग। यहां पे क्या है, पहले पाई फिर सिग्मा, पाई सिग्मा, फिर इसका होगा पाई स्टार, पाई स्टार, और ये क्या हो जाएगा, सिग्मा स्टार। ठीक है जी, सिग्मा का एंटी बॉन्डिंग, ये देखो पाई के एंटी बॉन्डिंग। इसको याद करने का तरीका क्या है, इसको याद करने का तरीका है टू वन टू वन। क्या, इसको याद करने का तरीका है टू वन टू वन। इसको इसी तरीके से याद कर लीजिए। यहां तक तो किसी को दिक्कत नहीं आती, दिक्कत यहां आती कि पहले दो नीचे रहेगा, फिर एक, फिर दो, फिर एक। तो कैसे लिखते हैं, टू टू मतलब दो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, फिर एक मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, फिर दो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, फिर एक मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल। जब दो एक साथ आए तो उनको पाई लिखना है और एक अकेला तो यहां पे सिग्मा लिखना है। ये टू पी के केस में ये बातें हमें ध्यान रखनी है। इतनी बात क्लियर है, इतनी बात क्लियर है? Yes sir. अगली चीज क्या है, अगली चीज यहां पे देखें, ये वन एस वन एस मिलेंगे, यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं आती, लेकिन टू पी में देखें, यहां तक की बात यहां पे भी सेम है, है ना, लेकिन यहां पे आइए टू पी में, टू पी में आप क्या देखते हैं, अंतर देखिए, अंतर क्या है, नीचे ही देखो, ये पहले सिग्मा, फिर दो पाई मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, ये क्या है पाई स्टार मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, फिर ये क्या है anti bonding, anti bonding molecular orbital. समझ में आ गया? तो इसको कैसे याद करते हैं, इसको याद करने का तरीका है कि जब मोर देन फोर्टीन हो जाएगा तो वन टू टू वन, इसको याद कैसे करेंगे, वन टू टू वन। देखो ऊपर यहां भी टू वन है, ऊपर की तरफ यहां भी टू वन है, लेकिन नीचे वाला स्विच कर रहा है। क्या ये चीज अब याद है आपको?
क्या ये चीज आपको याद है? यस सर, ये याद है। क्लियर है भाई? इसमें कोई समस्या किसी को नहीं होनी चाहिए यार। वन टू टू वन, ठीक है, याद करना है। और यहाँ पे क्या है, टू वन टू वन। तो इस तरीके से अगर आपको याद है तो आप तुरंत ही इनके इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन भर सकते हो। चलो मान लो मेरे को एन टू बनाना होता तो एन टू का मतलब क्या, आपको दो दो इलेक्ट्रॉन भरने, सॉरी एन टू का मतलब 14 इलेक्ट्रॉन मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स में भरने हैं। अगर मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में 14 भरने हैं तो कैसे भरेंगे, दो, फिर क्या रहेगा, दो चार, दो छह, दो आठ, आठ के बाद नौ, दस। देखिए हमने अलग अलग क्यों भरा, क्योंकि हुंड रूल कहता है कि पहले एक एक भर लीजिए। यहां पर भी हुंड रूल लगाएंगे मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी के अंदर भी, ठीक है जी। कितने भरने, 14, अभी तक हुआ 10, फिर 11, 12, 13, 14। तो यहां पर आपको दिख रहा है सारे इलेक्ट्रॉन यहां पे भरे हुए हैं, ठीक। और सारे इलेक्ट्रॉन आपको पेयर्ड दिख रहे हैं। पेयर्ड का मतलब क्या है, सब कुछ क्या है मेरे भाई, अगर पेयर्ड है तो क्या बोला जाएगा, पेयर्ड है, इलेक्ट्रॉन्स क्या है, पेयर्ड। अगर इलेक्ट्रॉन्स पेयर्ड हैं तो उनके लिए शब्द यूज किया जाता है कि वो डायामैग्नेटिक है। इलेक्ट्रॉन्स अगर पेयर्ड हैं तो उनके लिए शब्द यूज होगा कि वो डायामैग्नेटिक है। नोट डाउन करें, डायामैग्नेटिक है। तो ये हमारा एन टू मॉलिक्यूल कैसा होता है, डायामैग्नेटिक होता है। इतनी बात क्लियर है? चलो भाई ये वाली चीज आप बताएंगे कि डायामैग्नेटिक है या, या पैरामैग्नेटिक है। सर आप भी भर दीजिए। कितने इलेक्ट्रॉन बताए मैंने, ऑक्सीजन के केस में 16 इलेक्ट्रॉन भरने हैं। ये मान लो ऑक्सीजन के लिए बना रहा हूं मैं, ठीक है जी, तो 16 इलेक्ट्रॉन भरने हैं। कितने, 16 इलेक्ट्रॉन, तो 1 2, ठीक है जी। इसके बाद क्या होगा, यहां पर, यहां पर जब ये देखिए 15 16, तो आपको 2 अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन मिल रहे हैं। तो O2 के अंदर आपको 2 अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन मिल रहे हैं, 2 अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स मिल रहे हैं। अगर 2 अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स हैं, ध्यान दें कृपया, अगर 2 अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स कहीं पर मौजूद हैं तो आप कहेंगे कि वहां पे इलेक्ट्रॉन्स के अनपेयर्ड होने की वजह से उसको हम पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस कहेंगे। क्या है वो, पैरामैग्नेटिक। अगर इलेक्ट्रॉन्स अनपेयर्ड हैं इस तरीके से तो बोला जाएगा कि O2 एक पैरामैग्नेटिक है। यहां पर N2 क्या निकला, एक पेयर्ड इलेक्ट्रॉन रखने वाला लिखना, इसलिए इसको हम डायामैग्नेटिक बोलते हैं। इतनी बात समझ में आ गई है क्या? चलिए इनके बॉन्ड ऑर्डर्स यहीं पे निकाल के बताइए, इनका बॉन्ड ऑर्डर कितना होगा और इसका बॉन्ड ऑर्डर कितना होगा। चलिए बताइए, बॉन्ड ऑर्डर के बारे में कमेंट करिए। यहां के बॉन्ड ऑर्डर की अगर हम बात करें तो आप कहेंगे bond order is equal to number of कौन से इलेक्ट्रॉन, बोलो भाई, बॉन्डिंग तो 2, 2 4, 2 6, 2 8, 2 10। 10 इलेक्ट्रॉन ऐसे हैं जो बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स में हैं। एंटी बॉन्डिंग मतलब ये ऊपर वाले 2, 2 4, 4 ऐसे हैं जो एंटी बॉन्डिंग में हैं, तो डिवाइड बाई 2, इसका मतलब हो जाएगा 3। तो इसका मतलब क्या है, एक नाइट्रोजन दूसरे नाइट्रोजन के साथ 3 बॉन्ड बना सकता है। एकदम सही है, बनाता भी है। ये वीबीटी में भी हमने पढ़ा था, एमओटी से भी ये चीज एक्सप्लेन हो चुकी है। यहां पर आ जाते हैं, बॉन्ड ऑर्डर निकालते हैं। यहां के बॉन्ड ऑर्डर की बात करें, Number of electron in bonding बताइए, number of electron in bonding दो, दो चार, दो छह, दो आठ, दो दस, दस इलेक्ट्रॉन किसमें है? बॉन्डिंग में। एंटी बॉन्डिंग में कितने? दो, दो चार, और ये दोनों मिला लो तो कितने हो जाएंगे? छह डिवाइड बाई टू, इसका मतलब ये हो जाएगा टू। और आपको पता है दो ऑक्सीजन के बीच में दो बॉन्ड होते हैं। क्या आपको इतनी बात समझ में आई? कोई समस्या तो नहीं है? तो यहां पर आप बोलोगे बॉन्ड ऑर्डर टू है, हमारा जो O2 है मॉलिक्यूल वो पैरामैग्नेटिक है, और उसको याद करने का तरीका है वन टू टू वन। अब एक चीज जो मुझे याद करानी है और ये शुद्ध रूप से रट्टा ही मारना है, इसको कई जगह समझाने की कोशिश करते हैं बट मत करिए प्लीज, आपके कोर्स में सिर्फ याद करने के लिए है वो चीज। वो क्या समझा मैं भी सकता हूं लेकिन बहुत टाइम लगता है उसमें। क्या है वो? आप बोलोगे कि यहां पर, यहां पर जो आप ये देखते हो ना कि पाई नीचे है सिग्मा ऊपर है, और यहां पे आप देखते हो सिग्मा नीचे पाई ऊपर है, इसका रीजन होता है एसपी मिक्सिंग। क्या? SP mixing. तो जब नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन, ध्यान देंगे, जब नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन 14 से कम या 14 के बराबर होंगे तो पाई जो है नीचे होगा फिर सिग्मा ऊपर। उसका रीजन क्या होता है? याद करना है एसपी मिक्सिंग। इसको रट्टे मारने हैं कि एसपी मिक्सिंग। तो एसपी मिक्सिंग कहां पे प्रेजेंट होती है? जब नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन 14 से कम होता है। लेकिन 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 यहां पर कोई एसपी मिक्सिंग नहीं है, no SP mixing, no SP mixing. क्या? No SP mixing. यहां पर कोई एसपी मिक्सिंग नहीं होती। यहां पर जरूरत क्यों नहीं है पता है? देखो सिग्मा बॉन्ड जो होता है वो मजबूत होता है, इसीलिए वो एनर्जी वाइज नीचे बनाया गया। तो ये जो दुनिया चली आई है वही है ये, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो यहां पे कोई दिक्कत नहीं है। तो हम बोलते हैं यहां पे कोई एसपी मिक्सिंग नहीं हुई है। लेकिन यहां पर पाई नीचे सिग्मा ऊपर है, मतलब वो इसके हिसाब से पाई मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल जो होता है वो ज्यादा स्टेबल है इनके हिसाब से, ठीक है। तो आप बोलते हो इसका रीजन है एसपी मिक्सिंग। तो यहां से आपको याद रहेगा, जब भी टू नीचे है तो वहां पर एसपी मिक्सिंग है, टू नीचे तो एसपी मिक्सिंग, ठीक है, वन नीचे तो एसपी मिक्सिंग नहीं है। यहां तक की बात समझ में आई? बोलो भाई, अरे बोलो भाई, मामला क्लियर है क्या? इतनी ही बात जाननी थी एमओटी में, निपटा दिया है मैंने बहुत अच्छे तरीके से। अगला सीख लेते, अगला सीख लेते भाई। N two, N two plus, N two negative में इतने फैक्टर्स जानने होंगे। मैंने बहुत सारे चीज सिखा दिए हैं, बस आपको कुछ थोड़ी सी मेहनत करना सिखाऊंगा मैं, थोड़ी सी और बस, थोड़ा सा और इत्मीनान ध्यान रखें। हमारा ये एन टू है, N2 में इलेक्ट्रॉन अभी भर के हमने बताया था कि चौदह इलेक्ट्रॉन भर दो। कितने इलेक्ट्रॉन भरना भैया? फोर्टीन इलेक्ट्रॉन, दो नीचे रहेगा फिर वन, फोर्टीन में टू वन टू वन, मेरे साथ बोलते रहोगे तो याद भी हो जाएगा, टू वन टू वन, ठीक है। तो ये N2 हमने बना दिया और N2 के बारे में हमने बताया कि बॉन्डिंग में दस इलेक्ट्रॉन, पीछे मैंने बताया था ना एंटी बॉन्डिंग में कितने इलेक्ट्रॉन, चार, तभी बॉन्ड ऑर्डर कितना आया था थ्री, ठीक। और मैग्नेटिक बिहेवियर क्या निकल के आया, डायामैग्नेटिक। डायामैग्नेटिक क्या ये एग्जिस्ट करता है? यस सर, ये एग्जिस्ट करता है। तो ये चीजें आपको फिलअप करनी भरनी है। अब इनको कैसे भरोगे, इनको भरने का तरीका सिखाता हूं। N2 में से अगर एक इलेक्ट्रॉन निकाल लिया जाए तो ये बन जाता है N2 plus. N2 में से एक इलेक्ट्रॉन निकाल दो बन जाएगा N2 plus, लेकिन N2 में से एक इलेक्ट्रॉन ऐड कर दो तो वो बन जाता है N2 minus. यही तो है N2 molecular orbital में ये जो आपको दिख रहे हैं उनको अगर आपने इलेक्ट्रॉन दे दिया तो वो N2 minus बना देंगे, लेकिन अगर इनमें से एक इलेक्ट्रॉन निकाल लिया तो वो किसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बन जाएंगे, N2 plus का। चलिए करके देखते हैं। अगर मैं कहूं कि ये जो N2 है उसमें से मैं एक इलेक्ट्रॉन हटा रहा हूं, इलेक्ट्रॉन देखो भैया मैं यहां से हटा रहा हूं, अगर मैं इलेक्ट्रॉन हटाऊंगा, ध्यान दें कृपया, अगर मैं इलेक्ट्रॉन हटाऊंगा तो ये क्या बन गया N2 plus. ये जो बना है ये N2 plus का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। अच्छा ये बात है। अब इनके हिसाब से छापो, यहां पे देखो नंबर ऑफ बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स कितने, सर बॉन्डिंग में से एक हट गया मतलब ये नौ हो जाएंगे, और एंटी बॉन्डिंग में से हटा नहीं है तो ये फोर होगा, तो nine minus four divide by two, bond order two point five. यहां पर एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, अनपेयर्ड है तो निश्चित रूप से ये पैरामैग्नेटिक होगा। क्या ये एग्जिस्ट करेगा? यस सर, इसका बॉन्ड ऑर्डर ढाई है, वन टू पॉइंट फाइव। अब देखें भैया, सवाल ये पूछा जाता है कि ये जो इलेक्ट्रॉन था वो आपने कहां से निकाला, ये जो इलेक्ट्रॉन था N2 में से आपने इलेक्ट्रॉन कहां से निकाला, तो आप कहेंगे सिग्मा से निकाला, सिग्मा टू पी से निकाला। ये टू पी है ना, ये सिग्मा किसका है, टू पी से बना हुआ है, तो लिखा जाता है सिग्मा टू पी से आपने इलेक्ट्रॉन को इजेक्ट किया हुआ है। क्लियर मामला? यस सर। अब आपको समझाने ले चलता हूं मैं, क्या भैया ले चलता हूं कि ये बताने के लिए कि N2 minus कैसे बनाएंगे। N2 minus बनाने के लिए आपको क्या करना है, पहले तो N2 बनाना है, पहले तो N2 बनाओ भाई। N2 में क्या था, दो इलेक्ट्रॉन यहां था, अभी ये जो बना है ये N2 का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है। आपको करना क्या, एक इलेक्ट्रॉन देना है। अब सोचो अगर मैं बाहर से इसके अंदर इलेक्ट्रॉन डालूं, कहां डालूंगा, अरे यहां तक तो भरा हुआ है, तो आपका इलेक्ट्रॉन यहां जाएगा, कहां पे, इसका नाम क्या है, पाई स्टार। इसका नाम क्या है मेरे भाई, पाई स्टार। तो आप अपना इलेक्ट्रॉन लेके कहां जा रहे हो वो पता होना जरूरी है। आप लेके जा रहे हो पाई स्टार टू पी के अंदर, पाई स्टार टू पी के अंदर अपना ये इलेक्ट्रॉन इंसर्ट करा रहे हो जब आप N2 negative बना रहे हो।
बोलो भाई, जब आप N2 नेगेटिव बना रहे हो, ये लाइन क्लियर है क्या? यस सर। अब बाहर से आपने जो इलेक्ट्रॉन डाला उसकी वजह से यहां पर एक आपको इलेक्ट्रॉन दिखेगा। एक इलेक्ट्रॉन मतलब क्या है? अनपेयर्ड। अनपेयर्ड मतलब ये पैरामैग्नेटिक है भाई। अच्छा जी, एग्जिस्ट करेगा? अरे निश्चित रूप से करेगा, बहुत ज्यादा घाटा नहीं आएगा। दिखाता हूं कैसे, क्योंकि इसका बॉन्ड ऑर्डर कितना आएगा, इसका भी 2.5 कैसे आएगा वो देख लो। नंबर ऑफ बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन्स कितने भाई, बॉन्डिंग में तो कोई दिक्कत नहीं आई, बॉन्डिंग में 10 के 10 हो। आपने इलेक्ट्रॉन कहां डाला? एंटी बॉन्डिंग के अंदर, तो भैया पहले 4 थे अब 5 हो जाएंगे, तो 10 minus five divide by two is two point five. अरे आया क्या? यस सर। बॉन्ड लेंथ बताइए, जिसका बॉन्ड ऑर्डर 3 है निश्चित रूप से उसका बॉन्ड लेंथ छोटा आएगा। अच्छा, इन दोनों का बॉन्ड ऑर्डर सेम है, उस समय हमें क्या देखना है? इलेक्ट्रॉन इन एंटी बॉन्डिंग। जहां पर एंटी बॉन्डिंग में इलेक्ट्रॉन ज्यादा होगा, बोलो बोलो, number of electron in anti bonding जहां पे ज्यादा होगा, बॉन्ड लेंथ वहां पे ज्यादा होगा। बोलिए भैया क्या होगा ज्यादा? अरे बोलो भैया ज्यादा क्या होगा? बॉन्ड लेंथ ज्यादा होगा। ठीक है जी, अरे समझ में आया क्या? तो यहां पे देखो एंटी बॉन्डिंग में इलेक्ट्रॉन ज्यादा कहां पे? N2 माइनस में, इसलिए N2 माइनस वाला जो होगा वो हायर बॉन्ड लेंथ रखेगा with respect to N2 plus. तो ये ऑर्डर आएगा। अब बॉन्ड लेंथ का जो ऑर्डर है उसी का उल्टा ऑर्डर बॉन्ड स्ट्रेंथ का आएगा। बोलो आएगा? बॉन्ड स्ट्रेंथ का उसका उल्टा ऑर्डर आएगा। और जो बॉन्ड स्ट्रेंथ का ऑर्डर है वही बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी का भी ऑर्डर होगा। कितना मजेदार बात पढ़ ली भाई हमने, सब कुछ पढ़ लिया, यही पेपर में आता है, इससे ज्यादा ना उनकी औकात है ना पूछ सकते हैं। आगे बढ़ जाते हैं। ये आप खुद करेंगे, ये आप खुद करेंगे, आपका होमवर्क है। आप इसको फिल करके लेकर के आएंगे, इनके बॉन्ड लेंथ को कंपेयर करेंगे। बुद्धि लगाने का तरीका मैंने सिखा दिया है, बस ख्याल ये रखना क्योंकि यहां ऑक्सीजन की बात हो रही है तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन 14 से ज्यादा है। और हमेशा एक चीज का ख्याल रखो मेरे भाई, क्या पहले न्यूट्रल मॉलिक्यूल बनाओ, तो न्यूट्रल मॉलिक्यूल को अगर आप एक इलेक्ट्रॉन दोगे तो क्या होगा? O2 नेगेटिव। O2 नेगेटिव को एक और इलेक्ट्रॉन दोगे तो ये बन जाएगा, लेकिन O2 में से एक इलेक्ट्रॉन हटा दो तो O2 प्लस, O2 प्लस में से एक और इलेक्ट्रॉन हटा दो तो O2 माइनस। तो पहले आप न्यूट्रल बनाइए। न्यूट्रल वाले में खास ख्याल क्या रखना, नीचे 1 2 2 1, 1 नीचे क्यों है? क्योंकि ये 16 से 16 है, 14 से ज्यादा इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं इस केस में, तो इसको भर करके आप देख लेंगे। ठीक है जी, ये आपको बताता हूं। देखो जब नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन, देखो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन पर ही डिपेंड करता है बॉन्ड ऑर्डर, तो ये एक तरीका जान लीजिए, ओपी लेवल कर लीजिए इसको, है ना, मेरे पूरा नाम ही यही है ओपी। ठीक है जी, आ जाइए यहां पे देख लेते हैं। यहां पे क्या है, जब 14 इलेक्ट्रॉन्स होंगे तो बॉन्ड ऑर्डर 3, जब 13 होगा तो देखना, अब ऐसे आपको पता है कि एक बॉन्ड बनाने में दो इलेक्ट्रॉन लगते हैं, एक बॉन्ड बनाने में दो इलेक्ट्रॉन रखते हैं, तो एक बॉन्ड का बॉन्ड ऑर्डर कितना आएगा? 0.5। एक, दोबारा सुनना, एक बॉन्ड को बनाने में दो इलेक्ट्रॉन लगते हैं, तो एक इलेक्ट्रॉन के लिए बॉन्ड ऑर्डर कितना है? 0.5, है ना जी। दो इलेक्ट्रॉन के लिए 1, तो एक के लिए आधा। क्लियर। अब देखो क्या हुआ, तीन था बॉन्ड ऑर्डर 14 पे, लेकिन आपने एक इलेक्ट्रॉन क्या किया, कम किया, तो यहां पर हो जाएगा 2.5। इसी तरीके से एक और कम कर दिया तो ये हो जाएगा 2, अगला हो जाएगा मेरे भाई 1.5, अगला हो जाएगा क्या 1.0, अगला हो जाएगा 0.5 और अगला हो जाएगा 8 इलेक्ट्रॉन होने की कंडीशन में 0। ठीक है, और इसी तरीके से देखना, जब नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन 14 से एक ज्यादा, तो 14 एक बैरियर है, 14 के एक एक कम करते जाओ इलेक्ट्रॉन, 0.5 बॉन्ड ऑर्डर अपने आप कम हो जाएगा। अब आप क्या करो, 14 से एक एक इलेक्ट्रॉन बढ़ाते भी जाओगे तो इलेक्ट्रॉन आपका एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में जाता है, इसीलिए बॉन्ड ऑर्डर फिर से कम होने लग जाता है। तो ये रीजन है, ठीक है जी। आपको क्या करना है, ये 15, 16 के केस में भी आपको 2 मिलेगा, 17 के केस में ये मिलेगा, ठीक है, 18 में भी यही मिलेगा, 19 में आप यहां आ जाएंगे, 20 में आप यहां आ जाएंगे। शायद कोई परेशानी किसी को नहीं हुई होगी, I hope आपको मजा आया होगा, आनंद आया होगा। आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज क्या मतलब, यहां पे भी देख लीजिए, यहां पे क्या है, N2 के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन है, seven plus seven, seven plus seven, fourteen electron. यहां पे क्या six plus eight, fourteen electron. यहां पे क्या seven plus eight, seven plus eight minus one, plus का मतलब माइनस वन हो जाएगा ना, एक इलेक्ट्रॉन निकालना पड़ेगा। सिक्स प्लस नाइट्रोजन का सेवन और माइनस लिखा है तो आप प्लस वन लिख दीजिए, सब में 14 इलेक्ट्रॉन्स हैं। और एक बात और बता देता हूं, यहां पे 14 इलेक्ट्रॉन और दोनों क्या है, डायटोमिक है, सबके सब डायटोमिक हैं। ये क्या है, होमो एटॉमिक है, होमो मतलब दोनों नाइट्रोजन ही है, लेकिन एक कार्बन एक ऑक्सीजन दोनों डिफरेंट हैं, इसलिए इसके शब्द यूज होगा हेटेरोडायटोमिक। ठीक है, सब में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन 14 है, इसलिए इन सबके लिए जो बॉन्ड ऑर्डर होगा वो कितना होगा भाई, 3 होगा। इन सब के लिए बॉन्ड ऑर्डर 3 होगा। देख लो 14 इलेक्ट्रॉन होने पर बॉन्ड ऑर्डर हमेशा यही आता है। बोलो भाई, बोलो भाई, ये मामला एकदम क्लियर है क्या? मामला एकदम क्लियर है क्या? जय ज्वाला भाई साहब, समझ में आ रहा ना, आनंद आया यहां तक? यस सर। अगला देख लेते हैं, N2 नेगेटिव एन में देखो नाइट्रोजन, N2 मतलब कितना 14, माइनस का मतलब हो गया एक इलेक्ट्रॉन और 15 इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे यहां पे, 15 इलेक्ट्रॉन। यहां की बात करें 7 इलेक्ट्रॉन नाइट्रोजन में, ऑक्सीजन में 8, यहां पर भी 15 हो जाएंगे, यहां पर भी क्या हो जाएंगे, 15 हो जाएंगे। बोलो भाई, बोलो भाई, मामला क्लियर है क्या? बोलो भाई, मामला क्लियर है क्या? यस सर क्लियर है। तो इन दोनों के केस में कितना आएगा सर, यहां से देख लो, देख लो भैया, 15 के केस में आएगा 2.5, रटना नहीं है यार ये चीज, 2.5। ठीक है, अगले देख लेते हैं। हाँ ये एक चीज मैं बढ़ाता हूं, इसको देख लो एक बार। आपसे मैं पूछता हूं कि NO और NO प्लस में बॉन्ड लेंथ किसकी बड़ी होगी, चलिए बताइए। NO एंड NO प्लस में बड़ी किसकी, छोटी किसकी है? तो आप कहोगे सर बॉन्ड ऑर्डर से जवाब आ जाएगा, यस। तो NO में क्या है 2.5, NO प्लस में क्या होगा 3। तो इसका मतलब बॉन्ड ऑर्डर किसका ज्यादा है, NO प्लस का। जिसका बॉन्ड ऑर्डर ज्यादा है उसकी बॉन्ड लेंथ कम आएगी।
इतनी बात ठीक है। अब ये चीज तो हमने निकाला, लेकिन मैं एक चीज याद कराने जा रहा हूं, एग्जैक्टली कृपया इसको याद रखें, कृपया इसको याद रखें कि जो ऑर्डर NO NO plus में था वही ऑर्डर हम रट्टा मार रहे हैं कि सीओ से सीओ प्लस में वही ऑर्डर आएगा। सीओ और सीओ प्लस में ये देखने को मिलता है। प्लीज इसके एक्सप्लेनेशन में ना जाएं, आपके सिलेबस से बाहर की चीज है और कभी भी सिलेबस से बाहर की चीज नहीं पूछते मेरे भाई। समझ में बात आई है कि नहीं? बोलो भाई, समझ में बात आई है कि नहीं? ये बात खोपड़ी में उतार लो, सीधा सीधा मैं रट्टा कह रहा हूं, ठीक है। उल्टा हो जाएगा अगर आप लगाने का दिम-, दिमाग लगाने की कोशिश करोगे तो नीचे वाले में, ऊपर वाला तो सही है, लगा ले जाओगे, ठीक है। ये कोई खास नहीं है, इसको छोड़ सकते हैं, आगे चलते हैं। ये आप खुद करेंगे, ये भी आप खुद करेंगे, ये क्वेश्चन आपके लिए है। हाँ एक क्वेश्चन है, ये कराता हूं बस, बहुत जल्द ही हम अपने मुकाम पे पहुंचने वाले हैं, ज्यादा टाइम नहीं लग रहा है अब। Assume violation of Hund's rule, ये कह रहा है कि भैया हुंड रूल का आप वायलेशन कर दो, है ना। वैसे तो हम हुंड रूल का वायलेशन करते नहीं है, लेकिन ये कह रहा है क्वेश्चन में तो करना पड़ेगा। किसके लिए? बी टू मॉलिक्यूल के लिए। Then calculate bond order and magnetic behaviour. देखिए बी टू मॉलिक्यूल के बारे में आपको एक चीज पता है, बी टू मतलब क्या हुआ, दो बोरॉन हुआ, है ना भाई। दो बोरॉन का मतलब एक में कितना है, पांच इलेक्ट्रॉन, तो टोटल मिला के दस इलेक्ट्रॉन। दस इलेक्ट्रॉन का मतलब फोर्टीन से कम, फोर्टीन से कम मतलब टू वन टू वन, तो इसका मतलब दो नीचे फिर वन दो वन। क्लियर है जी? अरे बोलो भैया क्लियर है? यस सर। दस इलेक्ट्रॉन भरने हैं, चलो भर के देखते हैं। एक दो तीन चार पांच छह सात आठ। यहां पर तो हुंड रूल की जरूरत नहीं थी क्योंकि एक एक थे, लेकिन यहां पे दो लोग हैं। आठ भरने के बाद नौ और दस, हम ऐसे भरते थे। तो एक्चुअली जो हमारा बी टू मॉलिक्यूल है वहां पे हम हुंड रूल को फॉलो करते हैं और हम ये कहते हैं कि देखो भैया बी टू मॉलिक्यूल कुछ ऐसा होता है और वहां पे दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स आते हैं, इसी वजह से B two molecule actually paramagnetic है। लेकिन क्वेश्चन ये कह रहा है कि नहीं नहीं, जो पहले मानते थे वो नहीं मानना। क्वेश्चन मेरे हिसाब से है कि वायलेशन ऑफ हुंड रूल, आपको हुंड रूल को वायलेट करना है। अच्छा, हुंड रूल को अगर वायलेट करना है, उसने कंडीशन दे दी, तो आप इलेक्ट्रॉन अलग मत भरिए, आप इलेक्ट्रॉन को यहीं पर पेयर करा दीजिए। अब बताइए सारे इलेक्ट्रॉन अगर पेयर्ड हो गए तो अब इस क्वेश्चन के हिसाब से, इस क्वेश्चन के हिसाब से आपको क्या बोलोगे, कोई भी इलेक्ट्रॉन अनपेयर्ड नहीं है, सारे इलेक्ट्रॉन पेयर्ड हैं। इलेक्ट्रॉन अगर पेयर्ड है तो ये क्या हो जाएगा भैया, ये डायामैग्नेटिक हो जाएगा, ये डायामैग्नेटिक हो जाएगा। बॉन्ड ऑर्डर भी आप निकाल सकते हो, देख लो, दो दो चार दो छह, छह इलेक्ट्रॉन बॉन्डिंग में, चार इलेक्ट्रॉन एंटी बॉन्डिंग में, डिवाइड बाई टू, तो यहां से आपको क्या मिल जाएगा, वन। ठीक है जी, वन, कोई दिक्कत की बात नहीं। ऐसे एक क्वेश्चन और पूछा गया था, ये क्वेश्चन फालतू नहीं पढ़ा रहा हूं, ये सब आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन आपके, आपको फ्यूचर में फिर से दिखाई देंगे, इसलिए पढ़ा रहा हूं। अगला देखिए, assume no two S two P mixing in B two. वैसे सही बात तो यह है कि बी टू के अंदर क्या होती है, एसपी मिक्सिंग होती है।
ठीक है जी, इस क्वेश्चन में कहा गया कि B2 के अंदर कोई एसपी मिक्सिंग नहीं हो रही है। एक्चुअली तो होती है, लेकिन क्वेश्चन कह रहा नहीं होती है। अब एक बात बताओ, अगर एसपी मिक्सिंग होती है तो हम क्या लिखते हैं, 2 1 2 1, लेकिन एसपी मिक्सिंग नहीं होती तो 1 2 2 1 लिखते हैं। इसका मतलब B2 का आपकी बार बनाते वक्त पाई वाले में पहले सिग्मा लिखना पड़ेगा, पहले सिग्मा लिखना पड़ेगा, फिर पाई लिखना पड़ेगा। यही होता है कि नहीं? अरे जहां कहीं भी एसपी मिक्सिंग नहीं होती वहां नीचे पहले 1 आता है, फिर 2, फिर 2, फिर 1 आता है। अरे इतना बात तो समझ आती होगी मेरे भैया। यहां पे एसपी मिक्सिंग बिना लगाए हुए ये चीज बनती है। तो क्वेश्चन को ना थोड़ा सा ट्विस्ट करने की कोशिश करी है उन्होंने। अब आइए इलेक्ट्रॉन भरते हैं, 2 इलेक्ट्रॉन यहां पे, 2 यहां पे, 2 यहां पे, 2 यहां पे, कितने हो गए? 8 इलेक्ट्रॉन। भरने कितने थे? 10। तो देखो भैया अब की बार हुंड रूल का वायलेशन भी नहीं करना, लेकिन तब भी वो पेयर्ड हो गए। क्यों? क्योंकि हमने आपकी बार कहानी पलट दी और ये कह दिया कि टू एस और टू पी मिक्सिंग जो है हो ही नहीं रही है बी टू के अंदर, जबकि एक्चुअली होती है, लेकिन क्वेश्चन कह रहा है तो मानना पड़ेगा। इसका मतलब क्या है कि अभी भी ये डायामैग्नेटिक है। समझ में आया? लेकिन याद रखें, 3 लोगों को लिख रहा हूं मैं यहां पे, ये आपके पेपर में अक्सर दिखाई देते हैं, बी टू, एस टू और ओ टू। सल्फर की फैमिली का, अरे ऑक्सीजन की फैमिली का सल्फर भी है, तो वही बिहेवियर इनका भी आएगा। ठीक है, जैसे क्लोरीन का बिहेवियर वही होता है जो क्लोरीन का बिहेवियर है। हम यहाँ फ्लोरीन पढ़ते हैं और क्लोरीन पे ल-, ल-, ले जाके लगा सकते हैं। तो इन तीनों में आप क्या देखते हो पता है? इन तीनों में 2 अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होंगे, जो पीछे बताया गया, ये यहां के लिए नहीं है, ये नोट करा हूं, 2 अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होंगे। और ये ना पेपर में आपको जरूर आएंगे, ये पेपर में जरूर आते हैं, बस मैं हिंट के लिए लिख रहा हूं, ये आप निकाल ले जाओगे, है ना। B two, S two and O two, ये क्या होते हैं? 2 अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स सबके अंदर हैं, इसलिए ये पैरामैग्नेटिक हैं। दिमाग में ये छपा होना चाहिए, ये गलत ना हो आपसे। चलिए ये क्वेश्चन आप खुद से करेंगे, मैं थोड़ा सा अंदाजा दूंगा क्या है। बी ए में क्या है, ओ टू पर 2 नेगेटिव हो जाएगा, बी ए पर 2 प्लस होता है, ओ थ्री में आपको पता है कि 1.5 होता है। कैसे निकाला था बॉन्ड ऑर्डर याद आ रहा चाहिए रेजोनेंस की वजह से। यहां पर ओ टू में 2 आएगा, यहां पे क्या लिखोगे ओ टू माइनस, यहां पर आप बॉन्ड ऑर्डर निकाल लेना खुद से। कैसे निकालते हो, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन गिनना, आपको जो चार्ट पड़ा है उससे आ जाए। यहां पे क्या लिखोगे ओ टू माइनस, ठीक है। यहां पर तो आपको पता है कि अनपेयर्ड इलेक्-, अ, यहां पर बॉन्ड ऑर्डर 2 आएगा, निकाल के चेक कर लो, अभी बताया था थोड़ी देर पहले। यहां पे क्या लिखोगे ओ टू पर क्या होगा माइनस, क्योंकि B F sorry plus B F four पर नेगेटिव होता है, बी एफ फोर पर नेगेटिव होता है तो उसका काउंटर करने के लिए क्या है हमारे पास, नोट डाउन कर लो ओ टू प्लस, नहीं तो गलती कर बैठोगे, ठीक है। ओ टू पर 2 नेगेटिव, क्योंकि जो प्लेटिनम है ना वो एफ सिक्स के साथ 2 नेगेटिव चार्ज बनाता है, तो जब आपको ये पता होगा तभी आप बता पाएंगे। तो हमने क्या किया, आपको आयंस वगैरह बता दिए, आयंस से आप डायरेक्ट निकाल सकते हो बॉन्ड ऑर्डर। कैसे निकालोगे सर? अरे यार नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन काउंट करो, चार्ट में देख लो कि 14 से एक कम हो रहा है कि एक ज्यादा हो रहा है, घटाते चले जाओ, आंसर मिल जाएगा। ये कर ले जाइएगा। अगला बताता हूं, एनओ के अंदर आपको निकालना आता है, आप निकाल ले जाएंगे, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन काउंट कर लीजिए, निकल जाएगा। लेकिन यहां पर आपको तकलीफ हो सकती है, वो मैं आपको बता देता हूं। NO plus and Cl negative. आपको सीएल नेगेटिव का कुछ नहीं करना, आपको इसका कुछ नहीं करना, आपको इसका कुछ नहीं करना, बस पता होना चाहिए आयंस, आयंस पर ये जो आयंस हैं वो कौन से आयंस, बस पता होना चाहिए। यहां पर आइए, सेम कहानी, एनओ पर प्लस आएगा, ClO4 नेगेटिव। आपको ClO4 नेगेटिव से कोई लेना देना नहीं है, लेना देना NO प्लस से ही है, ठीक है जी। अरे बोल लो भाई, मामला क्लियर है क्या? यस सर। नीचे देख लो, ये मैंने बताया था ना, ये एक बार बस दिमाग में आना चाहिए आपके। यहां तीनों क्या है? पैरामैग्नेटिक है। कोई समस्या, कोई संदेह तो नहीं है किसी को? नहीं होना चाहिए। अब आगे बढ़ते हैं। अब भैया हमारा आयनिक बॉन्डिंग प्रेजेंट होगा। आयनिक बॉन्डिंग खत्म होने वाला भाई, एमओटी हमने फिनिश कर दिया। आयनिक बॉन्डिंग अगले 20 मिनट के अंदर हम समाप्त कर देंगे। क्या 20 से 25, 20 मिनट बहुत है। आयनिक बॉन्डिंग में 20 मिनट दीजिए, 20 मिनट में खत्म हो जाएगा। ये क्या है? आयनिक बॉन्डिंग। देखना भैया, आयंस बनाते हैं, ए पर प्लस बी पर माइनस, ए पर प्लस बी पर माइनस। अब एक बात बताओ, कौन से एलिमेंट्स ऐसे हैं जो खुद के ऊपर पॉजिटिव चार्ज बनाना पसंद करते हैं? तो आप कहेंगे वो मेटल्स होते हैं जो अपने ऊपर पॉजिटिव बनाना पसंद करते हैं। लेकिन कौन से ऐसे लोग हैं जो अपने ऊपर नेगेटिव बनाना पसंद करते हैं? वो नॉन मेटल्स होते हैं। तो बी क्या है? एक नॉन मेटल, ए क्या है? एक मेटल, ठीक। तो इनके बीच में जो इंटरेक्शन है, आयंस के बीच में यहां पे जो इंटरेक्शन है, इसी को आयनिक बॉन्डिंग कहते हैं। इसी को क्या कहते हैं मेरे भाई? आयनिक बॉन्डिंग कहते हैं। बोलो भैया, इसको क्या कहते हैं? कृपया आप बताएं इसको क्या कहते हैं भैया? आयनिक बॉन्डिंग कहते हैं। एक आयन दूसरे आयन के साथ क्या कर रहा है? इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन से जुड़ा हुआ है। तो ये अक्सर देखने को कहां मिलता है? जैसे एग्जांपल के तौर पे आप NaCl लेते हो, तो Na क्या भैया? सोडियम। सोडियम क्या एक मेटल, ठीक है जी। और था हमारे पास क्लोरीन, और हमारे पास क्या था? क्लोरीन। सोडियम के आउटर सेल में एक इलेक्ट्रॉन, क्लोरीन के आउटर सेल में 7 इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो ये क्या करेगा? अपना इलेक्ट्रॉन इनको दे देगा भैया जी। एक इनके ऊपर अगर इलेक्ट्रॉन देगा तो ये क्या बन जाएंगे? Na प्लस, इलेक्ट्रॉन देने वाला, इसने रिसीव किया इसलिए इलेक्ट्रॉन रिसीव करने वाला। तो इनके बीच में जो बॉन्डिंग होगी उसको आयनिक बॉन्डिंग कहते हैं। क्लियर है मामला? यस सर। अब अगला देखें, अगला क्या हो सकता है? क्या हमेशा ये मेटल्स होंगे? नहीं, group of atoms having positive charge भी चलेगा। जैसे कि, जैसे कि एग्जांपल के तौर पे यहाँ पे मैंने लिखा NH4Cl। NH4Cl को आपको पता है कि NH4 पर पॉजिटिव चार्ज है, तो ये पॉजिटिव चार्ज और ये नेगेटिव चार्ज के बीच में जो इंटरेक्शन, ये भी आयनिक बॉन्डिंग है। इसी तरीके से 2 टाइम Na प्लस and sulphate ion SO four two negative, इनके बीच में भी जो इंटरेक्शन है उस इंटरेक्शन को आयनिक इंटरेक्शन नाम दिया जाता है। इनके बीच के इंटरेक्शन को भी आयनिक इंटरेक्शन नाम दिया जाता है, ठीक है जी। तो ये क्या है, ये ग्रुप ऑफ एटम्स है जिसके ऊपर नेगेटिव चार्ज है, ये ग्रुप ऑफ एटम्स है जिसकी खोपड़ी पे पॉजिटिव चार्ज है। तो ये ऐसे भी एग्जांपल आपको देखने को मिल जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। आयनिक बॉन्डिंग का बेसिक आइडिया आपको हो चुका है। और एक चीज और बताना चाहूंगा कि जो जैसे Na plus होता है तो Na plus के आसपास ना क्लोरीन्स होती है, क्या होती है, हर तरफ chlorine, Cl negative, Cl negative, तो छह क्लोरीन क्लोराइड मैंने दिखा दी इस तरीके से, है ना। उसके आसपास फिर क्लोरीन के बगल में क्या होते हैं, सोडियम, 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 इस तरीके से होते हैं, है ना। आयनिक क्रिस्टल इसी तरीके से डिजाइंड होते हैं। तो होता क्या है कि ये जो पॉजिटिव चार्ज है ना वो इसके साथ भी इंटरेक्शन कर सकता है, वो किसी भी साइड कर सकता है। तो ये नॉन डायरेक्शनल नेचर का है। ये क्या है, नॉन डायरेक्शनल नेचर का है। ये बॉन्डिंग नॉन डायरेक्शनल नेचर है, इसमें कोई डायरेक्शन फिक्स नहीं है। लेकिन अगर मैं कोवेलेंट बॉन्ड की बात करूं, अगर मैं कोवेलेंट बॉन्ड की बात करूं तो वहां पे डायरेक्शन होता है। जब वो इस तरीके से मिलेंगे तो सिग्मा, इस तरीके से मिलेंगे पाई, और किसी दूसरे तरीके से ओवरलैप करने लग गए, मान लो जीरो ओवरलैप आ गया, तब तो भैया बॉन्डिंग नहीं बनेगा। मतलब वहां पे डायरेक्शन होगा, कहां पे, कोवेलेंट के अंदर। बट आयनिक के अंदर कोई भी डायरेक्शन की जरूरत नहीं है। इस सृष्टि में कहीं भी दो आयन है उनके बीच में आयनिक इंटरेक्शन हो जाएगा, ठीक है। चाहे आप पॉजिटिव इधर रखिए, सीएल नेगेटिव इधर, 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 ऊपर नीचे, कहीं भी रखो, आयनिक इंटरेक्शन होगा, क्योंकि वो तो कुछ नहीं है, वो तो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, वो हर तरफ लग सकता है। तो इसको आयनिक बॉन्डिंग के लिए शब्द क्या यूज होता है कि ये नॉन डायरेक्शनल नेचर का होता है, बट कोवेलेंट क्या होता है, डायरेक्शनल नेचर का होता। बोलो मेरे भाई है। आइए इलेक्ट्रोवैलेंट की बात करते हैं। इसी को इलेक्ट्रोवैलेंट कहते हैं, जो हमने पढ़ा ना आयनिक बॉन्डिंग, इसी को इलेक्ट्रोवैलेंट कहते हैं, दूसरा नाम है इसका। फेवरेबल कंडीशन क्या है यार, देखो अपन को करना क्या है, ए से आराम से ए पॉजिटिव बन जाए, बी जो है आराम से इलेक्ट्रॉन लेकर के बी नेगेटिव बन जाए, ये इलेक्ट्रॉन निकाल दे और ये इलेक्ट्रॉन ले ले। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब क्या हुआ, देखो फेवरेबल कंडीशन के लिए आप क्या बोलोगे, ionization energy of A, ionization energy of A जितना कम होगा उतनी आसानी से ए प्लस बन पाएगा। अच्छा अब देखो अगला देखो भैया, इलेक्ट्रॉन एफिनिटी ऑफ बी जितना ज्यादा होगा उतनी अच्छी बात होगी, तो more electron affinity of B, electron लेकर के वो एनर्जी अगर निकाले, देखो ओवरऑल क्या होता है, अगर एनर्जी सिस्टम से निकल रही है बॉन्डिंग के दौरान तो बहुत अच्छी बॉन्डिंग बोली जाएगी। तो इन्वेस्टमेंट कम करना है, प्रॉफिट ज्यादा उठाना है, ठीक है जी। तो इन्वेस्टमेंट कम किया, less investment more profit, less investment more profit, तो ये फेवरेबल है आयनिक बॉन्डिंग के लिए। अगली चीज देखते हैं, अगली चीज देखते हैं भैया, ये है एनर्जी रिलीज्ड। अब अगली चीज क्या है कि जब ये दोनों, चलो दोनों बन तो गए, लेकिन बनने के बाद ए प्लस और बी नेगेटिव दोनों के बीच में क्या होगा, इंटरेक्शन। तो इस इंटरेक्शन से जितनी ज्यादा एनर्जी निकलेगी उतना ज्यादा आपको प्रॉफिट होगा। बात समझ में आ गई? इससे एनर्जी निकलनी चाहिए, तो वो एनर्जी बहुत ज्यादा होनी चाहिए। Energy released because of the combination of cation anion should be high. Clear मामला? यस सर, आगे बढ़ जाता हूं मैं। लैटिस एनर्जी क्या होती है देख लीजिए। Energy released when the component ions were brought together from infinity to, देख लो भैया, पढ़ लो, अब कहानी क्लियर हो जाएगी। मैं समझा दूं, देखो भैया हमारे पास है NaCl का क्रिस्टल, NaCl का क्रिस्टल है, लेकिन डेफिनेशन कैसे बनाई जा रही है कि ये जो क्रिस्टल बना है उनका कंपोनेंट आयन कौन कौन सा है। कंपोनेंट आयन कौन सा है sir? Component ion Na plus है और कंपोनेंट आयन दूसरा Cl negative है। तो वो कह रहे हैं दोनों को पहली बात तो गैसियस फेज में लो, दोनों को गैसियस फेज में लो, दोनों के गैसियस फेज को आपस में मिला दो। क्या करो, आपस में मिला, इनफाइनाइट से लाओ उनको आपस में मिला दो। मिलाने के बाद अगर वो लैटिस बना रहे हैं और लैटिस के बनाने के वक्त जो एनर्जी निकलेगी उसी को हम लैटिस एनर्जी कहते हैं। लैटिस के बनाते वक्त जो एनर्जी निकलेगी उसको हम लैटिस एनर्जी कहते हैं। तो कितना स्पेसिफिक है लैटिस एनर्जी, समझ में आ गया? यस सर, इसमें तो कोई संदेह नहीं होना चाहिए यार किसी को, कोई ऐसा तो नहीं जो इस पे संदेह कर रहा है। बोलो भैया जी। नहीं सर इस पे नहीं है, कहानी समझ में भी आ गई है। अगला देख लेते हैं भाई, फैक्टर्स अफेक्टिंग लैटिस एनर्जी। आपको पता है दो आयंस एक दूसरे के साथ जब क्या करेंगे, इंटरैक्ट करेंगे, तो इंटरैक्टिंग, इंटरैक्टिंग जो एनर्जी है या वहां की जो पोटेंशियल एनर्जी है या लैटिस एनर्जी है उसको लिखने का तरीका होता है कि lattice energy directly proportional to Q one into Q two, लेकिन इम्प्रोपोर्शनल टू वन बाई आर। यही होता है। बचपन से लेकर के पचपन की उम्र हो चुकी होगी, है ना, नहीं हुई है सर, पचपन महीने उम्र है हमारी। अच्छा जी, जो भी रही है ये होगा भैया जी। देख लेते हैं एग्जाम्पल के तौर पे, समझो ये क्या कह रहा है कि दोनों चार्ज का मल्टीप्लिकेशन के प्रोपोर्शनल होती है लैटिस एनर्जी और दोनों चार्जेस के बीच की जो दूरी है उसके इम्प्रोपोर्शनल होती है लैटिस एनर्जी। कहानी सिंपल है, कहानी सिंपल है भाई। अरे मामला समझ आया क्या? कहानी सिंपल है जी। वो क्या है कि भैया हमें क्या करना है, चार्जेस मल्टीप्लाई करके एक बार चेक करने हैं। तो पहले ध्यान देना है चार्जेस पे। यहां देखो सोडियम के ऊपर प्लस वन, क्लोरीन के ऊपर वन, तो चार्ज यहां पे प्लस, ऐसे मत लिखना प्लस वन माइनस वन, नहीं, क्वांटिटी लिखनी है। मैग्नीशियम पर टू और एक क्लोरीन पर कितना चार्ज है, वन। यहां पर मैग्नीशियम सॉरी एल्यूमिनियम पे प्लस थ्री, लेकिन एक क्लोरीन पर कितना चार्ज है, वन। तो आपको क्या दिख रहा है, Q one into Q two की वैल्यू यहां ज्यादा है, अगर यहां ज्यादा है तो लैटिस एनर्जी यहां ज्यादा होगी। तो लैटिस एनर्जी का डायरेक्ट ऑर्डर निकालने का यह तरीका है भैया।
यहां पर देख लो भाई, यहां पर देखो Cl negative, Cl negative, Cl negative, Cl negative, Cl negative. भैया जी इन्होंने एनायन फिक्स कर दिए और जो कैटायंस लिए हैं सब पर प्लस वन है, इसका मतलब Q one into Q two same आएगा, सब में वन इंटू वन आएगा। तो कहां जाएंगे, तब जाएंगे इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस के पास। अब देखना दोनों अगर छोटे हैं, जैसे क्लोरीन तो फिक्स है, लिथियम अगर छोटा है तो इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस छोटा होगा, अगर इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस छोटा होगा तो आप क्या बोलोगे, यहां लैटिस एनर्जी ज्यादा होगी, यहां लैटिस एनर्जी ज्यादा होगी। अरे भैया सीजियम बड़ा, क्लोरीन बड़ा, दोनों के बीच में दूरी बड़ी, अगर दूरी बड़ी तो लैटिस एनर्जी कम होगी। दैट्स इट, कहानी खत्म। अगली चीज देख लीजिए, यहां पर बताइए, सब पढ़ाएंगे मेरे भाई, सब पढ़ाएंगे, कुछ नहीं छोड़ेंगे, है ना। अगला देखिए ए एल एन में क्या होगा, एल्युमिनियम पे थ्री है, नाइट्रोजन पे minus three, three into three, three into two, यहां पे क्या होगा थ्री इंटू वन। बताइए लैटिस एनर्जी कहां पे ज्यादा कहां पे कम, पहले हमेशा चार्ज देखना है, मामला क्लियर हो चुका है, यहां पे आएगा ये ऑर्डर, कोई दिक्कत किसी को कोई परेशानी नहीं होगी, ये सीट मिलेगी। एक बार देखना होगा क्या है फजान्स रूल। फजान्स रूल सुनना क्या कहानी गढ़ता है, ये कहानी ये गढ़ रहा है कि भैया हमारे पास एक कैटायन है, दूसरा हमारे पास एक एनायन है, और यूजुअली हम एक चीज सीख चुके हैं बचपन से, कैटायन छोटा है और एनायन भैया विद रिस्पेक्ट टू बड़ा होता है, ठीक है जी, एनायन विद रिस्पेक्ट टू बड़ा होता है। और एक बात हम जानते हैं, कैटायंस के अंदर इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज जो होता है वो थोड़ा सा ज्यादा ही होता है विद रिस्पेक्ट टू किसके, एनायन के। साइज में छोटा है, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज ज्यादा है, तो होता क्या है पता है, ये जो न्यूक्लियस है वो अपने आउटर सेल के इलेक्ट्रॉन्स को ज्यादा कंट्रोल नहीं कर पाता इन केस ऑफ एनायन, इसीलिए साइज में बड़ा है। और ऐसा अगर साइज बड़ा भी है तो आप ऐसे समझो न्यूक्लियस यहां है, आउटर सेल का इलेक्ट्रॉन यहां बैठा, दूर बैठा है तो उस पर ज्यादा कंट्रोल नहीं है। अगर वो अपने वैलेंस सेल पर बैठे हुए इलेक्ट्रॉन को कंट्रोल नहीं कर पा रहा, थोड़ा सा फ्री है, तो ये भाई साहब पड़ोस में आकर के इनके इलेक्ट्रॉन क्लाउड को अपनी तरफ बुला लेंगे। क्या करेंगे, इनके इलेक्ट्रॉन क्लाउड को अपनी तरफ बुला लेंगे। तो होगा क्या, ये जो कैटायन है जिसकी खोपड़ी पर पॉजिटिव चार्ज है, ये एनायन जिस पर की खोपड़ी पर नेगेटिव चार्ज है, वो उनके इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को अपनी तरफ बुलाएंगे। इलेक्ट्रॉन डेंसिटी उधर क्यों जा रहा है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन की वजह से। वो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज्यादा है जो सामने वाला, तो सामने वाला उनके इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींच रहा है। एक्चुअली इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी खींच के क्या किधर आ रही है, टुवर्ड्स कैटायन आ रही है। तो कैटायन की तरफ जाने की वजह से एनायन का जो इलेक्ट्रॉन क्लाउड था, जो पहले से देखने में स्फेरिकल लगा करता था, अब स्फेरिकल नहीं है, डिस्टॉर्टेड है, टेढ़ा मेढ़ा हो चुका है। देखो भैया पहले गोला सा था लेकिन अब ये इधर जा रहा है, इसको बोलते हैं डिस्टॉर्शन ऑफ इलेक्ट्रॉन क्लाउड। क्या बोलते हैं, डिस्टॉर्शन ऑफ इलेक्ट्रॉन क्लाउड। और इस इलेक्ट्रॉन क्लाउड का जो ये टेढ़ापन आ रहा है, इसी को पोलराइजेशन बोला जाता है। बोलो मेरे साथ क्या बोला जाता है, बोलो मेरे साथ क्या बोला जाता है, पोलराइजेशन बोला जाता है। इतनी बात समझ में आई, इतनी बात समझ में आ गई क्या कि इधर की तरफ आना पोलराइजेशन शब्द से बोला जाता है। अच्छा, इतनी बात तो आ गई सर समझ में, इतनी बात तो समझ में आ गई कि पोलराइजेशन एक शब्द है यहां पे जिसका मतलब होता है, जिसका मतलब होता है distortion of electron cloud. Electron cloud का क्या हो रहा है, डिस्टॉर्शन हो रहा है। अब एक चीज सोचने की बात है, ये थे आयनिक कंपाउंड, एक था ए पर पॉजिटिव मतलब कैटायन, बी पर क्या था नेगेटिव, इनके बीच में इंटरेक्शन पड़ रहे थे। लेकिन हमने क्या देखा कि यार यहां पर तो दोनों न्यूक्लियस के बीच में इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी आ रही है, और ऐसी चीज कहां होती है, कोवलेंट बॉन्डिंग में होती है कि दोनों न्यूक्लियस के बीच में इलेक्ट्रॉन आ जाएं। ये कहां पढ़ा था, कोवलेंट बॉन्ड पढ़ता। कोवलेंट बॉन्ड पढ़ते वक्त यह पढ़ा था कि दोनों न्यूक्लियाई के बीच में इलेक्ट्रॉन का क्लाउड आएगा। अच्छा, ये चीज यहां पे भी आ रही है, इसका मतलब आयनिक बॉन्ड के अंदर कोवलेंट बॉन्ड का कैरेक्टर डेवलप हो गया। क्या बात कर रहे हो आप, यस। तो क्या लिखा जाएगा, covalent character in ionic compound. Ionic compound के अंदर कोवलेंट का कैरेक्टर समझ में आया? अरे भैया देखो यार, आयनिक का मतलब क्या है, दोनों कंप्लीट आयंस हैं, वो एक दूसरे से अलग अलग इस तरीके से पड़े हैं, लेकिन दोनों न्यूक्लियाई के बीच में इलेक्ट्रॉन डेंसिटी नहीं है। लेकिन हुआ क्या, कैटायन निकला पावरफुल, इनके इलेक्ट्रॉन को खींच के अपनी तरफ ले आया, तो दोनों न्यूक्लियस के बीच में इलेक्ट्रॉन्स आ गए, इसका मतलब कोवलेंट का कैरेक्टर उसके अंदर डेवलप होने लग गया। क्लियर है जी? अच्छा, अब एक चीज समझना, आप यहां पे जो देख रहे हो कैटायन इनके इलेक्ट्रॉन को खींच रहा है, पोलराइज कर रहा है, उसको कहते हैं पोलराइजिंग पावर होना। इसके अंदर पोलराइजिंग पावर है, एनायन के अंदर पोलराइजिंग पावर है, लेकिन कैटायन के अंदर पोलराइजेबिलिटी, सॉरी उल्टा हो गया, कैटायन के अंदर पोलराइजिंग पावर है लेकिन एनायन के अंदर पोलराइजेबिलिटी। पोलराइजेबिलिटी का मतलब अपने इलेक्ट्रॉन क्लाउड को डिस्टॉर्ट होने देना, इसको कहते हैं पोलराइजेबिलिटी। और दूसरे के इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को खींच लाना, इसको कहते हैं भैया पोलराइजिंग पावर। चलिए देखते हैं, चलिए देखते हैं भैया कोवलेंट करैक्टर कब ज्यादा आएगा। कोवलेंट करैक्टर तब ज्यादा आएगा जब दोनों न्यूक्लियाई के बीच में ज्यादा से ज्यादा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी आएगी। और ज्यादा से ज्यादा दोनों न्यूक्लियाई के बीच में इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कब आएगी? जब इनका इलेक्ट्रॉन अच्छे तरीके से डिस्टॉर्ट होगा। और अच्छे तरीके से डिस्टॉर्ट कब होगा? जब यह कैटायन अच्छे तरीके से खींचेगा, मतलब उसकी पोलराइजिंग पावर अच्छी होगी। वो डिपेंड करती है किस पे, साइज पे। अब देखना, सोचो कि हमारे पास एक छोटा सा कैटायन है, उस पर भी पॉजिटिव चार्ज है, एक बड़ा सा कैटायन है, उस पर भी एक ही पॉजिटिव चार्ज है, तो कौन अच्छे तरीके से सामने से इलेक्ट्रॉन क्लाउड खींचेगा? जो छोटा होगा, क्योंकि वहां पर चार्ज डेंसिटी ज्यादा होगी। तो छोटा कैटायन लेकिन चार्ज ज्यादा, छोटा cation size wise, size wise छोटा कैटायन, लेकिन क्या बोला मैंने, चार्ज सेम, तो उसमें पोलराइजिंग पावर ज्यादा होगी। अगर पोलराइजिंग पावर ज्यादा होगी तो निश्चित रूप से कोवलेंट करेक्टर भी वहां पे ज्यादा आएगा। तो आप क्या बोलोगे, कैटायन की साइज इतनी छोटी होगी, पोलराइजिंग उतना ज्यादा होगा, पोलराइजिंग पावर उस कैटायन का, तो कोवलेंट करेक्टर भी ज्यादा निकल कर आएगा। अगली चीज देखें, एनायन की साइज, एनायन की साइज जितनी बड़ी होगी तो एनायन का न्यूक्लियस अपने इलेक्ट्रॉन पे कंट्रोल नहीं रख पाएगा, और जब कंट्रोल नहीं रख पाएगा तो निश्चित रूप से सामने वाला खींच के ले जाएगा। तो वहां पर क्या आएगा, पोलराइजेबिलिटी के ज्यादा होने पर होने होगी, यहां पे साइज बड़ी होगी, पोलराइजेबिलिटी ज्यादा होगी, तो पोलराइजेशन ज्यादा होगा, तो मेरे भाई कोवलेंट करेक्टर ज्यादा आएगा। तो ये साइज का फैक्टर समझ में आया। अब आते हैं चार्ज के फैक्टर पे। अगर हमारे कैटायन पर चार्ज ज्यादा है, सोच के देखो, हमारे कैटायन पे जितना ज्यादा चार्ज होगा, चार्ज डेंसिटी जितनी ज्यादा उतनी ज्यादा खींचने की क्षमता, तो भैया कोवलेंट करेक्टर वहां पे ज्यादा है। समझ में आया? एनायन की एनायन के चार्ज के बारे में, एनायन पर जितना ज्यादा चार्ज होगा आराम से वो डिस्टॉर्ट हो सकता है। इसका मतलब चार्ज के ज्यादा होगा, एनायन पर भी चार्ज अगर ज्यादा है तब भी कोवलेंट करेक्टर ज्यादा है। तो यहां समझ में आ गया। एग्जाम्पल देखेंगे अब, एग्जाम्पल देखो भाई, आयनिक करेक्टर के बारे में पूछा गया, बताइए बता सकते हो क्या? चलो पहले कोवलेंट करेक्टर बताओ, फिर आयनिक उसका उल्टा कर देंगे। देखो यार, यहां पे क्लोरीन सब में सेम है, एनायन सब में सेम है, लेकिन कैटायन लिथियम सबसे छोटा है, तो सबसे ज्यादा कोवलेंट करेक्टर यहां पर आएगा, तो आयनिक करेक्टर का ये ऑर्डर हो जाएगा। समझ में शायद आ गया होगा। अगला देख लेते हैं, अगली चीज क्या है, कोवलेंट करेक्टर। देखो भाई क्या लिखा हुआ है, NaF, NaCl, NaBr, NaI। अभी आपने Na fix कर दिया है, Na है क्या, Na आपका यहां पे कैटायन, एनायन बदल रहा है। तो आप एक बात बताओ, कोवलेंट करेक्टर कहां पे ज्यादा होगा? जहां पे एनायन की साइज बड़ी होगी, आयोडीन की साइज बड़ी है, इसलिए यहां पर कोवलेंट करेक्टर ऐसा आएगा। अगला देख लीजिए, covalent character SnCl4 और SnCl2 में, यहां पर Sn के ऊपर प्लस फोर है, यहां पे Sn के ऊपर प्लस टू है। समझ में शायद आ गया होगा, समझ में शायद आ गया होगा कि जितना ज्यादा कैटायन पर चार्ज उतना ज्यादा पोलराइजेशन, उतना ज्यादा कोवलेंट करेक्टर। अगला देखिए क्या, polarising power of D block cation ज्यादा होता है with respect to S block. इसका रीजन क्या है, जेड इफेक्टिव ज्यादा होता है, यहाँ पे इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज यहाँ पे ज्यादा होता है, है ना। तो देख लीजिए CuCl और C U, अ, NaCl में अगर यहाँ पे जेड इफेक्टिव ज्यादा है तो यहाँ पर पोलराइजेशन ज्यादा है, तो यहाँ पर CuCl के अंदर आपको कोवलेंट करेक्टर भी ज्यादा देखने को मिलता है। तो इस तरीके से ये भी खत्म। अगला आते हैं भैया, अगला पॉइंट है intermolecular force of attraction, last point but not the least. Question पूछा जाए तो याद कैसे रहे, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वो मैं करा दूंगा। Internuclear distance, sorry intermolecular force of attraction, तो भैया अभी तक जितना सीख लिया वो अच्छी बात है। इसके अलावा जो लोग बचे जिन पे बहुत ज्यादा पोलैरिटी वगैरह नहीं है, तो वो लोग कैसे एक दूसरे से बातचीत करते हैं, वो कैसे इंटरेक्ट होते हैं, उन पर चर्चा करेंगे। देखिए भैया, पहला है मॉलिक्यूल्स। हमारे देखो भाई पॉइंट समझो, हमारे पास जितने भी मॉलिक्यूल्स या स्पीसीज मौजूद हैं उनमें से क्या हो सकता है, मॉलिक्यूल आपका पोलर हो सकता है। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर आपने HCl ले लिया है, है ना, आपका मॉलिक्यूल कैसा हो सकता है, नॉन पोलर हो सकता है, जैसे कि आपने क्लोरीन ले लिया।
Cl2, है ना भाई, यहाँ पे कोई चार्ज डेवलप ही नहीं होगा तो ये नॉन पोलर, यहाँ चार्ज डेवलप होगा तो पोलर, सिंपल सी बात है। अब इनके इंटरेक्शन की बात करते हैं, विद इन सेकंड समझा सकता हूँ। दो पोलर मॉलिक्यूल आपस में इंटरेक्ट कर लें तो एक अलग तरीके का इंटरेक्शन, दो नॉन पोलर आपस में कर लें तो एक अलग तरीके का इंटरेक्शन, लेकिन एक पोलर एक नॉन पोलर आपस में कर लें तो ये एक अलग तरीके का इंटरेक्शन। मतलब हमारे पास तीन तरीके का इंटरेक्शन पढ़ना होता है। पहला क्या है, interaction between polar molecules, polar molecules के बीच में इंटरेक्शन, मतलब जैसे HCl और आपने ले लिया HCl, HCl ले लिया और क्या ले लिया HCl। ध्यान से सुनना, क्लोरीन की खोपड़ी पर डेल नेगेटिव चार्ज, यहां पर क्या होगा डेल पॉजिटिव चार्ज, यहां पर क्या होगा मेरे भाई डेल नेगेटिव चार्ज, यहां पर क्या होगा डेल पॉजिटिव चार्ज। समझ में आ गया इंटरेक्शन कहां पे होगा? अरे ये देखो भैया, क्लोरीन का नेगेटिव हाइड्रोजन के पॉजिटिव के साथ इंटरेक्शन। बोलो भाई बात समझ में आई क्या? तो यहां पर भी इंटरेक्शन पोलर पोलर के साथ इंटरेक्शन कर रहा है। लेकिन एक बात सुनना, ये क्या है, क्या मैं इसको डाइपोल कह दूं? डाइपोल के टाइम पे पढ़ाया था मैंने, ये डाइपोल है सर, ये भी तो डाइपोल है, यस, दोनों ही क्या है मेरे भाई, दोनों ही डाइपोल हैं। अब हम इसका नामकरण करेंगे। अरे केवल ये कहने से काम नहीं बनेगा कि इंटरेक्शन बिटवीन पोलर मॉलिक्यूल्स, उसको एक स्पेशल नाम दिया गया कि डाइपोल डाइपोल अट्रैक्शन। क्या बोलेंगे? Dipole dipole attraction. कितना आसान है, कितना आसान है। एक पोलर मॉलिक्यूल बनाया, एक दूसरा बनाया। अब पोलर मॉलिक्यूल के अंदर क्या है, डाइपोल मोमेंट, तो उनके लिए शब्द यूज कर दिया डाइपोल डाइपोल का अट्रैक्शन, तो यहां पर नाम होगा डाइपोल डाइपोल अट्रैक्शन। अगला सुनो, interaction between polar and non polar. Polar and non polar, देखो भैया HCl है, यहां पर होगा नेगेटिव चार्ज और यहां पर होगा पॉजिटिव चार्ज। यहां पर है भैया क्लोरीन, यहां पर है भैया क्लोरीन। ध्यान से सुनना, इस लाइन को समझना पड़ेगा थोड़ा सा। यहां पर क्या है, नेगेटिव चार्ज होगा, क्या पता है, ये क्लोरीन और क्लोरीन थे, पहले से इन पर कोई चार्ज नहीं था। इलेक्ट्रॉन क्लाउड होगा क्लोरीन के ऊपर भी, इनके ऊपर भी। होता क्या है कि जब इसका नेगेटिव चार्ज इसके बगल में जाता है तो इलेक्ट्रॉन को वो शिफ्ट करने की कोशिश करता है, भैया इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज है तो यहां के इलेक्ट्रॉन को ढकेलता है, है ना, रिपल्सन की वजह से ये इलेक्ट्रॉन शिफ्ट होकर ये इधर आते हैं, इधर आते हैं तो बहुत छोटा सा चार्ज इधर डेवलप होता है, बहुत छोटा सा चार्ज इधर डेवलप होता है, और जितना वो छोटा चार्ज इधर डेवलप होगा उतना ही पॉजिटिव चार्ज इधर डेवलप होगा। हुआ क्या पता है, इस पोलर को देख करके ये नॉन पोलर भी पोलर होना चाहता है, मतलब अपने अंदर ये इंड्यूस करेगा, अपने अंदर ये इंड्यूस करेगा क्या, डाइपोलरिटी। ये क्या थे, डाइपोल, ये क्या थे, डाइपोल। डाइपोल को देख करके इसने अपने अंदर भी, अपने आप को भी डाइपोल बनाने की कोशिश करी, तो इसको लिखते हैं इंड्यूस्ड डाइपोल। डाइपोल है ना, एक तरफ प्लस एक तरफ माइनस, तो ये डाइपोल और इसको देख करके इसने अपने अंदर इंड्यूस हुआ, अपने अंदर करेक्टर डेवलप किया डाइपोल का, इसलिए इसको बोला जाएगा इंड्यूस्ड डाइपोल। और यहां पर देखो ये इंटरेक्शन, ये देखो डबल डेल लिखने का मतलब है चार्ज बहुत कम है, एक बार डेल लिखने का मतलब चार्ज थोड़ा सा ज्यादा है। क्लियर है मामला? यस सर। तो यहां पर जो इंटरेक्शन होगा वो इतना स्ट्रांग तो नहीं होगा जितना यहां पे है, क्योंकि एक पे देखो भैया, एक पे क्या है ज्यादा चार्ज, एक पे कम, यहां पे दोनों में करीब करीब सेम चार्ज, लेकिन एक प्लस है एक माइनस, तो ये अच्छा interaction with respect to this one. नाम क्या होगा इसका? नाम होगा डाइपोल इंड्यूस्ड डाइपोल अट्रैक्शन। ओ भाई साहब इतना आसान था क्या इसको याद करना? यस सर। अगला देख लेते हैं, अगला देख लेते हैं भाई, interaction between non polar molecules. Non polar molecules के लिए आप ऐसे याद रखें, जैसे C L C L C L C L. देखो भैया ध्यान से, देखो भैया ध्यान से, होगा क्या यहां पे? क्या होता है कि एक बार ना ऐसे समझो कि इलेक्ट्रॉन क्लाउड थोड़ा सा मूव करके इस तरफ आ जाता है, तो इस पर बहुत छोटा सा, बहुत छोटा सा पॉजिटिव चार्ज हो जाता है, इस पर बहुत छोटा सा नेगेटिव चार्ज। इस बहुत छोटे से नेगेटिव पॉजिटिव चार्ज को देख करके इनके इलेक्ट्रॉन भाग के आते हैं इसके पॉजिटिव की तरफ, तो यहां पर भी चार्ज डेवलप हो जाता है। क्या होता है? चार्ज डेवलप यहां पे भी हो जाता है। तो इसको लिख देते हैं, यहाँ पे माइनस लिखना है, यहाँ डैश डैश लगा देता हूँ क्योंकि ये और ज़्यादा और कम चार्ज होगा यार, बहुत कम चार्ज होता है। कैसे दिखाया जाए? डबल डैश, ऐसे डैश में दिखा दीजिए, ठीक है। ये minus triple dash plus triple dash, ठीक है। अब इनके बीच में जो इंटरेक्शन होगा उसको लंदन फोर्स बोलते हैं, उसको क्या बोलते हैं? इंस्टेंटेनियस इंड्यूस्ड एंड, और क्या बोलते हैं भैया? Induced dipole. एक बार मैं बता देता हूं, समझा देता हूं, देखो एक बार क्या है। इसने क्या किया, अपने अंदर थोड़ी देर के लिए पोलैरिटी लाने की कोशिश करी। इसके अंदर थोड़ी देर के लिए जब पोलैरिटी आई तो उसको लिखते हैं कि इंस्टेंटेनियस इंड्यूस्ड डाइपोल। उसने अपने अंदर इंस्टेंटेनियस थोड़े से समय के लिए डाइपोलरिटी इंड्यूस कर ली, ठीक है। तो नाम हो गया इंस्टेंटेनियस इंड्यूस्ड डाइपोल। और इसके डाइपोल को देख करके इसने अपना कलर बदल दिया, इसका मतलब ये इंड्यूस्ड डाइपोल। तो ये क्या है? इंस्टेंटेनियस इंड्यूस्ड डाइपोल। इसको देख करके इसने अपने आप को बदला, तो ये है इंड्यूस्ड डाइपोल। तो इस तरीके से इंटरेक्शन के याद रहेंगे। क्लियर है जी? इसको क्या बोलते हैं? डिस्पर्सन फोर्स, और इसी को लंदन फोर्स के नाम से जाना जाता है। ऑर्डर ऑफ इंटरेक्शन ये आप खुद कर ले जाएं तो ज्यादा अच्छा है। कर ले जाएंगे क्या? आयन आयन इंटरेक्शन, जैसे Na प्लस और Cl नेगेटिव के बीच में, कंप्लीट आयंस के बीच में इंटरेक्शन, ये अच्छा इंटरेक्शन होगा। आयन डाइपोल इंटरेक्शन, जैसे मान लीजिए Na प्लस है, दूसरा डाइपोल आप वाटर ले लीजिए, आप दूसरा डाइपोल क्या करिए, वाटर ले लीजिए। यहां पर क्या होगा, ऑक्सीजन पे डेल नेगेटिव चार्ज होगा, हाइड्रोजन पे डेल पॉजिटिव चार्ज होगा, हाइड्रोजन पे डेल पॉजिटिव चार्ज होगा। होगा कि नहीं होगा भाई? तो ये कंप्लीट चार्ज इस पार्शियल चार्ज के साथ इंटरैक्ट करेगा। अब बताओ दोनों में अच्छा इंटरेक्शन कौन है? अरे ये कंप्लीट चार्जेस अच्छे से इंटरैक्ट करेंगे। यहां पर कंप्लीट चार्ज है लेकिन ये पार्शियल है, तो निश्चित रूप से ऊपर वाला ज्यादा है विद रिस्पेक्ट टू नीचे वाले के। डाइपोल डाइपोल समझा चुका हूं, बार बार समझा के कोई फायदा है नहीं, है ना। इसके बाद आएगा आयन इंड्यूस्ड डाइपोल, ये देख लेते हैं।
आयन इंड्यूस्ड डाइपोल, जैसे मान लो Na plus है और सामने मैंने क्लोरीन गैस ला दी, तो Na plus को देख करके ये अपने ऊपर क्या ला देगा, नेगेटिव, बहुत छोटा सा नेगेटिव, तो यहाँ पे आ जाएगा बहुत छोटा सा पॉजिटिव। क्लियर है, इतनी बात समझ में आ गई है? बीच वाला मैंने बता रखा है, तो इनके बीच में इंटरेक्शन, ठीक है, ये वाली बात तो मैंने बताई है। तो यहाँ पर ऑर्डर कुछ इसी तरीके से होगा। एक बार बैठ के इत्मीनान से इसके एग्जाम्पल बनाओगे, कुछ भी रटना नहीं होता, ये सब समझ करके जाना होता पेपर में, सब कुछ समझा जा सकता है, पहली बात तो ये है, ठीक है। अगला देख लीजिए, डाय, ये वाले मैंने एग्जाम्पल बता दी, ये भी, इन दोनों में तो ये आपको ये ऑर्डर बता चुका हूं, यहां पर आपको ये बता देता हूं। क्लियर है जी? केवल आपको ये, ये और ये मैंने नहीं बताया था, बाकी तीन तो मैंने बता दिए थे। अब एक चीज सुनना, एक शब्द मैं बोलूंगा कि जहां कहीं पे आयन लिखा जाएगा वो कभी भी van der Waals force of attraction नहीं माना जाएगा। जहां कहीं पे आयन लिखा होगा वो कभी भी van der Waals force of attraction नहीं माना जाएगा। तो देखो आयन आयन ये तो अच्छी बॉन्डिंग है, है ना, आयनिक बॉन्डिंग सबसे स्ट्रांग बॉन्डिंग, ये नहीं। आयन डाइपोल को भी आप van der Waals force of attraction नहीं मानेंगे, आयन इंड्यूस्ड को भी नहीं मानेंगे। किसको मानेंगे, कहां मानेंगे भाई? एक दो तीन, जो पीछे मैंने तीन पढ़ाए वही van der Waals force of attraction के अंदर कंसीडर किए जा सकते हैं, जो मैंने इसके जस्ट पीछे पढ़ाया है। क्लियर है? इतनी बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? इतनी बात याद हो गई? हो गई होगी। अगला देख लेते हैं, एनर्जी डिस्टेंस रिलेशनशिप। कुछ नहीं भैया, देखो आयन आयन के बीच में हमें अभी पढ़ा है, एनर्जी और डिस्टेंस के बीच में रिलेशन क्या होता है भैया, वन बाई are. दो इंटरेक्टिंग स्पीसीज है उनके लिए वन बाई are. लेकिन अगला देखो, इसी सीक्वेंस में अगर हर बार पढ़ा रहा हूं ताकि आपके दिमाग में भी टिके, ठीक है। तो अगली बार सेकंड पॉइंट को याद कैसे करोगे, वन बाई आर स्क्वायर. अगला क्या है भैया, थर्ड वाला कहां गया भैया, थर्ड वाले के लिए क्या लिखोगे, E is proportional to one by third ना, थर्ड मतलब थ्री, तो यहां पर लिख दो थ्री। फोर के केस में देखो ये लिख दोगे E is proportional to one by R की पावर फोर। इतनी बात समझ में आ गई क्या? इतनी बात भेजे में सीधी सीधी उतरी। इसको इसी सीक्वेंस में शुरू से पढ़ा रहा हूं, इसी तरीके से याद भी हो जाएगा कि देखो भाई आप नंबर वन पे है तो आर की पावर वन, टू वाले में टू, थ्री वाले में थ्री, फोर वाले में फोर, ठीक है। अब अगला क्या होगा, अगले के दो में, इन दोनों में देखना भैया, इन दोनों में एक साथ आप याद रखें, E is proportional to one by R की पावर सिक्स, ये आपके एनसीईआरटी में मेंशन है और इसी पर बेस्ड क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। Dipole induced dipole, instantaneous induced dipole and induced dipole, इनके बीच में आर की पावर सिक्स के प्रोपोर्शनल होती है इंटरैक्टिंग एनर्जी, ठीक है जी, ओके। अगला देख लीजिए, एनसीईआरटी की ये लाइन आप एक बार पढ़ लीजिएगा, इसके लिए लिखा गया, यही लिखा गया है कि आर की पावर सिक्स के इम्प्रोपोर्शनल होता है हम energy between two particles. Clear है? जो दो पार्ट पार्टिकल्स क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि वो हो सकता है आयन, हो सकता है कि दोनों डाइपोल हो, हो सकता है कि एक क्या हो डाइपोल, एक नॉन पोलर हो। क्लियर है?
बोलो भाई मामला क्लियर है? Van der Waals force of attraction आपको बताया जा चुका है, एक बार ध्यान दे लें कि van der Waals force of attraction तब ज्यादा होता है जब मॉलिक्यूलर मास ज्यादा होता है। तो अगर मॉलिक्यूलर मास ज्यादा है तो वहां पे van der Waals force of attraction ज्यादा होगा, तो यहां पर ज्यादा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन देखने को मिलता है, नीचे की तरफ फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज्यादा देखने को मिलता है, देख लो। और एक बात और जान लो, जितना ज्यादा, जितना ज्यादा, जितना ज्यादा van der Waals force of attraction होगा उतना ही बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा होगा। जितना ज्यादा van der Waals force of attraction उतना बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा। तो इनके लिए बॉइलिंग पॉइंट का ऑर्डर भी यही होगा, इनके लिए बॉइलिंग पॉइंट का ऑर्डर भी होगा, इनके लिए बॉइलिंग पॉइंट का भी यही ऑर्डर होगा, ठीक है जी। जितना ज्यादा van der Waals force of attraction मतलब क्या है, दो लोगों के बीच में जितना ज्यादा फोर्स लगेगा लिक्विड फेज में, उसको गैस बनाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, अलग करना पड़ेगा। भैया लोग आपकी मैथ्स की जो क्लास है वो सात बजे होगी, ठीक है। आपकी जो मैथ की क्लास है वो सात बजे शुरू होगी। अभी सचिन सर आए थे, ओके हटा रहा हूं मैं इसको, ठीक है जी, नोट डाउन कर लें। अभी सात बजे से मुलाकात करेंगे आपसे वो। चलिए मैं आपको अच्छे तरीके से ये समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि जल्दी ही निपट जाए, ज्यादा टाइम नहीं लगेगा। अब टोटल दस मिनट बाकी है मैक्स टू मैक्स यहाँ पे, है ना। आपको दिख रहा है कि यहाँ बॉइलिंग पॉइंट किसका ज्यादा है भैया, इनका ज्यादा। क्यों? क्योंकि इनका मॉलिक्यूलर मास ज्यादा है, इनका मॉलिक्यूलर मास ज्यादा है, तो इनके बीच में लगने वाला फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज्यादा। अगर इनके बीच में लगने वाला फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज्यादा है तो लिक्विड से वेपर में ले जाने के लिए आपको ज्यादा टेम्परेचर अप्लाई करना पड़ेगा। ज्यादा टेम्परेचर अप्लाई होगा तो निश्चित रूप से बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा हो रहा होगा। बोलो बात ठीक है क्या? दस से पंद्रह मिनट में खत्म हो जाएगा मेरे भाई, सिंपल है। सुनो, साइज ऑफ एटम जितना बड़ा होगा, साइज ऑफ एटम जितना बड़ा होगा वहां पे भैया बॉइलिंग पॉइंट उतना ज्यादा होगा। क्यों? क्योंकि साइज ऑफ एटम अगर बढ़ता जाएगा तो इंटरैक्ट करने की जो सरफेस एरिया वो ज्यादा होगी, इंटरैक्शन ज्यादा होगी तो निश्चित रूप से van der Waals force of attraction ज्यादा होगा, तो बॉइलिंग पॉइंट भी ज्यादा होगा। मामला क्लियर है क्या? ओके, यहां पे देखें helium, neon, argon, krypton, xenon के अंदर आप अगर बात करें तो जेनॉन की साइज सबसे बड़ी है। अगर जेनॉन की साइज सबसे बड़ी है तो एक जेनॉन दूसरे जेनॉन से बहुत ज्यादा इंटरैक्ट करेगा, अगर ज्यादा इंटरैक्ट करेगा तो ज्यादा van der Waals force of attraction है, तो भैया बॉइलिंग पॉइंट भी उसका ज्यादा आएगा। किसका ज्यादा? बोलो भैया, बॉइलिंग पॉइंट किसका ज्यादा होता है? हीलियम, नियॉन, आर्गन, क्रिप्टन में किसका ज्यादा होता है? इनका ज्यादा होता है। बल्कि हीलियम का बॉइलिंग पॉइंट तो बहुत ही कम होता है, बहुत ही कम होता है, बल्कि कहो सबसे कम होता है। ठीक है जी, इतनी बात समझ में आ गई? मुझे नहीं लगता कोई दिक्कत होने वाली है किसी को। हाइड्रोजन बॉन्डिंग, प्यारी हाइड्रोजन बॉन्डिंग खत्म होने वाला है। इसके बाद कहानी क्या है हाइड्रोजन बॉन्डिंग, सुनना भैया ध्यान से सुनना। एक कोई हमने एटम जेड लिया जिसकी खोपड़ी पे मैं कह रहा हूं यहां पर लोन पेयर है, ठीक है जी, और हमारा जो जेड है वो ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है विद रिस्पेक्ट टू वाई, तो वो इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ खींचता है, तो इसलिए इस पर डेल नेगेटिव चार्ज आएगा और इस पर क्या आएगा, डेल पॉजिटिव चार्ज आएगा।
यहां पर देखें ये हाइड्रोजन है और ए कोई और ही एटम है। हम मैं क्या कहना चाह रहा हूं, ये जो ए है ना ये भी ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है विद रिस्पेक्ट टू एच के, तो यहां पर आएगा डेल नेगेटिव। यहां पे क्या आएगा भैया, यहां पे आएगा डेल नेगेटिव और इस पर आएगा डेल पॉजिटिव। अब एक बात इत्मीनान से ध्यान से सुन लीजिए, देखने में आपको ये क्या लग रहा है, ये भी डाइपोल है सर, ये भी डाइपोल है, तो यहां पर तो डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शन होना चाहिए, आपने इसको हाइड्रोजन बॉन्डिंग क्यों बोला? निश्चित रूप से hydrogen bonding dipole dipole interaction का एक सुपर केस है, एक अच्छा केस है, लेकिन इसके थ्रू एनर्जी ना बहुत ज्यादा निकलती है, इस वजह से डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शन को अलग कर दिया गया है, हाइड्रोजन को अलग कर दिया गया है, ठीक है जी। और यहां पे जो बॉन्डिंग होगी, जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन इस जेड के ऊपर जो लोन पेयर है या नेगेटिव चार्ज है, इनके बीच में इंटरेक्शन से जो एनर्जी निकलेगी, क्योंकि ये क्या है, यहां पर इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी है और यहां पर इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी नहीं है, पॉजिटिव चार्ज है, दोनों के बीच में अच्छा खासा इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगा तो एनर्जी निकलेगी। मामला इतना समझ में आया? और ये जो इंटरेक्शन है वो हाइड्रोजन के थ्रू हो रहा है, इसलिए नाम हाइड्रोजन बॉन्डिंग पड़ता है। अब प्रश्न ये आता है कि क्या ये जेड कुछ भी ले सकते हैं, क्या ये वाई कुछ भी ले सकते हैं? नहीं, ये फिक्स कर दिया गया है। ये जो जेड है ये सिर्फ फोन हो सकता है। क्या हो सकता है? सिर्फ फोन हो सकता है, जिससे आप हमें अभी मुलाकात कर रहे हैं। देखिएगा ये क्या है, ये जेड सिर्फ फोन हो सकता है, बाकी कुछ होगा तो वहां पे हाइड्रोजन बॉन्डिंग नहीं होगी। सिर्फ फोन मतलब फ्लोरीन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन अगर ये होगा तभी ये इंटरेक्शन हाइड्रोजन बॉन्डिंग है। और हमारा जो ये जेड है वो भी फोन होगा। क्या होगा, क्या होगा भैया? वो भी क्या होगा, फोन होगा। और तीन चीजें और हो सकती हैं। ये जो ए है वो छह चीजें हो सकती हैं, ये तीन और चीजें, कार्बन से रिलेटेड तीन चीजें और हैं। तो एक तो फोन हो गया और कार्बन से रिलेटेड तीन चीजें क्या है, एक तो ऐसा कार्बन होना चाहिए जो कि एसपी हाइब्रिडाइज्ड हो, एक ऐसा कार्बन हो जिसपे तीन फ्लोरीन हो, एक ऐसा कार्बन हो जिस पर कि तीन क्लोरीन हो। तो अगर ये ए इन छह में से कुछ है और ये जो जेड है इन तीन में से कुछ है, तभी इस तरीके के इंटरेक्शन को हाइड्रोजन बॉन्डिंग के नाम से नवाजा जाएगा। अरे बोलो भैया आया क्या? यस सर, मामला क्लियर। अगला देखें, वाटर के बीच में आप बता सकते हैं इंटरेक्शन है। वाटर के बीच में कैसे बताओगे? देखो एच टू ओ है, एच टू ओ में क्या है, ऑक्सीजन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव, डेल नेगेटिव चार्ज, इसके ऊपर लोन पेयर भी है। यहाँ पर क्या है, डेल पॉजिटिव चार्ज है। तो सामने से जब वाटर मॉलिक्यूल आएगा तो वहां पर क्या होगा मेरे भाई, देखना, वहां पर भी यही कहानी होगी, हाइड्रोजन पर पॉजिटिव चार्ज होगा। इस तरीके से होने से क्या होगा, ये जो डेल नेगेटिव है इस डेल प्लस के साथ, या इसी को बोलो इस लोन पेयर के साथ इंटरेक्ट होगा, तो यहां पर हाइड्रोजन बॉन्डिंग होगी। इसी तरीके से acetone and chloroform, acetone and acetylene, इनमें भी आपको हाइड्रोजन बॉन्ड देखने को मिल जाएगा। इसको आप बना के देख लीजिएगा। एसीटोन में आपको क्या दिखेगा, ऑक्सीजन रहेगा जेड की जगह पर, क्लोरोफॉर्म में क्या रहेगा, ए की जगह पर कार्बन रहेगा, है ना, समझ गए होंगे, बना ले जाएंगे। यस, अगला एक्सटेंट ऑफ हाइड्रोजन बॉन्डिंग। अब सवाल यह आता है, क्या हर बार हाइड्रोजन बॉन्डिंग का जो एक्सटेंट है, जो क्वालिटी है, जो क्वांटिटी है, क्या वो हर बार सेम ही रहती है? नहीं भाई, ये बदली जा सकती है। कैसे, सुनना ध्यान से। ये इंटरेक्शन ऐसी है जहां पे H के ऊपर अगर पॉजिटिव चार्ज आप बढ़ा दो, H के ऊपर पॉजिटिव चार्ज बढ़ा दो और सामने एक ऐसा जेड रखो जो अपने इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को इनके साथ इंटरैक्ट होने दे आराम से, उसको पकड़ के ना बैठा रहे, आराम से इंटरैक्ट होने दे, तो सबसे अच्छा इंटरैक्शन होगा इन दोनों के बीच में। यही लिखा गया है। Extent of hydrogen bonding depend करता है partial positive charge on H कितना है। ये चार्ज जितना ज्यादा होगा आप कहेंगे इंटरेक्शन उतना ज्यादा होगा। अब सोच के देखो ये चार्ज ज्यादा कब होगा, जब ए बहुत ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होगा। जितना ज्यादा ये इलेक्ट्रोनेगेटिव इसका इलेक्ट्रॉन ये खींचेगा, पॉजिटिव चार्ज बढ़ता जाएगा और वो आराम से इसके साथ इंटरेक्ट करता जाएगा। मामला क्लियर है? यस सर। मामला समझ में आ रहा है? Yes sir. अगली चीज देखें, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ऑन जेड। जो जेड आपने लिया है फ्लोरीन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, यही तीन हो सकते हैं। अब देखो यार, जो फ्लोरीन है ना वो अपने इलेक्ट्रॉन क्लाउड को लेकर के बैठा रहता है, वो ज्यादा इंटरेक्ट करवाना नहीं चाहता, लेकिन नाइट्रोजन सबसे ज्यादा आराम से अपनी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी दूसरे के साथ क्या करेगा, शेयर कर सकता है। शेयर इन द सेंस यहां पर इंटरेक्ट करवाने से है। तो ज्यादा इंटरेक्शन कहां पे मिलेगा भैया, नाइट्रोजन के केस में ज्यादा इंटरेक्शन मिलेगा। इसका मतलब अगर मैं जेड को नाइट्रोजन रख दूं और ए को फ्लोरीन रख दूं ताकि फ्लोरीन इसका इलेक्ट्रॉन खूब खींच ले, तो सबसे अच्छा क्या होगा, हाइड्रोजन बॉन्डिंग। मामला क्लियर है, कोई दिक्कत कोई तकलीफ नहीं है। अगले पर आ जाते हैं टाइप्स ऑफ हाइड्रोजन बॉन्डिंग। दो तरीके का होता है, intermolecular hydrogen bonding and intramolecular hydrogen bonding. अब सुनिएगा, इंटरमॉलिक्यूलर मतलब दो मॉलिक्यूल्स के बीच में। तो यहां पर मैं एक चीज बना के दिखा देता हूं अच्छे तरीके से, एक बार वाटर को समझ लेते हैं। देखो भाई, वाटर में क्या है, इस तरीके से लोन पेयर है, इस तरीके से लोन पेयर, ये sp3 टाइप का होता है, इसमें कोई शक संदेह नहीं है। अगला देखिएगा, ये मैं बना दे रहा हूं, जितनी जगह हाइड्रोजन लिखा है सब पर पॉजिटिव चार्ज है, जहां जहां ऑक्सीजन है सब पर नेगेटिव चार्ज है। अब एक ही बात को बार बार लिख करके क्या फायदा, पीछे मैंने यही चीज बताई है, ठीक है। जहां जहां ऑक्सीजन होगा वहां पर डेल नेगेटिव चार्ज है, वहां पर लोन पेयर है। जहां जहां हाइड्रोजन है उस पर क्या है, पॉजिटिव चार्ज है। कोई शक कोई संदेह हो तो निश्चित रूप से बताइएगा। देखिएगा यहां H पर जो पॉजिटिव चार्ज है ना वो इस डेल नेगेटिव के साथ इंटरेक्ट, ये इस लोन पेयर के साथ इंटरेक्ट करता है। यहां पर जो पॉजिटिव चार्ज है ना वो इनके इनके साथ इंटरेक्ट करता है। क्लियर है जी। यहां पर क्या है, लोन पेयर, ये लोन पेयर इस वाले डेल प्लस हाइड्रोजन के ऊपर डेल प्लस इसके साथ इंटरेक्ट करता है। समझ में आ गया क्या? एक वाटर मॉलिक्यूल देखो चार तरीके से जुड़ा हुआ है, चार वाटर मॉलिक्यूल से जुड़ा हुआ है, तो बीच में वाटर है, उसके किनारे किनारे टेट्राहेड्रली वाटर मॉलिक्यूल्स अरेंज्ड हैं। क्या है मेरे भाई बोलो, अरेंज्ड हैं। इतनी बात समझ सकते हो कि टेट्राहेड्रल शब्द यहां पे आएगा, चार वाटर मॉलिक्यूल्स इसके किनारे लगेंगे।
दो लोन पेयर के थ्रू और दो हाइड्रोजन के थ्रू लगेंगे। हाइड्रोजन से ऑक्सीजन इंटरैक्ट करेगा, लोन पेयर से दूसरे वालों का हाइड्रोजन इंटरैक्ट करेगा। अब यार देखो, एक वाटर मॉलिक्यूल से चार डिफरेंट लोग इंटरैक्ट कर रहे हैं, तो इसको कहते हैं इंटरमॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग। दो अलग-अलग मॉलिक्यूल्स में ये कहानी देखने को मिल रही है, लेकिन इंट्रामॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग को समझने के लिए और क्या ये ऑर्थोनाइट्रोफिनॉल, ये देखो फिनॉल में सुनना, बेंजीन की खोपड़ी पे OH, बेंजीन की खोपड़ी पे OH इज, बोलो भैया क्या, फिनॉल। लेकिन इसके दूसरे पोजीशन पे नाइट्रो कैसे लगाएँगे, N double bond O and S. बोलो भाई, बोलो भाई, मामला क्लियर है? तो यहाँ पर क्या बोलेंगे, हाइड्रोजन की खोपड़ी पे डल प्लस होगा क्योंकि ऑक्सीजन लगा हुआ है, और यहाँ पर लोन पेयर है तो इसका लोन पेयर इस नेगेटिव, इस पॉजिटिव के साथ क्या करेगा, इंटरेक्शन। ये क्या हुआ, इसी मॉलिक्यूल के अंदर अंदर ही क्या हुआ, क्या गठबंधन हो गया। अरे भैया यहाँ पे एक मॉलिक्यूल बाकी मॉलिक्यूल के साथ रिश्ते बना रहा है, मतलब इंटरमॉलिक्यूलर, लेकिन यहाँ एक मॉलिक्यूल के अंदर गठबंधन चल रहा है, मतलब कि इंट्रामॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग। इसकी इन, इनका इश्क अपनी गली में है, इनका इश्क अपनी गली में, ये तुम्हारा इश्क है जो तुम ढूंढ रहे हो अभी, ठीक है जी। बाहर की तरफ यहाँ पे देख लेते हैं भैया अगली एच एफ मॉलिक्यूल। ये बड़ा सावधानी से पढ़ना मेरे भाई, देखना क्या है, इसको बनाने का तरीका एक बार दिखा देता हूं। पहले आप फ्लोरीन बनाइए, फिर आप हाइड्रोजन बनाइए, फिर आप फ्लोरीन बनाइए। क्यों बना रहा हूं बताऊंगा, अभी मैं बनाते वक्त थोड़ा सा आपको लग सकता हूं कि क्या बना रहे हो, समझ नहीं आ रहा सर, कोई बात नहीं, थोड़ा सा पचाने की कोशिश करेंगे। सुनना ध्यान से, सुनना ध्यान से। यहां पे क्या है, हाइड्रोजन पे डल प्लस। अब हर बार यार डल प्लस लिखना है तो ये आप समझ जाओ यार कि हाइड्रोजन है तो डल प्लस है, फ्लोरीन से जुड़ा हुआ है। यहां पे देखो इस तरीके का इंटरेक्शन देखने को मिलता है। हाइड्रोजन हर बार आपको एक लाइन में ऐसे बनना, दो फ्लोरीन के बीच में हाइड्रोजन आएगा, दो फ्लोरीन के बीच में इस तरीके से हाइड्रोजन। और देखना जहां पे ये चीज बेंट हो रही है ना, ऐसे झुक रही है, वहां कभी यहां ला के हाइड्रोजन मत लिख देना। हाइड्रोजन के आसपास सिर्फ सीधी सीधी लाइन बनानी है। फ्लोरीन क्या हो सकता है, ऊपर नीचे हो सकता है। पता है क्यों? पता है क्यों? क्योंकि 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 रीजन क्या है कि फ्लोरीन के ऊपर क्या है भैया, लोन पेयर है। तीन लोन पेयर को sp3 hybrid orbital के अंदर रखेगा, sp3 hybrid orbital के अंदर रखेगा। तो देखो भैया वहां पे एंगल पे आना आसान है इस तरीके से, समझ गए ना। तो इसको बोलते हैं कि वो लीनियर बन रहा है, लीनियरली पॉलीमर टाइप का स्ट्रक्चर है। ऐसा कुछ कहानी बकवास टाइप की दिखेगी, कोई बात नहीं, पचा लेना। देखो only H F and H two O form polymeric structure due to hydrogen bonding. बहुत सारे एच एफ ऐसे ऐड हो जाते हैं। और ये चीज ना आपको मैं बताऊं, जो मैंने बताया, वाटर जब सॉलिड होता है, मतलब कि, अ, जब ये आइस बनता है, तब सबसे अच्छे तरीके से हाइड्रोजन बॉन्डिंग देखने को मिलती है कि एक वाटर मॉलिक्यूल और चार उससे टेट्राहेड्रली अरेंज्ड हैं जब वाटर सॉलिड है। और जब एच एफ सॉलिड हो ना, तब आपको ये बहुत ज्यादा देखने को मिलती है पॉलीमेरिक फॉर्म। अच्छा जी, H F forms linear polymeric, ये क्या है, linear polymeric, whereas H two O form tetrahedral polymeric structure. Tetrahedral polymeric structure, ये लाइन मैं इसलिए पढ़ा रहा हूं, बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, ये लाइनें दिमाग में जाती नहीं है इनिशियली। देखो भैया इसका कंपैरिजन अगर आप पैरानाइट्रोफिनॉल के साथ करना चाहो तो ये आप बने, आप बना सकते हो। पैरानाइट्रोफिनॉल का मतलब क्या है, एक पर OH है और दूसरे पर क्या है NO2, एक पर OH दूसरे पर NO2, एक दूसरा बना दिया मान लो यहाँ पर NO2। ध्यान से देख लो, नहीं तो सोचो कि ये वाला क्वेश्चन तो कराया ही नहीं आपने। अभी बहुत सारे होंगे सर ये टॉपिक छूट गया, ये छूट गया। नहीं भैया, इतना किया जा सकता था उतना मैंने कर दिया है। यहाँ पे क्या है, इंट्रैक्शन है, यहाँ पे भी इंट्रैक्शन है, ठीक है, यहाँ पे आगे भी इंट्रैक्शन है, इससे भी लोग इंट्रैक्ट होंगे। क्या मतलब है कि पैरानाइट्रोफिनॉल में बहुत सारे पैरानाइट्रोफिनॉल के मॉलिक्यूल्स एक साथ कंबाइंड रहते हैं, एसोसिएटेड रहते हैं, जुड़े हुए रहते हैं, और इनके जुड़े होने की वजह से, आसपास रहने की वजह से इनका बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा देखने को मिलता है। इनका बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा देखने को मिलता है, क्यों? इनका बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा देखने को मिलता है और इनका बॉइलिंग पॉइंट कम देखने को मिलता है। क्या रीजन है? दोनों के मासेस तो सेम है, ये इसका और इसका, दोनों का मास सेम है, दोनों आइसोमेरिक है, दोनों आइसोमर्स हैं, मॉलिक्यूलर मास सेम है, इसके बावजूद इनका बॉइलिंग पॉइंट कम ज्यादा क्यों है? आप कहोगे यहां पर इंटरमॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग है, एक मॉलिक्यूल बहुत सारे मॉलिक्यूल्स को इकट्ठा करके बैठा हुआ है, उसको अलग करने के लिए आपको बाहर से ज्यादा हीट दे करके अलग करना पड़ेगा, इस वजह से यहां पे बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा है with respect to this one. Clear है जी? यस सर। अगले में आ जाते हैं, वाटर का स्पेशल केस है ना भैया, ये लिक्विड ये सॉलिड, और आपको कहानियां पता है कि आप क्या करते हो, घर में जाते हो पानी रखने, अरे उसमें आपकी फ्रिज में आप देखते हो कि यार लेयर थोड़ी सी ऊपर आकर ये जम जाती है, मतलब क्या हुआ, वॉल्यूम ज्यादा मिलता है। कहां पे? सॉलिड के केस में वॉल्यूम ज्यादा मिलता है सॉलिड के केस में। ऐसा तब संभव है जब इसकी डेंसिटी क्या हो, लोअर हो, इसकी क्या हो, डेंसिटी लोअर हो। तो सिंपल सी बात है, इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है, है ना। इसका रीजन क्या है, आपने आपको अभी बताया कि एक वाटर मॉलिक्यूल से वाटर मॉलिक्यूल्स टेट्राहेड्रली अरेंज्ड है। जब वो टेट्राहेड्रली अरेंज्ड होंगे, मान लो ये वाटर मॉलिक्यूल्स है, इनसे आप टेट्राहेड्रली अरेंज करोगे वाटर मॉलिक्यूल्स को, यहाँ पे भी एक वाटर मॉलिक्यूल है, यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है, इंटरेक्शन वही है जो पहले पढ़ाया जा चुका है। तो मेरे भैया इनके बीच में ये जो गैप है, ये गैप क्रिएट हो रहा है, वॉइड्स क्रिएट हो रही हैं। जब वॉइड्स क्रिएट होंगी तो डेंसिटी क्या हो जाएगी, लोअर डाउन कर जाएगी, और वॉल्यूम क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। तो यार सिंपल सी बात है, आप क्या करते हो, पानी के ऊपर कभी तैराया है क्या भाई? पानी और अल्कोहल मिला के ऊपर से बर्फ अगर तैरा होगा समझ में आएगा कि भैया ये बर्फ ना सर ऊपर रहता है, अच्छा ठीक कोई बात नहीं। अगर बर्फ ऊपर है इसका मतलब डेंसिटी लोअर है, डेंसिटी लोअर है मतलब वॉल्यूम ज्यादा रहा होगा। कहानी ठीक है जी? यस सर, कहानी ठीक है जी। बताइए, number of water molecules attach to one water molecule is 4, ठीक है, टेट्राहेड्रली बॉन्डेड है, इसमें कोई बताने की जरूरत नहीं है। डेंसिटी किसकी ज्यादा है वो मैंने उधर बता दिया भैया, डेंसिटी किसकी ज्यादा है बोला जा सकता है लिक्विड की।
बोलो भाई मामला क्लियर है? यस सर। वॉल्यूम किसका ज्यादा है भाई? वॉल्यूम किसका ज्यादा है? सॉलिड की। Clear line. अगली शानदार चीज सीखेंगे, ये हटाओ, ऑर्डर ऑफ बॉइलिंग पॉइंट। ये जबरदस्त चीज है भाई, इसको मैं खुद चाहता हूं आप इसको बड़े इत्मीनान से सीख लें। लास्ट लाइन है मेरी समझ से। Boiling point is directly proportional to molecular mass. इसको पहले जान लीजिए, ये कहां से आया, ये कहां से आया? अरे van der Waals force of attraction में ही तो पढ़ाया था। दो लोगों के अगर मॉलिक्यूलर मासेस ज्यादा हैं तो उनके बीच में क्या होगा, इंटरेक्शन ज्यादा है, वंडरवाल फोर्स ज्यादा है। अगर वंडरवाल फोर्स ज्यादा है तो बॉइलिंग पॉइंट भी ज्यादा आएगा। या एग्जांपल के तौर पे C H four, S I H four, G H four, S N H four. यहां पे क्या हो रहा है, एक सी एच फोर दूसरे सी एच फोर के साथ van der Waals force of attraction से जुड़ा है, क्योंकि ये भी नॉन पोलर है, दूसरा वाला भी C H four non polar है। तो नॉन पोलर नॉन पोलर के अंदर इंटरेक्शन कौन सा, instantaneous induced dipole and induced dipole, मतलब लंदन या डिस्पर्शन फोर्स। इसको क्या कहते हैं, van der Waals force of attraction कहते हैं। इतना बड़ा बड़ा नाम ना लेना पड़े इसलिए van der Waals force of attraction रख दिया नया नाम। अब देखो ऊपर से नीचे जाएंगे मास बढ़ेगा, दोबारा सुनना, ऊपर से नीचे जाएंगे मास बढ़ेगा। अगर मास बढ़ेगा तो आप क्या बोलेंगे, बोलो मास बढ़ेगा तो बॉइलिंग पॉइंट बढ़ेगा। इसका मतलब ऊपर से नीचे जाने पर ये देखने को मिलता है, ऊपर से नीचे जाएंगे तो बॉइलिंग पॉइंट का ये ऑर्डर देखने को मिलता है भाई। लेकिन अगले तीनों में इस तरीके का देखने को नहीं मिलता। पता क्यों? बताया गया था ना, फोन में क्या रहता है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग, और हाइड्रोजन बॉन्डिंग के अच्छे तरीके से होने की वजह से, जैसे मान लो एक वाटर मॉलिक्यूल है, वो चार पांच को इकट्ठा किया, बाकी चार ने बहुत सारे वाटर मॉलिक्यूल्स को इकट्ठा किए, तो एक ग्रुप बन जाता है, एक एसोसिएशन बन जाता है। फिर उसको ब्रेक करना बड़ा कठिन होता है, टेम्परेचर बढ़ाना पड़ता है। इसीलिए जहां कहीं भी हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है आपको वहां पे ना बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा दिखेगा। ठीक है जी, कहां कहां पे होता है हाइड्रोजन बॉन्डिंग? फोन पे, फ्लोरीन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन। और ये नाटक और नौटंकी यहां पर करेंगे। तो यहां पर क्या है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग का कॉन्सेप्ट लगाएंगे, यहां पर भी हाइड्रोजन बॉन्डिंग का कॉन्सेप्ट लगाएंगे, यहां पर भी हाइड्रोजन बॉन्डिंग का कॉन्सेप्ट लगाएंगे। देखो भैया, इन तीनों में तो समझ आ रहा है कि इन तीनों में हाइड्रोजन बॉन्डिंग नहीं होती। जवाब कहां से आएगा? Van der Waals force of attraction से आएगा कि जिसका मॉलिक्यूलर मास ज्यादा है उसका बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा है। तो इन तीनों में तो यही जवाब मारेंगे। इन तीनों की बात करें तो मैं पीछे ही पढ़ा चुका हूं, ये ऑर्डर आएगा। इन तीनों की बात करें तो यही ऑर्डर आएगा, कोई शक नहीं है, कोई संदेह नहीं है, एकदम क्लियर है जी। इसको क्यों रखा गया बताता हूं। एचएफ क्या होता है कि एक एचएफ बहुत सारे एचएफ को इकट्ठा करके अपना बॉइलिंग पॉइंट बहुत ज्यादा कर लेता है, इतना ज्यादा कर लेता है कि उसका एचएफ से भी, एचआई से भी ज्यादा होता है। सेम वाटर में भी इनका इनसे ज्यादा होता है। लेकिन NH3 वाला जो होता है वो एसबी और AsH3 के बीच में आता है। तो आप ऑर्डर लिख ले जाएंगे, मैं लिख दूं, मैं लिख दूं क्या भाई? आप लिखेंगे SbH3, फिर आप लिखेंगे NH3। मैंने क्या बोला, इन दोनों के बीच में NH3 आएगा, फिर आएगा AsH3 और फिर आएगा PH3। मामला खत्म होने वाला है भाई, थोड़ी देर धैर्य बनाए रखें, कार्यक्रम खत्म होने वाला, बहुत बड़ा चैप्टर है, लेकिन इस चैप्टर का हमने कुल मिला के बहुत अच्छे तरीके से पूर्णाहुति करी है, बोला जा सकता है ना भाई, पूर्णाहुति हमने अच्छी तरीके से करी है।
जरूर बताना भाई, अगर पूर्ण आहुति सही लग रही हो तो जय ज्वाला लिख करके कहानी बना सकते हैं, ठीक है जी। तो ये ऑर्डर निकल के आएगा, ओवरऑल ऑर्डर ये होगा। बोलो भाई मामला क्लियर है क्या? यस सर। यहां की कहानी तो समझ में आ रही है कि एच एफ, फिर होगा एच आई, फिर होगा एच बी आर, फिर होगा एच सी एल, तो ये आएगा ऑर्डर। क्लियर है मामला? यस सर। अगला देखें, H two O is liquid but H two S is gas. Obviously एक एच टू ओ मॉलिक्यूल बहुत सारे एच टू ओ मॉलिक्यूल्स को अगर इकट्ठा कर लेगा तो भैया उसके लिक्विड में रहने का प्रोबेबिलिटी बढ़ेगी, है ना, पॉसिबिलिटी ज्यादा हो जाएगी, क्योंकि उसने बहुत सारे को इकट्ठा कर रखा, ज्यादा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लग रहा है दो तीन चार दस पंद्रह बीस मॉलिक्यूल के बीच में, तो आप क्या कहोगे वो लिक्विड में जाना चाहेगा। लेकिन जो आपका एच टू एस है, एक एच टू एस दूसरे एच टू एस के साथ ज्यादा बातचीत नहीं करता, ज्यादा इंटरेक्ट ही नहीं होता, क्योंकि दोनों के बीच में सिर्फ weak van der Waals force of attraction है। इस वजह से यहां के केस में वो कहेगा मैं अकेला रहना चाहता हूं। अकेला रहना कहां पसंद होगा उसको? गैस में, इसलिए वो गैस में रहता है। अगर इसको साइंटिफिक लैंग्वेज में बोलें तो क्या बोलेंगे कि एच टू ओ के अंदर एक मॉलिक्यूल बहुत सारे मॉलिक्यूल को एसोसिएट कर लेता है ड्यू टू हाइड्रोजन बॉन्डिंग, इस वजह से वो लिक्विड फेज में रहता है। लेकिन H two O, H two S में कोई भी हाइड्रोजन बॉन्डिंग नहीं है, बहुत ही वीक तरीके का van der Waals force of attraction, इसलिए वो गैस में रहना पसंद करता है। मामला क्लियर है जी? यस सर। ये ग्राफ देखिए, आनंदमयी हो जाएंगे, बहुत जबरदस्त ग्राफ है, याद नहीं करना है, देखने के लिए बनाया, कुछ थोड़ा अच्छा लगता है आपको। यहां पे हमने क्या लिखा है, बॉइलिंग पॉइंट, यहां पे हमने लिखा पीरियड। सुनना भैया, पीरियड नंबर टू का कौन है भैया? कार्बन। तो कार्बन का हाइड्रो, हाइड्राइड सी एच फोर। ये देखो सिलिकॉन, जर्मेनियम और एसएन। हमने क्या पढ़ाया, जैसे जैसे फोर्टीन में पढ़ा, जैसे जैसे मॉलिक्यूलर वेट बढ़ता जाएगा बॉइलिंग पॉइंट भी अपग्रेड होता जाएगा। देखो बॉइलिंग पॉइंट क्या हुआ, बढ़ता गया, ठीक है जी, यहां तक तो ठीक था। अगला सुनो, यहां वाली फैमिली में आप क्या देखते हो, ग्रुप नंबर फिफ्टीन का हाइड्राइड है, तो यहां पे ड्रॉप आएगा। ड्रॉप क्यों आया? क्योंकि एन एच थ्री के अंदर था हाइड्रोजन बॉन्डिंग, इसलिए इसका ज्यादा आता है। कितना आता है? एस बी एस थ्री से थोड़ा सा कम आता है, ठीक है, लेकिन ए एस एस थ्री से थोड़ा सा ज्यादा आता है, ठीक है जी, मामला है, तो हमने यहाँ पे बनाया हुआ है। अगला देखो एच एफ के केस में ये आएगा, एच, एच टू ओ के केस में देखो ये आएगा। आप क्या देख रहे हो, यहां तीनों के केस में ड्रॉप क्यों दिख रहा है? क्योंकि यहां पर हाइड्रोजन बॉन्डिंग। क्लियर है जी? Yes sir. लेकिन वाटर का देखो सबसे ज्यादा है, वाटर का कितना होता है? हंड्रेड डिग्री सेल्सियस सबसे ज्यादा होता है। तो अगर कोई पूछे बहुत अच्छी हाइड्रोजन बॉन्डिंग कहां पे होती है, तो कहना एच टू ओ में, with respect to H F भी कह रहा हूं मैं, समझ में आ गया भैया? बहुत क्यों? क्योंकि एक ना जो वाटर के अंदर ऑक्सीजन है वो चार ऑक्सीजन को आराम से जोड़ सकता है, लेकिन एच एफ जो है सिर्फ दो को जोड़ पाता है, इसलिए ये रीजन आता है। हाँ ये क्वेश्चन कर लीजिए, मतलब खत्म हो चुका है, अब आपको thank you बोलने का वक्त आ चुका है। लेकिन देखते हैं यहां पे क्या लिखा है कि जेनॉन गैस को आराम से लिक्विफाई करवाने में हेल्प कौन करेगा? तो आप कहोगे लिक्विफाई वो तब होगा जब एक जेनॉन दूसरे जेनॉन से अच्छे तरीके से इंटरेक्ट होगा। अच्छे तरीके से इंटरेक्शन, बोलो भाई दो जेनॉन के बीच में अच्छा इंटरेक्शन कौन, कौन से नाम से जाना जाता है? अरे बोलो भाई लंदन फोर्स के नाम से जाना जाता है, या instantaneous dipole and induced dipole के नाम से जाना जाता है। क्लियर है जी? कोई दिक्कत, कोई तकलीफ, कोई परेशानी हो तो जरूर बताइए।
मामला क्लियर है? मामला अब तक का क्लियर है भाई? बोलो भैया, सुपर डुपर क्लियर है? कोई ऐसा कुछ शायद ही होगा जो हमने छोड़ा होगा। आपको करना क्या है वो बता देता हूं। अब आपको ये नोट्स मिलेंगे, इस नोट्स को अगर वक्त लगे तो थोड़ा 40 मिनट निकालिए अपनी ज़िंदगी से, एक बार रिवाइज करते जाइए। विश्वास मानिए आप ये जरूर कहने लायक हो जाएंगे कि भैया हमको इस चैप्टर पर कमांड मिल चुकी है। Bye bye, take care, love you all. बताइए भैया, जय ज्वाला चल रहा है क्या मामला? नहीं है तो बताइए क्या कर सकते हैं आपके लिए। 75% के लिए अलग सर ने एक वीडियो डालने की कोशिश तो करिए, देख लीजिए आपके चैनल पे दिख जाएगा। आप आइए, प्रेजेंट रहिए वहां पे, देख लेता हूं आपके। बोलो भाई, चले गया भैया, बाय बाय, टेक केयर।